अब हम अगले पड़ाव पे आ रहे है और वो क्या है? फ़कली में फ़कल बाव आ है? सालरी, हाउस प्रॉपर्टी, पीजी बीपी, क्यापिटल गेन, दें इंकम फॉम अधर सोर्स इन सभी हैट्स ऑफ इंकम में एट ताइम्स यू फाइंड आट कि मैंने कुछ अलग असेस्मेंट एर को रेफर किया है वी आर स्टड़िंग असेस्मेंट एर 21-22 एट ताइंच यू में फाइंड कि मैंने बोलते बोलते कुछ और असेस्मेंट एर बोला है बट बिलीव में वो रिकॉर्डिंग्स आपके लिए कंप्लीट एप्लीकेबल हैं और दोजार हंड्रेट परसेंट अपजेट कि अगर आपको कहीं भी ओल्ड रफरेंस आता है तो आपको घबराने की बिलकुल भी आवशक्ता नहीं है थे मटेरियल अप्रिंट मटेरियल और एबुक भी वी अप्रेस्ट इसमें तो करिंट असेस्मेंट एर विच एप्लिक एप्लीकेबल एप्लिकेबल एग्जम एग giving you the lectures I might have referred at times an older assessment year but you need not worry you need not worry this is my utmost responsibility that I need to deliver you the latest and updated lectures so that you are fit for the examination even 1% of the amendment I say 1% of the amendment will not be missed by you this is my prime responsibility this is all together the same thing the law is 110% and therefore and therefore sir might have referred in the videos an assessment year say 2021 instead of 21-22 so this is my I hope this is clear of income also what you will find is those videos have been incorporated those new videos have been incorporated over there right so if you have a reference for the people who want to give you to the because it is 100% updated reference to have a full reference but the lectures are 100% 110% 100% not 110% updated तो ऐसा ना हो कि आप फोन करकर के परशान करें हमारे कॉंसलर्स को बताएं कि नहीं यहां तो सर ने ऐसा रेफर कर दिया था मैंने पहले क्लियर कर दिया है कि अगर रेफर भी किया है तो आप धवराइए नहीं आपके नोट्स में 100% चीजे लिखी होई है और वो रेफरेंस बस इसलिए है क्योंकि वहां पर कोई पूले लॉव में चीज़ नहीं है और वो पी एक्सेप्शनल यह ऐसा नहीं है कि यह लंग गेट सो मैने थिंग लाइक दाट एक्सेप्शनली इंट्यू वीडियो जी यू यू में पाइंट था ठीक है वह बस हलका सा हलका सा रेफर क यह हुआ है मतलब आपको दिखरा है कि मैंने बस एसेस्मेंट यह 2021 बोला है इंस्टेट अफ 2122 तो आई बिलीव कि आप पेशेंट की बहुत आराम से वीडियो को करेंगे and you'll prepare yourself with utmost utmost responsibility of yourself that you're not going to forget anything इसका क्या मतलब है कि आप जब पढ़ाई कर रहे हैं तो यह responsibility भी लीजिए कि हम पढ़ने के साथ साथ भूलेंगे नहीं और भूलेंगे कैसे नहीं बूलना तो सभाविक है तो आप parallelly revise करते रहेंगे की जोग है ठीक है यू गेट multiple place to run the videos तो therefore you'll utilize all those things and what you'll do, you'll prepare yourself best for the examination, income takes a wider subject है अभी तो हमने बहुत ही basics बाते की हैं जैसे जैसे आप post में आगे बढ़ेंगे you'll find कि आप चीजों को भूलने लगेंगे reason being कि वह बहुत ही burdens हम लगेगा एक एक दिन में हम रों कई कई सारे provisions को करेंगे और इतनी complicated होंगे कि एक provision और दूसरे provision को पढ़ने के बाद हम intermix करने लग जाएंगे हम भूलने लग जाएंगे कहां पी कौन सा provision पढ़ा तो revision is utmost important whatever I'm writing in news please do right in your copies और क्या ध्यान रखने की बात है कभी कभी हम बहुत छोटे छोटे एक्जाम्पल बनाके आपको प्रेस्ट करते हैं प्रोविजन पढ़ा है और छोटा से एक्जाम्पल बनाके आपको प्रोविजन की टेस्टिंग की आपके साथ कि आपने प्रोविजन को practically समझा की तो एक्जाम्पल में ही कैसा हमने तो बता दिया अगर आपने इसे नोट नहीं किया है तो दस दिन बाद वो confidence नहीं आएगा जब हम class ले रहे हैं प्रोविजन आपको पता रहे हैं उस समय तो वो एक्जाम्पल इसी लग रहा है बट जब बहुत सारे प्रोविजन हो चुके होंगे तो वही एक्जाम्पल डिफिकल्ट भी लगने लगेगा तो keep noting do not test your teacher ऐसा मत करिए कि हम testing कर रहा है कि अगर अच्छा लगा एक्जाम्पल तो लिख लेंगे नहीं तो नहीं लिखेंगे और जब तक आप सोचेंगे कि हमें यह नोट करना चाहिए एक्जाम्पल वीडियो आगे पढ़ चुकी है तो will you waste your time going back and again just noting it down no please do not judge anything keep on writing everything जो जो दिखर आए वीडियो में सब कुछ नोट कर लीजे everything is used right so this was all a message to you and now you are ready to proceed with the lectures we'll stop here very good morning to all we have already completed with basic concepts residential status and exempt income now we are moving towards heads of income what are the five heads of income salary house property PGBP capital gain and other sources right we are moving to the very first head of income and that is salary what is salary any payment by employer to employ is salary it is not necessary that the employer should call it by the name salary यह जरूरी नहीं कि employer उस payment को देते समय कहता है कि यह salary है जो कुछ भी employer से employee को मिलता है वो salary कहलाता है in fact आपको surprise होगा यह जानके कि अगर employer employee को खाना खिला देता है तो जिस value का खाना खिलाता है वो भी employee के हाथ में salary की income है employer employee को car दे देता है permanently दे देता है या फिर office आने जाने के लिए दे देता है या फिर office के काम को करने के लिए दे देता है कुछ ना कुछ benefit employer से employee को गया है और यह benefit की value लगाई जाएगी और यह भी salary की income employer employee को रहने के लिए घर दे देता है रहने के लिए घर दे देता है जब तक वो काम कर रहा है इसकी भी valuation है कुछ ना कुछ value है इस benefit की इसकी valuation की जाएगी और यह भी employee के हाथ में क्या है salary है ऐसे समझ लीजिए कि मेरी एक बड़ी सुन्दर सी secretary है मैंने धीर एसे एक दिन उसे 20,000 रुपए दे दिये उसने पूछा भी sir किस बात का मैंने का बस रख लो कुछ बोलना नहीं पताए ये भी क्या है salary है what I want to say मुवाद दिमाग में बाठाए ये any payment by the employer to employee is salary the relationship is to be seen whether the relationship between the payer and pay is of employer and employee or not and in case it is so the income is called salary for example Mr. A एक college में teacher है Mr. A एक college में teacher हैं वहाँ से उन्हें पढ़ाने के लिए तन्खा मिलती है पढ़ाने के लिए पैसे मिलते हैं वो salary कहलाएगा अब उस college का अपना एक hostel भी है चिक है उस teacher से कहा गया कि क्या आप warding का role play करेंगे इस hostel में basically warding का का कामी क्या होता है रात को बस इपर attendance ले लोगी सारे बच्चे होस्टल के अंदर है ना और main gate पे lock लगा दो और सो जाओ यही तो काम है warding का ठीक है जस्ट टू चेक whether सारे बच्चे in हो चुके हैं कि नहीं होस्टल में teacher पर उसी होस्टल में रहते हैं उन्होंने का कि yes I am ready to accept this work of wardenship I am ready to work as warden in this college in this college होस्टल उन्हें परहाने के लिए जो तंखा मिलती है वो है पचास जार रुपए और यह wardenship के लिए मिलता है दस जार रुपए जो परहाने के लिए पैसा मिलता है वो salary है जो wardenship के लिए मिलता है तस अब वो क्या है वो भी salary है पता है क्यों क्योंकि वो भी employer से मिला है तो जो भी payment employer से employee को मिलती है वो salary कहलाती है in fact ऐसे कहले जे payment ही नहीं अब हम ward use करने जा रहे हैं benefit any benefit which is moving from employer to employee is salary whether we are calling it by the name salary or not is immaterial इस बात से पर्क नहीं पढ़ता कि हम उसे salary बोल रहे हैं या फिर नहीं बोल रहे है benefit move कर रहा है employer से employee को वो salary है employer अपने office में रखा हुआ पुराना sofa sit office में रखा हुआ पुराना sofa sit employee को दे देता है पता है ये भी क्या है salary है आईए समझते हैं ऐसा क्यों है देखे गौर्मेंट जो law बनाती है income tax का वो चारों तरफ से रास्ते बंद करके बनाती है ऐसे समझ लीजे कानून लच्मन रेखा होता है इस कदर design किया जाता है कि वो लच्मन रेखा की तरफ role play करता है यानि उसे कोई पार नहीं कर सकता अगर income tax lose language यूज करने लग जाएगा रास्ते खोल देगा तो निश्यत बहुत सारी tax planning market में सुरू हो जाएगी देखे गौर्मेंट क्यों ऐसा कहती है कि कोई भी benefit employer से employee को move कर रहा है तो वो salary है वो इसलिए क्योंकि otherwise लोग क्या करेंगे अगर मेरी salary होगी 50,000 रुपए तो मैं अपने employer से काऊंगा एक काम करो आप मुझे 20,000 रुपए की salary दो अग 30,000 रुपए का ये benefit दे दो क्योंकि otherwise भी मैं आप से salary लेके 50,000 रुपए का 30,000 रुपए का तो ऐसा बिलकुल नहीं चल पाएगा government का ये मानना है कि अगर employer employee को कुछ भी दे रहा है तो निश्यत है उसके काम के average में दे रहा है जो उससे काम ले रहा है employee से उसके average में दे रहा है और इसमें जो भी payment जो भी benefit employer से employee को move करता है वो salary कहलाता है clear है बात सबको तो इस salary the only payment which is named as salary obviously not it's any benefit any payment moving from employer to employee तो या ये चप्र दे रहा salary the very first thing that we need to know is relationship of the receiver with payer payer means one who is making the payment and who is receiver one who is receiving the payment या relation से कोना चीए receiver का और payer का पैसा लेने वाले का और देने वाले का या relation से कोना चीए employer और employee का income under the head salary is taxable only if there is employer-employee relationship between the payer and pay employer-employee relation से कोना चीए payer और payee के बीच में पता है surprise तो real surprise आपको कब होगा जब आपको ये पता चलेगा कि कुछ payment को हम salary बोलते हैं लेकिन फिर भी वो salary की income नहीं है yes हम salary बोलते हैं आम बोलचार की बासा में you'll find that everybody calls it by the name salary लेकिन फिर भी वो salary की income नहीं है पता है क्यों क्योंकि देने वाला और लेने वाला इनके बीच का relationship employer and employee का नहीं है पता चलेगा भी आगे चलेगा तो हमें देखना क्या है benefit employer के पास से निकलना चीए employee तक पहुशना चीए यह देखना है जो जा रहा है वो salary है की नहीं है इस बात से फरक नहीं पड़ता हम उसे salary बोलते हैं की नहीं बोलते हैं इस बात से फरक नहीं पड़ता कभी-कभी तो देने वाला salary नाम से payment करता है, पाने वाला salary नाम से उसे receive करता है, लेकिन फिर भी वो salary नहीं है, क्योंकि उन दोनों लोगों के बीच में relationship employer-employee का नहीं है. तो income under the head salary is taxable only if there is employer-employee relationship between payer and payee, payer means one who is making the payment and payee means one who is receiving the payment and this relation is said to exist only if there is control over the method of doing work of other person. employer-employee relationship होता क्या है, यह आप कैसे समझेंगे, जब एक इनसान दूसरे इनसान की, मतलब employer, employee के काम करने के तरीके को पूरी तरीके से control कर सकता है, जब हम यह कह सकते हैं, कि देखो 10 बजे काम करना है, ऐसे ऐसे करना है, और इतने समय के अंदर complete करने ना है, और यहाँ बैठ कर ही करना है, कौन सा काम करना है, कब करना है, कहां पर करना है, इतनी बात, अगर हम कह सकते हैं, तो इसका मतलब है, हम employer है, अदब इस काम करने का direction तो बहुत सारे लोग दूसरे को देते हैं, एक बात बताईए, मेरा client है, मुझसे कहता है, income tax return वर दीजे मेरे लिए sir, तो काम तो work to me, obviously yes, now the question is whether I am his employee, no, because he cannot control the method of doing my work, क्या वो मुझसे ये कह सकता है, देखिये, इस date को, 14 अगस्त को, दोपहर में 12 बजे, आपको ये काम सुरू करना है, कहां पर बैठ के, फलानी restaurant में बैठ के, हो पूरी चीजे कंट्रोल कर सकता है, क्या कि मुझे कहां बैठ के काम करना है तब काम करना है, कितने समय में काम करना है, नहीं, he can only give me work the way I'll, I would like to do the work, I'll do the work, तब को बास समझ में आ रही है, लेकिन जब हम अपनी employee को काम देते हैं, तो क्या करते हैं, हम उसे बताते हैं कि तुम्हें क्या काम करना है, तब करना है, कैसे करना है, ये सारी बात बताते है तो ये ही कह रहा है कि employer-employee relationship को जानने का तरीका क्या है, आप देखिए कि employer-employee के method of doing work को control कर पा रहा है कि Control is set to exist if the payer can direct what has to be done, how, and by whom it has to be done, and the receiver is bound to follow all his instruction जो instruction दे रहा है, वो तो दे ही रहा है, लेकिन आपको पारलली ये भी चेक करना है, कि जो instruction ले रहा है, वो उस instruction को follow कर रहा है कि तो कि अगर instruction लेने वाला bound है follow करने के लिए, तब ही वो employee है वो सकता है कि मेरा client भी मुझे instruction दे दे कि देखे, case date को आप मेरा काम complete कर दीजेगा, लेकिन ध्यान दीजेगा, अगर हम bound हैं, तब तो हम employee हैं, अगर bound नहीं हैं, तो I am not employee, I am not bound, I am not bound to complete it by the time he is asking me to complete, I made to him in order to have good relation with the client, understood, लेकिन employee is always bound to follow the instruction of his employer, Few common examples where there is no control of payer over payer, अब हम कुछ examples देखने जा रहे हैं, जहां पे payer और pay, payer, pay टे कोई control establish नहीं कर पाता है, मतलब यहां पे employer-employee relationship नहीं है, अगर employer-employee relationship नहीं है, तो इसका मतलब यह है, कि यह जो examples हैं, यह salary नहीं है, these are not salary, यह salary नहीं है, इसांपल क्या जिज चिज का दिय गया, जौँट अछोड ऑर ट, यह थेस जौतर आतर यह है, व्युटर लगर टेखनी।, जूख ज। यह जौतर अधर आतर अतर जिज कई थातर हैं, इस प्रहीं हम आतर च catastrophic!.. अन्यांक dose कर準 पार्टनें जरी हूं सब्सक्राइए च्रुप पार्टन के रुटने की रुटनेंच को मियंगे correct मियंगे सेरी जरो सब्सक्राइए घ्रुटने को सी क्यों चैनलिंटेरी है या आप लोग partnership accounting में पढ़े भी होगे कि partnership firm से partner को क्या आता है remuneration आता है salary आती है अब एक बात बताइए क्या partnership firm employer अब partner employee होता है नहीं partnership firm में partner थी तो basically business का owner है हम भले उसे salary to partner बोलते हैं लेकिन ध्यान दीजेगा income tax की language के हिसाब से या income tax की definition के हिसाब से वो salary नहीं है क्योंकि partnership firm employer नहीं है और partner employee नहीं है एक payment salary income tax के तहर तभी कहलाती है जब employer employer relationship होता है clear about तो इसलिए salary payment from partnership firm to partner is not salary एक firm है and this is a partner एक firm partner को तीन payment करती है generally हम उन तीनों payment का नाम बताते हैं क्या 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 करती है एक तो होता है share of profit दूसरा जो अभी आपके लोग में पढ़ा की salary की payment करती है और तीसरा interest on capital बता यह ठीक बोल रहे हैं की नहीं ऐसा ही partnership accounting में आपने देख रखा होगा partnership firm generally makes three kind of payment to a partner share of profit जाता है उसके पास interest on capital and salary ठीक है salary या फिर क्या लेते हैं remuneration to partner कीनों payment की बात करते हैं इसे क्या treat किया जाता है कौन से head में यह taxable होती है अगर एक firm share of profit partner को देती है तो क्या होगा कौन से head की income है share of profit to partner share of profit to partner is exempt this is exempt कहां पढ़ा था अपने exempt income याद आ रहा है जहां पर हम आपको बता रहे थे कि देखे partner से firm ने जो profit कमाया उस पर already taxes दे दिया है तो अब अगर उस profit को बाठा जाएगा partner के हाथ में तो वो क्या होगा exempt होगा फिरकुल उसी तरीके से एक बात और बताई थी आपको याद दिलाने के लिए बोल रहे है कि achieve जब अपने members को profit distribute करेगा तो वो भी members के हाथ में exempt होगा reason being कि achieve ने already उस profit पर क्या दे दिया है taxes दे दिया है ठीके कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है salary अगर एक firm partner को salary की payment करता है तो यह जो salary की income होती है वो salary नहीं कहलाएगी because firm is not employer and partner is not employed and therefore पता है कहा क्या जाता है salary को PGBP की income कहा जाता है partner इसे profit and gains from business and profession head में दिखाएगा कि मुझे partner से firm से salary लिए है basically यह partner का firm क्या है business ही है और वहाँ से जो भी payment आ रही है वो business की income है पार्टनर्स के लिए firm क्या है business है और जो भी income firm से आ रही है वो business की income है salary क्यों नहीं है उसके पीछे real logic है कि employer firm नहीं है अब partner employee नहीं है basically partner ही owner है business की interest on capital जिस तरीके से अभी हमने आपको salary के लिए बात समझा है बिलकुल उसी तरीके से समझे है कि partner के लिए firm business है और यह payment business से आ रही है यह कोई investment का interest होगरा नहीं है यह business का ही कुछ ध्यान दीजे firm के हाथ में salary क्या होगा एक खर्चा होगा वो पी यल में चार्ज करेंगे interest on capital भी क्या होगा firm के हाथ में खर्चा होगा तो basically salary और interest on capital charge करने से firm का profit कम होता है और इसी लिए partner का profit income tax बहा देता है कहता है यह तो firm में खर्चे की तरह charge होगा है salary interest on capital firm के लिए खर्चा बन जाता है firm की income कम हो जाती है firm का taxes कम हो जाता है तो एक काम करते ही यह जो खर्चा firm के हाथ में charge हो रहा ही यह income बना देते ही किसके हाथ में partner के हाथ और जो share of profit होता है firm का यह तो profit figure है जिस पर already firm में taxes दे दिया है अब इस profit को distribute करेंगे partner के हाथ में तो इस पर tax नहीं लेंगे तो profit तो share of profit तो वो हिस्सा है जिस पर firm में taxes दिया है जबकि salary और interest on capital वो हिस्सा है जिसको P.L. में charge करके firm में अपना profit कम किया है profit कम करने का automatic मतलब है कि अपने taxes को कम किया है तो आई एक काम करते हैं salary और interest on capital को partner के हाथ में P.G.V.P की income बनाके उनका profit बढ़ाके taxes ले लेते हैं यहाँ पर आपसे salary chapter में यह सब बात पूरी नहीं करेगा यह पीजी वीपी की बात यहाँ पर क्यों करेगा यह बात कहां पर किया हुआ है P.G.V.P जैकिन हम आपको core relate करके सारी चीज़े parallelly बताते जा रहे है यहाँ पर कि इतनी बात कर रहा है कि partner of a firm को any salary bonus etc. कि इस तापीची salary bonus bonus भी का है salary का इस एक्सा है extra salary is bonus. Any salary bonus etc. by whatever name called received by the partner from the firm shall not be regarded as salary. What its salary regarded as P.G.V.P. Clear to all? Why has it not been written that itself will be regarded as P.G.V.P. as because we are studying the chapter salary. So हमें सिर्फ salary की बात ही यहाँ पर बताई जाएगी. It has been regarded as P.G.V.P. यह बात P.G.V.P. चैप्टर में आप पढ़ने को मिलेगा लेकिन हम आपको parallel ही बताते जा रहे है Director who is not employed Director who is not employed Director who is not employed साले आप से बात करते हैं कि Directors basically क्या क्या Directors की बात आती है Companies के साब से बात की जाए तो Directors कौन है एक तो आप सुमते हो कि Managing Director MD दूसरा WTD और तीसरा वर्ड होता है Director MD, WTD, Director MD, Managing Director, WTD, Whole Time Director, और फाइनली तीसरा वर्ड डारेक्टर पिसिकलि हम इनको Director कहते हैं और पार्ट-टांडर भी कहते हैं हलाकि Companies 행 में वर्ड पार्ट टांड यूजड नहीं करता है सिर्फ Director वर्ड यूज करता है लेकि डारेक्टर का मतलब ही होता है पार्ट-टांडर क्योंकि Whole Time Director को WTD कहते हैं और Managing Director को MD कहते हैं अब यह managing director कौन होता है basically directors अपना एक क्या करते है chief elect कर लेते हैं असा समझ लिए सबी director मिल्सके जो अपना एक chief elect कर लेते हैं उसी को managing director करते है यह final authority कौन होगी directors आपस में elect करके बनाते है managing director और directors को कौन बनाता है shareholders है जी वाले डैरेक्टर क्या होते हैं इन की बात करते हैं यह जो managing director होते हैं ये company के employee होते हैं ये whole time director भी जो होते हैं ये company के employee होते हैं ये जो director होते हैं यही employee नहीं होते हैं अब आपको मैं ये समझाता हूँ कि ये director employee जो नहीं होते हैं इनका रोल क्या होता है ये क्या करते हैं company में और इनको payment क्यों मिलती है आईए समझाते हैं आपको एक company है एक company है जिसने बहुत सारी board meeting की board of directors की meeting की और finally एक conclusion पे आए है यहां से सुनिए क्या हुआ एक company है जिसने बड़ी सारी directors की meeting की पिछले साल बर से लगातार करते आ रहे हैं और finally decide करके निकलते हैं उस meeting से कि हम दो को business A करना चाहिए I decide किया है कोई एक business है जिसका नाम है A यह करना चाहिए मैं उस company का consultant हूँ chartered accountant उस company का director अब मेरे पास ओता है office में और कहता है sir मुझे एक नया business हमारी company एक नया business start करने जा रही है इसके लिए आप एक company registration करा दीजे और भी जो इसकी legal formalities वगरा formations related है वो आप करवा दीजे ज़ाद्यान से सुनिएगा वो मेरे पास किसलिए आए है क्या मुझे वो business के बारे में समझने आए है बिलकुल भी नई business का decision already वो board of directors की meeting में ले चुके है मेरे पास वो सिर्फ इसलिए आए है कि राज अगरवाल जी उनकी company का registration करा देंगे और जो भी legal formalities formation से related होती है वो करा देंगे चीक है मैंने उनसे पूछा business आपका जो है वो ए बिजनेस है तोड़ा सा इसके बारे में बताईए तो दो मिनिट उन्होंने business के बारे में बताया चीक है बड़ा positive भी था उस business को लेके business एक हो मैंने तुरंट उनसे बोला आप क्यों business A कर रहे हैं सहाब ज़रा ध्यान दीजिए business B कीजिए ना अगर आपको करने का मानी है तो आपका जो existing business already चल रहा है उससे भी business बहुत related है marketing के tools आपके same use हो जाएंगे business B के लिए जो आपके पास existing marketing tools है consumer market भी आपका वही है जिसमें आप existing deal कर रहे हो मतलब आपको नए market को expand करने की जोड़त नहीं पड़ेगी the same buyer जो आपके existing business का buyer है वही आपके business B का भी buyer बनेगा customer बनेगा इस business का और तो और business B को करने के लिए government ने फिलाल इस area को decision declare किया है जहां पर business B किये जाने वालों को 10 साल के लिए tax benefit है और तो और business B को करने के लिए जो raw material की आवेशकता है उस raw material के import पे government किस समय custom duty को reduce कर रख लिए है यह इतनी सारी बात बताए उसको और business A और business B बहुत ज़्यादा आपस में दूर भी नहीं है almost रही जैसे ही है तो why to go for business A business B पे जाए profit margin higher होगी क्योंकि तो government आपको raw material पे import duty कम ले रही है दूसरी बात SCZ में आप इस unit को लगा दिए land सस्ती मिल जाएगी और तो और income test दस सालों तक नहीं देना है कि कैसा benefit government लाई है मैंने उन्हें बताया चीक है जैसे ही मैंने ये बात बताया कुछ भी बोले बिना परट के सीरे भाग गया हो निकल गया office से तुरंट directors की उन्होंने फिर से meeting बुलाई और उसमें discuss किया कि मैं तो राज अगरवाल जी के पास गया था जो chartered accounting ने उनसे कहा कि मेरा company का registration करा दीजे बस उन्होंने दो लाइन पूछी कि कौन सा business करने वाले हो मैंने business A के बारे में बताया उन्होंने तूरंट बोला कि business B करो ज्यादा फायदे वाली बात है बताओ हम लोग तीन सो पैसट दिन ने 75 बार meeting करकी ये decide किये थे कि business A करना चीए अपर भर में राज अगरवाल जी ने mind mold कर दिया और कह रहे है business B करना चीए और उन सब director को ये बात समझ में भी आई अब वो लोग ऐसा सोच रहे है अगर राज अगरवाल जी पांच मिनट में इतनी सुन्दर बात बता सकते हैं तो अगर वो हमारी हर meeting में बैठते तो नजाने कितनी अच्छी अच्छी बात बताते हैं अरे हमारी तो company का कल्यार हो जाता है अगर राज अगरवाल जी जैसे लोग बस हमारी meeting में बैठ जाया करें अपना दो-चार सब्द भी अगर कह देंगे तो meeting का result जब अगस्त हो जाएगा आपको बास समझ में आ रही है वो मेरे पास consultancy लेने तो ही ना है कि राज अगरवाल जी उनकी हर एक meeting में बैठा करें क्योंकि हर एक meeting में बैठेंगे तो निश्चेत और बेहतर decision होगा उनका कहना है कि ऐसे smart लोग ऐसे intelligent लोग अगर हमारी meeting में बैठेंगे तो निश्चेत है कि बहुत जबदस result आएगा ज़र सोचों वो लोग क्या सोच रहे हैं कि अगर एक minute में इतनी सुन्दर बात बताई जा सकती है तो जो हम लोग 75 बोर्ड meeting किये हो उसमें अगर वो बैठे होते तो नजारी कितनी अच्छी बात सामने आई है अब वो मुझे invite करते हैं as a part time director to the company क्या invite करते हैं as a part time director to the company और मुझे सिर्फ ये बोलते हैं कि आप सिर्फ हमारी बोर्ड meeting में आके बैठ जाया करें जब भी director लोग के meeting हो बस आके बैठ जाएए और सुनिए हमारी बातों को कुछ अच्छा लगे खराब लगे मुझे कोई काम नहीं करना है उस company में मुझे कुछ करना है क्या नहीं कोई काम नहीं करना है बस meeting में बैठ हूँगा बता है मैं उस company का क्या कहला हूँगा आप पर से ये उटता है कि क्या मैं वहाँ पे meeting में बैठ हूँगा no because that company is not my employer that company is not my employer I'm simply a part-time director to the company and I'm there only and only for decision making I'm there only and only for attending board meeting हम किसी भी execution में किसी भी operation के काम में involved महीं होते हैं कुछ करना नहीं है मुझे उस company में सिर्फ meeting में बैठना है और decisions लेना है मैं कह रहता हूँ part-time director of the company और मेरे हाथ में जो भी payment आती है वो मेरे लिए income from other sources है क्या है income from other sources ना समझेगा company MD को payment कर रही है WTD को payment कर रही है और डारेक्टर जब भी सिर्फ डारेक्टर बोलेंगे तो समझेगे का कौन से डारेक्टर की बात हो रही है पार्ट ताइम डारेक्टर जी डारेक्टर वो इस नाट इंप्लोई डारेक्टर वो इस नाट इंप्लोई MD को जो payment होगी वो salary है WTD को जो payment होगी salary है MD मतलब managing director WTD मतलब whole time director और director who is not employee वो राज अगरवाल जैसे लोग जिनको company वाले पकाड लेते हैं कि बस meeting में बैठो या तुमारे बैठने से company का कलने आड हो जाएगा ठीक है तो इनके हाथ में जो income आती है वो कहला थी income from other sources सबको समझ में आया है यहां तक what do you mean by director who is not employed generally the part-time director they are not employees of the company and they receive money for attending board meeting इसको बोला क्या जाता है इसको बोला जाता है sitting fee इसको बोला जाता है sitting fee meeting में बैठने का पैसा जो मिलता है उसे बोला जाता है sitting fee और sitting fee जो होता है वो iOS की income होती है और यह किसको मिलता है चितने लोग meeting में बैठते हैं नहीं MDWTD को नहीं मिलता है और तुम लोग whole time director हो तुम managing director हो company को तुम नहीं बैठो के meeting में तो और पन बैठेगा बार ही लोग आएंगे meeting में बैठने के लिए इनको तो बैठना है इनको company अलग से पैसे नहीं देगी meeting में बैठने का यह तंगा उढ़ाते हैं महीने की इसे part time director को मिलता है तो sitting fee is iOS income and this is received only and only by part time directors part time director मतलब director who is not employee जो director who is not employee इनके लिए जो income होती है वो iOS की income होती है और इसको बोला किया जाता है आपको यह भी बता दे sitting fee और यह sitting fee सिफ किनको मिलती है जो employees नहीं होते हैं director उनको मिलती है जो employee है company के उनको नहीं मिलती है managing director WTED whole time director they are employees of the company understood MD employee होता है क्या जब यह बताइए यह मालिक होता है company का company का managing director company का employee है की मालिक है employee है मालिक कौन होता है company में shareholder holders are the owners of the company जिन्होंने पैसे लगाएं members of parliament बड़ी संदर बात यहां पर आपको पता चलेगी members of parliament members of parliament को salary मिलती है उसको बोला भी जाता है salary आपने सुना भी होगा कि जो MPs हैं उनकी salary इतनी रुपए है ठीक है लगवग लगवग एंपी की salary आज की तारीक में दो लाप रुपए के आसपास होती है ठीक है दो लाप रुपए पर मंद की MP की salary होती है members of parliament लेकिन पता है यह जो members of parliament को salary मिलती है इसको यह लोग salary बोलते नहीं है they don't call it as salary why? because they say that we are not government employees we ourselves are government यह लोग बोलते हैं members of parliament देखिए यह लोग कानून बनाने वाले लोग है ना जो मर्जी है बोल लें अपने लिए तो कहते हैं हम लोग सरकारी नौकर नहीं हैं हम सरकार है क्या बोलते हैं member of parliament कहते हैं हम लोग सरकारी कर्मचारी है सरकारी नौकर पुरी ना है हम ही सरकार है अगर हम सरकारी कर्मचारी होते तो हम को जो तनखा मिलती है तो हम उसे कहते हैं employer employee relationship है कहते हैं कि employer employee relationship है कहा हम ही तो सरकार है और अपने आपको पैसा देते हैं हमको सरकार से पैसा मिलता ऐसा थोड़ी ना है तो MPs कहते हैं कि we ourselves are government we are not government employees हम रोग government हैं, government employees नहीं है और इसलिए जो हमें तनखा आती है वो salary नहीं कहलाएगी तो क्या कहलाएगी income from other sources इसमें कोई logic नहीं है because ये कानून बनाने वाले लोग हैं अपने लिए कुछ भी बना लें लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि इन्होंने ऐसा किया क्यों है इसके पीछे बहुत बड़ा planning है planning क्या है कि अगर मैं आपको salary देता हूँ 50 जा रुपे तो 50 जा रुपे आपकी सीधे income बन जाती है ठीक है लेकिन अगर आप एक business करते हो और आपको 50 जा रुपे आता है तो वो आपकी income नहीं होती 50 जा रुपे आपकर revenue होता है उसमें से आप खर्चे घटाते हो और फिर आपकी income आती है तो वह से मैं repeat करता हैं इस बात को ध्यान से समझिये अगर मुझे एक लाक रुपे महिने की salary मिले तो एक लाक रुपे मेहिना मेरी income है ध्यान दीजेगा लेकिन अगर मैं business करता हूँ अब मुझे आप लोगों से fees आती ही एक लाक रुपे की तो वो एक लाक उपे इंकम नहीं है, उस फीस में से मैं अपने खर्चे घटाता हूँ, जब मैं कोचिंग क्लासेश चला रहा हूँ तो मेरे खर्चे लग रहा है कि ने, इंप्लॉई की सालरी बिजनी का खर्चा फलाना डमाता, येस वो सारे खर्चे में घटाता हूँ और घ ये बिल्कुल यही कहानी है, जो आता है वो इंकम नहीं होता, वो रेविन्य होती है, अगर उसे पाने के लिए आपने कुछ खर्च किया है, तो वो आप घटा लेते हैं, बैलन्स आपकी इंकम होती है, अब ये जो मेंबर्स अप पार्लियमेंट हैं, ये क्या बोलते हैं, सैलरी ही कहलाता है वो तो, कहलाता तो सैलरी ही है, तो जो एंपीज को सैलरी आ रही है, वो क्या करते हैं, कहते हैं कि ये आई-ई-उ-एस है, इंकम फरम अदर सोसेस है, तो जो आता है इनके पास सैलरी के नाम से वो रेविन्यू बन जाता है, अब इसमें से ये अपना खर् खटालो इंकम क्या हो जाएगी तेल बात समझ में आ रही है क्या कहना चाहता हूं कि मेंबर्स ऑफ पार्लियमेंट उसे IUS कहते हैं IUS कहने से जो सैलरी मिल रही है वो रेवन्यू बन जाती है और खर्चे कटाने का स्कोप है उसमें जबकि अगर वो इसे सैलरी कह रहे होते तो जितना पाते है सीधे सीधे इंकम बन जाती है ठीक है यह बात is a guest lecturers guest lecturers का मतलब क्या होता है हम college A में काम करते है हूं college B में lecture देने जा तो हम guest lecturer है, अपने college में lecture देंगे तो guest lecturer नहीं है, दूसरे college में जाके lecture देंगे तो हम guest lecturer दूसरे college से अगर payment मिल रही है तो सभाईak सी बात है वह salary कैसे हो सकता है, salary तो तभी है जब मुझे employer से मिल रहा हूँ अपने college में मुझे जो payment मिलेगी वह क्या है? salary मैं कॉलेज ए में काम करता हूँ कहा काम करता हूँ कॉलेज ए में अब मैंने कॉलेज बी के लिए पेपर सेट किया कॉलेज बी ने मुझे कहा कि मेरे एग्जामिनेशन का पेपर सेट कर दी मैंने पेपर सेट कर दिया कॉलेज बी के लिए मुझे college B ने कुछ payment की इसके लिए जो payment की वो कौन सी income है क्या salary हो सकती है नहीं college भी मेरा employer नहीं है मैं नौकरी कहा करता हूँ college A में salary की income है नहीं house property नहीं PGBP business है नहीं capital gain नहीं then income from other sources एक बात पुता है मुझे college A में पढ़ाने के लिए teaching के लिए पैसा मिलता है one lakh रूपीज पर मन और college A नहीं मुझे का कि paper set कर दीजे मैंने paper set कर दिया अब paper set करने के लिए इस college ने मुझे ten thousand रूपीज और दे दिये जल्दी से बताईए teaching के लिए जो पैसा मिलता है ये कौन सी income है salary क्योंकि जिस college में इसमें मैं काम करता हूँ वहां से मुझे ये payment मिल रही है paper set करने का ten thousand मिला same college से जहां पे आप employee हो तो ये दस हजार रूपे भी salary है इसलिए क्योंकि ये कहां से मिला है employer से employer से तो जो कुछ मिल जाए वो salary है ऐसे समझ लीजिए अगर किसी दिन employee ने employee को धीरे से 500 रूपे दे दिया ऐसे ही बिना मतलबी चलो रखो दब 500 रूपे रखो पता है ये 500 रूपे भी क्या है sell ये 500 रूपे भी क्या है sell payment employer से employee को जाती है चाहे किसी भी काम के लिए जाए बीना काम के चली जाए वो भी क्या है sell और income tax कहता है उस पे tax लगीगा in all these cases income of the receiver is not taxable under the head salary ये उपर वाले सभी cases में receiver के हाथ में income salary नहीं कहलाईगी तो वो तो उनने बताई दिया यहाँ पे PGP कहला रहा था बागी तीन cases में IOS कहला रहा है taxability of salary taxability of salary अब हम लोग कुछ salary की examples देखने जा रहे हैं और साथ में ये भी समझेंगे कि जहाँ पे salary नहीं है मतलब कुछ example देख रहे हैं जहाँ पे एक understanding बनाने जा रहे हैं कि क्या salary होती है क्या नहीं होती है wages for worker क्या अंतर होता है wages में और salary what is the difference between wages and salary ऐसे समझ लीजिए जहाँ पे manual work required होता है वहाँ पे हम बोलते हैं हम wages दे रहे हैं और जहाँ पे manual work नहीं करना है दिमाग से आप काम ले रहे हो जहाँ पे आप दिमाग से काम ले रहे हो और उसकी लिए payment मिलती है तो उसे हम कहते है salary जैसे मजदूर जब काम करता है तो उसको wages मिलती है बिकास वो हाथ पैर अपनी जूस कर रहा है और उसकी वज़े से उसे तंखाम दिल रही है income tax कहता है कि मुझे इस बात से फर्क महीं पड़ता है कि whether it is wages or salary it is one and the same thing wages will also be taxable under the head salary पतलब पर income tax there is no difference between wages and salary understood everyone आम बोल चाल की बाता में हम यह सब बोलते हैं कि जो मजदूरी कर रहा है वो wages पाता है जो दिमाग से काम कर रहा है वो salary पाता है या आम बोल चाल की बाता में income tax के हिसाब से कोई अंतर नहीं है income tax कहता है wages salary कुछ भी हो उसे हम salary consider करते हैं अंतर नहीं है और उसके पार्टनर इंप्लोई नहीं है और उसके पार्टनर इंप्लोई नहीं है वो पार्टनर ही owner है business के तो ऐसी केस में पार्टनर को जो भी salary मिलती है फरम से वो उसकी PGVP की income कहलाती है पार्टनर के लिए PGVP की income कहलाती है such a remunation would be treated as business income since the partner is not employee of the entity director's fees director fee कोई sitting fee बोलते हैं बच्चों sitting fee, director fee एक ही बात है किसको मिलता है बच्चों sitting fee part-time director को अब part-time director को यह जो fees मिलती है क्या है यह salary के लाती है नहीं यह IOS की income है sitting fee paid to director for attending board meeting is not salary but taxable as other income director remuneration any amount table to any whole time director who are also an employee of the company would be treated as salary in any other case the same would be treated as other income director's remuneration का मतलब होगी है salary to director अब आईए यहाँ पर वापर से हम चलते हैं जहाँ पर हम बात कर रहेते हैं देखे एक company MD को payment दे रही है WTD को payment दे रही है यह तो salary है इसको कॉम्पनी director को director जब भी बोले तो director who is not employee की बात हो रही है who is not employee मतलब part time director इसको कॉमसी payment कर रही है ध्यान दीजे company payment कर रही है director who is not employee company payment किसको कर रही है director who is not employee कौन सी payment कर रही है setting fee की payment कर रही है अगर यह setting fee की payment कर रही है तो यह कौन सी income है income from other sources देखे हम तो जनरली जनरली वो company मुझसे यही बोलती है कि आप राज अगरवाल जी मीटिंग में आईए बैठा कर रही है और मीटिंग में बैठने का आपको पैसा दोगा लेकिन एक बार मीटिंग में एक काम डिसाइड हुआ कि यह company को करना है और सब को यह बार समझ में आ गई कि यह काम राज अगरवाल जी के अलावा कोई और कर ही नहीं सकता तो उन्होंने इसे request की कि कि क्या सब आप यह काम करेंगे कमपनी का यह काम क्या आप execute भी करा देंगे ध्यान दीजे कोई और काम ने एक specific काम था कमपनी के बागी डाक्टरस मैनेज नहीं कर पाते हैं वो टेक्निकल काम था थोड़ा ठीक है और उसमें taxation की knowledge और रिक्वार थी तो they said की sir आप यह काम कर लीजे I said okay I am ready to do this work for the company क्या कामपनी मुझे उसके लिए कुछ payment करेगी अलग से उसके लिए निश्यत है मुझे sitting fee के अलावा कुछ salary और की payment कर सकती है ध्यान दीजे का मैं जॉब नहीं कर रहा हूँ वो मुझे कुछ payment कर रही है कुछ remuneration दे रही है और what remuneration ही generally directors के reference में यूज भी होता है मुझे remuneration दे रही है यह remuneration भी क्या है I.U.S सिर्फ meeting में पैटने के लिए तो sitting fee मिलता है लगि कभी कभी ऐसा होता है यह rarest of the rare chance है 99.99% sitting fee मिलेगा 0.01% वाली हम बात कर रहे हैं हो सकता है मुझे remuneration दिया जा रहा है कोई एक specific काम को execute करने के लिए Company के director चाहते हैं कि मैं वो काम execute करूँ और मुझे उसके लिए अलग से remuneration मिल रही है मुझे अलग से अगर वो remuneration मिल रही है तो still वो मेरे लिए salary नही है काम execute कराने के लिए जो पैसा मिल रहा है वो भी salary नहीं है वो भी IUS ही है income from other sources है तो यह मैं उसका employee नहीं हूँ पस आपकुल मिला के ऐसे समझ लीजिए ति MDWTD को salary मिलती है अपार्टेंट डारेक्टर को sitting fee मिले चाहे remuneration की नाम पे मिले वो सब क्या है IUS pension to retard employee एक employee retire कर गया है उसके बाद employee उसे pension देता रहता है जब वो retire कर गया है तब तो employer employee relations इफ ही नहीं लेकिन मैं retire कर गया तो pension तो मिल रही है न कौन दे रहा है वही जो पुराना वाला employer था वो दे रहा है लेकिन क्या जिस दिन pension मिल रही है उस दिन employer employee relationship इसे पेंसिट कर रहा है नहीं तो क्या ये pension की payment salary की income कहलाएगी की नहीं कहलाएगी क्योंकि employer employee relationship का मतलब क्या है अब आपको थोड़ा और बता रही है employer employee relationship का मतलब है present relationship past relationship और future relationship Employer-Employee Relationship जोरी नहीं है कि आज है और आज payment आ रही है तभी वो salary कहलाईगा अगर कभी भी Employer-Employee Relationship था मतलब आज मेरे हैं कोई नौकरी कर रहा है ठीडिक है? तो आज को Employer-Employee Relationship है आज मैं उसे कोई भी मैं कोई payment करता हूं तो वो भी salary कहलाएगा क्यों क्योंकि वो past relationship है employer employee का तो employer employee का relationship का मतलब से present relationship नहीं होता income tax कहता है past relationship present relationship and even future relationship did you understand और यही reason है कि जो pension employee को मिलती है वो भी क्या कहलाती है salary की income क्योंकि pension किसे मिल रही है past employer से pension to legal hair or the diseased employee अब कहरा है कि अगर employee की death हो जाती है pension उसके घरवालों को मिलने लग जाए अब ध्यान दीजिए अगर employee की death हो गई और pension उसके बेटे को मिलने लग जाए तो बेटा तो कभी भी employee नहीं नहीं था उसका जिस employer से अब pension आ रही है pension क्यों आ रही है जो employee था उसके death हो गई और employee की बेटे को employer क्या कर रहा है pension दे रहा है तो समझने वाली बात यह है कि employee का बेटा तो कभी भी employee नहीं था उसका तो ऐसे case में अगर legal hair को यानि कि बेटे को या फिर उस employee की wife को इसको pension मिलती है तो इनके हाथ में इंकम फ्रॉम other sources होती है remuneration paid to teacher of any university or college जो remuneration paid की जाती है university के teacher को college की teacher को यह कौन सी इंकम है यह salary की इंकम है ठीक है लेकिन अगर मान लेटे किसी दूसरे college का paper set करना है किसी दूसरे college में जाके invasilation करना है exam के दोरान जो बच्चों को watch करते रहते invasilation invasilation करना है copy correction करना है exam copy correction करना है इसके लिए अगर मुझे दूसरे college से payment आईगी तो वो आई यूस है हाँ same college मुझे अगर इन चीजों के लिए भी payment करेगा तो भी वो salary की इंकम है मैं college में पराता हूँ इसलिए मुझे salary मिलती है वो salary की इंकम है उसी college में मैंने paper set किया उसी college की exam की copy चेक चेक उसी college में मैंने invasilation किया और college में मुझे अलग से उसके लिए payment दी जो अलग से payment दी वो भी salary की इंकम है voluntary retirement payment by employer to employee अगर employer to employee को क्या होता है कभी कभी ऐसा होता है कि मेरे याद जरूस से जादा इंप्लाई हो गए अब ओक विसर जरूस से जादा गो कैसे गए आपने रख क्यों लिया जब आपकी जरूस खत्म हो गए ती तो रखना बंद कर देना चीए था नहीं ऐसा होता नहीं है कभी कभी क्या होता है कि मेरा बिजनस बड़ा पीक पे चल रहा था मुझे ज़्यादा इंप्लाईस की जड़त थी मैंने रख लिया अब बिजनस में डाउन फॉल आ गया तो अब इतनी इंप्लाई की आवशक्ता नहीं है अब इस फिलाल समय में जो काम है वो इतना काम नहीं है कि इतनी इंप्लाई की आवशक्ता है तो हम क्या करते हैं वालेंटरी रिटार्मेंट स्कीम लाते हैं हम कहते हैं कि देखिए आप लोग पचीस लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं इतनों भी ज़ुरत है नहीं हमें बस ज़ुरत है अठारा लोग लगी साथ लोग अपनी स्विक्षा से अपनी इक्षा से निकल जाएए जो लोग निकलेंगे उनको पचाजार रुपए भी दूंगा मैं क्यों पचाजार रुपए दे रहे हैं एक्शलिए हम चाहते नहीं है कि कोई प्रॉबलम हो हमारी ओर्जिनाइजिशन में कोई dissatisfaction नहीं चाहते हैं हम चाहते हैं जो जा रहा है वो भी खुसी खुसी जाए हमाई किसी को जबर्दस्ती निकालूँगा तो साथ उसे अच्छा न लगे और बाकी लोग जो मेरे साथ काम करते रहेंगे न उनको भी अच्छा नहीं लगेगा उनको लगेगा औरे ये क्या करते जब मन काता है रख लेते जब मन करता है निकाल देते तुरंद लात मार देते है तो जो लोग मेरे हाँ काम कर भाए होंगे न उनको भी अच्छा नहीं लगेगा तो मैंने इसलिए बड़ा सांती पुर्वक स्कीम डिवाइस किया वॉलेंटरी रिटार्मेंट एक सांती पुर्वक स्कीम है जो ये कहता है कि अपने से वॉलेंटरी रिटार हो जाओ कहने की जो अतना पड़े अपने से रिटार हो अभी तुरत कंपनी छोड़ दो आपको 50,000 रुपे भी मिलेगे छोड़ने का 50,000 रुपे मिलेगा ये जो पेमेंट इंप्लॉईर ने की है कब की जाओ ध्यान दीजेगा छोड़ दी आप लॉई तब तो कि आपने 50,000 कब देंगे जब वो कहेगा अपना रेजिविशन साइन करके देगा कि येस मैं छोड़ आओ तब ना दूगा और जिस दिन रिजाइन कर दिया जा ध्यान दीजे क्या वो इंप्लॉई है अब तो इंप्लॉई है नी तेकि मैंने उसको पेमेंट की कितने की 50,000 रुपे तो क्या वो सैलरी कहलाएगा ये मैं सैलरी कहलाएगा क्यों क्योंकि यानि पास्त इंप्लॉई थी इंप्लॉई का अंतल ballot प्रेसेंग इंप्लॉई नहीं होता है पास्त इंप्लॉई ऑसे भी जो आईगा वह सैलरी है तो वॉल休क्त्री रिटाइमेंट टिव, जो मैं पैसा दोंगा MLS जिनसे स्टेट गौर्वर्मेंट वनी है इन्होंने ये बताया है कि ये लोग गौर्वर्मेंट इंप्लॉई नहीं है बता सकते हैं यही लोग कानून बनाने वाले हैं इन्होंने अपने बारे में बताया है कि हम लोग सरकारी नौकर नहीं है हम लोग गौर्वर्मेंट इंप्लॉई नहीं हैं, हम लोग खुद ही गौर्वर्मेंट रहें और ऐसे में सिंस हम गौर्वर्मेंट इंप्लॉई नहीं है तो जो पैसा आ रहा है वो सैलरी कैसे होगी क्योंकि पैसा जो इंप्लॉई को आता है वो ना सैलरी होती है हम कोई सरकारी नौकर कोई ही ना है ये MPA मिले बोल रहे हैं हम सरकार हैं तो इसलिए हमारे हाथ में जो income आएगी इनका कहना है कि ये क्या है income from other sources चीक है जब अब आगी समझते हैं हम लोग तो हम लोग में कुछ example देखे इससे हमारा mind जरूर clear हो गया हमें पता चलिया कि salary कब है और कब salary नहीं है चीक है और जब भी salary नहीं है in most of the cases you will find कि वो other sources हो जाता है कुछ cases में business भी है जैसे कि partner से firm से जो payment आ रही थी partners को तिकि चाहे salary की हो चाहे interest और capital हो वो सब business की वज़े से है इसलिए पार्टनर की हाथ में क्या था business की income partner सिर्फ हम क्या है business ही तो है और ये पैसा salary और income जो partner को आ रहा है वो business से पैसा कीच की आ रहा है और इसलिए उनकी हाथ में PGAVP की income कहलाती है employer includes formal formal का मतलब होता है past employer का मतलब past employer भी है present present तो आप समझते ही है present का मतलब the current employer जो अभी employer है prospective employer prospective employer का मतलब होता है future employer past employer तो हमने आपको समझा दिया कि मेरे आप पहले कोई job करता था आज नहीं करता है लेकिन मैं उसे कोई payment करूँगा तो वो salary की income उसके लिए कहलाईगी जोब छोड़ने के बाद भी उसको अगर मैं कोई payment करूँगा तो salary की income कहलाईगी उसके लिए present में तो भाई कोई doubt नहीं आपको कि आज वो मेरा employee है आज मैं उसका employer हूँ और कोई भी payment करूँगा तो क्या कहलाईगा salary कहलाईगा समझ लीजे prospective employee यहां थोड़ समझने वाली बात है मेरे परोस में एक office है ठीक है और उसका प्यून अक्सर मेरी office आया जाया करता है फाइल पहुचाने के लिए वो बगल वाली office है जो परोस में office है उसका जो प्यून है अक्सर मेरी office विजिट करता है उस office से file का अदान-प्रदान होता रहता है इसलिए वो जो लड़का आता है बगल वाली office से वो मुझे बगल अच्छा लगता है गलत मैं समझे रही है बहुत अच्छा लगने का मतलब क्या है उसका काम करने का तरीका बहुत अच्छा लगता है ठीक है मेरी इच्छा है कि वो मेरी आफिस में काम करे है यूदि उसे बड़ी समझ है ठीक है बड़ा इंटलिजेंट है बड़ा साथ माइंड बंड लड़का है मैं चाहता हूँ कि वो लगा मेरे यहां जॉब करे है ठीकिन मैं उससे कह भी नहीं सकता है यह बात परोस वाली काम करता है और जिसक़ यह काम करता है उससे भी मीरे बड़ी अच्छे संबन्द है तो मैं कैसे कहँ उसे मैंने एक दिन क्या किया जब वो बंडा मेरी आफिस आया तो मैंने उसे धीरे से मैंने 1000 रुपय उसे दे दिया उसे मुलत सर किस बात का मैंने का रखो बिटा रखो ऐसा है संडे को तुमसे मिलना है दो हंटे के लिए तुम 10 बज़े जला संडे को चले आना तुम मेरी आफिस इस बार संडे को मेरी आफिस को लेगी दस बज़े चले आना, दस बज़े तुमसे मिलना है मैंने कुछ बता है नहीं, बस हजार रुपय उसको दे दिया इससे ये इंशूर हो गया कि बंदा संड़े को दस बज़े जरूर आएगा, आएगा की नहीं, आप को क्या लगता है आएगा, हजार रुपय दिये, मैंने बिना बात के दे दिये आएगा की नहीं, आएगा संड़े को तो जरूर आएगा आएगा अब जब संड़े को आता है तो मैं उससे थोड़ी सी बात ही करता हूँ तो उससे नहीं कि तुम्हें क्या तंखा मिलती है बगल वाली ओफिस में काम करते हूँ उससे बताई कि मैं बगल वाली ओफिस में काम करता हूँ, मुझे दस जा रुपय मिलता है मैंने का एक काम करो, या तुम्हारी वर्द ज़्यादा है, मैं इंकरीज करना उसको तुम्हें 10,000 नहीं मिलने चीए, तुम्हें तो कम से कम भी 12,000 तो मिलनी ही चीए, वैसे तो तुम्हारी वैल्यू 13,000 होनी चीए, लेकिन चलो 12,000 तो कम से कम भी मिलना चीए, का बात तो सही कह रहे है सर, बात तो सही कह रहे है सर, मिलना तो 12,000 ही चीए कम से कम भी, लेकिन व मेरे यहां रहे जब उसी से बलवा दिया अब मैं क्या करूँ उसने बोला सब मिलने तुछ यह बाराजा लेकिन अब मैं क्या करूँ मैंने का अब मैं क्या करूँ कि काम कर तू मेरे यहां रहे बाराजार मैं तुझको दूँगा अब बारा भी क्या चोँ, तेरा अजार रुपे देता हूं, तुझको वो बारा पे एग्री हो रहा था, और मुझे से रास्ता पूछ रहा था, जा सोचो मैं ही रास्ता भी बता दू, अब वो रहेगा की नहीं, रहेगा, वो मेरे यहां जॉइन कर लेता है, और महिना पूरा होता है उसे 13000 रुपए की तंखाभी मिल जाती है अब बात समझेंगा ये जो 13000 में ने दिये ये क्या है सैलरी की इंकम और जो एक हजार रुपए बहुत पहले ऐसे जूट मुठका दे दिया था वो क्या था वो भी सैलरी की इंकम क्योंकि उस दिन उसका क्या था फ्यूचर इंप्लॉयर मैं उस दिन 1000 रुपय दिया था उस दिन इंप्लॉयर नहीं था लेकिन उस दिन future इंप्लॉयर था की नहीं आप अद Ney इंक्लॉयर बना इसलिए वो 13 रुपय ku salary की income है जो 1000 रुपय पहले ले गया था पिता जी भी वहीं काम करते थे, अब मैं भी वहीं काम करता हूँ, मेरा बेटा भी वहीं काम करेगा, और यह देखो अभी उसको छोड़ा, वो तो अपनी बेटे को भी कहरा है वहीं काम करेगा, अब अब जो मैंने हजार उपे दिये थे उसका क्या हुआ, वो उसकी इंकम है, हाँ, income तेसको कहता है, जो भी पैसा आएगा, वो income है, अब income है कौन सी, ये बात अलग है, कौन सी income है आपके हिसाब से, जो 1000 रुपए मैंने दिये थे, उसने मेरी नौकरी जोइन नहीं की, अब क्या होगा, वो income from other sources मन जाएगी उसके, अगर कर लेगा, तो वही 1000 रुपए salary क income कर लाएगी, समझ में आभी बात सब को, तो employer कौन हो सकता है, past employer, present employer as well as future employer, तो ये तो हो गया salary का एक छोटा सा introduction, चीक है, अब हमें एक विशेज बात करनी है, मतलब अब हम chapter में घुस रहे हैं, enter कर रहे हैं, और सबसे पहली चीज़ जो हमें समझनी है, कि salary taxable कैसे होती है, basis of charge, section 15 बताता है, basis of charge, salary taxable कैसे होती है, salary is taxable on receipt or due basis, whichever is earlier, salary is taxable on due or receipt, whichever is earlier, मतलब अगयर salary due हो गई आपकी, अगर आपकी salary due हो गई, आपको receive नहीं होई है, employee ने दिया इन्हीं, salary नहीं दे रहाएं इनकोर अबर बाकी लगा खहे रखा है पैसा, तो भी salary आपके हापर taxable हो जाएंगी, अगर आपको salary receive हो गई और डू नहीं हुई है। साली आपको रीजिव हो गई डू नहीं हुई इसका मतलब क्या है एडवांस में पैसा पागए। ठीके डू तो अभी हुई है अजिए क्यों डू नहीं हुई। क्यों कि आप आगे के 3 महीने के साल नहीं उठा के बैटें हो दू कहा हो गई। वो due तो आरी को तीर मेंगे में होगी ना। So our due होई ही नहीं आरी फिर भी आपको receive हो गई है क्या वो भी taxable हो जाएगा? हो जाएगा जो पहले हो गया due पहले हो गया तो taxable, receive पहले हो गया तो taxable हम इन फेक्ट पहले पहले word यूज करते ही नहीं है basically we need to do calculation हमें तो जोड़न आया दिया, हमको तो इंकम जोड़के निकालनी है कि कितनी साली की इंकम बैठती है, तो अर्लियर वर्ड हमारे लिए ज़्यादा सुटेड नहीं है, हम जो वर्ड यूज करते हैं, वो यूज करते हैं, अगर आपको याद आ रहा हो, तो बेसे किक क्लास में मैंने ये बात आप उस दिन भी समझाई एगी, जो जल्दी होगा वही ज्यादा होगा, समझे क्यों, जो जल्दी होगा वही ज्यादा होगा, अगर आप 12 महीने काम किये हो तो sis l'd Curtique your county 12 महीने कर दो किये हो न्यविशन दो महीन करेंगे हम ए्जीं कर लिरे एक पर dł काम क्रते हो दो महीनई काम किया प्र दो महीना घर पर आएंगे तो महीना करेंगे प्र धर दो मेना काम करते हो अगर आप 12 मीने काम करते हो तो सालरी डी होती 12 मेने की लेकर है अगर हम पैसा receive करने की बात करें तो हो सकता है आपको 10 महीने की तनखा मिली हो possible एक searching नहीं है भै receive तो कम भी हो सकता है अभी इंप्रायर नहीं दिया है तो महीने की ये बाकिं चल गई हो गई है कि रिखी लिग माहिन की हो घुत है घूलियनय की शेया थे माहिने की हो गई है और और क Loud को हुए 15 मेरी मिल गई हो एक रहं को कि अधिकी कि NS में अपने रिक्विस्ट एम्लाय को है इंप सालिय बात समझेगा अगर उंब दढर मन है तो due तो बारा महीने की होगी, लेकिन receive हो सकता है, दस महीने होई हो, हो सकता है, बारा महीने की होई हो, और हो सकता है, पंदरा महीने की हो गई हो, अब एक एक case को पगड़ते हैं, सबसे पहले हम ये वाला case समझेगे, बारा महीने की due, लेकिन दस महीने की payment, इस case को समझेगे, क्या चीच पहले हुआ है due की receive due पहले हो गया 12 महिने का due हो गया अभी receive नहीं हुआ receive पीछे हो रहा है देर में हो रहा है तभी तो receive पीछे है receive 10 महिना है बास समझे क्या चीच जल्दी हो रहा है अगर हम आसे कि या जल्दी जल्दी हो रहा है due जल्दी हो रहा है receive पीछे पीछे चल रहा है देखो दसी महिना भी receive हुआ है जैनि due आगे चल रहा है receive पीछे चल रहा है कौन सा earlier है which is earlier earlier क्या है क्या है जल्दी जल्दी हो रहा है due क्या है जल्दी जल्दी हो रहा है due जल्दी जल्दी हो रहा है सब को समझ में आया कि नहीं ये बात ड्यू जल्दी हो रहा है अब एक बात बताएं ये ड्यू जल्दी हो रहा है ना जादा क्या है ड्यू ये तो जादा है बारा महिने के साल दी whichever is earlier का मतलब ही होता है whichever is higher अरे वही चीज़ जादा होगी जो जादा तेजी से चल रही है अब यहाँ वाले example में समझाएं जादा दिमाग पर जोर नहीं देना अगर नहीं समझ में आएगा ना तो सीधे रट लेना whichever is higher whichever is earlier का मतलब होता है whichever is higher जोर दिमाग पर उतना ही देना कि दिमाग खटे ना आईए यहाँ पर समझते हैं ड्यू बारा महिने की हुई रिसीफ पंदरा महिने की होगई सहले ड्यू बारा महिने की हुई रिसीफ पंदरा महिने की होगई मुझे बताएए क्या चीजी से हो रहा है आगे आगे क्या चल रहा है रिसिप्ट आगे चल रहा है कि ड्यू आगे आगे चल रहा है यही तो है पंदरा मैंने की सालरी रिसिप्ट तो जो अर्लियर होगा वही जादा होगा बच्चो देगे यह बात तो अब मैं आप उसे बोलूँगा जो मैं बोल रहा हूँ वो याद करेंगा सालरी इस टाकसेबल रिसिप्ट और ड्यू बेसिप्ट विचेवर इस हायर ड्यू या रिसिप्ट में से जो जादा होगा वही आपके हाथ में टाकसेबल रहा है आईए एक्जामपल करते हैं इसके लिए एक्जामपल नंबर वन छोटे एक्जामपल से आगे धीरे धीरे बढ़ते जाएंगे और तीन-चार क्यालकुलेशन में हम रों कोसेश करेंगे कि सैलरी कितनी टैकसेबल होती ये निकालना आ जाए हमें सैलरी कौन से येर की निकालनी है बच्चों ये भूलना मत मैं फिर से लिख देता हूँ हमें कैलकुलेट करनी है सैलरी फॉर प्रिविस ये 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 बात भूलिए गाल लिए टीक है मिस्टर एक्स जॉइंड जॉब और ये एक्जामपल लिखी है आप सभी नोट करेंगे उसे देखना नहीं है नोट भी करना है Mr. X joint job on 1518 salary salary gets due on last day of each month and is paid on fifth day of next month salary per month is rupee 30,000 आपको निकलना बच्चों ये question मैं ही solve गराऊँगा आपको पहले question समझ लीजिए Mr. X ने job join की है 152080 salary gets due on last day of each month salary due कब होती है last day of each month और और वो टेक अपको होती है अगले महिने की पार्च तारिक है इस due का मतलब क्या होता है बच्चों अब ये मैं आपको बता दू due का मतलब होता है किस date को employer अपने books of account में salary table की entry करता है इसका मतलब ये होता है कि salary gets due on last day of each month तो पता है last day of month को वो एक entry करता है कौन सी entry करता है salary account debit to salary payable कितना 30,000 जिस दिन employer ये entry करता है न जिस दिन employer ये entry करता है वो कहलाती है salary due date what is salary due? जिस दिन employer salary payable की entry करता है अपनी books of account उसे कहा जाता है salary due की date जिस दिन employer payment करता है वो employee के लिए कहलाता है receipt की date जिस सुनेगा यहाँ पे लिखता है na salary is taxable on receipt basis और due basis whichever is higher receipt का मतलब क्या है? receipt का मतलब है employer की payment सीदी से बात है employer की payment ही तो employee का receipt होगा और due का मतलब क्या है जिस दिन employer salary payable की entry करता है employer salary payable की entry करता है basically आप ऐसे समझ लीजे employee के हाथ में salary की income taxable होती है वो depend करती है employer की accounting employer कीinkron can count करता है इसी पर dependent होती employee की salary की income जिस दिन employer salary table की entry मारता है उसे कहा जाता है due होना और जिस दिन employer payment की entry मारता है उस दिन कहलाता है salary का receive होना अब payment की entry कुस दिन करता है of the next month को ये करता है फिरिग का है इंर्ड करता है पेमेंट की salari payable debit है शीया रूप्यां के तू-बैंने कर तो यह यह जो पहली वाली इंकरी है है इसे कआ जैता है DUNG इंकरी और यह जो इंटरी है इसे कहा जाता है employee के respect में, इंप्लॉयर का पेमेंट इंट्री है, इंप्लॉय के लिए ये डियू है और यहीं इंप्लॉय के लिए ये वाला रिसिप्ट है सबसे पहली यह वाली इंट्री किस दिन मारेगा employer आप बताओ उह को यह पहली वाली जो इंट्री हैं सबसे पहली बार कब मारेगा employer x ने job join किया है 1518 को एक माई को job join किया तो पहली इंट्री कब मारेगा वो salary is due on last day of each month हर मेनी की आकरी तारीख को गोजिए चालिध की स्वैली पेवल की इंट्री करदेता है, यहीं पहली इंट्री मारेगा 8 2518 को यह वाली और सबसे पहली इंट्री यह वाली कमारे का इंट्रायर अगले महिने की पास तारीक को पेमेंट करता है तो मई की सालरी का पेमेंट होती है पाँच जून को तो 5618 को पहली बार यह वाली इंट्री होगी सबको इतनी बात समझ में आई गी नहीं आई पहले तो यह बताईए यू का मतलब होता है पेबल साली पेबल की इंटरी करना रसेट का मतलब होता है साली पेमेंट की इंटरी करना कोई तकलीफ यहां तक ठीक है अब आप यह बताइए प्रीविएस येर 18-19 में साली ड्यू कितनी बार होगा सभसे पहली बर ड्यू हुआ है 30 मय को तो मय में ड्यू हो गया पिर अगला ड्यू कब होगा 30 जून पिर 30 जुलाई आखरे ड्यू कब होगा 30 मार्च 2019 ठर्टियेट मार्च 2019 आखरे ड्यू होगा प्रीविएस येर 18-19 में अदि आप प्रीवेस एंटीन नाइटीन का बस ड्यू देखिए, तो माई से लेके माच तक हर महिने में ड्यू होगा, यानि ग्यारा बार ड्यू होगा, ड्यू होगी सैल्दी ग्यारा पार, तीस हजार इंटू इंटू इंट ग्यारा, तीन लाग तीस एजार, receipt receipt का मतलब है employer ने payment entry कावा रही previous year 1819 में पहली payment की entry आ रही है जून में 5 जून को आखरी payment की entry कब आएगी ऐसे 5 जून को भी आएगा 5 जुलाई को भी आएगा 5 जून को मई वाला पे हुआ जून वाला 5 जुलाई को पे होगा जुलाई वाला 5 अगस्त को पे होगा आखरी payment की entry जाएगी मार्च में 5 तारिक को हाँ और जो मार्च वाली salary होगी ना वो तो April में payment जाएगी तो वो भूल जाओ अभी ठीक है previous year 1819 में कितनी बार payment की entry कर पाएंगे हम जून से लेके मार्च तक entry करेंगे पाँच जून से लेके पाँच मार्च तक entry होगी क्या बार होगी तो देखिए हर महीने में entry हो रही है जून से लेके मार्च तक बस April मही में नहीं होई यानि entry receipt वाली जो है वो दस बार है 30,000 इंटू 10 30,000 मिला कितना employee को 30,000,000 रुपे मिला है लेकिन income 30,000,000 के लाईगी क्योंकि due एक 11 मेने की हो चुकी है सबको समझ में आया के नहीं आया ठीक है एक दूसरा question दे copy कर लीजिए अच्छे से entry वोदर सब copy कर लीजिए entry का मतलब भी लिख लीजिए आगे देखिए example two Mr. X joint job on 1-1-80 salary gets due on last day of each month and is paid on fourth day of next month salary per month is equal to 40,000 calculate salary income for PY 18-90 PY आगे यहां तक question job की joining date दियान दिजेगा हमने 1 January 2018 इंकम हमको 1 January 2018 सा नहीं जानी है हमको इंकम जानी है बस previous year 18-19 previous year का मतलब from 1st April 2018 to 31st March 2019 यह आपको income नहीं है अब यह देख लीजे कि इस previous year में कितनी बार due हुआ और कितनी बार receive हुआ solution बस ऐसे ही निकलेगा due कितनी बार हुआ और receive कितनी बार हुआ जो ज़्यादा है वो income है तो 40,000 इंटू कितना मेना करना है due के लिए और 40,000 इंटू कितना मेना करना है receipt के लिए बस यह देखना है आपको सोचिए और बताईए बताईए जर्म salary due हर महीनी की आखरी तारिक को होती है तो भई April में भी salary due होगी April 2018 में भी salary due होगी March 2019 में भी salary due होगी की नहीं होगी हर महीनी salary due हो रही है अपने 1118 से job join किया है तो हर महीने January से लेके अब हर महीनी salary due होगी हम दो concern है previous year 18-19 से तो बस उस previous year की बात कर लेते हैं तो April 18 से लेके March 19 हर year में salary due हो रही है 12 मन तक salary due होगी को रही है क्या हर महीने में salary भी receive हो रही होगी April में receive हो रही है salary April 18 में हाँ 4 April को salary receive होगी कौन सी March 18 वाली 4 April को भी salary receive होगी है माई में ही receive हो रही है हर माई में हो रही है क्या March 19 में भी salary receive हो रही होगी बिलकुल रही हो रही होगी 4 तारीकों February 19 वाली यानि हर महीने की 4 तारीकों तो salary receive हो रही है अवे हम तो January 18 से इस तरह जॉब कर रहे हैं ना तो हर महने की चारता है एक हो सेल्ड को और हम आपको एक बात बताएं कि kya सिखाने के लिए हम ने ये और basically due or receive में अंतर तबी आता है जब during the current year हम या तो नौकरी छोड़ देते हैं या तो during the current year हम नौकरी जॉइन करते हैं अगर कोई पहले से नौकरी कर रहा है और लगातार करते जा रहा है तो साल में बारा बार due होगी और बारा बार receive होगी पिछले मेंने काएगा जब कोई भी आएगा हर मेंने आएगा न सालरी बस इतना common sense लगाओ कौन से मेंने काएगा क्या आएगा छोड़ दो अगर अब पहले से नौकरी करते चले आ रहे है तो हर मेंने तो सालरी आ रही है वो हो सकता है पिछले मेंने की हो या कुछ भी होगी आती तो हर महीने है ना तो बारा महीने सेलरी आएगी अब बारा महीने काम के इसे बारा महीने डियू भी होगी बिसिकली डियो और रिसीव बराबर होता है उनके लिए जो पहले से काम करते चले आ रहे हैं और साल के बीच में कभी नौकरी छोड़े भी नहीं है तो बारा महीने उनका डियो होता है बारा महीने रिसीव भी होता है हर महीने काम किये तो बारा मैंने due हुआ और हर मैंने salary भी पाएं तो बारा मैंने receive हुआ ये तो उनके case में receive इसका कम हो जाता है जो current year में job join करते हैं अब ऐसे समझे समझे है current year में ही हमने job join किया और salary हमको मिलती है अगले मैंने की पांस तारेको तो भाई काम एक महीना इस बार ज्यादा हो गया इस साल और सैलरी एक महीने कम आई क्योंकि पहले महीने हमको सैलरी रिसीव नहीं हुई होगी अगले महीने से रिसीव हुई होगी ना समझ में आ लिए यह बात तो जो पहले साल हम जिस साल जॉब जॉइन करते हैं उस साल यह अंतर आता है कि ड्यू तो मेरी ज्यादा होगी मान लिजे हम इस साल एप्रेल में जॉइन करेंगे तो एप्रेल की सालरी तो मैं में आईगी न तो इस बार सालरी हमने काम किया बारा महिने ये सालरी पाइब इस 11 मुलने में तो ये पहले साल ये अंतर आता है तो मुटा मुटी हम आपको यही समझाना चाहते थे जो काम करते चले आरे बरसूर से उनके लिए ड्यू रिसीव सब बराबर ही होता है वैसे थे आईए थोड़ा सा टेक्निकल कुश्चिन होगा इसमें हम बंदे को जॉइन कराएंगे छोड़वाएंगे भी जॉब दूसरी रॉकरी भी जॉइन करादेंगे बहुत कुछ कराएंगे अब आप हमको बताएगे का ड्यू कितना हुआ रिसीव कितना हुआ एगे हैं आपके इसमब प्री थे Mrs. X जिएड आ लिएट नみ फफ एक्वेश को अब्सन करवाएंगे आ आएट रसे यह काुए अार करता करवादास टॉब ऑ्योब फोड़? सलरी gets due on gets due on third day of next month salary due गी अगले माईने की तीन तारी को employer कराता है मतलब salary table की entry पता है कब पता है April की अगर entry होगी तो वो माई की तीन तारी को entry करेगा salary account debit to salary and paid on fifth day of next month और पेक अप करता है अगले में नहींगी पांस तारी को यानि अपरिल की salary तीन तारी को due कराता है और पांस तारी को पे करता है Mr. X left job on 31st अगस्त 2018 and joined system क्या है salary due होनी का यहां पे salary नहीं तारी में आपको जाटी है यानि नहीं आपको का यानि तारी को वे वे आपकोप्णना तारी में में आपको यॉव़ाद। कि यह जाए अब खुद चलिए देखिए इधर ए लिमिटेट की जॉब जोइंग की इसने एक पांच अठारा को ठीक है ड्यू कितना हुआ बताईए गजरा क्या बार 30,000 ड्यू होगा 30,000 ड्यू क्या बार होगा एक पांच अठारा को जॉब जोइंग की है अगले महिने की तीन तारीक को ड्यू होता है उसने जॉब कब छोड़ी है एक एक चीज़ पे ध्यान दीजिए एक पांच को जॉइंग किया अगले महिने की तीन तारीक को सेले ड्यू होती है और 31 अगस्त को उसने छोड़ दिया तो पहली बार कब दी होगा और आखरी बार कब दी होगा वो देख लिए तो महीं हम काउंट कर लेंगे अगर मही में जॉब जॉइंग करते हैं तो पहली बार दी होगा तीन जून को अगले महीने की तीन तारीकों लिए होता है तो तीन जून को पहली बार दी होगा नोट करते रहिए अपने दिमार में तीन जून को पहली बार दी होगा तीन जून को पहली बार डी होगा आखरी बार कब डी होगा अगस्त में जॉप छोड़ दी तो अगस्त वाली साल्डी तो मिलेगी ना हाँ अगस्त तक काम किये थे तो अगस्त की साल्डी जो डी होगी वो तीन सेप्टेंबर को होगी तो तीन जून से 3STV reviewing है. पहले बार 3 Tillang को आकरी बार 3STV को. क्या बार दियू का बार दियू का बार हुआ? Jul, July, August Wow June, July, August, October तो एहां हम लिख देती हम यहां पर into 4 ठीख है? अब ध्यान देखें limitation on कि इत्नी बार new हुआ है वी देखना है अब हम एक काम करते हैं पहले तीज जर का रिसिव डेख लेते हैं तीज जर रिसीव क्या बर्गवा है रिसीव जो होता है वो होता है अगले मैने की पांस तारिक को देखो बचो रिसीव होता है अगले मैने की पांस तारिक को तो जो माई में हम जाओ जेंग किये तो अग्या मैनी की पांस तारीक हो यानि हमको पहली बार सैलरी मिली पांच जून को ठीक बूल रहें कि नहीं और आखरी बार सैलरी हमको कब मिलेगी अगस्त अकान की है तो अगस्त की सैलरी मिल जाएगी पांच सेप्टेंबर को आकरी बार मिलेगी पांस सप्टम्बर को पहली बार पांच जून को आकरी बार पांस सप्टम्बर को क्या बार सैलरी मिली हमको तीज़ जून जुलाई अगस सप्टम्बर चार बार मिले बच्चों इन टू चार अब नेश्ट काम क्या करना है अब हमको देखना है कि कितनी बार बी लिमिटेड वाली salary ड्यू हुई बी लिमिटेड वाली salary कितनी बार ड्यू हुई ये देखना है चीखे भाई देखते हैं हमने job join की एक September को और last day of the each month salary ड्यू हो जाती है माईने के आखरी तारीको salary ड्यू हो जाती है तो September की आखरी तारीक को salary ड्यू हो जाएगी नब पहली बार 30 September को हो जाएगी 30 नो को आखरी बार कब होगी भाई जॉब तो छोड़े लिए तो हर माईने salary ड्यू होगी अब मार्च तक 21 मार्च को आखरी बार ड्यू होगी समझ में आया की नहीं आया जल्दी से जहान तो इधर last day of the each month को salary ड्यू होती है महिने की आखरी तारीक को September में job joint की है तो 30 September को पहली बार ड्यू हो जाएगी और आखरी बार ड्यू होगी मार्च में क्या महिना हो गया September, October, November, December, January, February, March September, October, November, December, January, February, March चार तिन साथ महिने ड्यू होगी है चार्थ महिने की salary ड्यू होई है तो इसमें हम लिखेंगे 30,000, सॉरी 40,000 इंटू साथ Receive का बार होई है बच्चों अब ये देखो Receive जो ये बता रहा है ये कहता है कि Receive होती है अगले महिने की साथ तारीक को अगले महिने की साथ तारीक को सेप्टेंबर में जॉब जॉइन की हैं बी लिमिटेड पहली salary कप आएगी बो आप बोलोगे सेप्टेंबर में जॉब जॉइन की हैं अगले महिने की साथ तारीक को salary आती है पहली salary कप आएगी साथ अक्टूबर को साथ अक्टूबर को भी आएगी फिर नॉंबर में आएगी दिसंबर में आएगी जनुवरी में आएगी फर्वरी में आएगी मार्च में भी आएगी तीक है साथ मार्च को आखरी बार से लिए आएगी इस प्रिविएस इयर में इस प्रिविएस इयर में प्रिविएस इयर 18-19 से मतलब है कि इसमें क्या बार डियू हुआ इसमें क्या बार इसी हुआ तो भाई साथ अक्टूबर से आना सुरू होगा और साथ मार्च तक आएगा हर महिने साथ तारिक को तो अक्टूबर नॉमबर दिसम्बर जनुवरी फर्वरी मार्च छे महिने तक आएगा तो चालिस अजार इंटू छे हो गया चाल्कुलेशन कर लीजिए चाल्कुलेशन कीजिए 40,000 इंटू 7 यह हो गया दोलाक स्टी अजार और तीजार इंटू चारी इकलाक भीजार जालाग यह वाला हो जाएगा 6,24 दो लाक चालिस जार और तीज जार इंटू चार एक लाक भीजार तीन लाक साथ जार तो सालरी की इंकम कितनी हो गई जो दोनों में से जाता है चालाग तो जिनोंने सही किया बहुत अच्छी बात है और जिनोंने गलत किया उनको बात समझ में आई की नहीं यह इंपॉर्टेंट है गलत करने के बाद भी अगर सही चीज समझ में आ जाए तो अच्छी बात है अच्छा आ जाएए वापस से बुक पे इसके बाद आपको एक इलस्टेशन मिलेगा यह आप घर पे कर लीजेगा यह अच्छी इलस्टेशन इलस्टेशन थ्री जो हम लास्ट एक्सांपल कर आए ना इसके जैसा है इसमें जॉब जॉइन छोड़ रहा है वापस से दूसरी जॉब जॉइन कर रहा है पहले 35 यार की नौकरी थी फिर 40 यार की हो गई आपको एक और इंगी डियो और रिसिप देखना है चिक है और निकालने का तरीका यही अपनाएंगे आप यू बनाएंगे रिसिप बनाएंगे जो ज़्यादा होगा वो सेलरी की इंकम लिखेंगे चिक है इसकी उपर देखी एक चीज और था more than one employer अगर माली यही मैं पाँच जगण नौकरी कर रहा हूं दो दो गुंटे की दिन में दस गंटे काम करता हूं दो दो गंटे की पांच जगण अव्य से जो पेमेंट आए गी वो सालरी पांच जगण आए गी वो पांच जगण आए यह वो सालरी की इंकम है इलस्ट्रेशन वन यह आप घर पे ही देख लेंगे हाई आप बहुत एलर्ट हो जाएए अभी अगर कुछ कर रहे हूं वीडियो देखने के साथ साथ तो उसे एक बार के लिए रूम दे क्योंकि यहां से अब जो बात मैं कहने जा रहा हूँ वो बहुत ध्यान से सुनना है टाक्शेशन वो सब्जेक्ट है जो बहुत फ्रिक्वेंटली चेंज होता रहता है और जब से बीजेपी गॉर्मेंट आई है तब से इसकी चेंज होने की फ्रिक्वेंसी और हाई हो गई है Are you aware of the fact कि 2019 में टाक्शेशन कितनी बार चेंज हो गया एक आया था इंटरिम बजट यह था फरवरी 2019 में इसने चेंज किया फिर उसके बाद यूनियन बजट आया यह जुलाई 2019 में इसने हमारे टाक्स को चेंज किया उसके बाद सेप्तेंबर 2019 में गॉर्मेंट ने कॉर्पोरेट टेक्स रेट भी चेंज किया पता है आपने चार-चार कॉर्पोरेट टेक्स रेट पढ़े हैं याद भी है कि नहीं बेसिक कॉंसेट चेप्टर में 25 परसेंट देन 22 परसेंट देन 15 परसेंट एंड 30 परसेंट पता है पहले से 25 परसेंट और 30 परसेंट ही था ये 22 परसेंट और 15 परसेंट वाला सेप्तिमबर 2019 में आया अरे जनरली यही होता था एक बार बजट आता था और जितने चेंज़ेस होते थे सब आ जाते थे लेकिन गॉर्मेंट टाइम टू टाइम मतलब ये पर बजट आ गया उसके बाद भी चेंज़ेस आ रहे है मैं तो और बता दू आपको अक्टूबर 2019 में मतलब ये 2019 मंदी का दौर चला और ऐसा लग रहा था कि मंदी से उभारने के लिए गॉर्मेंट खटा खट लॉस को चेंज़ करते जा रही है गॉर्मेंट ने इतने सारे चेंज़ेस की हैं जीस टी में भी इस दोरान किसी पे जीस टी कम कर दिया कि मार्केट उठ जाए आटो मुबाइल सेक्टर की जीस टी को पूरी तरीके से चेंज़ कर दिया कॉर्परेट टेक्स रेट चेंज़ कर दिया कि टेक्स रेट कम कर देंगे सायद कुछ मार्केट में क्या हो ग्रोथ दिखाई दे इनफेक्ट ये भी एक्सपेक्टेट था कि दिवाली पे अगर ऐसी मंदी रह गई तो वैपार पूरी तरीके से चौपट हो जाएगा नस्ट हो जाएगा और सायद गौर्मेंट परसनल टेक्स रेट भी चेंज़ कर दे इंडिवीजूल का टेक्स रेट भी तो आप समझ पा रहे हो इस बार बेसिकली टीचर कितना वरिट था हर मॉमेंट पे ये सोच रहा था कि अगला स्टेप गौर्मेंट का क्या होगा और हमने जो वीडियो बना रखी हैं बच्चों के लिए उसमें क्या क्या परिवर्थन करना पड़ेगा हमने जो बुक्स प्रिंट करा रखी हैं उसका क्या होगा ठीक है कितनी बार इमेंट करना पड़ेगा और कितना होड़ करें कहां तक रुकें गौर्मेंट के किस स्टेप के लिए रुके रहें अभी हर साल ऐसा नहीं होता था हर साल चेंज़ेस आते थे एक बार आता था बजट के तरू बजट जैसे ही पास हो गया तो जो भी चीज़े है फाइनल है और हर समय एक डर भी बना रहा है कि अगला स्टेप गौर्मेंट का क्या होगा और गौर्मेंट क्या चेंज़ेस और करव देगी ठीक है तो बहुत सारी चीज़ ऐसी है जहां पे हमने लेट्चर भी उसको इंकलकेट इन दे मीन टाइम नहीं किया हुआ है मतलब कोई एक छोटी सी चीज़ है जो बेसिकली चेंज हो गई राइट अब जिस दौरान मैंने उसकी बात कही हुई है वो मैंने रिकॉर्ड कर ली है वो बात मैंने रिकॉर्ड कर ली है तो मैं आगे पीछे उस चेंज़ेस को आपको एमेंडमेंट के जरीए क्या कर रहा ह रहा हूं बता भी दे रहा हूं तो मैं आपको एक बात बताने जा रहा हूं कि salary में दो जगा change है ठीक है बहुत छोटी सी बात है right उसका पूरे salary chapter से पे बहुत ज़्यादा कहीं असर भी नहीं है right वो अपने आप में कि stand alone बात है मैं आपको जड़ा सा उससे अवगत खरा दू कि वो क्या change है right क्योंकि अगर मैंने कुछ और कहा है उस बात पे वीडियो की दौरान तो आप उसे neglect कर सके तो देखिए वो change क्या है मैं आपको बता हूं देखिए salary की computation में computation of taxable income from salary यह आपके book में चार्ट है starting के third fourth pages पे ही होगा देख लीजे salary chapter जहां पे start हो रहा है न देखिए I believe fourth fifth page तर third से fifth page के अंदर कहीं आ रहा होगा यह performa of taxable income from salary इसमें मैंने salary के सारी component जोडने के बाद gross salary लिखा उसमें सिर्फ deduction दिया तीन तीन एक standard deduction entertainment allowance employment tax standard deduction मैंने आपको सिखा रखा होगा lecture के दौरान 40,000 लेकिन यह 40,000 नहीं है student this is 50,000 अब गवर्मेंट 50,000 रुपय का standard deduction दे रही है salary employee को थोड़ा और फायदा होगा 50,000 रुपय लेस हो जाएंगे instead of 40,000 तो मैंने lecture के दौरान possible है कि मैंने कई जगा 40,000 रुपय standard deduction बोला होगा राइट किया इससे बहुत फर्क पढ़ गया हमारी वीडियोस पे बिल्कुल भी नहीं ठीक है तो आप ध्यान दीजिएगा जहां-जहां मैंने 40,000 बोला है उसे 50,000 मानिएगा और हमारी जो new book है अगर आपके पास new book available है तो उसमें already 50,000 लिखा भी हुआ है राइट तो it is quite possible देखे मैंने salary के कई सारी lecture लिए रखे है ठीक है it's approximately I believe somewhere around ten lectures ठीक है दस lecture के आसपास होंगे exactly मुझे याद है अब क्या हर एक जिगह पे उसे change कर पाना जहां-जहां 40,000 बोला है साथ वो feasible नहीं है तो मैंने सोचा कि एक वीडियो में मैं आपको ये बात बता दू कि जहां भी 40,000 बोला है उसे आप 50,000 रुपे मान लीजेगा चिक है और एक छोटी सी बात और बतानी है आपको ये देखिए ग्रैचुटी का चार्ट है साथ में आठ में पन्ने तक तहीं आना चाहिए आपकी बुक में salary chapter के जैसा खोज लीजी जल्दी से तो देखिए यहां पे तो 20 लाक रुपे है लेकिन यहां पे 10 लाक रुपे है यहां पे 10 लाक रुपे है बुक में 10 लाक रुपे ही दिख रहा होगा आपके लेकिन हो सकता है लेक्चर के दौरान मैंने इसे 20 लाक बोला है मैं रिपीट करता हूँ अपनी बात को यहां पे 10 लाक रुपे है लेकिन मैंने lecture के दौरान इससे 20 लाख रुपे बोल रखा है उसे 20 लाख न मानिएगा यहाँ पे 10 लाख ही है लिमिट तो these were two little changes that need to be incorporated in lectures of salary chapter salary chapter की lectures में इसको incorporate कर लीजेगा ठीक है बाकी सारी चीजे एकदम perfect है calculation जो है practical problem की कुछ calculations वगर होंगी वहाँ पे मैंने previous year 18, 19 ऐसा बोल के solve कराया होगा बट आपको तो पता ही है आपको exam में previous year 19, 20 लिख के solution को करना है तो accordingly उससे कोई फर्क पढ़ता नहीं है बाकी चीजे आपको पूरा पूरा amended class की मिला है तो कोई भी update आप बस इतना समझ लीजे कि आपकी कोई भी updation ऐसी नहीं है जो छोट जाएगी मतलब you will be fully equipped, you will be fully updated कुछ भी छोटने नहीं दूँगा सारी चीजे एकदम perfect आप examination के लिए सीख के जा रहे है जहां भी मुझे लगता है कि there need to be checked or that need to be amended तो मैं क्या करता हूँ दो रास्ताया है एक या तो मैं पूरी-पूरी series को lecture के change कर देता हूँ पूरा नया recorder देता हूँ कभी-कभी मुझे लगता है कि बहुत छोटी सी बात है there need to not be full revamp पूरा-पूरा lecture हटा के नई series को लाने के आवशकता नहीं है अगर मैं 2-4 minute की बात कहके अपनी बात को पूरी कर पाता हूँ तो साहब यह ज़्यादा बहतर होगा तो कभी-कभी मैं यह रास्ता भी अपना लेता हूँ तो I hope you will not be worried in any manner आप बिल्कुल भी परिशान नहीं होंगे और अराम से चीजों को करेंगे तो keep loving, keep enjoying good morning to all we had already started with chapter salary in the last class wherein we studied that any payment made by the employer to employee is salary in fact any benefit from employer to employee is salary और उसके बाद हम लोग ने बस एक charging section basically देख लिया था जिसमें यह पाया कि salary is taxable on due or receipt basis whichever is earlier और earlier का मतलब होता क्या है technically या फिर practically higher due or receipt में से जो ज़्यादा हो जाएगा वो salary की income taxable हो जाएगी कहने का मतलब यह है कि अगर आपने साल में 12 महीने काम किये तो obviously due तो 12 महीने होगी अगर आपको salary receive होती है 10 महीने की तो भी 12 महीने की salary taxable होगी क्योंकि due जादा हो गया 12 महीने होगा receive 10 महीने होगा फिर से repeat करते है अपनी बात को कि अगर आपके 12 महीने काम की है तो technically आपकी salary तो 12 महीने की due ही लेकिन हो सकता employee ने आपको advance salary टे कर दिया हो और इसलिए आपको salary कितनी मिल गई है 15 महीने की तो आपके हाथ में taxable क्या होगा 15 month salary will be taxable in your hand as because due on receipt में से ज़्यादा क्या है receipt इतनी बात हम लों ने की थी last class में अब जो बात आपको समझाने जा रहे हैं वो यह है कि अगर आपको foreign currency में salary मिलती है तो आपकी taxable salary क्या हो ज्यान दीजेगा इंडिया में income tax act के तहत जो हम income compute करते हैं वो Indian currency में होना चाहिए अगर मुझे पैसे dollars में भी मिल रहे हैं तो income dollar में compute नहीं होगी हमें salary मिली 100 dollar तो क्या मेरी income 100 dollar है नहीं income tax act कोड़ी ना पैचानता है foreign currencies को हमें income compute करनी पड़ेगी इंडिया नोपी तो अगर हमें foreign currency से Indian currency में अपनी salary को convert करना है तो पहले तो थोड़ी सी foreign currency की knowledge होनी चाहिए हमें समझ में आना चाहिए कि foreign currency में अगर कोई payment आती है तो उसे Indian currency में convert कैसे किया जाता है उसकी थोड़ी सी knowledge होगी तो हम उसे use करते हुए क्या करेंगे हम रोग एक calculation कर लेंगे अपनी income को भी compute कर देंगे यह जो foreign currencies होती है उसके two way courts होते है और regularly इसका rate fluctuate करता है ठीक है अब बात आती है यह rate देता कौन है यह आज dollar का rate 70 रुपए है या 71 रुपए है 72 रुपए है 70 रुपी 71 72 यह देता कौन है यह rate देती है RBI और एक single rate नहीं होता है किसी भी foreign currency का two rate होता है इसलिए हम उसे बोलते है two way quote आईए समझाते हैं आपको जैसे आज का अगर आप dollar का rate देखेंगे तो हो सकता है कुछ इस तरीके से देखने को मिले dollar one is equal to 70 rupees 20 पैसे dash 70 rupees 90 पैसे क्या मतलब हो इसका dollar का सिफिक single rate नहीं मिलेगा आपको दो rates मिलेंगे इस तरीके से इसलिए से कहा जाता है two way quote what do we call it as two way quote दो rate क्यों होते हैं पहले वाले rate को कहा जाता है buying rate और दूसरे वाले rate को कहा जाता है selling rate पहला वाला क्या होता है buying rate और दूसरा वाला क्या होता है selling rate तो आई ये समझते हैं कि इसका मतलब ऐसा होता है कि मुझे अगर डॉलर खरीदने है तो मैं 70 रूपी 20 पैसे में खरीज सकता हूँ और अगर मुझे डॉलर बेचने है तो मैं 70 रूपी 90 पैसे में बेच सकता हूँ ये मतलब हुआ क्या अगर ये मतलब होता है तो फिर हम पढ़ाना लिखाना छोड़ देते 70 रूपीज 20 पैसे में डॉलर खरीचते और 70 रूपी 90 पैसे में डॉलर बेज देते यही काम ही करते पढ़ाने का क्या मतलब है मतलब काम करने का क्या मतलब है तेकनिक अलिए अगर 70 रूपी 20 पैसे में डॉलर मिल रहे हैं और 70 रूपी 90 पैसे में डॉलर मिल रहे हैं ये बाइंग और सेलिंग रेट RBI देती है कौन दे रहा है ये बाइंग और सेलिंग रेट RBI RBI कह रही है कि मैं बाइंग करूंगे कौन से रेट पे 70 रुटाय 20 पैसे पे और RBI कह रही है कि मैं सेल कितने में करूंगी 70 रुपी 90 पैसे में अब बात बताएएए मुझे अगर डालर खरीदना है तो मिलेगा कितने में उतने में मिलेगा जितने में RBI बेच रही है RBI का बेचने वाला रेट कितना है सत्तर रुपया नब्डे पैसा यह नि मैं अर्बियाई से अगर खरीदूंगा मैं खरीदूंगा तो मुझे मिलेगा सत्तर रुपया नब्डे पैसे का और मैं अर्बियाई को बेचूंगा तो मुझे कितने का बेचना होगा सत्तर रुपया 20 पैसे क्योंकि RBI buy करेगी 70 रुपय 20 पैसे के रिट तो buying and selling rate यह जो होता है इसमें वो RBI का होता है यह ध्यार दीजेगा ठीक है public के term से अगर आप बात करेंगे तो यह reverse हो जाएगा whatever is buying rate of RBI will become selling rate for the public and whatever is selling rate for the RBI will become buying rate for the public did you understand so दीजे हमें public के साफ से बात ही buying rate selling rate पहला वाला rate buying rate होता है दूसरा वाला selling rate होता है आपको technical word भी पता देते हैं इसके लिए आम बोलचाल की भासा में हम रुख buying rate और selling rate बोलते हैं हाला कि इसको bid rate भी बोला जाता है financial language में bid rate बोला जाता है bid और ask अगर आपको कहीं दिक्कत हो हमें याद कैसे रहेगा तो मेरे पास उसकी भी एक टेकनिक है B से buying B से bid S से selling S ask में भी आता है ठीक है ये बेमानी वाली थोड़ी सी बात है आपको याद कराने के लिए कि कैसे याद रहेगा आपको ठीक है foreign currency में salary मिलता है Salary due or received in foreign currency If salary is earned in foreign currency, it will be converted into rupee If salary is earned in foreign currency, it will be converted into rupees Conversion rate T T buying rate on specified date T T buying rate on specified date T T buying rate on specified date आपको पकड़ना है बाइंग रिट गौर्वन्मेंट यह कह रही है कि आपको पकड़ना है यह बाइंग वाला वीट इस पे कनवर्शन होगा और इंजिकर देड का अब यह देखना होगा देखे, अगर आपको फौरेंग करन्सी को इंडियन Later 현 Series में कनवर्ट करना है तो हमें दो चीजे चाहिए एक तो चाहिए rate कौन सा हूँ और दूसरा date कौन सा हूँ कौन सा rate ले buying rate ले कि selling rate ले यह प्रशना है और दूसरा यह प्रशना है कि कौन से दिन का rate ले तो बाइंग देख लिये न, ये तो clear हो गया, कौन से date का ले, अब ये देख लिएते हैं Last day of the month immediately preceding the month in which salary is due Last day of the month immediately preceding the month in which salary is due जिस महिने में salary due हुई है, उससे preceding month का आखरी date जिस माइने में salary due हुई है last day of the month immediately preceding the month in the salary is due जिस माइने में salary due हुई है उसके पिछले माइने के आखरी तारी को जो buying rate है वो ले लिए समझाते हैं आपको example से salary for the month of September 18 gets due on due का बोरा है मान लिजे 3rd October 18 paid on paid on 10th October 18 how much dollar 500 now what you have to do you have to convert this dollar 500 into Indian rupee तो आपको इसे Indian rupee में convert करने के लिए दो बाते चाहिए एक तो चाहिए कि date कौन सा पकड़े है और उस दिन का rate कौन सा पकड़े है तो date कौन सा लिया जाएगा salary जिस महीने में due हूई है उससे पुराने वाले महीने की आखरी date salary due हूई है कब 3rd October को तो इससे पिछला महीना September September की आखरी तारी date लेंगे अवरुक 30 September 18 और rate कौन सा उस दिन का buying बाला याई अगर माल लीजे 30 September को अब हम आखरी रेट भी दे रहे है 30 September 18 को dollar का जो rate था वो था 69 रूपी 69 रूपीज 80 पैसे 70 रूपीज 20 पैसे तो अब हम इसको convert कैसे करेंगे salary को salary की income जो होगी वो कहलाई की 500 dollar into 69 रूपी 80 पैसे buying बेख लेंगे अब लोग किस दिन का जिस महीने में साली due ही है उसे preceding महीने की आखरी तारीख का यह हो जाएगा 500 into 69.8 34,900 समझ में आए सब को understood everyone understood everyone अच्छा एक बात बताईए जड़ा सब अगर मैं इस कुश्चिन में एक बात बतल दूँ यह वाली बात बतल दूँ यहाँ पे अगर मैंने यह से लिख दिया कि salary for the month of September अचली दूसरे example बना की कर लेते हैं आपके सब salary for the month of June 18 gets due on 30th June 18 and paid on 7 July 18 dollar 300 किस दिन का rate चाहिए आपको solution किस दिन का rate चाहिए जिस महिने में salary यह है उससे पुराने वाले महिने की आखरी तारी यानि 31 माई 18 का date rate चाहिए हमको dollar आपके एक्साम में क्या करेगा वो कई सारी dates पे rate दे देगा वो सिर्फ इसका देगा तागि आप आप बताओ कि कौन से date का आपको rate चाहिए और recording आप यूज कीजेगा तो एक्साम में एक ही rate अगर एक ही date का rate देगा तब आप समझ ही जाओगे ना कि यही date यूज करना है तो वो कई सारे dates दे देता है और सब का rate भी दे देता है रहां 300 इंटो 68.40 बिश्चाइब पान सुपीज ठीक है कोई दिक्कत अब अगली बात समझेए यहां पर क्या लिखा हुआ था due और paid in advance और paid in area अग हम जितना highlight करेंगे उतनी बात को पढ़िए last year of the month immediately preceding the month in which salary is paid in area due और को भूल जाइए क्योंकि due समझा दिये है क्योंकि अगर salary आपको advance में मिल गई है तो अभी तो taxable होगी भले due ना हुई हो अगर salary due हो गई है तो जिस महिने में due होई है उससे preceding month की आखरी तारिक लेते हैं लेकिन अगर due हुई है नहीं तो advance में receive होई है उससे preceding month की आखरी तारिक और अगर salary advance में receive हुई है अगर salary area में मिलती है तो जिस महिने में मिली है उससे preceding month की आखरी तारिक को जैसे महां लीजे मुझे preceding month की आखरी तारिक इसके लिए भी वही बात है चिक है अब जब पढ़ना है तो सिफ इतने portion को पढ़िए जितना highlight की है है अब ऐसे आखरी तारिक को जैसे अब है उसके preceding month की आखरी तारिक आप उजेंगे सार्ड़ी एरियर में क्या होती है यह आपको बाद में बताएंगे अभी नहीं बताएंगे अभी एरियर सालरी अभी बाद में अलग से एक heading आईग आईगी है तो वहां पे आप एरियर सेलरी समझ जेंगे अभी बस इतना समझ लिए कि एरियर सालरी कुछ होता है फो यह होता है सालरी कुछ त्के है वह जिस महीने में रेसीव होती है उससे preceding month की आखरी तारिक यह जैसे है कब 12 अक्टूबर को एरियर सालरी रेसीव होई तो 30 सेतंबर को जो rate होगा उससे multiply करके हम convert कर लि जिस महिने में डू है उसे पुराने महीने की आखी तारिख कर आया है। है उसे पुराने महीने की आखी तारिख थे अगा आई रेक यह कुछ दिक्कत तो नही ना हो रही है बच्चों'? क्लियर है सबको अगली है अगली है कांप्यूटेशन ऑफ सैलरी ग्रेड सिस्टम आईए यह समझाते हैं आपको ग्रेड सिस्टम क्या होता है सैलरी इन ग्रेड सिस्टम कभी अपनी न्यूस पेपर में जॉब बगर की विकेंसी देखी है बहुत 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 देखी होगी की जॉब के लिए विकेंसी देखना उसमें सैलरी कुछ ऐसे लिकी रहती है उसे लिका रहता है कि फलाना फलाना डिपार्टमेंट इतनी नंबर ऑप विकेंसी जैड है यह कौलिफिकेशन रिकॉइड है और सैलरी यह हो लिका रहता है वह एड में जो भी जॉब विकेंसी एड ता है salary कैसे लिखी होती है मैं आपको दिखा रहा हूं कभी आपने साइद notice किया हो ऐसे लिखा होता है 30,000-500-40,000-1000-60,000 ऐसे लिखा रहता है अब समझ में नहीं है रहा है कि salary मिलेगी कितनी अगली बात कभी भी गवर्मेंट जॉब की वेकेंसी अगर हो तो उसकी जाएद से लिखाएगा नियूस पेपर में अगर आता है कहीं भी आता है आप देखिंगे ऐसे लिखा होता है पता है इसी को का जाता है salary grade system अब इसका मतलब क्या है मैं आपको समझाता हूं कि आपको मिलेगा कितना प्राइवेट नौकरियों में ज्यादा तक grade system चलता है प्राइवेट नौकरियों में grade क्यों नहीं चलता है मैं आपको बताएओं क्योंकि प्राइवेट नौकरी में काम करना होता है इस महीने नौकरी मिली अगले महीने हो सकता है लात मार के निकाल दियो जाओ और ये भी हो सकता है कि 10 जार रुपे महीने पर जोइन किये थे और अगले महीने में 20 जार मिल रहा है क्यों काम ऐसा कर रहे हो इतना percentage बढ़ जाए वो धीरे धीरे कच्छुए की गती से बढ़ती रहती है आप जितने बुड़े होते जाते हो उतना प्राम कम करते हो लेकिन आपकी तंगा उतनी ज्यादा होती जाती है प्राइविट नौकरी बिलकुल अलग है वहाँ ग्रेड वाला सिस्टम नहीं जलता है ऐसे बढ़ेगा ही बढ़ेगा वहाँ परफॉर्मिंस बेस आपको काम मिलता है जितना अच्छा करोगे उतना ज्यादा आगे जाओगे इस पीड की कोई लिमिट नहीं है एक महीने दस ज बिसिकली जनरली 99% केसे में गौर्मेंट जॉब भी होता है प्राइविट कंपनी इस भ्रेड वगर नहीं बताते हैं आई आई आपको समझाते हैं ये ग्रेट का मतलब क्या है इस ग्रेट का मतलब है कि आपको 30,000 रुपए प्रती महीने सालरी मिलेगी पर मंत मिलेगी पर 12 मंत जैनी परस्ट बारा मेने तक पहले बारा मेने तक आप की तंखा कितनी होगी 30,000 रुपए मतलब मुझे 12 तक लगा था 30,000 रुपए तंखा मिलेगी तलब त्क थीरवा महीना होगा 13 मंत छीक है वहाँ पर आपकी सैलरी 13 मैने से लेके 13 मंत से लेके प्ब तक 24 नक стран तक एक साल तो आपको 30 रुपय महिना मिलेगा अगले साल हर 12 महिने तक आपको 30 रुपय मिलेगा यह जो बीच में 500 रुपय है उसका मतलब यह होता है कि 12 महिने बाद 500 रुपय महिने की सैल्दी बढ़ेगी पहले साल आपको मिलेगा 30 रुपय बारा महिने तक अगले साल आपको मिलेगा 30 या 500 रुप्या 12 महीने तक उसके बाद 25 महीने से सालिए कितनी हो जाएगी 25 मन्त से 25 मन्त से लेके 36 मन्त तक आपकी सालिए हो जाएगी 31,000 रुप्या हर साल 500 रुप्या बढ़ेगा ये इसका मतलब होता है तब तक बढ़ेगा जब तक चालीस हजार ना हो जाए चालीस हजार का मतलब यह होता है चालीस हजार का मतलब क्या है अब इसके बार कब तक चलेगा यह कहानी जब तक की चालीस हजार ना हो जाए तब तक ऐसे ही चलेगा और जब चालीस हजार हो जाएगा 12 पार आपको 40,000 रुपया मिल गया तो उसके बार वाले साल कितना मिलेगा 41,000 रुपया मेहीना ये जो बार में एक हजा लिखा है न इसका मतलब इहे है आ और कब तक ऐसीirosाहनी चलेगी जब तक कि आपके 40,000, 60,000 रुपया मेहीना ना हो जाए ये इसका मतलब आपको ग्रेट सिस्टम दिया गया है तो इसका मतलब क्या होता है कि पहले बारा महिने आपकी तनफ़ा होगी 30 जा रुपया फिर अगले बारा महिने आपकी तनफ़ा होगी 30 जा 500 रुपय महिना उसके अगले बारा महिने आपकी तनफ़ा होगी 31,000 रुपय पर मन्त उसके बाद बारा महिने आपकी सालवी होगी 31,500 पर मन्त बारा महिने तक चलेगा 500 रुपय महिना बढ़ेगा अब बारा बारा महिने तक सेम चलेगा और यह कहानी तब तक चलेगी पाच्पर सू रुपय बढ़ने वाली जब तक यह आपकी तरफाद 40,000 न पहुँच जाए अब इसे क्लिए 40 जार के साल में पहुंचेंगे का पता है 30 जार से 40 जार और हर साल बढ़ आए 55 तो रुपया तो यानि 10 साल में बढ़ेगा 5 जार रुपया 20 साल में पहुंचोगे 40 जार पे 20 साल में हम पहुंचेंगे 40 जार रुपय पहुंच जाएंगे तो फिर 40,000 के बाद अगले साल 40,000 पांस नहीं होगा अगले साल 41,000 रुप्या होगा एक हजा से बढ़ उत्री होगी अब कावता कैसा चलेगा जब तकि 60,000 नहों जाए तो 60,000 की तंखा पहुचने में अगिन 20 साल लग जाएगा 40,000 से 60,000 पहुचने में 20 साल लग जाएगा क्योंकि हर साल एक एक हजा बढ़ रहा है 20 साल बाद आप यहां पहुच जाओगे अब प्रस्णा आता है कि इसके बाद क्या होगा इसके बाद तंखा बढ़ेगी नहीं 60,000 रहेगी जब तक यह रिटार नहीं हो जाते है या फिर आपको दूसरे स्लैड में डाल दिया जाता है यहां से उठाया जाता है और दूसरे ग्रेड में डाल दिया जाता है वो सकता है उसके बाद आपको डाल दिया जाए इस ग्रेड में नहीं डालती है तो इसका मतलब यह है कि फिर आप अब आपको रिटार्मेंट तक बस यही सालरी देंगी अब बढ़े एक तो ज्यादतर केसे में तो ग्रेड दूसरे ग्रेड में डाल दिया जाता है क्योंकि इस सिस्टम ही होता है बुड़े होते जाओ तंखा जादा बढ़ 1,000-30,000-2,000-60,000 क्या मतलब है इसका यह है आपका सैलरी ग्रेड आपने इंप्लियों से पूछा मेरी तंखा बता है इंप्लियों ने बुला यह लो 25,000-1,000-30,000-2,000-60,000 क्या मतलब हुआ इसका मतलब हुआ मुझे पहले बारा मैने तक 25,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2,000-2, देता हूँ आपको एक सेप्टेमबर दो हजार अठारा को तो एक सेप्टेमबर दो हजार अठारा से लेके 31 अगस्त 2019 तक आपकी साली होगी 25 जारूकर मैना ठीक है फिर एक सेप्टेमबर 2019 तक आपकी साली बढ़ चुकी है एक जार बढ़ चुकी है और कब तक के लिए बढ़े है 31,28,2,20 तक आपको मिलेगा 26 जार उप्या फिर वेसे ही एक नौँ 2021 से लेके एकतिस आठ डोजार एककाईस तक आपको मिलेगा 27 जार रुपया मिलेगा और ये ऐसा तब तक चलेगा जब तक ये 30 जार ना हो जाए और जब 30 जार हो जाएगा तो फिर 30 जार बारा महीने तक जब मिल जाएगा तो अगली बार 31 जार नहीं मिलेगा पर या फिर आपको दूसरे grade में टाल दिया जाएगा, दूसरे grade में डाला जाएगा तो उसके हिसाँ सबसे बढ़ेगी है, अगर अब ध्यान देने वाली बात आपको सुना रहा हूं, बहुत ध्यान से समझेगा, अगर आपको इस grade में डाला गया, तो जरूरी नहीं है कि से कैंडिडेट हायर करेंगा और मुझे एक आपकी इस्टिट्यूट ने बोला कि पहले से ग्रेड सिस्टम बता दीजे तो मैंने बता दिया कि ये देखो भई पच्छेश जार डश एक हजार डश चालिस हजार डश दो हजार डश शाट हजार ठीक है अगर मैंने ये ग्रेड पता दिया है तो क्या इसका मतलब ये है कि जितनी लोगों को मैं जॉइनिंग करांगा सब पच्छेश जार से स्टार्ट होंगे, नहीं कि क्या होता है इस ग्रेड का मतलब, इस ग्रेड का मतलब होता है कि बढ़ेगा इस तरीके से, हमने मोहन का इंटर्व्यू लिया, आपारी साली पच्चे जास से स्टार्ट हो, ग्रेट डोनों का ही क्या है? यही वाला है, अब मोहन की साली अगर 28 से स्टार्ट हो रही है तो 28 जा 12 मेंनी मिलेगा, फिर ट्वन्टी नाइन थाउसे मिलेगा, कब तक जब तक कि 40 जाना हो जाएं? और इसको 25 जा से स्टार्ट हार पड़ेगा इसका 25 जा 12 मुने पर 26 जा 12 मुने पर 27 जा 12 मुने इस great का मतलब यह नहीं होता जार्टिंग सैल्री है यह ध्यान दीजेगा यह स्टार्टिंग सैल्री है कहीं भी बीच में हो सकती है एक बार बताईए क्या हम सभी लोगों को बराबर साली पे हायर करेंगे सब की क्वालिफिकेशन की बराबर है तो भी बराबर साली पे हायर करेंगे नहीं अरे जो बंदा तेज है जो सार फे बंदा common sense बहुत हाई है जिस्टी तो उसकी साली जाता होगी सेम दिखरी के साथ दूसरा बैठा हुआ है जिसका दिमाग कम चलता है तो उसकी साली तोड़ी ना उसके बराबर होगी समझ में हारी ये बात तो इस ग्रेट का मतलब यह नहीं होता पजीजा से साली स्टाट होगी इस ग्रेट का मतलब यह होता है बढ़ेगा इस हिसाब से इसी क्रेट में पता है हमने एक और है श्याम है हमने श्याम का इंदर भी लिया श्याम तो सुभान अलग गजब है एक दा हमने उसको का यू इल स्टार्ट विट 42,000 तो 42,000 से स्टार्ट करा रहे है तो अब 42 जार से स्टार्ट करा रहे हैं तो ये वाला स्लैब में अब वो आ रहा है इधर उसको 42,000 बारा में मिलेगा अगले बार पता है कितना मिलेगा 44,000 जो चालिस हजार के बाद 2,000 बढ़ना होता है ये भी इसी स्लैब में आ रहा है बस अपने दिमाग से एक बात निकाल दीजेगा कि ये स्टार्टिंग सैलरी होगी ऐसा जरूरी नहीं है स्टार्टिंग सैलरी बीच में से भी कहीं हो सकती है ये सिर्फ आपको डिनोट करता है कि किस कदर सैलरी बढ़ेगी पच्चिस जर के बाद एक एक हजा करके सालरी बढ़ेगी चालिस जर रूपए तक और फिर दो-दो हजा करके बढ़ेगी साठ़ जर रूपए तक ये इसका मतलब है हाँ जब कंपनी एक ग्रेड सिस्टम देती है तो 90% लोगों को 25 जर पे हाइर करती है हम 100 लोगों को अगर हाइर करेंगे ना तो 90 लोग 95 लोग 25 जर पे हाइर होगे पच्चिस जर डिसाइड करके आए लेकिन जब भी हम इंटर्वियू में बैठते हैं 100 लोगों को हाइर करते हैं बाकी तो हम तयारी तो 25 जर के हिसाब से आएं तभी तो ये ग्रेड बनाए है तो लेकिन 90-95% केसे में सब 25 जर से ही स्टार्ट करेंगे अगर इस ग्रेड को हम आफर करते हैं लेकिन कुछ 2-4-10 ऐसे भी हो सकते हैं जो हाइर सैलरी से स्टार्ट करेंगे अंडिस्टोड एप्रिवाण उसकी बात दिखिएगा TDS on salary versus tax free salary TDS on salary versus tax free salary इस बात को समझाते हैं आपको TDS on salary versus tax free salary TDS पर समझते हैं आप लोग TDS का मतलब है text deducted at source source का मतलब होता है जहां पे income originate हो लिए जो income का source है वहीं पे text काट लिया जाए और सरकार को जमा कर दिया जाए यही है TDS समझाते हैं सरकार का कहना है कि जितने लोग income पा रहे हैं कोई ना कोई तो देही रहा है ना मेरे employees salary पा रहे हैं उनके लिए income है तो कोई तो यह income दे रहा है ना मैं दे रहा हूँ किसी के पास किराय की income आ रही है तो कोई तो दे रहा है ना किसी के पास ब्याज की income आ रही है तो कोई तो दे रहा है ना government कहा रही है जो देने वाला source है देने वाला ही क्या है source है गवर्मेंट कहती है जहां पे income का source है origination है वहीं पे tax काट के जमा कर दो अब सरकार मुझसे क्या कहती है कहती है राज अगरवाल जी आप अपने employee को salary देते हो पता नहीं वो सब tax जमा करेंगे कि नहीं income tax काम किया करो आप उनका tax काटके हमको जमा कर दिया करो बागी साली उनको दिया करो मैं किराया देता हूँ जो income tax किया बोलता है राज अगरवाल जी आप किराया देते हैं पता नहीं जो किराया पा रहा है वो टेक्स जमा करेगा की नहीं आप तो बड़े बिजनसमैन हो तब यह बात आ रही है मैं बड़ा business man ओ, government कहा रही है, आप तो बड़े business man ओ, जो किराया पा रहा है, पता नहीं, किराया पे tax देगा अगी नहीं, काम करो, उसके किराया में से tax का हिस्सा काट के हम को जमा कर दो, बाकी किराया उसको दे दो, उसको receipt पगड़ा दो, ये लो तुम्हारा tax जमा हो दिया तो इसे रिपेट करता हूँ EDS is tax deducted at source जहां पे income का source है जहां पे income originate हो रही है जहां पे income पैदा हो रही है वहीं पे government कहते है tax काटो और जमा कर दो government जहां से कह रही है कि राज अक्रवाल जी आप जिन employees को income दे रहे हैं, salary दे रहे हैं पता नहीं वह साल्डी पे tax देगा कि नहीं कहां पकड़ने जाएंगे इतने सारे लोगों को government कहरी एक काम किया करिए उसका tax काट लिया करिए income जितना बनता है वह काट के हमको जमा कर दिया करिए और उसको रसीद पका दिया करिए अब बाकी का तुम्हारा बचा हुआ salary उसको पूरी salary ना दो, tax काट के जमा कर दो जो हम किराय दे रहे हैं तो भी government यहीं बात करिए हम interest दे रहे हैं, अगर हम किसी को interest दे रहे हैं तो again income दे रहे हैं, हमने loan लिया है उसको interest दे रहे government करिए उसको interest जो जा रहा है income है, पता नहीं टेंस देगा की नहीं देगा, काम करिए आप ही उसका tax काट दिजे और काट के जमा कर दिजे, अब बाकी क्या कीजे उसको पैसा दे दिजे अब आप को होगे कि sir, government आपको कह रहे हैं, इसका tax काट लो उसका tax काट लो, आप ये टेंशन क्यों लोगे, इस सीधी सी बात है, मैं क्यों ये सब टेंशन लो, क्यों किसी का काट काट के जमा करो, मुझे क्या मिल रहा है, मैं क्यों मानूं government की बात, government कह रहे हैं, कैसे नहीं मानूंगे एक लाग रुपए की payment की है, और मैंने इसका tax काट की जमा नहीं किया, तो government कहती है, कि आपका ये एक लाग रुपए का खर्चा मैं एक लाग का मानूंगी ही नहीं, सत्तर हजार का मानूंगे, तीस परसेंग खर्चा नहीं माना जाता है, अब इस बात रहे हैं, मेरा खर्चा ये एक लाग रुपए हम पे कर रहे हैं किसी को, सत्तर हजार government मानेगी, तो मेरा profit जोट मूट का तीस ऐसे बढ़ जा अपना 9000 रुपए का टेक्स क्यों बनाओं किसी और की चक्कर में, मैं उसका टेक्स काटके उसको receipt पकड़ा दूगा, क्योंकि मैंने अगर ऐसा नहीं किया, तो मेरे साथ government बुरा कर रही है, बस कितना ही नहीं है बच्चों, अगर सायथ सिर्फ कितना होता ना, तो लोग न भी comply करते चलता, TDS अगर मैं नहीं comply करता हूँ, तो मुझे जेल हो जाएगी, अब इस बात बताईए, एक टेक्स तो ज्यादा देने को तयार भी है एक वैपारी, क्या जेल जाना मैं पसंद करूँगा, नहीं है, और इसलिए बताईए क्या करेंगे, TDS काटेंगे, यह जो financial burden नहीं आता, अगर मैंने नहीं comply किया, इस कानुन का पालन नहीं किया, तो यह नहीं है कि मुझे पैसे देने पड़ेंगे, मुझे जेल तक हो सकती है, जेल तक हो सकती है, तुरंत ही जेल नहीं चले जाएंगे, अब किसी का भूल गया है TDS तो, जेल के भी प्रावधान है मतलब जेल भी जाना पड़ सकता है अगर ऐसी गुस्ता की हम करते हैं, और यह बास समझ में है, अच्छा, काटना किसका होता है TDS, जिसको हम income देते हैं, जिसको हम income देते हैं, अब किसी से computer खरीदे, एक लाग रुपय का, तो एक लाग पर TDS काट लेंगे क्या है, नहीं, एक लाग रुपया मुसको दिये, तो income थोड़ी ना है उसकी, अरे computer एक लाग रुपय का बेचा है, बहुत कमाया होगा, दो चाहर पांच से चाहर रुपय कमा लिया होगा, income एक लाग रुपया नहीं है, जब आप किसी को payment करते हो, वो पूरा income होता है, तब TDS काटा जाता मैंने किसी को बैज दिया, तो जितना बैज दिया, पूरा income, उसका इसलिए TDS काटना है, मैं किसी से jeans खरीद के लिए आया है अपने लिए, दो अजार रुपय की, तो TDS नहीं काट देंगा, अरे दो अजार की jeans खरीद के लिए तो 200 रुपया कमाया होगा उसमें, दो अजा खरीद के लिए आया, सोफा से खरीद के लिए आया, TDS काट दो उसका, अरे नहीं, मानलों अगर 10 लाग का भी सोफा लाए है तो उसमें 10 लाग रुपय कमा नहीं लिया है, तो 10 लाग रुपय में कुछ उसकी income होगी, मानले कि 50 रुपय उसकी income होगी, जब आप, तो TDS यहा काट ले नहीं होता है, उसी वोगा जाता है TDS, और TDS और TDS और TDS प्री सैलरी में अंदर क्या है, समझाते हैं आपको, मानली जी एक employee की सैलरी बनती है, पांच लाग रुपया, साल की सैलरी बनती है, पांच लाग रुपया, और इस पे जो TDS बनता है, जो मुझे TDS जमा करना है, मान लिजे बनता है 20 रुपया, ise ध्यान दीजे का पकड़ नहीं लेना है, इस बात को की 20 रुपया बनता है, क्योंकि अभी मैंने आपको यह सब सिखाया ही, कि कितना TDS बनता है, कितना TDS काटा जाता है, ये infant income dapat में अब आपको बताएंगे कि TDS क्या रेट से काटा जाता है अभी बस इतना सिखाएं TDS काटना है salary पांच लाख रुपए की है इस पर text बनता है TDS बनता है 20 जार रुपया का तो मैंने क्या किया 4 लाख 80 जार रुपया employee को दे दिया चीक है और ये 20 जार रुपया government को दे दिया इसी को का जाता है TDS पांच लाख रुपए की salary पे tax कितना बना TDS बड़ की जगा tax बढ़ी है उसका लेते हैं आपको अच्छा लगेगा पांच लाख की salary पे 20 जार का tax बना assume कर रहे हैं चीक है एड़सेक लिकाल दे हैं धाई लाख तक कुछ नहीं होता balance धाई लाख का 5% बाराजा पांच सो प्लस चार परसेंट उस पे से 13 जार रुपया आपको भी तसली रहे है 13 जार रुपया है तो पांच लाख में से 13 जार रुपया अटा दो 4.87 ताउसन इंप्लाई को दे दिया 13 जार रुपया गॉर्मेंट को दे दिया इसी को का जाता है TDS लिए जब हम ये गॉर्मेंट को 13 जार रुपय दे देते हैं तो इसे का जाता है TDS ठीकिए है What is Tax-Free Salary? Tax-Free Salary क्या चीज़ है? Salary है employee की पांच लाख रुपया और मैंने पांच लाख रुपया पूरा employee को दे दिया पूरा employee को दे दिया इसका टेक्स बन्ता है एस्जियूम कर रहे हैं एस्जियूम तो इसे जब सैलरी की पेमिंट कहला करते हैं हम तो इसे का जाता है टेक्स प्री सैलरी फिर से रिपीट करते हैं इंप्लॉई की सैलरी पे जो टेक्स बनता है वो मैं उसे काट के देता हूँ और जो काट लेता हूँ पैसा वो गौर्ण्मेंट को देता हूँ तो इसे का जाता है टेक्स प्री सैलरी क्लियर है बास सबको कोई दिक्कत तो नहीं नहीं हो रही है अगर काट के पैसा दूँगा तो टेडियस ओन सैलरी काटूंगा नहीं अपनी जेब से दे दूँगा तो टेक्स फ्री सैलरी टेक्स बीस जा किसका जमा हुआ है जल्दी बता दो इंप्लॉई का जमा हुआ ठीक है अच्छा अब प्रस्ट ये उठता है कि जो 20,000 रुपय का मैंने टेक्स इंप्लॉई का जमा किया है इस इट अ बेनिफिट टू इंप्लॉई हाँ और हमने आपको पहली क्लास में सिखा है एनी बेनिफिट पॉम इंप्लॉई टू इंप्लॉई सैलरी अगर इंप्लॉईर इंप्लॉई को कोई भी बेनिफिट दे देगा कोई भी फायदा करा देगा तो वो सैलरी कहलाता है तो ये 20,000 रुपय का टेक्स भी सैलरी कहलाएगा यानि अब इसकी सैलरी इंकम जो होगी वो कितनी कहलाएगी 5,20,000 रुपया समझ में हार है या बस सब गोल गोल घूम रहा है टीडियस क्या होता है जो टेक्स बनता है सैलरी में से वो मैं काट के फिर इंप्लॉई को पैसा देता हूँ टेक्स प्री सैलरी क्या होता है टेक्स मैं अपनी जेप से जमा कर देता हूँ इंप्लॉई का लेकिन ये बात भली बात ही आप जानती हो कि अगर employer को employee को कोई फायदा पहुचा देगा तो वो भी salary कहलाती है ये भी तो एक फायदा ही दे रहा हूं मैं उसको 20,000 रुपए उसका tax मैं खुद जमा कर रहा हूं अपनी जेब से तो ये 20,000 रुपए भी employee के हाथ में क्या कहलाएगा salary और employee की salary अब कहलाएगी 5,20,000 रुपए यहाँ पर tax calculate करना थोड़ा सा difficult हो जाता है tax calculate कैसे होता है मैं आपको बता हूं यहाँ tax calculate होता है कुछ इस तरीके से tax is equal to tax rate मतलब percentage में जो भी है into तो ऐसे ही निकलता होगा ना tax salary जितनी है उसमें tax rate multiply कर दीजे तो tax आ जाता होगा लेकिन यहाँ पर salary में tax rate multiply नहीं करना है salary plus tax में tax rate multiply करना है क्योंकि tax भी जो employer pay करेगा वो भी salary बन जाएगा tax is equal to tax rate into salary plus tax tax कितना है यह हमको एक्स रखना पड़ता है यहाँ पे दोनों जगे एक्स रखेंगे और फिर solve करेंगे तो रेट माली यह पाँच परसेंट एप्लिकेबर है तो पाँच परसेंट ब्रैकेट में salary plus x into पाँच परसेंट is equal to x अब x निकालेंगे यह मेहनत करनी पड़ीगे salary plus tax क्यों कर दी है क्योंकि आपको जो tax पे करना है वो rate apply किस पे करना है salary plus tax पे क्योंकि tax जो हम पे कर रहा है वो भी तो salary है employee को benefit जा रहा है नहीं अबी ठीक है यहां तक चलिए अब हम रोख salary के जो components है उसकी बात करते है salary कुछ payments ऐसी होती है जो आपको regularly मिलती है मतलब जब आप job भी होते हो तो मिलती है हम उसको कहते है regular और कुछ payment ऐसी होती है जो आप retire करते हो तो मिलती है जैसे कि pension हो गया gratitude हो गया तो हम उनको बोलते है retirement benefit retirement benefit, this is regular benefit अगर हम regular benefit को further classify करें तो ऐसे समझे है आपको तीन तरीकी की payment होती है यह कुछ है normal item normal item वो जो लगबख सभी को मिलता है इसमें क्या क्या चीज़े आएंगी normal में हम लिख देते हैं जैसे कि basic DA, permission, bonus यह सब चीज़ें यही मिलता है अगर you are in job तो आपको यही सारी चीज़ें मिलती हैं salary का एक हिस्ता है regular item जो जब तक आप job में है तब तक मिलता रहता है दूसरा हिस्ता है retirement benefit वो आपको retire करने के बाद मिलेगा retirement benefit में क्या क्या चीज़ें आएंगी कुछ लिख देते हैं जैसे कि pension आएगा gratitude आएगी लीव इंक्याश्मेंट भी मिलता है लीव इंक्याश्मेंट तो in fact दोनों समय मिलता है लीव इंक्याश्मेंट जब आप काम कर रहें उस समय भी ले सकते हो retirement pay भी ले सकते हो और regular items की बात करें तो उसमें भी तीन केटेगरी है employer एक तो normal items आपको देता है जैसे की basic DA bonus commission यह सब हर जगर चलता है ठीक है और उसके बाद alliances और perquisites भी होते है DA क्या चीज़ है basic तो आप समझते ही है जो basic salary किसको कहा जाता है जिसे बुलते हैं पंदरा जार रुपय महिना मिल रहा है या 20 जार रुपय महिना मिल रहा है उसको कहा जाता है basic salary DA क्या होता है महंगाई बत्ता DA is dearness alliance What is DA? Dearness Alliance Although it's an alliance लेकिन यह alliance वाली कैटेगरी में हम नहीं बोलेंगे इसको हम normal कैटेगरी बोलते हैं क्योंकि यह सब को दिया जाता है Alliances में बात करेंगे बाकी Alliances Dearness क्या है महंगाई बत्ता और हर company normally अपनी employee को DNA से लाँच देती है वो होता क्या है? जैसे हर साल महंगाई बढ़ रही है तो महंगाई को compensate करने के लिए हर साल कुछ न कुछ डिये बढ़ा दिया जाता है जैसे हिस साल का डिये का तीन हजार होगा तो अगले साल का डिये हो सकता है तीन जाप पांक सुरुपए हो वो क्या है? महंगाई के हिसाब से महंगाई का impact डाला जा रहा होते है महंगाई बढ़ता इसको कहा जाता हिंदी में तो basic हो गया, do हो गया, commission वगर ये भी normally हर जगा system है कि आप business लाते हो company के लिए तो आपको commission दिया जाएगा, sales representative हो, आपने इतना माल बेज़ दिया तो आपको ये commission दे दे देंगे, इस तरीके ही चाहिए bonus, bonus basically target वगर पे भी होता है कि ये target आप achieve कर लीजिए, इतना गाम कर लीजिए, आपको ये bonus मिल जाएगा, is a normal item उसके बाद ये दो terms क्या है, alliances और perquisition, ये हमने पहले भी आप बताया है, आपको एक बात, short mark, alliances होता है, जब हम monetary payment करते हैं, ताकि employee मेरा खुद से benefit को achieve कर ले, या एक facility खुद से avail कर ले, और हम उसके लिए उसे monetary payment कर देते हैं, हमने जो example लिया था, same example repeat करते हैं, example which I took earlier, was employee को हम कहते हैं कि हर महिने 5 रुपे ले लिया करो, अगर तुम्हें सर्दी, खासी, malaria, laveria होता है, तो अपना इलाज खुद से करा लेना, ठीक है, and for this I am giving you 5,000 every month, तो इसे का जाएगा medical allowance, medical का allowance है, ठीक है, अभी बाद पता है, सर्दी, खासी, malaria अगर उसको नहीं हुआ है, तो कि जबर दस्ती, सर्दी, खासी करके वो पैसा करेगा, नहीं, पैसा तो उसको हर महींने मिल रहा है, होसकता है, पूरा बच्चा है, और ऐसा भी हो सकता है, कि उसे सर्दी, खासी हुई है, पैसे 5,000 पर्वाइटरी पेइमेंट हर महीं लिए कर देता है, खर्चे एंप्लॉय के ज़्यादा कम हो सकते हैं, जो उसे उल्ाइट मिलगा है, पर्क्योसिट में क्या होता है, इम्प्लॉयर कैसे नहीं दे रहा है, सीधे वो बेनिफिट उठा के दे देता है, मतलब employee को सर्दी खासी हुई विवार पड़ा उसका जो hospital का भी लाया पूरा employee ने दे दिया यह percusate है इसे कहा जागा medical percusate employee employee को हर महिने पांस उर्पे देता है कि इससे तुम अपना mobile रिचार्च करा लिया करो अब employee हो सकता है 100 रुपे में ही महिने पर का काम कर लेता है उसको 100 रुपे से ज़्यादा का रिचार्च की जौती नहीं है और ऐसा भी हो सकता है employee रात बाग गल्फरेंड के साथ लगा रहता है उसका 2000 में भी नहीं हो पाता है अब आप जियो वाले जमाने वाले बच्चे हो आपको होगी कि सथ जियो में कहा ऐसा होगा रात बर लगे रहो चीक एग्जामपल के लिए था कि अगर हम 500 रुपे रिचार्च का mobile रिचार्च का दे रहे हैं तो हो सकता है उसका 500 रुपे में से कम में काम चल जा रहा हो सकता है 500 रुपे से ज्यादा लग रहा हूँ आज भी डाटा के लिए तो पेमिंट करते हो ना चीक है वो रात पर वाटसेप करता है इसलिए ज्यादा पैसे लगते हैं उसके पॉसिबल है परक्यूसिट क्या होगा जब इंप्लॉइर ये कहे कि तुम्हारा जितना मुबाइल कर बिलाएगा कंपनी भरेगी उनको मतलब नहीं है ये परक्यूसिट है सीधे बेनिफिटिंग आइए 100 रुपे कर बिलाइगा 100 रुपे इंप्लॉइर बरेगा अगर तुम्हारा एक हजार का मिलाएगा तो भी इंप्लॉयर मरेगा ये क्यलाता है पर क्योंसे बास समझे रहे हैं सबको ही जैसे और एक्सांपल ले लेते हैं इंप्लॉयर आपको पैसा देता है कि घर घर से आफिस जाने के लिए दो हजार रुपया महिना ले लिया करो हमस सकता है भाई हम तो क्या करते हैं कोला करके आते हैं उबर करके आते हैं मेरा पैसा और दो हजार रुपया से जादा लग जाता है कोछ सकता है बस में चड़के आते हैं दो हजार रुपया ही लगता है कोछ भी हो सकता है परक्यूसिट क्या चीज़ होगी इंप्लॉयर ने ब इस बस से आते हैं एक बस ही चलवा दी है सुबह सारी इंपलोई को collect करके office लाता है बस और फिर वापत साम को सारे इंपलोई को छोड़ के आता है यह क्या है तो यहां तो सीधे benefit मिलिया तो यह monitory payment होते हैं और जो चल आप को रिटार्मेंट के समय पे दिया जाता है चिकें तो हर महीले मिलने वाली चीज़ें होती है नार्मल ये होता है आलोइंस और परक्योजिट्स ये हर समय मिलता रहता है आपको रिटार्मेंट बेनिफिट ये एक बार मिलने वाली पेमिênट कुल मिलाके सैलरी में ऐसे समझ लीजे तो हमें चार चीजें पढ़नी है एक नॉर्मल आइटम अलोइंसेज, परक्योजेट और रिटार्मिन बेनेफिट यह चार चीजें अब मैं आपको बताता हूँ किस ओर्डर में हम दो इसे पढ़ेंगे किस ओर्डर में पढ़ेंगे सबसे ताहले आपको पढ़ाया जाएगा रिटार्मिन बेनेफिट सारे रिटार्मिन बेनेफिट इसकी टाक्सिबिट फिर आपको पढ़ाया जाएगा सारे अलोइंसे क्या पढ़ाया जाएगा आप इसमें होगा क्या कि कुछ payments जो आपको employer से मिल रही है, वो क्या होगा, कि कभी-कभी आप देखेंगे कि वो partially exempt है, तो यही आपको बताएंगे समय कि कितना exempt है, कितना taxable है, कुछ item होंगे वो fully taxable होंगे, जितना मिल रहा है, पूरे पे tax, अब कुछ item ऐसे भी होंगे, allowance per quesit or retirement benefit में से, जो पूरी दरीके से exempt है, या फिर partially exempt हो partially taxable है, तो मैं पढ़ना यही है, कि कौन-कौन से components जो salary के हैं, वो fully taxable है, कौन से fully exempt है, कौन से partially taxable हो, partially exempt है, तो दूसरे नमबर पे आपको allowances पढ़ाएंगे, तीसरे नमबर पे आपको per quesit पढ़ाएंगे, और salary chapter complete हो जाएगा, आप वोगे सर ये क्या हुआ, नार्मल का क्या हुआ, ये पुरे income tax में कहीं है ही नहीं, तो मैं कहां से पढ़ा दूँगा आपको, अब आप पूछो के सब क्यों नहीं है, और नहीं है, तो फिर क्या करना होगा ऐसे item का, ये जो item होते हैं, ये fully taxable होते हैं, ये fully taxable होते हैं, देखिए complete हो जहां पर मैं आपको कभी बताओं कि यहां पर fully exempt है, यहां पर fully taxable है, यहां पर partially exempt है, partially taxable है, तो पढ़ने कि आवे सकता वहाँ है, और ये सारी चीज़े कहां देखने को मिलेगी, यहां, यहां और यहां देखने को मिलेगी, तो पहला काम तो यह करिए कि पहले कुछ item रट bonus commission and apart from that बाकी सब कहलाएंगे allowances, percusate or retirement benefit जो की हो सकता है fully taxable हो, हो सकता है कभी-कभी fully exempt हो, कभी-कभी partially exempt होंगे और partially taxable हो, right, so are we prepared now, एक-एक करके सारे item उठाएं, अब हम salary के एक-एक आइटम को उठाना शुरू करने वाले हैं, यह चार्ट रास salary में allowance, यह नॉर्मल आइटम की बात कर रहा है, यह नॉर्मल आइटम है, पिर यह allowances, यह percusate और यह तो regular वाले को उसने classify किया है, वैसे तो एक ची और भी होती है, और वो होता है, retirement benefit, वोई दिक्कत तो नहीं हो रही है, pro forma of computing taxable income from salary, taxable income from salary compute करने का format क्या है, salary के जितने भी components हैं, एक एक करके सारे लिख के जोड़ दीजे, लेकिन सिफ taxable वाला हिस्सा जोड़िएगा, क्योंकि allowances में, percusate में, और retirement benefit में, आपको देखने को मिलेगा कि कुछ हिस्ता कभी-कभी exempt हुई है, कभी-कभी पूरा exempt है, पूरा exempt है क्यों लिखना ही नहीं है, अगर partially exempt है, जितना taxable है बस वहीं जोड़ना है, तो ये exempt income does not form part of total income, ठीक है, लेकि बेसिक salary इसमें तो सोचना ही नहीं ये पूरा लिख दीजेगा, डेरनेस अलांस पूरा लिख दीजेगा, बोनस, कमिशन ये पूरा लिख दीजेगा, ये तो चार item स्टार्टिंग वाले जो हो गई, ये fully taxable वाले आइटम, अब इसके बाद जितना भी आइटम आप देख रहे हैं, वो उतना हिस्सा ही हम लिख रहे हैं, जो कि taxable है, वो portion लिखेंगे, नीचे वाले component के, जो taxable है, हलाकि अब नीचे जो हम components की बात करेंगे salary की, सायद आपकी समझ में ने आए, क्योंकि आप ये सब जानते ही नहीं हो कि ये सब क्या होता है, जिक है, बोनस commission तो हर कोई जानता है, बहुत सारे components के नाम आप पहले से नहीं समझते हो के, तो बस देख लिजए उपर उपर से, 12% of salary to RPF, RPF होता है, recognized provident fund, जब provident fund discuss करेंगी तो आपको बताएंगे, recognized किसी करते हैं, और यहाँ पे actually 12% of salary से ज़्यादा जो RPF में employer contribution कर रहा है, वो taxable है, reason being कि 12% of salary तक exempt होता है, बस ऐसी पढ़ लेते हैं, ज़्यादा मतलब मत समझी हैं अभी, employees contribution in excess of 12% of salary to RPF, interest in excess of specified percentage on RPF, taxable alliances, allowances का वो हिस्सा जो taxable है, taxable perquisite, after proper valuation, after proper valuation यह क्यों किया रहा है, allowance मौनिटरी पेमिन्ट होता है, हम 10 ज़र रुपे देते, 20 ज़र रुपे देते, 5 ज़र रुपे देते, यह मौनिटरी पेमिन्ट होता है, तो इससे जोड़ना असान होता है, अगर मैंने एक bus चलवा दी जिसमें employee आए जाएगा घर से office, office से घर, तो क्या इसकी value मैं तूरंट बता दूँगा कितने रुपे होई, नहीं, इसकी तो valuation करनी पड़ेगी, अगर employer ने employee को एक मकान दे दिया रहने के लिए, कि लो इसमें free में रहो, तो इसकी तो valuation करनी पड़ेगी ना, कितने रुपे का benefit हुआ, लेकिन अगर मैं 10 जरुपे महिना किराय की नाम का दे देता हुगी, लो इससे किराय अपना manage किया करो, तो 10 जरुपे जोड़ना असान है, monetary payment तो तुरंट जोड़ लोगे न, यतना दे रहो, वो income है, लेकिन अगर कोई चीब benefiting kind दे रहो तो उसकी तो valuation करनी पड़ेगी, मैंने आपको ये भी बताया था पहली क्लास में साल्डी के, कि employer अगर employee को पुराना sofa set दे जो office में लगा हुआ था, तो ये भी साल्डी की income है, लेकिन अगर पुराना वारे sofa set की value तो निधारित करनी पड़ेगी न, कितनी साल्डी कहलाईगी, तो percusate के case में एक काम बढ़ जाता है, आपको valuation भी करनी बढ़ती जाए, वही कह रहा है taxable percusate after proper valuation, gratitude का taxable part, pension का भी taxable part जोड़ना है, gratitude का taxable part जोड़ दीजे, pension का भी taxable part जोड़ दीजे, leave salary जोड़ दीजे, leave salary क्या होता है, leave salary का मतलब ये होता है कि हर company में certain number of leave employee को entitle की जाती है during the year, जैसे जब आप job join करते हो ना उसी समय employee बता देता है कि आपको साल वर में 20 छुट्किया मिलेंगी, 20 holidays मिलेंगे, कहने का मतलब ये है कि अगर आप ये 20 holidays ले ले लेंगे तो आपको कोई तनखा नहीं का दी जाएगी, आपको 20 छुट्टिया मिलेंगी, और ये छुट्टिया कैसे होती है, ये जो लीव मिलता है, ये other than those days होता है जिस दें office खुदी close है, माली जिए office Sunday को बंद है, तो Sunday को employee नहीं आएगा तो लीव नहीं कहलाएगा, ये 20 holidays अलग से मिलेगा, जैसे होली के दिन office बंद है,adian company के धिन office बंद है तो employee थोरी नहीं आएगा, तो employee नहीं आए तो leave कहलाएगा, क्या हो leave नहीं कहलाएगा, ये वो holiday, वो इस 20 holiday में राओंट नहीं होगा, ये up लेगा, यह बिसक्ली 20 दिन अलग से मिलता है जिस दिन ऑफिस खुली हुरी है ऑफिस बंद है तो वो नहीं काउंड होगा वो तो छुटी है यह जो ऑफिस बंद दो छुटी ऑफिस खुली है उसके बाद भी अलग से इंप्लॉय कहता है कि इतनी दिन साल वर में आप छुटिया ले सकते हो तो मान लीजे आपको 20 छुटियां या साल वर में दी गई है लेकिन आप छुटियों के दिन भी आके आफिस में काम करते हो छुटियों के दिन भी आफिस में अच्छा ये 20 छुटियां आपको दी गई है छुटी आपको मिली थी लेकिन फिर भी आप काम करने चले आए तो employer आपको क्या करता है अलग से extra salary देता है उसे कायाता है leave salary leave पे काम करने का अलग से जो पैसा मिलता है that is called leave salary प्रदला वाट इस लीव साल्वी? लीव वस इंटाइटेल तो यू बड़ यू डिड नॉट अवेल ली आपको लीव मिला लेकिन आपने लीव लिया नहीं और कान किया तो आपको अलग से पैसे मिलेंगे जिसे कहा जाएगा लीव साल्वी लेकिन छुट्टी न लेकिन आपको लिए एक्स्ट्रा पैसे मिलेंगे लिए और हमने यहाँ पे लिखा भी था देगी लीव साल्वी क्या होता है बहुत सारी लोग रेटार्मेंट भी लेते हैं कहा गया वो चाट यह रहा लीव साल्री लीविंग कैश्मेंट भी कहते हैं उसको ठीक है बहुत सारी लोग रेटार्मेंट पे लेते हैं बहुत सारी लोग बीच वीच में लेते रहते हैं काम करने के दौरा नहीं वह सारी लोग क्या करते हैं कि जब सीधे रेटार करेंगे ना तो चितनी छुटी नहीं लिएंगे उसका पैसा एकठा ले लेंगे पैदा भी होता है एकठा लेने में एकठा अगर आप लेते ना तो चूट मिलती है थोड़ा इसी ज्यादा चूट हो जाती है तो यही वज़ा है कि आप एकठा लेना पसंद करते हैं और बीच वीचे लेंगे ना तो टैक्स भगेगा एकठा लेंगे तो चूट हो जाएगी उसमें से हैं लंसम रिसी फ्रम यूर पी एफ उन्रिकरगनाइज प्रविटेंट फॉन को यूर पी बोलते हैं अभी आप रिकरगनाइज समझते नहीं है छोड़ दीजिए मतलब यह होगे सालरी के सारे कंपोनेंट तो हम लोग ने नार्मल आइटम जोड़ दिया बेसिक ते यह कमिशन बोनस और उसके बाद क्या जोड़ा जितने टाक्सपल आलोंस से टाक्सपल पर्गूशेट वो जोड़ दिया तो यह आगी ग्रॉस सब्रिय। इसमें से हम डिदक्शन लेती हैं तिन डिदक्शन मिलता है प्रॉस अलिए में से और यह कहलाता है इंकम अंडर total income से मिलता है जो एक section 80C to 80 यह आपको बताए गया है वो gross total income से मिलता है अजब सारे head की income जोड़ दी जाती है और फिर उसमें से हम क्या करते है जब पाचो head की income जोड़ दी जाती है और उसमें से हम deduction लेते हैं तो उसे कहा जाता है deduction under chapter 6 से यह वाला income under the head salary, income under the head salary में बाकी head की income जोड़ देंगे तो कहलाएगा gross total income और उसके बाद current deduction लेंगे, deduction under chapter 6 है तो कहलाएगा total income repeat कर देते हैं बच्चों, salary के सारे item अगर आप जोड़ देंगे लेकिन ध्यान दे के जोड़िएगा, exempt item में जोड़िएगा, सिर्फ taxable portion ही जोड़िएगा, salary के सारे component की जोड़ लगा देगे तो इसे कहा जाएगा gross salary, इसमें से आपको deduction मिलेगा, deduction under section 16, यह section 16 रट लेना है, income फ्रट लेना है, circle कर लिए, gross salary में से क्या deduction मिलेगा, deduction under section 16, तो क्या जाएगा, क्या जाएगा, net salary, जिसको हम बोलते है, income under the right salary, अब यह salary की final income आगे, अब इसमें बाकी एक की income और जोड़ देंगी है, जब बाकी एक की income आप इसमें जोड़ देंगे तो आपको मिल जाएग gross total income, अब gross total income से जब आप deduction लेंगे अंडर chapter 6A, gross total income से जब आप deduction लेंगे अंडर chapter 6A, तो यह क्या लाएगा, total income, ठीक है, अच्छा, deduction क्या क्या मिलता है, एक मिलता है, standard deduction, ठीक है, डूसरा है entertainment allowance, और तीसरा है employment tax, क्या क्या मिलता है आपको section 16 में, standard deduction, entertainment allowance और employment tax, बहुत ध्यान से सुनिए, तो यह तीनों आइटम तो अभी तुरन तयार हो जाएगा, section 16 में तीन deduction, standard deduction, entertainment allowance का deduction और employment tax का deduction, standard deduction होता है, 40,000 रुपेता, salary की income में से 40,000 रुप्या, तो सीधे flat deduction मिल जाता है, उसके कोई tax नहीं लगता, सबके लिए, माली जाएब की दस लाग की साल रही है, तो 40,000 standard deduction मिल जायगा, आपकी 4,000 की साल लिएब तो भी 40,000 मिल जाएगा, अब या तो होती है तो नहीं होती है मतला होती है तो एक मत्र ऐलोइंस ऐसा है जिसके लिए डिड़क्शन मिलती है और वो है इंटर्टेन्मेंट ऐलोइंस इंटर्टेन्मेंट एलॉइंस के रिस्पेक्ट में डिड़क्शन मिलती है ना कि एक्जिम्शन मिलती है और बाकी सभी एलॉइंस के रिस्पेक्ट में एक्जिम्शन मिलती है तो होता क्या है मैं आपको बता हूँ जैसे माली जे बेसिक है मेरा यह मैं यहालिक देता हूँ, मान लिए चार लाक रुप्टा, DA 1 लाक रुपर मिल रहा है, सीधे यहालिक दूँगा, DA 1 लाक रुप्टा, पुरा-पुरा, यह सर तो पूरा टैक्सेपल है, कमिशन बोनस मान लो नहीं मिलता है, फिर मुझे मिल रहा है हाउस रेंट अलोइंस, HR, हाउस इंटर अलोइंस, कमतलब क्या होता है? हाउस का किराया मैनिज करने के लिए एंप्लॉयर कुछ पैसे दे रहा है. मुझे मिले है मान लीजे 1.5 रुपय अब मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि मान लीजे इसमें से एक्जम्ट इसमें से कुछ एक्जम्ट होता है मान लेते हैं कि अभी आपको जानकाली नहीं इसलिए 60,000 रुपय एक्जम्ट है वो कितना मिला 10,000 तो सीधे बाहर 10,000 लिखेंगे बागी सारी आइटम को भी यहां जोड देंगे इसको का जाएगा ग्रॉस सैल्री ग्रॉस सैल्री यानि के बाद आप इसमें लेस्ट करेंगे डिड़क्शन अंडर सिक्शन 16 इसमें से पहले लिखेंगे स्टैंडर्ड डिड़क्शन अब गटा दीजे 40,000 रुपय फ्लैट सी दे फिर उसके बाद इंटर्टेन्मेंट एलोइंस का डिड़क्शन माल लेते हैं 5,000 रुपय यहां डिड़क्शन आ रही है लेकिन इंटर्टेन्मेंट एलोइंस एक मात्रहसा एलोइंस है जिसमें एक्जेंशन नहीं है जिसमें डिड़क्शन एक मात्रहसा एलोइंस है जिसके लिए डिड़क्शन तो यह पहले पूरा जोड़ा जाता है ये दस जार में से पांचा घटा की नहीं जोड़ा जाएगा, दस जार जोड़ दिया जाएगा पांचा बाद में मिलेगा, उसके बाद तीसरा है employment tax, employment tax state government को देना होता है, इसका income tax से कोई वास्ता नहीं है, income tax ये कहता है कि जितना तुम employment tax देते हो, यहाँ पे आके घटा रो सपोज हम एक घटा का employment tax दी हैं, तो एक घटा रुपया हम यहाँ से कटा सकते हैं, और यह कहला है का मिलाग, income under the head salary, ये जो भी आया income under the head salary, इसमें हम बाकी के 4 head की income को और further जोड़ते हैं, तो बन जाता है gross total income, और फिचाप्टर 6 एका deduction ले ले लेते हैं, section ATC to ATU, तो बन ज को दिक्कत तो नहीं हो रही है, standard deduction 40 जा रहे, सीधा सीधा मिलता है, चूट सभी को मिलता है, तर entertainment allowance है, ये deduction जो मिलता है, ये deduction, entertainment allowance को किसी को भी मिल सकता है, लेकिन deduction जो मिलता है, ये only to government employee मिलता है, क्या होता है, entertainment allowance पर बताएगा, आपकी नजर में entertainment allowance क्या है, employer आपको मस्ती करने के लिए पैसा देता है, ये लोग picture चले जाओ, ये लोग गुमने चले जाओ, ये सब नहीं होता है, employer क्यों बहला employee को काईगा, जो गुमने फिरने चले जाओ, मस्ती करो, होता क्या है, मैं आपको बता हूँ, मेरे company का एक client है, उसको जब तक बैठा के बार में beer ना पिलाओ, वो business देता ही नहीं है, जो वो beer पिता है ना तब उसका दिमाग ठंडा होता है, तब वो कहता है अच्छा ये contract लिजिए, ये contract लिजिए फिर फड़ा फड़ साइन करता है, ऐसे उसका दिमाग ही काम नहीं करता है, उसको कितना भी संजालों नहीं समझता है, तो हम अपनी एक employee को entertainment allowance नाम से पैसा देते हैं, और कहते हैं कि इस client को लेके जाओ, बार में, वियर वियर पिलाओ थोड़ा, तो फिर उसके बाद इससे business निकाल लिए, इसलिए employee को दिया जाता है, जोट मुरका employee को नहीं देंगे, कि जाओ जाओ, मज़े लेके आओ, तो business लाए का मज़े लेने के साथ साथ में, इसलिए दे रहे हैं, तो बहुत सारी कंप्रियों में entertainment allowance दिया जाता है employee को, बहुत सारे client ऐसे होते हैं, हमें लगता है कि office में meeting करेंगे तो successful नहीं रहेगा, तो हम उनको club भेज़ देते है employee के साथ, ठीक है, वो club में अपना इंग जो compliance तो मिल तो हो सकता है, सभी को रहा हो, private company भी देती है, government companies भी देती है, लेकिन जो deduction मिलेगा, वो सिर्फ government employees को मिलता है, बाकि private company के employees के लिए fully deductible होता है, जितना advice मिलता है, ठीक है, और government employees को भी deduction है, लेकिन बहुत छोटा सा है, पढ़ेंगे आप आगे चलके, employment tax क्या होता है Employment tax is tax on professional, tax on professional in employment, payable to state government Employment tax, basically जो professional है और नौकरी पेसा है, उनको देना होता है राज्य सरकार को, जिसे एक chartered accountant है, CA है, या company secretary है, या पिर कह लिए जिए cost of management account है ये अपनी practice ना करके, ये कहीं नौकरी कर रहे है, जॉब कर रहे है, professional है ये लोग है, job भी कर रहे है, employment में है, तो इनको राज्य सरकार को एक tax देना होता है, हर साल ये fixed होता है बहुत छोड़ा सा amount होता है, धवराइएगा नहीं कि आप लोगों को tax देना पड़ेगा, राज्य सरकार साल का कहीं किसी कि, देखे हर राज्य में अलग-अलग है, किसी स्टेट में 500 रुट्या में एस साल का है, किसी में 1000 रुट्या साल का है, कहीं 15000 रुट्या साल का होग कि इसको करना पड़ता है, जो लोग professional है और inployment में है, हम professional है कि नहीं है? नहीं है, प्रोफेस्टनल है, क्या हमें एंप्लाइमेंट टेक्स देना है, नहीं देना है, क्योंकि हम नौकरी नहीं कर रहे हैं, जॉब नहीं कर रहे हैं, जॉब नहीं कर रहे हैं, जुब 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 नहीं क जाएगी हाँ पर कोई टेंशन की बात नहीं है इंकम टेक्स कहता है कि जो भी इंप्राइमेंट टेक्स राज्य सरकार को देखते हो घटा लो अपनी इंकम से बैलेंस टेक्स दो बैलेंस जितना आप तर उसके टेक्स हो एक बात आपको पताएं जो आपको सुन के अच्छा ल क्या हजार रुपय का ये प्रोफेशनल टेक्स आप लोग जमा करते हो कि नहीं करते हो पहले तो ये बताओ करोगे Reliance Company में काम करते हो महिने की साल नी दो लाक रुपया है साल का हजार रुपया जाके देना है Employment Debts करोगे जमा की नहीं करोगे कोई नहीं करेगा हम बता रहे हैं अब लोग कोई नहीं करोगे क्यों नहीं करोगे इसके पीछे कारण यह है कि सहलियत नहीं है कर लिए कि रिलाइन जैसे कंपणी में काम कर रहे हो ऑफिस का टाइम आपको पताए क्या बताए जाएगा 9 to 6 है लेकिन काम लिया जाता है 6 to 9 यही है प्राइवेट नौपरी का हाल 9 से 6 तो बोलने के लिए होता है हर दिन काम का लोड इतना होता है कि 6 से 9 करना पड़ता है तो भी इंप्लॉयर को तसली नहीं है जब आप 6 से 9 काम कर रहे हो थे यह बताओ कब सरकारी दफ्टर पे जाओगे 1000 उप्या जमा करने कभी मौका भी मिलेगा आपको कभी नहीं मिलेगा और जिस दिन आपकी छुट्टी होगी उस दिन सरकारी दफ्टर भी बंदी होगा आपकी तो साल भर में हो सकता है चालिस चुट्टियां ही बस आती हो लेकिन उन सरकारी दफ्टर वालों की तो साल भर में सौ दिन चुट्टी होगी अपकी तो साथ मुस्किल से चालिस भी आएगी लिए उनकी तो सौसो छुटिया होती है तो वो तो जादा ही बंद पड़ा रहता है इसलिए कोई सौहली अपनी आपको पे करने में दिक्कत है कोई ले जागी जमा करते तो अपकराद होगे लेकिन ऐसे बड़ी दिक्कत है इसलिए लोगों का छूट जाता है अब रिलाइंस ऐसे कंपणी कहती है मेरे दो दो लाक रुपय कमाने वाले इंप्लॉई है ये सब अपनी इज़त खराब कर रहे हजार रुपय के लिए रिलाइंस कंपणी खुदी अपने एक इंप्लॉई को भेज़ती हो जमा करा देती है वो कहती है जाओ जमा कराओ एक हजार इंप्लॉई है मेरे सबका कितना जमा करना है एक एक हजार रुपया कितना होगी है दस लाक रुपया ुआ कनोज़ा रेलायंस कम्पणी की इंप् etaway अदिज़ को पेड़िस हुआंगे। हुआ दो जो हुआ है ऊदिए चाहिए हुआ हिचा पंपनी कम्पणी एक इंप जह डॉपरूर हे इस नोज़ां कॉंड़ां ही तो लॉजानींर नहीं बन गई, बन गई, यह पेमेंट किसका था, इंप्लॉई का था, इंप्लॉई ने करा दिया, तो इंप्लॉईर, इंप्लॉई को कोई भी बेनिफिट दे दे तो वो इसकी सैलरी कहलाती है, बताइए हजार रुपए जैसे ही इंप्लॉई जमा करेगा, आपको अपनी सैल वो पनी थी इंप्लॉई कर रहा है यानि वो इंप्लॉईर बेनिफिट दे रहा है इंप्लॉई को तुरां जोड दीजे और नीचे इंप्लॉईमेंट टेक्स एक हजार रुपया फिर घटा भी दीजे देखें नीचे घट भी गया अचा खुद से पे करते अपने पैसे से तो अपने पैसे से पे करते तो यह जोडा तो नहीं जाता लेकिन यह घटाया जाता है यह घटाया जाता है लेकिन अगर इंप्लॉईर दे दिया तो पहले जोड़िये क्योंकि इंप्लॉईर अगर दे रहा है तो आपको इंकम दिया ह आपका खर्चा इंप्लॉयमेंट एक्स गटानी को मिलता है लेकिन अगर आपने अपनी जेब से जमा किया तो इसे जोड़िएगा मत लेकिन घटाईएगा ज़रूर थीकि एबत तो बिसिकली अब इस चर्चा के बाद जो आपको करना है वो अब सेलरी के कंपोनेंट एकि करके अब सुरूँ होगा अब एक एक आइटम सुरूँ होगा लीव सैलरी, बोनस, लीव सैलरी, ग्रेचुटी, पिंशन, ठीक है, डिफरेंट तरीके के जो कन्वेंस अलाइंस, हाउस इंट अलाइंस, डिफरेंट परक्यूसेट्स, सब सीखेंगे हैं, ठीक है, परक्यूसेट्स में एक खास बात होगी कि परक्यूसेट्स में आपको वैल से उठाके दे दिया है अरे तो वैलवेशन सीखनी पड़ेंगे तो परक्यूसित में ज़्वाज ज्यादा मेनत है वहाँ वैलवेशन भी सीखनी पड़ेंगे अब बैसिकली अब नेक्स लास में जैसे याएंगे तो एक एक करके component उठाते जाएंगे और हम रोग उसकी taxability सीखते जाएंगे सबसे पहले हमने आपको बता है retirement benefit पुरा complete कराएंगे फिर सारे alliances कराएंगे और फिर उसके बाद सारे percusates कराएंगे normal item में कुछ करना ही नहीं है हम नहीं करा रहे हैं ऐसा नहीं है करना ही नहीं है और नहीं वो कहीं income tax act में लिखा हुआ है यह जो normal item होते हैं यह पूरे पूरे taxable होते हैं normal item में क्या क्या कहा जाता है basic आज आज आता है DA, dearness, allowance, महिगाई, भत्ता, bonus और commission यह सब normal item है यह fully taxable है चलिए इन बातों के साथ आज की क्लास यही पे समख्त करते हैं हम रोग अगली क्लास में आके आगी की चर्चा करें we have already started with the chapter salary what we have already learned what is salary, the relationship of employer and employee thereafter the basis of charge when is the salary income taxable it is taxable on due or receipt whichever is earlier and practically if we talk calculation wise then it is due or receipt whichever is more due की calculation कैसे होती है आपको यह देखना है कि employer ने salary payable की entry कितनी बार कर रखती है during the year और फिर आपको यह देखना है receipt का मतलब क्या हो गया आपको यह देखना है कि employer ने payment की entry salary में कितनी बार कर रखती है due की entry और payment की entry देख लीजे क्या जादा है और accordingly वो salary की income हो जाती है employee के हाथ फिर हम रोग ने इसकी बात की थे कि अगर salary आपको foreign currency में आती है तो उसकी taxability कैसे होगी तो इसके लिए पढ़ा कि जिस महिने में salary due होती है उससे preceding month की जो आखरी date होगी उस दिन जो टीटी बाइंग रेट होगा वाट इस टीटी टीटी टेलिग्राफिक ट्रांसफर टीटी बाइंग रेट जो होगा foreign currency का उसे आप use करेंगे और इससे foreign currency में जो salary आ रही है उसे इंडियन currency में convert कर लेंगे अचा अब बात यह आती है कि अगर मान लीजे salary due ही नहीं हुई है रिसीव हो गई है मतलब advance में salary आ रही है अब क्या करें तो जिस महिने में आपको salary advance में रिसीव होई है उससे preceding month की जो last date है उस दिन का आपको टीटी बाइंग रेट लेना है और convert कर लेना है foreign currency को इंडियन system में क्या होता है कि एक certain amount से आपकी salary हर साल बढ़ती जाती है ठीक है जब तक एक particular amount को वो achieve नहीं कर लेती है और फिर accordingly जब उस amount को आप achieve कर लेते हो वो salary आप पा जाते हो तो फिर क्या होता है फिर different rate से salary grow करना सुरू कर देती है और फिर एक certain rate पे जाकी क्या होता है आपकी salary salary वहां पे stop हो जाती है पिर आपनी ये भी देखा था TDS on salary versus tax free salary ये है कि employer tax card की employee को पैसे देगा और tax free salary का मतलब यह होता है कि जो tax का पैसा बनता है salary income पे वो employer अपनी जेप से देगा जितनी employee की salary है वो employee को पकड़ा देगा और जितना tax का portion है वो employer अलग से separately government को पे कर देगा thereafter you have seen the pro forma किस तरीके से salary income को हम compute करते हैं तो चार component तो ऐसे हैं जो directly add कर दिये जाएंगे जिसमें कोई भी exemption नहीं है fully taxable होता है वो है basic DA then bonus commission और उसके बाद क्या है कि जितनी भी आपके taxable alliances है taxable percusates हैं वो सबापाट कर दीजें and you will get gross salary gross salary से आपको deduction मिलती है section 16 में section 16 में three deduction होती है कौन कौन से deduction होती है section 16 में standard deduction होती है flat 40,000 की दूसरा entertainment alliance कि deduction होती है हमने आपको बताया था कि हर alliance के respect में exemption है सिर्फ एक entertainment allowance यह है जिसके respect में आपको क्या मिलता है deduction मिलता है और किसको मिलता है इस सिर्फ government employees को मिलता है private company के employees को यह deduction मिलता भी नहीं है फिर तीसरा क्या था professional tax कह लिजे employment tax कह लिजे वो आपने जो पे किया है वो भटाने को मिलेगा यह पे किसको करना होता है यह professionals को पे करना होता है those who are into employment like I'm also professional but I'm not in employment I don't have to pay professional tax professional tax कौन पे करेगा जो professional है और साथ में नौकरी कर दा है job में कितना पे करना होता है किसको पे करना होता है यह state to state defer करता है यह payment जो है state government लेती है हमने आपकी जानकारी के लिए बतायता है यह बहुत जादा नहीं होता है पांसो हजार देड़ हजार रुपय साल का होता है एक लंग समय मांट होता है जो पे करना होता है यह मांट जो आपने पे किया है इंकम टेक्स के ताहित इसकी भी आपको डिलक्षन मिल जाती है section 16 section 16 र किस order में हम components की चर्चा करने वाले हैं यह आपको पहले भी बता दिया एक वाप्टर से बता देते हैं सबसे पहले हम रुख चर्चा करेंगे retirement benefit की basically उन items की बात करेंगे जो retirement के समय employee को दिया जाता है thereafter हम रुख बात करेंगे alliances की और उसके बात करेंगे percusate की जो normal items हैं like basic DA, bonus, commission इनकी चर्चा करने की आवशक्ता होती ही नहीं है वो इसलिए कि यह जितना भी amount मिलता है वो fully taxable होता है सबसे पहला item retirement benefit में हम रुख देखने जा रहे हैं leave engagement लेकिन आपको यह बता दें कि leave engagement जो item है वो एक pure retirement benefit ही है ऐसा नहीं है leave engagement आप during the tenure of job भी ले सकते हो और retirement के बाद भी ले सकते हो during the tenure of job भी ले सकते हैं और retirement पे भी ले सकते हैं leave engagement होती क्या चीज़ है जब भी आप job join करते हैं और आपको company tape package देती है tape package समझते हैं जिसमें सारी चीज़े लिखे होती हैं कि आपको basic कितना मिलेगा डी ए कितना मिलेगा different alliances benefits परक्योसेट्स यह सब क्या मिलेंगे उसी pay package में लिखा हुआ रहता है कि आपको साल वर में कितनी छुट्टियां मिलेगी the number of leaves that you are entitled in a year माल लीजे company लिखके देती है कि number of leaves entitled in a year to you is 20 days तो यह जो 20 दिन आपको entitled किये गए हैं leave के इसका मतलब क्या होता है यह 20 दिन अलग से हैं मतलब जिस दिन office already close है जैसे holy पे छुट्टी होती है company बंद है ठीके Sunday's को office खुदी close है तो इनके अलावा 20 दिन की आप और छुट्टी ले सकते हो अपनी मर्जी से कोई भी 20 दिन आप साल बर में ले सकते हो और अगर आप यह 20 दिन की छुट्टी नहीं लेते हो तो जितने भी दिन की छुट्टी नहीं लेते हो और काम करने चले आते हो तो उसके average में आपको अलग से salary दी जाती है जिसे कहा जाता है leave sell मैं फिर से रिट्रीट करता हूँ बात मान लीजे आपको साल बर में 20 leave entitle किये गए हैं जिसमें से आप 15 leave ले लिए हो लेकिन 5 leave आपने avail नहीं की आपने उस दिन काम किया तो आप क्या कर सकते हो उस 5 दिन काम करने के average में अलग से पैसा ले सकते हो जिसे कहा जाता है leave sell अगर हमें leave entitle की जाती है तो आपके पास उससे related टीन गास्ते है अगर आपको leave entitle की जाती है तो आपके पास उससे related टीन गास्ते है पहला तो मैं Leave Away कर लो चूट्टियां ले लो चूट्टियां दी गई है तो पहला औपशन छूट्टियां ले लो दूसरा अपशन उस चूट्टि के बदले में काम करो अप पैसे ले लो तीसरा अपशन उस चूट्टि को accumulate कर लो एकथा कर लो छुट्टी के बदले में पैसा ले लो नहीं हमने का छुट्टी को एकथा कर लो अतलर carry forward कर लो जैसे current year में आपको 20 छुट्टियां entitled की गई you were entitled to 20 leaves in this year you neither took leave nor you took encashment ना तो आपने उस 20 छुट्टियों का पैसा लिया और ना ही 20 छुट्टी ली तो आपके पास अब ये रास्ता है कि आप उस leave को 20 leave को carry forward कर सकते हैं तो बताए अगले साल आपको कितनी छुट्टियां लेने का हक है पुराने वाले साल की 20 छुट्टी और current year वाली 20 छुट्टी मिलाके 40 छुट्टिया हम ऐसा भी कर सकते हैं देखे बताएं क्या मुझे साल बर में 20 छुट्टियां मिली मैंने 5 छुट्टी अवेल कर ली पाँच का पैसा ले लिया 5 छुट्टी ले ली 5 छुट्टियों का पैसा ले लिया मतलब काम किया और पैसा ले लिया 30 चुक्तिया, you are entitled for 30 अभी अगले साल क्यों मुझे 30 लिप मिल रही है, फिर क्या रास्ता है the same thing, either you can avail the leave, or you can take money for the leave, or you can again carry forward ठीक है next year, फिर शेम उप्शन आपके पास available है आप leaving cashment कभी भी बीच में भी ले सकते हैं, leaving cashment का मतलब leave salary, this is one and the same thing, आप बीच में कभी भी leave salary का पैसा ले सकते हैं, और लेकिन अगर आप चाहें कि आप accumulate करते रहें, accumulate करते रहें, और retirement पे एकठा पैसा ले लेंगे सारी leave का, जितनी भी मिरी leave बची हुई है, उन सब का एकठा पैसा आप retirement पे लेना चाहें तो ऐसा भी कर सकते हैं तो अब फिर से बात करते हैं, जो income tax आप से बात करेगा, वो दो तरीके की leave salary की बात करेगा, एक कहेगा leave salary taken during the tenure of employment काम के दोरान आपने leave salary गी है, और दूसा कहेगा leave salary taken at the time of retirement तो अंतर समझ में आ रहा है, दोनों क्या चीज़ है leave salary taken during the tenure of job का मतलब यह है हम retirement के पहले ही जो leave इकठा कर रहे थे उसका हमने पैसा ले दिया ठीक है, जैसे इस साल की छुटी का पैसा इस साल ले लिया इस साल की छुटी का पैसा इसी साल ले लिया तो यह कहलाएगा, leave salary taken during the tenure of employment इस साल की छुटी का पैसा अगले साल लिया और अभी retire नहीं किये, तो भी वो क्या कहलाएगा leave salary taken during the tenure of employment सारी लिव इकठा करके, retirement पे हम पैसा ले रहे हैं तो इससे क्या कहलाएगा leave salary taken at the time of retirement जैक है या कह लिजे, leave salary after the tenure of service leave salary the presentation has been given in the chart form basically income tax act अगर आप देखेंगे तो आपको इस कदर presentation नहीं मिलेगी, वहाँ पे presentation होगी in fact वो एक running sentences होगी हमने इसको chart presentation दिया है ताकि आपको याद करने में आसान रहे और in fact images जल्दी दिमाग में बैठती है as compared to running sentences चीक है तो आईए हम रोग देखते हैं leave salary leave salary during the tenure of service आपने काम के दौरान ही leave salary ले लिया ये क्या होगा, fully taxable काम के दौरान leave salary ले लिया ये हो जाएगा fully taxable after the tenure of service काम के बाद after the tenure of service का मतलब है on retirement आप retirement के leave salary ले रहे हो तो अगर government employee हो तो fully taxable fully exempt अगर government employee हो तो fully exempt और non-government employee हो तो least of the following is exempt one, two, three, four इन चारों में से जो सबसे कम होगा उतनी exemption मिलेगी ठीक है इन चारों में से एक item पता है क्या है leave engagement actually received in fact जो actual पैसा रिसीव होगा है वो भी इन चारों में से एक amount है और हो सकता है इन चारों में से सबसे कम कांस आ रहा हो, ये चौथा pointに आ रहा हो तो ऐसे केस में पता है کیा होगा जो leave engagement आपको मिली वो निवा और exempt हो जाएगी लेकिन हो सकता है कि इन चारों में से कम कोई और amount हो और leave engagement जो आपको मिला है वो ज्यादा हो में अब government employee की case में तो वो क्या है fully exempt है समझ में आगिया सब को फिसर रिपीट करूँ leaving cashment during the 10 euro service fully taxable leaving cashment after the 10 euro service that is on retirement government employee fully exempt non-government employee it may be fully or partially exempt basically here it is least of the following is exempt in case of non-government employees अब question ये है कि exam में आपको कौन सा question आएगा अगर leave salary का question होगा तो generally क्या देखने को मिलेगा leaving cashment during the 10 euro service normally देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि during the 10 euro service leave engagement जो भी मिलता है वो fully taxable है इसमें पूछने जैसा क्या है आप से कहेंगा leaving cashment during the 10 euro service दो लाक रुपया मिला है बता हो क्या होगा और दो लाक रुपया पूरे पे tax लगेगा after the 10 euro service government employee को मिलता है तो fully exempt होगा इसमें भी पूछने जैसा कुछ नहीं है क्या बोलेगा कि बताए government employee हो retirement पे आपको leaving cashment मिला है पांच लाक रुपय क्या होगा अरी पांच लाक रुपय exempt है question जादा arise कहाँ पे होंगे after the 10 euro service or non government employee की case में यहाँ पे arise होगा और यहाँ पे आपको exemption के मिलती है least of the following amount is exempt तो अब आपको यह चार पॉइंट याद करने होंगे कि किस तरीके से leave salary की exemption कैलकुलेक्ट की जाएगी ठीकिए बत leaving cashment employee देता कैसे है देने का तरीका क्या है leaving cashment का employee इस तरीके से calculate करता है किता है कि आपकी total leave जो थी वो 250 leaves थी ठीक है अब उसके बात further यह total unavail leave है आपकी unavail leave का मतलब what is unavail leave unavail leave means आपने यह leave avail नहीं किया और अभी तक इसका पैसा भी नहीं किया retirement पे अधर unavail leave बचा हुआ है तो इसका मतलब है कि यह leave वो है जो आपने अवेल भी नहीं किया और इसका पैसा भी नहीं लिया चीक है कैसे समझें अभी यह कैसे आया dies or leave इसकी भी बात कर लेते हैं सबसे पहले साल आपको मिला मालीजे 25 leave leave entitled परस्ट इयर की बात कर रहे हैं leave entitled 25 leave entitled हुई आपने यहाँ पे अवेल कर लिया पांच leave और पांच leave अवेल कर लिया तो बचा कितना 20 leave इसमें से 12 leave का अपने payment भी ले लिया अपने leave salary ले ले ली लीव अवेल की आप पांच अवेल मतलब 20 दिन आप काम किये थे 25 चुट्टी हम लिया पांच leave अवेल करने का मतलब यह हुआ कि आपने काम 20 दिन कर दिया पांच छुट्टी ले ली और 20 दिन आप आफिस चले आयते है जिसमें से 12 दिन हम आफिस आये उसकाम पैसा ले लिया उसे का गया leave salary leave salary 12 दिन के लिया अब यह जो आठ बच गया इसी को का जाता है unavail leave यह अभी भी बचा हुआ है unavail leave अभी जो unavail leave है यह क्या होगा carry forward हो जाएगा unavail leave this is unavail leave carry forward अगले साल की 25 leave फिर से इसमें जुड़ जाएगी यह leave entitled ठीक है कितना हो गया 33 leaves अब आपने मान लीचे इसमें अगले साल 8 leave avail कर ली यह 8 नहीं करते हैं आपने 6 leave avail कर ली चीक है इसमें आप पैसा लिया ही नहीं आपने तो बैरेंस कितना बची है 27 यह होगा leave unavail leave carry forward this is unavail leave carry forward फिर क्या होगा अगले साल की leave इसमें जुड़ जाएगी add हो जाएगी अगले साल फिर 25 leave मिली leave entitled this is second year this is again third year now leave entitled यह होगा 52 इसमें से मैंने 7 leave avail कर ली leave avail मतलब चुट्टियां ले ली कितना होगा 45 इसमें से मैंने 10 चुट्टियों का पैसा ले लिया मैंने leave salary भी ले ली 35 बज़िया यह क्या है unavail leave carry forward इसी तरीके से retirement तक चलते गया और retirement पे आपके पास कितना बचा था 200 leave यह मैं बात कर रहा हूँ this is 200 leave बचा था retirement के समय अब retirement के समय तो आप carry forward कर तो कोई scope ही नहीं क्योंकि अब आप job तो करोगे नहीं तो 200 leave जो बचा हुआ है अब उसका पैसा हम retirement पे ले ले लेंगे यह हर साल जो आप पैसा लेते जा रहे थे बीच मुझे यह वाला leave salary लिये एक बार और लिये थे आप leave salary यह लिये थे यह सब जब जब मिला पूरा पूरा taxable था leave salary during the tenure of service मिलता है चाहे government employee को हो या non-government employee को हो यह fully taxable है बस अगर आप retirement के समय leave salary का पैसा लोगे तो exemption है government employee के case में पूरा exemption है non-government employee के case में partial exemption है जहां पर least of the following is exempt कम करते है अब employer पैसा कैसे देता है अब इसकी बात कर लेते हैं 200 leave बची हुई है उसका पैसा employer कैसे देगा चिक है देखी क्या होता है यहापे अब employer क्या करेगा 200 leave को divide करेगा number of days in a month से ऐसे करेगा यहाप 200 divided by 30 200 divided by 30 यह हो जाएगा 8.33 ठीक है अब वो कहेगा कि इतने month आपके unavailable leave है unavailable leave in month अब यह month में क्यों निकाला गया है क्योंकि जो employer payment देता है वो monthly rate बताता है कहता है leave salary अगर leave salary का अगर आप अगर आप पैसा लेंगे ना तो आपको 50 यह रुपे महीने के हिसाब से देंगे चीक है 30 यह रुपे महीने के हिसाब से देंगे जो भी rate decided है अब माल लीजे अब यह basically इसमें 8.33 month की salary उसको मिलनी चाहिए चीक है अब वो किस rate से देगा basically normally लोग क्या करते है salary के हिसाब से देते है जो salary होती है उसी के हिसाब से देते है माल लीजे salary है 50,000 रुपे महीना तो 1.33 into 50,000 रुपे यह employer को देतेगा into 50,000 यह हो जाएगा 4,16,667 यह देतेगा चीक है अच्छा अब बात यह आती है कि क्या इसके लिए भी कोई कानून है कि ऐसे ही देना 8.33 देना है नहीं यह तो employer employee का प्यार और महबत है अजी इस बात बताईए किसी employee का 8.33 आया निकलते समय मैंने तेखा कि total leave जो इसने avail नहीं की थी वो 8.33 मन था हम बड़े खुस रहते थे उस employee से हमने उसको कहा कि चलो तुमको 9 into 50,000 सीधे 4,55,000 रुपे दे सकते हैं क्या हम दे सकते हैं की नहीं बिलकुल दे सकते हैं दुनिया का कोई भी कानून employer को employee पैसे देने से मना नहीं कर सकता अगर मेरे यहां कोई काम करता है मैं उसको कितना पैसा भी दूँ दुनिया में कोई कानून नहीं है जो मुझे मना कर दे कि आप इससे ज़्यादा पैसे नहीं दे सकते हो सब को इतनी बात समझ में आ रही है income tax का कानून क्या कर सकता है जब ध्यान से सुनियेगा income tax का कानून बस यही कह सकता है मैं इस पैसे पे tax लूँगा इस पे नहीं लूँगा income tax को बहुत ज़्यादा लगेगा मेरा payment तो वो क्या करेगा छूट कम देगा कहेगा बाकी पे tax ले लूँगा यही कर सकता है income tax ये नहीं कह सकता है राज अगरोल आप इतना 2 मत income tax ये कह सकता है राज अगर अगर आप 9 इंटू 50,000 तेंगे न 4 लग 15 जाए तो हम exempt कितना नहीं करेंगे चाहिए हम exempt कम करेंगे हम 8.33 इंटू 50,000 के हिसाब से calculate करेंगे और एक्जम्ट ही तो ना करेंगे ये कह सकता है Income Tax अपनी exemption की बात कहे न जो कहना है कहे Income Tax exemption बताता है Income Tax छूट बताता है Income Tax income कितनी देनी है यह कभी नहीं बताता कभी कभी हम क्या करते हैं Income Tax में बच्चों को छूट क्यालक्लेट कराते हैं income tax में government कितनी exemption दे रही है अब बच्चे सायग कभी कभी ऐसा समझ लेते हैं कि ये income compute करने का तरीका सरकार बता रही है नहीं अरे सरकार कौन होती है ये बताने वाली कि मुझे अपने employee को कितना पैसा देना है ये मेरी मर्जी है सरकार ये बताएगी कि हम tax कितने पे लेंगे कितने पे नहीं लेंगे सब को इतनी बात समझ में आ रही है क्या ऐसा भी हो सकता है हम अपने employee को कहें नहीं 8.33 तुमारा हो रहा है तुमको 8 के साब से round figure से चलता है हमारी company में अरे मेरी company मेरा नहीं हो हम जो कहेंगे सोच चलेगा employee का कितना आ रहा था 1.33 हम कह रहे हैं नहीं 8 into 50 था हो रहा है हम तुमको कितना देंगे 40 राक रुप्या देंगे possible है ये भी possible है चीक है अब किस rate से multiply कर रहे हैं ये भी कौन determine करेगा employee determine करेगा income tax ने ये भी employee determine करेगा तो देखे हमने exemption की अब exemption की calculation पर हम रुख जा रहे थे कि least of the following is exempt लेकिन वो कौने से पहले हमने आपको ये बाद बताई कि calculation कैसे होता है income की ताकि आपके दिमाग में ये बाद बैट जाए कि income tax calculation नहीं बता रहा होगा income की वो सिर्फ ये बता रहा होगा कि हम exemption कितनी देंगे ठीक है कितना actual में amount दिया जाएगा employee को leave salary का ये कौन बताएगा ये employer बताएगा वो employer की मर्जी जितना चाहे जितना देदे ठीक है उसमें से taxable क्या है exempt क्या है ये income tax बताएगा आप चलिए income tax अब क्या कहता है कैसे calculation होगा सबसे पहले कहता है earn and leave into average monthly salary करना है क्या कहता है सबसे पहला point कहता है कि हम कैसे calculate करेंगे least of the following amount is exempt सबसे पहला क्या है earn and leave into average monthly salary ये करना है आपको ठीक है earn and leave पे देखे मैंने एक star बना रखा है book में देखे एक star है अब इस star का मतलब क्या है this is earn and leave पे देखे एक star बना हुँ रहा है इसका मतलब क्या है ये अब आपको पीछे देख जाएगा index में देखे इसके earn and leave का मतलब होता है total leave minus leave away हमको भी पता है total leave minus leave avail को कहा जाता है earn and leave और leave avail का मतलब क्या होता है बच्चों leave avail का मतलब दोनों चीज है चाहे तो leave avail कर लियो वो भी leave avail है और अगर पैसा ले लिये हो तो भी तो वो leave avail है leave encashment taken ये retirement के समय की बात हो रही है बच्चों ठीक है retirement के समय पे earn and leave का मतलब क्या होता है जितनी leave आप ले लियो वो भी गटा दो और जितनी leave का पैसा ले लियो वो भी गटा दो वही earn and leave बची है जिसके respect में आपको पैसे चाहिए चीक है where total leave cannot exceed 30 days for each completed year of service where total leave cannot exceed 30 days for each completed year of service इस बात का मतलब ध्यान से समझे ध्यान दीजे employer employer मुझे पैसे लीव देता है इन ये पैसे लीव देता है इन ये पैसे लीव इन अ ये and I am retiring the company after working for 20.20 years and 9 months कितने दिन काम किये बच्चों हम 20 साल 9 महीं ने काम किये और हर साल मुझे employer 35 दिन की छुटियां देता था अब मैं आपको पता देता हूं कि during the job time of 20 years and 9 months how many leave I took leave taken was 200 days or leave encashment leave encashment was 60 days leave taken का मतलब छुटियां ले लिये थे 200 दिन की 60 दिन का औरेडी पैसा उठा लिये थे जब जॉब कर रहे थे बीच बीच में पैसा लेते जा रहे थे 60 दिन की छुटियों का पैसा भी ले लिये थे चिक है तो यह कुल मिला के 260 को कहा जाता है leave availed this is leave availed अब employer मुझे payment कैसे देता है अब यह देखिए employer मुझे जो payment देगा वो ऐसे calculate करेगा कहेगा तुमने 35 दिन की छुटियां मिलती थी 20 साल काम की हो तो तुमें जो मिलेगी leave entitle total leave कितनी हुई employer calculate करेगा कुछ इस तरीके से कहेगा total leave तुमारी वो 20 साल 9 महिने पे भी calculate कर सकता है हो सकता है वो 21 साल के लिए total leave दे दे और हो सकता है वो क्या मान ले 20 साल मान ले हो सकता है 20 साल 9 महिने मान ले employer कुछ भी कर सकता है employer ऐसे भी calculate कर सकता है चलो बच्चे ऐसा employee तुमने 20 साल 9 महिने काम कर लिए ना चलो तुमको पुरे 21 साल की leave काम मान लेते है 35 चुट्टियां into एककेस और 735 ऐसे कर देगा पता है कैसे multiply किया उसने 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 चलो तुमने 20 साल 9 महिने काम की ना चलो 21 साल मान लेते हैं और 35 चुट्टियों के इस अबसे तुम्हारा 735 चुट्टियों तुमने अवेल कितनी की लेस अवेल 260 कहेंगा लेस कर लो 260 कितना हुआ 475 475 अन अन लीव हो गया ठीक है डिवाइड कर आएगा 30 से इसको ठीक है आगया 15.83 और 15.83 into जो भी उसको जिस रेट से वो पेमेंट करता है 50,000 रुपय महीना 60,000 रुपय महीना मॉल्टिक्लाई कर देगा 15.83 से भी कर सकता है 15 से भी कर सकता है जब यहां पर टोटल लीव मॉल्टिक्लाई कर रहा था तो भी कैसे कर सकता है वो 20 सार 9 महीने को अगर year में convert किया जा तो यह 20.75 year होता है 9 महीने का मतलब 0.75 year चीक है तो ऐसे भी calculate कर सकता था वो 20.75 into 35 वो कहता कि आपकी total leave पता है कितनी बनती है total leave बनती है आपकी 726.25 minus करता है उसमें से 207 leave हमने avail कर लिये balance कहता earn earn divided by 30 करता और rate से multiply करके दे देता अब आप ध्यान दीचे employer कैसे payment देता है इस बात से आपको बिलकुल मतलब नहीं है वो question में दिया रहेगा employer ने इतना दिया उसकी जैसे मर्जी वो वैसे देते और हम कौन होते हैं उसमें interfere करने वाले हम ये बताएंगे कि तुमने जो पैसे दीए है ना कितने दीए 6,12,950 रुपया ये जो दीए है इसमें से कितना exempt है ये हम बताएंगे income tax के हिसाब से तो ये income tax क्या कर रहा है उसमें से exempt कितना होगा उसकी calculation सिखा रहा है अब income tax कैसे कहता है कि earn and leave calculate होगा earn and leave calculate करने का तरीका बता रहा है total leave minus leave of it लेकिन total leave calculate करते समय 30 दिन से ज़्यादा एक completed year की leave नहीं मानी जाएगी where total leave cannot exceed 30 days for each completed year of service एक completed year के लिए 30 दिन से ज़्यादा total leave में consider नहीं किया जाएगा मतलब उसने कांग कितना किया 20 साल 9 महिने कह रहा है पहले तो 9 महिना भूल जाओ completed year देखो और 30 दिन से ज़्यादा एक साल का लिया नहीं जाएगा तो 35 दिन है इग्नोर कर ये 30 दिन से ज़्यादा नहीं लेंगे तो 30 into 20 600 लिए 600 leave total leave होगा minus leave avail करो 260 यह होगा on and leaving days divide करना होगा 30 से क्योंकि हम रूख multiply ना इसमें monthly salary rate से करते हैं divided by 30 अब यहाँ पर देखी जब हम 600 minus 260 divided by 30 करेंगे तो अब आएगा कितना यह 600 minus 260 divided by 30 यह आ रहा है करीबन 11.33 और याद कीजे employer जो payment दे रहा था वो हो सकता है कितने पर दे रहा था 15.33 में multiply करके दे रहा था तो exemption जो होगी वो point number one में क्या हो रही है कम हो जा रही है जैसे गौर्णमेंट पूरी exemption देना भी नहीं चाह रही है आपको ठीक है इसलिए यह कह रही है गौर्णमेंट क्यों exemption कम कर रही है अब आपको समझाते है गौर्णमेंट कह रही है तीस लीव साल भर में मिलना यह खुदी बहुत उचित है उससे भी जादा अगर लीव मिल रही है चीक है और उसके बाद employer एक्स्टा लीव का पैसा दे रहा है तो यह बहुत लगी इंसान है खुदी बहुत जादा payment अपने employer से पा रहा है हम दो थोड़ा टेक्सिस से ले ले लेते हैं वसूल लेते हैं exemption का जो amount है government exemption calculate करते समय जो छूट देगी वो calculate करते समय 30 दिन से ज़्यादा नहीं मान रही है basically government करना क्या चाह रही है आपकी exemption को तोड़ा कम करना चाह रही है ताकि आपकी थोड़ी से taxable income बन जाए और उचित भी कर रही है government कह रही है 30 दिन की छुट्टियां एक्स्ट्रा छुट्टियां सारवर में खुदी बहुत ज़्यादा है उससे भी ज़्यादा आपको छुट्टी मिल रही है उसका पैसा मिल रहा है तो लाओ भाई हमको भी tax दो clear है बात सबको तो कैसे calculation हुआ total leave minus leave available divided by 30 30 75 द तो इसने करते क्यों कि उमको month में वो चाहिए होता है कि हम rate जो इसमें multiply करते है वो average monthly salary होता है अब average monthly salary का मतलब क्या है average का मतलब क्या है पहले तो यह समझना होगा average पे भी देखिए एक sign बना हुआ है that sign का मतलब क्या है यह देख लिजे देखे एवरेज पर एक साइन बना हुआ है देख रहे है यह विलस साइन इस साइन का मतलब क्या है देखे वो एवरेज को डिफाइन किया हुआ है वाट इस अमेनिंग अवरेज average of immediately preceding 10 months from the date of retirement average of immediately preceding 10 months from the date of retirement retirement से की date से 10 महिने पुराने salary का average करना है आपको retired on retirement की date दे रहे है retired on 15-10-2018 salary till 31st August 18 20,000 and salary from 19-18 22,000 यह इस दिन हम retire किया है 10 महिने की average salary निकालनी है आपको 10 महिने की average salary preceding 10 months की average salary उसी rate से multiply किया जाएगा आपके average बदलता कब है जब salary बदले 10 महिनों में पिछले 10 महिनों में अगर salary constant थी जैसे लगातार पिछले 12 महिने से मुझे 20,000 रुपे महिने की salary आ रही है तो ऐसे केस में average भी 20 है जा रहाएगा average तब बदलेगा जब salary बदलेगी और हमने यहाँ salary बदल दी पिछले 10 महिने के अंदर बीच में salary बदली है अब 10 महिने का average निकालिए देखिए कैसे निकलेगा आप यह देख लीजे कितने महिने आपको 22,000 रुपे मिली है retirement का कितने महिने 20,000 रुपे मिली है averaging कर लीजेगा उसके बाद एक सेप्टेंबर से 22,000 की salary हो गई है सेप्टेंबर में 22,000 मिली और 15 दिन अक्टूबर का 22,000 की rate से salary मिली यानि देड़ महिना 22,000 की salary थी तो साड़े 8 महिना 20,000 की salary थी 10 महिने का average लेना है ना किस दिन से 10 महिना लेना ये भी देखो from the date of retirement जिस दिन रिटार की आट साकी उस दिन से 10 महिना पीछे जाओ उस दिन से चीक है तो देड़ महिने मेरी 22,000 रुपए साल ले थी सेप्टेंबर और आदा अक्टूबर तो साड़े 8 महिना 20,000 रुपए की साल ले थी तो 20 जार इंटो 8.5 प्लस 22 जार इंटो 1.5 डिवाइड वाइ कितना 10 चेक कर लो दो लाग तीन अजार तो यह हो जाएगा 20 जार तीन सूर प्लस यह होगी आपर साल नोट कीजे इसको प्लीज नोट कीजे इसको इसलिए नोट कीजे क्योंकि अभी आपको बताएंगे कि हर जगा आवरेज ऐसे ही नहीं निकलता है तो आपको याद आजाएगा जब दुबारा आवरेज का भी निकालेंगे तो आपको यह इस आवरेज पर वापस से लाएगे इसलिए आपको नोट करा रहे है नोट कर लीजे अब देखे जहां तक बात रही सैलरी की तो सैलरी तो तब पता चलेगी मुझे सैलरी तो तब पता चलेगी मुझे जब मैं सारे कंपोनेंट सैलरी के अड़ कर लूँगा इंपरेट लीव सैलरी में टैकसेबल पोर्शन क्या है यह पता हो जाएगा तभी ना टोटल सैलरी पता चलेगी मुझे तो टोटल सैलरी तुमझे पता ही नहीं है तो ये सैलरी का मतलब क्या है जो मैं कहे रहा हो कि सैलरी यहां तक कित्मी थी सैलरी में सारे कमपोन्ट को नहीं लेना है यह कहता है सैलरी में सब तीन चीज़ों को लीजिए जब हम लीव इंग् Unfortunately की Exemption नकालेंगे जब leave in cashment की exemption निकाला जाएगा तो उसमें जो monthly salary multiply की जाएगी average monthly salary उसमें salary का सारा component नहीं होगा basic, DA, taxable, alliance, सब नहीं होगा छोटा rate multiply होगा exemption calculate करते समय क्या होगा? सिर्फ basic जोड़ना, DA जोड़ना और commission जोड़ना क्या क्या जोड़ना है बच्चों? जात करो basic DA और commission जब आप commission जोड़ोगे तो उसमें भी ध्यान रखना है fixed percentage on turnover वाला commission जोड़ना है अगर आपको turnover के fixed commission fixed percentage commission मिलता है तो ही जोड़ना है मतलब अगर आपको commission ऐसे मिलता है पांच जरुटे मैना तो ये नहीं जोड़ना है अगर आपको ऐसा commission मिलता है 2% on turnover 1% on the sales achieved by you अब जोड़ना है where it is a fixed commission on turnover right मतलब आप company को जो business दे रहे हो उसके basis पे अगर commission है तो जोड़ना है अगर एक lump sum commission हर वाई नहीं मिलता है तो वो नहीं जोड़ना है basically fixed percentage on turnover commission का मतलब पता है क्या हुआ variable commission इस commission का मतलब होगी है variable commission जितना ज़्यादा turnover होगा उतना ज़्यादा आपका commission हो जाएगा ठीक है अब एक बात पताईए एक्जाम में आपसे पूछता है you are getting fixed commission of 5000 you are getting fixed commission of 5000 will you add it? no fixed percentage of fixed commission थोड़ी नहीं नहीं लाउड है fixed percentage का मतलब होता है variable commission योगि fixed percentage अगर हम लगा देंगे अब बच्चे कभी कभी यहाँ पर गर्वर कर देते हैं क्योंकि वो पढ़ की जाते है fixed percentage on turnover अब आप एक्जाम में लिखे आता है fixed commission क्यते हैं हाँ हाँ fixed जी तो था fixed जैसा कुछ था चलो जोड़ दो इसको right तो variable commission आपको जोड़ना है और डी ये कितना जोड़ना है डी ये भी पूरा नहीं जोड़ना है डी ये जोड़ना है which is forming part of retirement benefit इसका क्या मतल़ है जब आप जॉब में होते है ड्यूरिंग जिन्यूर आफ सर्विस तो आपको मिलती है salary जब आप retire कर जाते हैं तो आपको मिलती है pension और दूसरे other retirement benefit क्या आपको इस बात की जानकारी है कि जिसकी salary जितनी ज़्यादा होती है accordingly उसकी pension भी उतनी ज़्यादा होती है जैसे दो employee retire कर रहे हैं एक की salary पचाश ज़र रुपे थी और दूसरे की salary बीच ज़र रुपे थी क्या दोनों को pension बरावर मिलेगा दो लोग retire की हैं आच एक की salary पचाश ज़र रुपे मैने थी और दूसरे की salary बीच ज़र रुपे मैने थी क्या दोनों को pension बरावर मिलेगा obviously not दोनों को pension बरावर कैसे मिल सकता है दोनों की salary बरावर ही तो pension कैसे बरावर होगा जिसकी सालरी जादा है उसकी पेंशन भी जादा होगी जिसकी सालरी कम है उसकी पेंशन भी कम होगी इतनी बात क्लियर है सबको अब डियूरिंग टेनियर अफ सार्विस जब सालरी मिलती है तो बेसिक मिलता है इनको दिये मिलता है कमिशन वगर अभी मिलता रहता है बोनस मिलते रहते हैं ठीक है बड़े सारे ऐलोइंसेज मिलते हैं ठीक है बड़े सारे परक्यूजिट्स मिलते है ऐलोइंसेज मतलब ऐसा मिलता है बेनिफिट मैनेज करने के लिए مطلب benefiting kind मिलता है लेकिन जब एक瞬 इंसान retire कर जाता है तो pension जो मिलती है उस pension में बहुत सारी चीज़े नहीं होती है सारी में इतनी सारी चीज़े होती है pension में क्या होता है pension में basic होता है और DA का इस DA का a certain percentage होता है certain percentage पूरा भी नहीं एक certain percentage होता है एक्साम्पल के तोर पे आपको समझाते हैं माली जी एक इंप्लॉई है जिसकी बेसिक है 20,000 डी ए है माली जी 10,000 कमीशन इसको मिल गया है 3,000 रुपए बोनस इसका 2,000 आता है अलॉइंसे सारे मिला दिया जाए तो 20,000 रुपए के होते हैं परक्यूसिट भी इसके पर 10,000 पटा है बेसिक सका पुरा-पुरा मिलेगा 20,000 रुपत या और डी ए का एक सर्टेन परसेंटेज मिलेगा जो भी कंपनी ने डिसाइड कर रखा है चीक है जासे माली जीच कंपनी ने डिसाइड कर रखा है 60% टी एंडर रिटार्मेंट बेनिविट कितना है दी ये अंडर benefit 60% जब यह retire करेगा तो इसको 10,000 में से 6,000 रुपे इसको DA भी मिला करेगा इसको इसकी pension जो होगी पता है कितनी होगी 26,000 रुपे महिना ठीक है और जितनी चीछे और इसको मिल रही थी यह retirement पे नहीं मिलेगी pension में क्या होता है basic मिल जाता है और DA का एक certain percentage मिल जाता है जैसा कंपनी ने decide किया है कुछ कंपनीया होती है वो ऐसे बोलती है nothing DA के लिए बोलती है nothing forms part of retirement benefit अगर nothing forms part of retirement benefit तो यह नहीं मिलेगा इसको सिर्फ़ सिर्फ कितना मिलेगा 20 जगा basic मिलेगा यही tension होगी इसके pension बस 20,000 रुपय होगी तो company जो decide करते हैं वो standard रखती है कि DA का इतना हिस्सा employee को retirement मिलेगा तो सभी को वैसे ही मिलता है माली जे company ने decide किया 60% वाला है फिर से वही बात करते है 60% company ने decide किया एक दूसा employee है उसकी basic है 10,000 रुपया उसका DA है 2,000 रुपया बागी सब चीज भी मिलता है retirement पे उसको pension कितनी मिलेगी उसको 10,000 रुपया basic का मिल जाएगा और 2,000 का 70% 2,000 का 60% कितना होगी है 1200 रुपया 1200 रुपया उसका DA का मिल जाएगा 11,200 रुपया उसकी pension होगी एक बंदा जिसकी salary basic 10,000 रुपया है और DA 2,000 रुपया है बाकी और भी बहुत कुछ मिलता है company ने decide किया 60% forming part of retirement benefit तो उसे जो pension मिले की 10,000 basic और DA में से 1200 रुपया उसको pension मिलेगा यहां आपको pension निकालने का तरीका बताए DA retirement benefits कैसे calculate किये जाते है वो बताए ठीक है income बिक्सी बात नहीं हुए यहां आपको practical बात बता रहे थे कि market में क्या होता है अब यहां पर क्या कह रहा है यह क्यों हमने बताए अब उसके पीछे भी कारण है क्योंकि मैं आपको यह line समझाना चाहता था DA forming part of retirement benefit जब आप multiply करोगे average one-three salary से तो salary में बस तीन चीजी consider करना basic ले लेना DA पूरा मत लेना retirement benefit वाला बस लेना और क्या ले लेना commission ले लेना if it is fixed percentage of turnover clear हो यह बात सबको तो salary में सारे item नहीं लेंगे जब average monthly salary हम करेंगे average monthly salary करेंगे यानि यह जो 20,000 रुबाइस जार रुपे यह मैं आपको बता रहा था it comprises of only and only इसमें क्या-क्या included है includes basic DA retirement benefit वाला ठीक है और commission कौन सा commission percentage on turnover वाला देख लीजे क्या-क्या है list of the following amount is exempt list of the following is exempt पहला है earn on leave into average monthly salary बच्चों याद करना पड़ेगा और मेरे साथ साथ आप तो करेंगे number one बोलिए earn on leave into average monthly salary earn on leave into average monthly salary earn on leave का मतलब क्या होता है total leave minus leave away total leave minus leave away और total leave निकालते है समय यहाँ पे अगर साल बर में 30 leave से ज़्यादा दिया जाता है न तो 30 leave के इसाफ सही total leave निकाली जाएगी और completed years के लिए निकालेंगे मान लिए बारा साल ग्यारा महीने इंप्लॉई ने काम किये है तो हम क्या करेंगे सिर्फ बारा साल का ही multiply करेंगे total leave निकालने के लिए ग्यारा महीने और काम किया है यह नहीं consider करेंगे जबकि इंप्लॉई तो बिलकुल एक कि वो ऐसे ही वो लेगा कि अच्छा बारा से तुमको बारा महीने में हम 36 चुट्टियां देते ते तो चलो एक 11 महीने काम किये हो तो 33 चुट्टियां मान लेते हैं तुमारी 33 holidays इंप्लॉईर तो देगा और अगर इंप्लॉई अविल नहीं किया तो उसके पैसे भी देगा तो इंप्लॉईर की काल्कुलेशन तो इंप्लॉईर पर dependent है वो कैसे calculate करता है जो भी calculation होगी वो question में आपको provided होगी आपको final amount दिया होगा कि इंप्लॉईर ने इतने पैसे दिये हैं आपको जो calculate करना होगा वो क्या calculate करना होगा है कि उसमें से exemption कितनी है दूसरा है 10 into average monthly salary average monthly salary अभी उपर निकाल ले ही थे उसको 10 में multiply कर तो मतलब 10 महीने से ज़्यादा government देने के mood में नहीं है ठीक है और basically इन चारों में से जो सबसे छोटा होगा वहीं आपको exemption मिलेगा तो यानि equal मिला कि 10 महीने से ज़्यादा का आपको देने की चुक भी नहीं है government exemption 3 lakh less the amount exempted earlier 3 lakh less the amount exempted earlier पहले बस इतना समझे है 3 lakh government नहीं एक limit लगा रखी है इसे कहा जाता है maximum ceiling this is called maximum ceiling maximum ceiling है 3 lakh रुपए की 3 lakh रुपए से ज़्यादा आपको exemption नहीं मिलेगी चेक है let's amount exempted earlier को लिखा हुआ है इसका मतलब यह है कि एक employee को lifetime में 3 lakh रुपए से ज़्यादा leaf salary की exemption नहीं मिलेगी lifetime अगर मान लीजे मैंने पहले भी पहले भी किसी company से मैं retire किया वहाँ भी मुझे leave salary मिली और already उस leave salary में से मैंने 1 lakh रुपए exempt करा लिया था तो इस बार की जो limit होगी maximal limit वो 3 lakh रुपए की नहीं होगी वो 2 lakh रुपए होगी क्योंकि 3 lakh रुपए lifetime में हम आपको इससे ज़्यादा exemption नहीं देंगे तो already अगर मैंने leave salary का exemption claim कर रखा है leave salary का exemption already claim कब कर रखे होगे तो तब कर रखे होगे जब पहले भी कहीं नौकरी कर रहे होगे तो आपने leave salary की exemption claim कर रखी होगी ठीक है पहले भी कहीं नौकरी किये थे वहाँ से retire किये थे leave salary मिला था इतनी सारी बात हुई होगी अगर लीव सेलरी को आपने पहले एक्जम्ट कराया था तो आपको क्या करना होगा ऐसे केस में इस बार की जो तीन लाग की लिमिट है उसमें से पहले वाला एक्जम्टिन जो भी आपने अवेल किया था वो लेस कर दीजे लिमिट से यानि अगर पहले एक लाग रुपए की एक्जम्टिन हम अम अल्रेडी क्लेम कर रखे हैं तो इस बार की लिमिट दो लाग रुपए की रहेगी और चौथा है लीविंग कैश्मेंट आप्टुली रिसी रिपीटिंग अगेन अल्ट फोर पॉइंट नमबर वन अनन लीविंट अवरेज मंतली सालरी नमबर टू तन इंट अवरेज मंतली सालरी थर्ड माग्सिमल सेलिंग 3 लाग रुपए लेस्ट आमांट इक्जम्ट इंट अल्लियर चौथा लीविंग कैश्मेंट आप्टुली रिसी ची कर यहां तक आईए अब हम दो क्या करते हैं एक नोट देखते हैं इसके नीचे क्या है लीविंग कैश्मेंट रिसीब बाई लीगल हेर और डिसीज इप्लॉई इस नॉट टाक्सिबल अगर इंप्लॉई की देथ हो गई रेटार्मिंट नहीं हुए इंप्लॉई की देथ हो गई तो ज ठीक है चिल्रेंज जिनको भी यह पैसा मिलेगा उनके हाथ पी यह टाक्सिबल नहीं होगा इलस्ती इलस्टरि एलस्टरिए टो Mr. H was employed by Elite Limited up to March 15, 1999 at the time of leaving Elite Limited. Mr. H was employed by Elite Limited up to March 15, 1999 at the time of leaving Elite Limited he was paid $3,50,000 as leave salary out of which $72,000 was exempt from tax under section 10-10-AAA-2. Mr. H was employed by Elite Limited up to March 15, 1999 और एक बात बताईए वो 1999 तक Elite Limited में काम करता था पहले पुरानी वाली कमपणी में काम करता था ये बात बतानी कि क्या विशकता है at the time of leaving Elite Limited he was paid $3,50,000 as leave salary और उसको उस समय 1999 में $3,50,000 की leave salary मिले थी Are we concerned with all these things? और do we need to calculate income only of the previous year 18-19? We are concerned only with the income of previous year 18-19, 18-19 में जो मिला आनों उससे मतलब है हमें क्या मतलब की 1999 में क्या पैसा आया था He was paid $3,50,000 as leave salary out of which $72,000 was exempt जिसमें से 72,000 रुपे $72,000 exempt हो गया था तो समझ में आ रहा है क्यों इतनी कहानी बता रहा था कि 1999 में आपको leave salary मिले उसमें से 72,000 exempt हो गया इसलिए बता रहा है क्योंकि इस बार की limit $3,00,000 नहीं रहे गी अब आपकी leaving cashman $72,000 का already exempt हो चुका है तो इस बार की जो limit होगी वो $2,28,000 होगी $72,000 already exempt कराया जा चुका है there after he joined XYZ private limited and received $5,250,000 as leave salary at the time of retirement on January 31st, 2018 अब ये date पर ध्यान दीजे ये date कौन से year में fall कर रही ये 18-19 previous year अब हमी 18-19 previous year की calculation करनी भी है कितनी leave salary में लिए $5,250,000 उन्हें आपको बताया था न कि employer कितना पैसा दे रहा हो तो खुदी बताएगा determine the amount of taxable leave salary from the following information taxable leave salary कितनी होगी ये बताना है आपको salary at the time of retirement per month was $28,000 salary at the time of retirement per month $28,000 average salary received during the 10 month ending on December 31st, 2018 December 31st को retire कर रहा है कुराने 10 महने की salary बताई जा रही है आपको आप Если नहीं के जुलाईवे चुलाई हो गया आपकोusem Byte. जून जुलाई, पाँच महन अगस्य से दिसंबर अगस्स स सप्पर्ण compact number नॉमब्र दिसंबर पाँच महन एकी salary 27 जा थी और फिर पाँच महने की salary 27 जा 500 थी अगर पिछे 10 महने की लगातार salary 27 जार ही रहती तो एवरेज भी कितना था 27 जार पांच महीने की 27 जार है पांच महीने की 27 जार 500 है तो एवरेज जो आएगा वो 27 जार 250 लुपए आ जाएगा 10 महीने का एवरेज Duration of service 14 साल 8 महीने Leave entitlement for every year of service 14 साल 8 महीने काम किया है Leave entitlement हर साल के लिए कितनी होती थी 44 डेस देखे कितना नसीब वाला है इसको Employee 44 दिन की छुटिया देता है साल वरे में चिक है Leave availed while in service Leave availed while in service का मतलब हो गया दो चीज़े Leave taken भी यहाँ पे आ जाएगा चिक है Leave encashment भी यहाँ पे आ जाएगा कितनी लीव बची हुई है Leave at the credit of employee का मतलब होता है Unavail leave Question में जितनी भी Information दी होती है वो Employer जैसे calculation करता है वो दी होती है किकि income tax के provision आपको apply करने वो question में नहीं दिया रहेगा यह तो जो भी leave availed Unavail leave यह employer के हिसाब से सब चल रहा है Unavail leave Employer के हिसाब से कितना है leave at the credit of employee at the time of retirement वो कह रहा है 14 साल 8 महीने उसने time किये तो employer calculate कर रहा है 14 साल पर क्या वो 14 साल 8 महीने पर भी calculate कर सकता था हाँ वो ऐसे भी calculate कर सकता था 14.66 8 महीने का मतलब कितना होता है 0.66 year 8 divided by 12 पर दीज़े 0.66 year आएगा इस पर भी calculate कर सकता था कर नहीं रहा है खटा दीज़े इसको leave at the credit of employee at the time of retirement 14 into 44 14 into 44 14 साल काम किये 44 चुट्टियां ये एक साल वे 14 into 44 माइनस 80 चुट्टियां वो ले चुका है ठीक है calculation 14 into 44 माइनस 80 divided by 30 क्यों किया गया है क्योंकि मन्त में चाहिए तो 17.866 आया अब उसको payment कैसे कर रहा है वो 28,000 रुपे के rate से कर रहा है पिछले 10 माइने के average से नहीं कर रहा है अब है employer की मर्जिश जिस rate से चाहिए उस rate से कर ले 28,000 रुपे के rate से कर रहा है आचा ये इसका मतलब क्या salary at the time of retirement per month 28,000 जिबकि retirement उसकी 31 December को ही है और उस दिन तक salary इसकी 27,000 31 December को ही है उस दिन तक की salary 27,000 जब 500 ही थी ये 28,000 का क्या मतलब है ये हमको तो दिखी रहा है 31 December को retire किया और उस दिन salary कितनी थी 27,500 तो इन कह रहा है salary at the time of retirement was 28,000 what does it mean salary at the time of retirement तक की salary 27,500 दिया हुआ है उसके बाद भी कह रहा है salary at the time of retirement 28,000 तो इसका मतलब समझ में आ रहा है इसका मतलब ये होता है कि retirement के समय 28,000 रुटाई की salary उने का मतलब कि अगर वो अभी retire ना किया होता तो अब 28,000 मिलना सुरू हो जाता December तक तो 27,500 था at the time of retirement 28,000 हो जाने का मतलब ये है कि अगर एक January को वो काम करता इसके बाद अब काम करता तो 28,000 रुपे की salary से salary मिलती ये इसका मतलब हुआ ठीक है 28,000 रुपे की इसाब से payment भी कर रहा है पिछले 10 महीने के average से नहीं कर रहा है 18,000 रुपे की इसाब से payment कर रहा है 17.866 मन्त का तो multiply करके देख लीजी ये आ जा रहा है इसका 5,250 रुपीज जो इसने pay कर दिया अब हमको निकालना है इसमें से exempt exempt कितना है वो निकालना है चिक है तो copy में किया जाए इसको आईए आप भी solution book का मत देखे मेरे साथ सब copy में calculate कीजिए इससे आपकी practice भी बनेगी answer to illustration का heading keyboard leave salary least of the following amount is exempt गया number one un-earned leave into average monthly salary ठीक है, दो line छोड़ेंगे इसके बाद calculation करने की जगा छोड़ेंगे दूसा point लेखेंगे, पहले पुरा law लिख लिया जाता है और फिर उसके बाद calculation को feed किया जाता है जगा जगा पे, un-earned leave into average monthly salary 10 into average monthly salary दो line छोड़ेंगे, तीसा लिखिए maximum ceiling फिर दो line छोड़ेंगे और चौती बात लिखिए amount actually received उसके बाद चार line छोड़ेंगे और heading दीजे working notes देख लिजे कैसे करना है एक बाद चीक से पहरे चार point लिखेंगे अब दो-दो line बीच में gap करेंगे, आकरी के बाद चार line का difference देदेंगे क्योंकि वहाँ पे हम रूख exempt अपकी list of the following क्या है, exempt कितना हो है, taxable कितना हो है, यह सब लिखेंगे इसलिए चार line की जगह है, फिर working note अब working note में हम calculation करना सुरू करते हैं, सबसे पहले हम करेंगे earn and leave का calculation ठीक है, WN1, working note 1, earn and leave, earn and leave का formula है, total leave, पूरा लिखते हुए, minus leave availed, divided by 30, what is total leave? total leave जो होता है, वो 30 दिन से ज़्यादा सालवर का नई लिया जाएगा, और हर completed year के लिए 30 दिन लिया जाएगा, तो 14 साल आठ महीं ने हैं, लेकिन लिया जाएगा सिर्फ 14 साल के लिए, 14 into 30, minus leave availed, 80, divided by 30, 420 minus 80, divided by 30, 11.3333, कुछ इस तरीके से आ रहा है, ठीक है, यह, earn earn leave हो गया, अब क्या निकालना है, average monthly salary निकालना है, यह देखिए, average monthly salary, दूसा working note बना लिजे, average monthly salary के लिए, working note 2, average monthly salary, average monthly salary कैसे निकलेगा, दस महीने की average कर लिए है, चीक है, तो पांच महीने का 27,000 रुपया था, और पांच महीने का 27,000 रुपया था, पांच महीने का 27,000 रुपया था, चीक है, यही हो रहा तो ना, तो 27,000 रुपया ह Certainly, यहाँ यहाँ रुपयाद पांच महीने का 27,000 रुपयाद रुपयाद बाद आथे को 27,000 रुपयाद लिए यहाँ धुपयाद आथा, यह दो सो बचाष लिएक लिए समने वीन्ट रुपया दीखिया सब मने भ site के लिए, यह सब मिए आटक टूलिए, करिए तब आप यहां पे लिखे 11.3333 into 27.250 करिए कैलकुलेटर पे जब 33 लिखेंगे न 11.3333 तो आखरी तक भर दीजेगा क्योंकि आप याद किजिए यह ऐसे नहीं आ रहा था 11.4 बार ती बस पूरा फुल कैलकुलेटर भरा हुआ था 0.3333 बिल्कुल वैसे ही लिखें इंटू 27.250 कर दीजे तक एड़सेक्ट फिगर आए 3.8833 आ रहा है 3.8833 दूसा है 10 इंटू एवरेज मंत्री सालरी तो 10 इंटू एवरेज मंत्री सालरी तो यह उपर निकाले ही हो 272.50 पिर से डाल दो यह हो जगर 272.500 maximum ceiling 3,00,000 रुपया लेकिन less amount exempted earlier होता है exempted earlier कितना था 72,000 पहले exempt हो चुका था basically यह जो 3,00,000 की maximum ceiling यह lifetime ceiling होती है एक employee के लिए अब उनी जीवन भर में 3,00,000 रुपय तक की exemption leave salary के नाम पे ले सकते हो leave salary के नाम पे ले सकते हो exemption कहां से exemption मिलती है यह यह exemption non-government employee को after the tenure of service वाले में से मिलती है तो आपको चाहिए जितनी भी leave salary मिल जाए पूरी exempt है यह उनके लिए कहानी नहीं है तो यह उनके लिए कहानी नहीं है तो फुली exempt होती है यह आ रहा है 2,28,000 और leave engagement actually received है पांच लाख दो सो पचास रुपया least of the above क्या हो गया 228 हो गया ना तो इस में से जो सबसे कम हो गया वो 228 हो गया list of all above being exempt list of all above is rupee 2,28,000 being exempt taxable leave salary is equal to 2,28,000 taxable leave salary is equal to 5,250,000 दो लाख अटाइज जार exempt हो गया मिला कितना था पांच लाख दो सो पचास रुपया है तो घटा दीजे कितने पर tax लगीगा 5,250,000 minus 2,28,000 272,250 देख लीजे सब को समझ में आ रहा है कि नहीं अगर ये clear है तो अब हम लोग बढ़ते हैं अगले component पे salary के अच्छा कोई component नहीं है दो छोटे concept से पहले अभी foregoing of salary और surrender of salary foregoing of salary का मतलब क्या होता है foregoing of salary का मतलब ये है कि salary due हो गई है और जब आपको receive होने का दिन आया तो आप कहा रहा है अपनी employer सो मुझे salary नहीं ले दी मैं पैसे से काम नहीं करता हूँ बस समझेगा अगस्त महीने की salary employer due कराता है अगस्त की आखरी डेट को और वो pay करता है पांस सब्तेमबर को अगस्त की salary अगस्त की आखरी तारी को employer ने due भी करा दी आपकी entry भी मारदी salary account debit to salary payable पांस सब्तेमबर को जब employer आपको चेक दे रहा है salary की तो आप करे रहे हो मैं salary की चेक नहीं लूँगा मैं बिना पैसे की काम करूँगा इससे का आ जाता है for going of salary surrender of salary क्या होता है surrender of salary तो उसे कहते हैं job join करने के समय ही आप बोल दिये थे कि मैं salary के बिना काम करूँगा यह होता है surrender of salary तो इससे repeat करता हूँ बस salary जब मिल रही है तो मना आप कर रहे हैं जब salary मिल रही है तो मना कर रहे हैं तो इसे कहा जाता है for going of salary जब salary due हो गई receive होते समय है अप मना कर दिये तो it is called for going of salary surrender of salary का मतलब होता है salary पहले सही छोड़ चुड़ चुके हो तो जब job join किये थे तब ही कह दिये थे मैं पैसे के लिए काम नहीं करूँगा मैं बिना पैसे के काम करूँगा that is called surrender of salary आपने सुना भी होगा कभी कबार की ये फलाना I.S. officer है वो कहता है मैं भारत की सेवा करने के लिए चीक है भारत मा की सेवा करने के लिए काम कर रहा हूँ मैं पैसे के लिए काम नहीं कर रहा हूँ और आप देखेंगे वो salary नहीं उठाते हैं बहुत सारे I.S. officer है कुछ इस तरीके का आपको पास्ट में भी सुनने को मिला होगा चीक है तो उसे कहा जाता है surrender of salary अब दोनों cases में बात करते हैं अगर आपने salary surrender कर दिया तो क्या salary आपके हाथ में taxable होगी obviously not salary surrender कर दिये न salary due होती है न receive होती है क्या salary मेरे हाथ में taxable हो जाएगी वो इसलिए हो जाएगी क्योंकि salary due हो गई थी आपने receive नहीं थी और salary taxable कब होती है due or receive whichever reserve होती है salary due हो गई अब भले मत रे receive कीजिए salary taxable हो जाएगी समझ में आ रही है बात सबको salary due or receive whichever इस अलिया पे taxable होती है waiver by an employee of his salary is foregoing of salary when salary accrues subsequent waiver does not absolve him from the liability to pay income tax क्या रहा है कि salary एक बार accru हो गई आप बात में waiver कर देते हो कि मुझे ये नहीं चाहिए तो आपकी liability income tax की खतम नहीं होगी यानि foregoing of salary taxable रहेगा surrender of salary ये not taxable है ये हो जी नहीं सकता क्योंकि बाई आप तो पहली मना कर दी नहीं मैं salary लूँंगा ही नहीं तो salary due भी नहीं नहीं होती है आपकी if any employee surrenders his salary to the central government under the voluntary surrender of salaries exemption from tax in taxation act 1961 the surrendered salary would not be included in computing is taxable income whether he is a private or public sector or government employee सभी cases में ये possible है आपकी taxable income में surrender salary जोड़ी भी नहीं जाएगी प्राइवेट कंप्टिंग employee हो पॉबिक कंप्टिंग हो ये ग्रेचुटी ग्रेचुटी आईए समझाते हैं आपको ग्रेचुटी क्या चीज है हमारे देश में कानून है जिसका नाम है ग्रेचुटी एक्ट और ये कानून क्या कहता है कि अगर किसी भी establishment में 10 या उससे अधिक employee है तो उस entity को उस establishment को अपने employee को retire करते समय ग्रेचुटी देनी पड़ेगी क्या बोलता है कानून फिर से बताइएगा जिन भी establishment में 10 या उससे अधिक employees है उन company को उन establishments को अपने employee के retire करते समय उन्हें ग्रेचुटी देनी होगी ये कहता है ग्रेचुटी आक्ट अब एक बात बताइए मेरे यहां अगर माल लेगे पंदरह employee है और employee retire हो रहा है मैं ग्रेचुटी नहीं दे रहा हूँ illegal है की नहीं है illegal है गलत है लेकिन इक बात बताइए मेरे यहां सिर्फ 5 employee है और एक employee retire हो रहा है मैं उसे ग्रेचुटी दे रहा हूँ मेरे उपर कानून नहीं है कानून तो यह कहता है 10 से ज़्यादा employee होंगे तो ग्रेचुटी देना है मेरे यहां 10 से ज़्यादा employee है यह 5 employee है फिर भी एक employee retire हो रहा है मैं ग्रेचुटी दे रहा हूं से दे सकता हूँ की नहीं कानून ने लिखा है 10 से ज़्यादा employee होंगे तभी ग्रेचुटी देना है मेरे पास तो दस से ज़्यादा इंप्लॉई नहीं है लेकिन फिर भी ग्रेशुटी दे रहा हूं अपने इंप्लॉई को दे सकता हूं की नहीं बिल पुल दीजिए सौक से दीजिए दुनिया का कोई कानून आपको मना थोड़ी ना कर सकता है कोई पेमिंट करने से इंप्लॉई को जब कानून ये कहता है कि आपको देना इंप्लॉई को तब तो देना ही पड़ेगा वो मजबूरी है जब कानून नहीं कहता है देने को तो भी देने का मन है तो दे लीजे मन से तो आप कुछ भी दे सकते हो समझ में आई की नहीं बात तो देखे ऐसा भी पॉसिबल है कि ग्रेचुटी एक्ट मेरे उपर नहीं लगता है फिर भी हम ग्रेचुटी दे रहे हैं ठीक है और ग्रेचुटी एक लगता होगा मेरे उपर तक तो मेरी मजबूरी है भाई देना ही पड़े एक ग्रेचुटी इंप्लोई को अब यह जो graduate employees को मिलती है उनके हाथ में क्या होगा exempt होगा taxable होगा यही देखने जा रहे है अगर graduate government employee को मिलती है तो बड़ी सुन्दर बात है यह fully exempt होता है अगर यह other employee को मिलता है मतलब कि other than government employee अगर अधर देंक government employee को मिलता है तो हमें चेक करना होगा कि क्या employee covered by gratitude act था मतलब जिसे gratitude act की payment मिली है क्या employer bound था उसे देने के लिए या फिर अपनी मर्जी से दिया है covered by payment of gratitude act का मतलब होता है कि employee को gratitude मिली है और मिलनी भी चाहिए थी क्योंकि employer bound था दूसरा है not covered by payment of gratuity act इसका मतलब यह है कि employee को gratuity मिली है जबकि employer bound नहीं था he was not liable to pay gratuity still he has given gratuity यह मतलब है not covered by payment of gratuity act दोनों ही cases में आपको बताया गया है कि तीन point कि least of the following is exempt अभी बात बताईए आपकी हिसाब से नसीब वाला कौन वो employee जिसको gratuity मिलनी थी और मिली या वो employee जिसको gratuity नहीं मिलनी थी फिर भी मिल गई नसीब वाला तो वही है जिसको नहीं मिलनी थी फिर भी मिल गई जिसको मिलनी थी उसे मिली है तो इसमें नसीब वाली कौन सी बात है जिसको नहीं मिलनी थी graduate उसे भी मिल गई ये नसीब वाली बात है government हमारी ये चाहती है कि इस नसीब वाले से थोड़ा सा ज़्यादा tax ले लो इस से थोड़ा ज़्यादा tax ले लो क्योंकि देखो ये तो छपर फार के कमा रहा है इसको तो graduate नहीं मिलनी थी तब भी employer इसका देखो कितना दयाल हुए इसको दे दिया ग्रेश्योटी एक काम करो इससे थोड़ा ज़्यादा tax ले लो इसको फर्ग भी नहीं पड़ेगा क्योंकि इसको तो वो पैसा मिला है जो नहीं मिलना था covered by graduate act है यानि उसको तो graduate मिले नहीं थी और मिली है तो government वहाँ पि लॉजिकल tax लेगी लॉजिकल क्रम लेगी ठीक है या वो सकता है नहीं भी ले list of the following amount is exempt क्या exempt है यह पड़ते हैं रोग when the payment is covered by graduate act जिन लोगों को graduate act के तहत payment मिली है कानून के तहत payment मिली है उनके में exemption क्या है last round salary लीजिए last round salary का मतलब आवरेज नहीं करना है जो आखरी salary draw की है employee ने जब भी वो retire किया तो जो आखरी तंखा उठाया था ठीक है वो into 15 by 26 15 by 26 मतलब होता है basically आधा महिना आधे महिने की salary 26 हम इसलिए बोलते हैं क्योंकि महिने में 4 संड़ी हो जाते है वरकिंग दे तो 26 ही होता है चीक है तो last round salary into 15 by 26 into number of years of service rounded up और rounding up कैसे होती है छे महिना छे महिने से दिखिए आपको दिखाते हैं छे महिने तक अगर होगा तो वो पीछे की तरफ जाएगा 20 साल 6 महिने का मतलब 20 साल 20 साल 6 महिने एक दिन का मतलब 21 साल 6 महिने से जादा होगा तो आगे बढ़ा दीजे 6 महिने से 6 महिने या 6 महिने से कम होगा तो पीछे कर दीजे basically 6 महिने का मतलब होता है आधा साल और generally हम लोग आधा अगर होता है न कोई वीची 0.5 होता है याद कीजिए तो हमें से आगी की तब बढ़ाते हैं यहाँ पर आपको ध्यान लखना है छे महीने का मतलब होता है 0.5 एर लेकिन 0.5 एर को नीचे ही दबाया जाता है और यह जो सिस्टम है एर को राउंड ओफ करने का यह पूरे इंकम टेक्स में ऐसे ही चलेगा तो आपको बार बार इंकम टेक्स में हम बताएंगे नहीं राउंड लिंग आप जहां जहां भी आएगी एर के हम आपको पैएंगे सेम जो पहले सिखा है वही करना है कि अगर मां लीजे 15 साल 4 महीने है तो उसको लिया जाएगा 15 साल पंदरा साल आठ neighborhoods हैं तो लिया जाएगा उसको शोला साल NFL साल 6 महिएंए तो 15 साल लेकिन 15 साल 6 महिने दो दिन है तो इसको कितना लिया जाएगा? 16 साल तो लाज डान salary into 15 by 26 into number of years of service rounded off दूसरा है 20 लाक की limit 20 लाक रुपए की limit और तीसरा है amount actually receipt तो बड़ी लंबी चोड़ी लिमिट है 20 लाख रुपए तक की ग्रैशुटी क्या होती एक्सम्ट हो जाती है क्योंकि तीनों में से जो लोगर है अगर तीनों में से लोगर 20 लाख रुपए है तो 20 लाख एक्सम्ट हो गया सेकेंड 20 लाग रुपया मैक्सिमुम सिलिंग और तीसा क्या है माउंट एक्टिली रिसीट लाजड रॉन सैलरी सैलरी का मतलब क्या है क्योंकि सैलरी तो तब तक पूरी नहीं निकल सकती है जब तक सैलरी का सारा कंपोनेंट मान ना पता हो हम तो खुदी क्रेचिटी अभी निकाल रहें यानि अभी सारे कंपोनेंट रेड़ी कहा हैं सैलरी के तो यहां सैलरी की स्पेसिफिक मीनिंग है कि सैलरी का मतलब बस कुछ चीज़ें ही आड़ करनी है कैलकुलेट करते समय यह सैलरी पे एक सिंगल इस्टार बना हुआ था इस सैलरी का मतलब है बेसिक ले लो पूरा और डीए भी पूरा ले लो क्या था रहें लीव सैलरी के समय है हम तो टीन चीज़ ले रहते हैं सैलरी में क्या क्या ले रहते हैं बेसिक ले रहते हैं डीए सिर्फ रिटार्मेंट बेनिफिट वाला ले रहते हैं और कमीशन ले रहते हैं इफिट इस परसेंटेज ऑन टर्न ओवर यहां पर बेसिक लेना है और डी एफ पूरा लेना है रांडिक आफ का मतलब समझी गया है अब आई ये लिस्ट आफ नॉट कवर्ड बाई पेमेंट ऑव ग्रेच्विटी एक्ट में क्या एग्जम्शन मिलती है नॉट कवर्ड बाई पेमेंट ऑव ग्रेच्विटी एक्ट नॉट कवर्ड बेपेमेंट ऑव ग्रेच्विटी एक्ट में लिस्ट आफ फॉलिंग अमांट इस एक्जम्ट इसमें पहला पॉइंट है आवरेज मंतली सैलरी यहां पे आवरेज लेना है इंटू 15 वै 30 करना है इंटू number of completed year of service देखे यहां लाज्ड डॉन सैलरी किया यहां पे एवरेज कर दिया बात वही है बस सैलरी यहां भी लिया सैलरी यहां भी लिया यहां 15 वै 26 किया यहां 15 वै 30 कर दिया यह भी 15 अप्वान 26 करो तो भी मोटा मोटी का जाता है आधे महीन कि सैलरी पंदर अप्वान 30 वी आधे महीने कि सैलरी है बैसिकली जब 26 करते हैं तो वर्किंग देख कि हिसाब से ले रहे हैं और यहां 30 जब करते हैं तो टोटल डेख कि हिसाब से ले रहे हैं बस यही मतलब है यहां भी year of service लिये हैं यहां भी लिये है number of year of service यहां completed यह लि ठीक है गॉर्मेंट यहां पर आपकी exemption को थोड़ा सा चोटा कराना चाह रही है बस समझने की कोसिस कीजिएगा थोड़ा सा चोटा करा दे रही है बahाने बahाने से यहां पर last salary ले रही थी गॉर्मेंट यहां average करते हैं एक बात यह लाज्ज डॉन salary जादा होता है कि average जाद होती है बाद में बढ़ते जाती है साली उल्टा नहीं होता दीरे-दीरे कम होते जा रही है ऐसा नहीं होगा दीरे-दे बढ़ते जा रही है दीरे-दे बढ़ते जा रही है इसका मतलब पहले कम फिर जादा तो बीच का आएगा अवरेज और लाज्ट नौन साली तो इसम जा से डिवाइट करेंगे तो फिगर छोटी हो जाएगी हम छोटा ही तो करना जा रहे हैं लाज जौन की जगा अवरेज करके थोड़ा छोटा कर दिये फिर 26 से डिवाइट करने की जगा तीस से डिवाइट करके थोड़ा और छोटा कर दिये exemption को और rounding of मना कर दिये सिर्फ completed ये ले रहें यहाँ पर तो क्या होगा 20 साल 6 मेना एक दिन पर किस साल हो जाएगा यहाँ 20 साल 6 मेना एक दिन पर भी क्या होगा यहाँ बीसी साल रहेगा समझ में आरी यह बात तो rounding of ना allow करके फिर amount को थोड़ा सा चोटा कर दिये तो least of the following amount is exempt to me basically आप प्रयाश कर रहे हो कि किसी रा किसी बहाने से amount को थोड़ा सा चोटा कर दे तो एक बार याद करते हैं क्योंकि exam में क्या होता है मुझे याद को रहता है लेकिन बस यही बूल जाते है कि 15 by 26 यहाँ था कि 15 by 30 यहाँ था चीकिए लाज डाहन था कि यह एवरेष था एक चीज दिमाग बैठा लीजेे covered by gratuity act में जो भी चीज आपकी इसहाब से बड़ी figure लाएगी वह है और not covered by gratuity act में जो कि हिसाब से चोटी figure लाएगी वह है Covered by gratitude act में ठीक है, covered by gratitude act में, into 15 by 26, not covered by gratitude act में, into 15 by 30, divide बड़े से कर तो ताई छोटा हो जाए फिकर, covered by gratitude act में, multiplied by what, covered by gratitude act में, multiplied by what, covered by gratitude act में, multiplied by rounded of year of service, and not covered by gratitude act में, completed year of service, दोनों ही case में 20-20,00,00 रुपए फिर, the overall ceiling, and the amount actually received, यहाँ पर आप देखेंगे, salary पर double star बनाया है, average पर भी एक sign बनाया है, तो सबका मतलब समझते जाए, average का मतलब क्या है, और यहाँ salary का मतलब क्या है, double star salary का मतलब है, basic salary, DAS if retirement benefit वाला, commission fixed percentage of turnover वाला, basically यही वाली salary की definition थी, कहाँ पर याद आ रहा है, leave salary में, leave salary में भी यही salary multiply कर रहे थी, हम रोख, leave salary में था न, un-earned leave into average monthly salary, तो average monthly salary में यही तो salary multiply कर रहे थे, basic ले रहे थे, D.A. retirement benefit वाला, commission fixed percentage of turnover वाला, ठीक है, परिशानी हो रही है कि नहीं, हर जगा salary की एक component में exemption निकालने के लिए salary की definition रहे बदलते जा रही है, हर component की exemption के लिए salary की definition नहीं बदल जा रही है, तो आपको याद रखना पड़ेगा यह सब, कि कहां पर salary का मतलब क्या है, अच्छा, अब average का मतलब क्या है, average का मतलब है, average salary of 10 month immediately preceding the month in which retirement took place, average का मतलब है, 10 month immediately preceding the month in which retirement took place, जिस महिने में retirement हुआ है, उससे पुराने 10 महिने का average, जबकि leaving cashment में ऐसा नहीं था, leaving cashment में गलता था 10 महिने का average from the date of retirement, जिस दिन retire हुए वहां से 10 महिने का average, और यह कहता है, जिस महिने में retire हुए उससे पुराने 10 महिने का average है, जब retire हुए हो जिस महीने में retire हुए हो उससे पुराने 10 महीने का average है आई आपको समझाए अगर यही मुझे average निकालना हो gratuity के लिए gratuity whether payment is not covered by gratuity yet तो average कैसे निकलेगा gratuity के लिए अगर यही average निकालना हो not covered वाले में कैसे निकलेगा जिस महीने में retirement हुए है retirement October में भी उससे पुराने 10 महीने का यानि September उससे पहले का लेना है चीक है तो September एक महीने की साली बाइस जार plus बीज जार की साली नौ महीने की लिए दिए क्योंकि यहां पर क्या कर रहते है बीज आ साड़ी आठ महीने ले रहते है और यह देड़ महीने ले रहते है क्योंकि retirement के दिन से 10 महीने का average लेना था यहां जिस महीने में retirement हुआ है उससे पुराने 10 महीने का average लेना है तो यह ऐसे निकलेगा by जार इंटू एक क्योंकि जिस महीने में retire हुआ अक्टूबर और वो उसकी साली कंसेडर नहीं करनी है जोर तो नहीं पढ़ आए दिमाग पे अचा एक बास समझ लेजे कि अगर अभी जोर पढ़ आए ना दिमाग पे आपको पता नहीं है कि आगे आपको क्या-क्या दिन देखने बाकी है अभी तो income tax सुरू हुआ है जो बुलते हैं अभी तो party सुरू हुई है बस अभी वही हाल है अभी अभी तो सुरुआत है बस अभी अगर दर्द हो गया दिमाग में तो नजाने आप यह सोचिए कि कैसे जहलेंगे आप पूरे income tax को अभी तो सिर्फ रटने वाली चीज़े है बड़ी simple बाते है जो तो दिमाग पे तब पहता है जब business profession की income आती है क्योंकि सबसे ज़्यादा planning वही होती है आपको क्या लगता है कि नौकरी पेसा अदमी income tax में ज़्यादा plan कर पाएगा वो बिचारा क्या plan करेगा उसको गीरी चुनी नौक संखा मिलती है और सब तो पता होती है क्योंकि online payment मिलती है चेक से payment मिलती है उसमें वो बिचारा क्या बचाएगा और क्या बताएगा कोई scope ही नहीं है टेक्स planning का चाहे बहले आपको दो लाग रुपए की भी salary मिलती है हो महीने की लेकिन दो लाग रुपए पता है न डिस्क्रोजड है सबको उसमें कोई planning दोड़ी ना scope है लेकिन business में तो ultimate scope है बिस्नेस में तो जैसे चाहे जैसे खर्चे को modify करता है जैसे चाहे जैसे revenues को modify करता है अपनी तो ultimately दिमाद तो वहाँ लगाना है जब हम लोग PGVP head पर पहुँचेंगे सालदी तो बहुत सिंपल सा head है सिंपल head है क्योंकि इस head की income पाने वाला इंसान भी normally simple ही है इस head की income पाने वाला इंसान भी simple है क्योंकि उसके पर tax planning का बहुत scope ही नहीं है राइट तो अभी तो जोर बिलकुल भी नहीं पढ़ना चाही है 20,000 इंटो 9 प्लस 22,000 डिवाइड बाइड बाइ 10 यह रहा है 20,200 चीक है तो यह बात भी समझ में आ गई अपने को आवरेज का मतलब समझ गए और salary का मतलब समझ गए number of completed years of service years पर देखिए एक sign और बनाई यहाँ पर hash का इसका मतलब क्या है hash sign का मतलब देखिए includes number of completed years of service under previous employer in case graduate was not received from previous employer मान लिजे आप पहले जहाँ job किये थे वहाँ भी not covered by gratuity act था वहाँ भी 10 से कम employee थे तो आपको लेकिन वहाँ gratuity मिली नहीं थे और यह not covered by gratuity act थे तो क्यों कोई gratuity देगा ठीक हर कोई यह current employee जासा थोड़ी नहोगा कि आपको gratuity उठा के दे दिया तो पिसली बात जहाँ मैं काम करता था वहाँ gratuity act लागू नहीं होता था इसने gratuity नहीं मिली थी वहाँ मैंने 5 साल काम किये थे अब जब मैं दूसरी company में आया हूँ यहाँ मैंने 8 साल काम किये हैं और यह company भी not covered by gratuity act थे लेकिन अब जब हम gratuity लेकिन इस वाली company ने दिया है अब जब exemption calculate होगा और multiply किया जाएगा उसमें number of completed years or service तो पुराने वाले employer का 5 साल और current वाले employer का 8 साल दोनों मिला कि लिया जाएगा 13 साल government basically आपको ज़्यादा exemption देना चाहती है इस वज़े से क्योंकि government कह दिये है कि पहली बार आपको gratuity मिली ही नहीं थी अपने काम पहले भी किया था और gratuity नहीं मिली थी तो इस बार जो gratuity मिली है उसमें से exemption थोड़ा साब को ज़्यादा दे देता हूँ ठीक है और क्या अज़ा gratuity नहीं मिली थी तो साल बढ़ा देंगे ये ये बढ़ा देंगे और अगर gratuity मिली थी पहले तो इस बीस लाग की लिमिट में से कम कर देंगे in case gratuity was received from previous employer double has come in case gratuity was received from previous employer and was also exempt under section 1010 then the limit of 20 lakhs will be reduced by the exemption claimed earlier अगर माली ज़े gratuity आपको पहले मिली थी और उसमें से कुछ exemption भी हो गया था तो इस बार की 20 lakhs रुपए की limit में से जितना amount पहले exempt हो गया था वो less कर देंगे जैसे पहले जब employer के यहां थे वो भी not covered by gratuity एक था उसने मुझे 5 lakh की gratuity दी ती जिसमें से 2 lakh exempt हो गया था तो 2 lakh रुपए का आप already आनंद उठा रुखे हो गौर्णन कहेंगी इस बार 18 lakh रुपए का जार जार जादा आनंद लेने देंगे यह not covered by gratuity act के लिए 20 lakh रुपए की limit एक lifetime limit होती है lifetime limit यह covered by gratuity act के लिए नहीं बोलने है covered by gratuity act में तो हर gratuity payment के लिए 20 lakh के रुपए की limit है दिस 20 lakh maximum ceiling दिस maximum ceiling per payment और यह 20 lakh रुपए क्या है maximum ceiling lifetime this 20 lakh is maximum ceiling lifetime और covered by gratuity act में 20 lakh is maximum ceiling per payment दुबारा फिर कहीं job join करते हो फिर covered by gratuity act हो फिर पाव पैसा बीस लाग रुपए फिर exemption ले लो सभज में आया सबको revise कर लिया जाए एक बार और revise करा देते हैं अगर gratuity government employee को मिलती है तो fully exempt पढ़ी सुंदर बात government employee को मिलती है तो fully exempt not government employee को मिलती है अधर अधर गौर्मेंट employee को मिलती है तो ऐसे केस में आपको यह देखना है कि whether the payment is covered by gratuity act or not covered by gratuity payment is covered by gratuity act का मतलब होता है कि जिस entity से gratuity मिल रही है वो entity gratuity act के दायरी में आती है और दायरी में कब एक entity आती है जो 10 या 10 से अधिक employee उस entity में होती है not covered by gratuity act का मतलब यह है कि यह जो payment है वो gratuity act के दायरा covered नहीं है gratuity act के दायरा covered क्यों नहीं है क्योंकि उस entity में 10 या उससे जद्धिक employee नहीं है 10 से कम employee है लेकिन फिर भी employer क्या कर रहा है gratuity की payment कर रहा है अब जब ऐसे case में gratuity की payment आती है तो exempt कितना होता है यह दोनों situation में अलग अलग बताया गया है covered by gratuity act में large down salary into 15 by 26 into number of years of service rounded off number 2 20 lakh 20 lakh is the maximum ceiling per payment and third is amount actually received and in case the payment is not covered by gratuity act in that case average monthly salary into 15 by 30 into number of completed years of service number 2 it is 20 lakh less the amount exempted earlier less the amount exempted earlier as because 20 lakh is the lifetime limit and third is amount actually received note gratuity received by legal hair of a diseased employee is taxable under the head income from mother sources gratuity received by legal hair of diseased employee अगर employee की death हो जाती हो लीगल हेर को gratuity मिलती है तो उसके हाथ में यह taxable होता है under the head income from other sources जहां दीजेए का leave engagement में क्या बताया था leave engagement अगर घर वालों को मिलता है तो fully exempt है लेकिन अगर gratuity घर वालों को मिलता है न तो यह income from other sources है जिससे यह लोग भी घर वाले भी exemption बेलकुल वैसे ही claim करेंगे जैसे यहां पर आपको exemption claim करना सिखाया गया है जो least of the following है वही apply करेंगे घर वाले भी if it is not provided that what percentage forms part of retirement benefit shall we assume that nothing forms part of retirement benefit ज्यान दीजेगा not covered by gratitude act में हम क्या कर रहे थे कह रहे थे कि DA कितना लिया जाएगा under retirement benefit वाला DA कितना लिया जाएगा under retirement benefit वाला अब प्रस्न यह उठता है कि अगर मान लिजेए यह बात लिखे ही नहीं है कि under retirement benefit कितना है 20% है 30% है 40% है 70% है 80% है तो यह मान लिएगी कि under retirement benefit कुछ है ही नहीं अगर exam की question में आपको DA लिखा हुआ है और under retirement benefit नहीं बता रहा है तो यह मान लिए कि under retirement benefit कुछ भी नहीं है यानि फिर यहां पर basic जोड़िएगा और सीधे क्या जोड़िए यह वाला इग्नोर कर देना होगा इसको तो हटा देना होगा DA नहीं जोड़ना होगा चिक है हाँ covered by gratuity act में DA full है तो हराल में जोड़ना है पूड़ा पूड़ा तो चलिए हम लोगने gratuity भी देख लिया इसी बहानी ठीक है gratuity के question में आप gratuity के बाद देखेंगे दो illustration मैंने दिया हुआ illustration 3 and illustration 4 उसमें से एक illustration covered by gratuity act है दूसा illustration not covered by gratuity act है तो basically आप मेरी book देखेंगे इसी कदर designed ही है कि मैं आपको एक particular section कराता हूँ और उसके बाद उससे related practical question होता है ताकि उस section पे मेरा command बहुत strong हो जाए चीक है आप और बहुत सारे cases में आप आगे चलके ये भी देखेंगे कि मैं आपको खुद illustration parallelly यहां पे class में create करकर के क्या करता हूँ बहुत बात जो book में आपके illustration है मैं immediately आपको बीना बताए illustration की figures को modify करके तुरंत illustration आपके सामने लग देता हूँ और आपको class में करा देता हूँ ताकि आपकी class में illustration की practice हो जाए और same illustration आपको book में मिल जाता है जिसे आप self practice भी कर लेते हैं तो at times I keep on modifying the illustration of book और आपको parallelly class में कराते हैं एक illustration class में हो जाता है इसी बाने और एक illustration आपके पास हो जाता है revise करने के लिए भी 3 and 4 जितने भी illustration हम class में skip करेंगे जिनको हम नहीं देखेंगे और आपसे कहेंगे कि यह है आप illustration देख लीजेगा क्योंकि हम रूजिकली टेक्निकली इस बात को समझ लिया है तो उस illustration को आप parallelly क्या करेंगे घर जाके करेंगे मतलब जो भी illustration class में skip किया गया है उसको आप भी skip नहीं कर देंगे उस illustration को आप खुछ से solve करेंगे वो इसलिए skip किया गया है क्योंकि more or less हमने उस तरीकी की बाते अल्रेड़ी कर ली होगी class में तो उस illustration को skip किया होगा ताकि आप self practice के लिए उसे घर पे देख लिए illustration 3 क्या है Mr. L.N. employee of lovely company limited receives 1,20,000 as gratitude उसे एक लाग 20,000 रुपए की gratitude रिसीव हुई है his covered by payment of gratitude act okay covered by payment of gratitude act है अच्छा आगर exam में यह न लिखा हो कि whether the payment is covered by gratitude act or not तो आप क्या एज्यूम करेंगे आप resume कर लिजेगा कि covered by gratitude act है इसलिए पताई आपको क्या लगता है इतनी जालिम दुनिया है इस जालिम दुनिया में लोगों के उपर gratitude act का कानून नहीं लग रहा है फिर भी employee को gratitude बाट रहे होंगे अरे लोग इतनी दंदे हो चुके हैं कि gratitude act का कानून लगता है फिर भी अपने employee को gratitude नहीं देते हैं ठीक है कैसे नहीं देते हैं बेमानी करते हैं ठीक है employee क्या रहते हैं दस हैं लेकिन वो अपने attendance register में दिखाते हैं कि 6 employee हैं साती employee हैं चार employee से कहते हैं तुम लोग attendance मत लगाना ताकि पता ही नहीं चले बस समझ में आई तो बहुत सारे लोग तो यह करते हैं कि 10 से जादा हैं तो उसको क्या करते हैं 12 employee है 8 employee दिखाते हैं चार की attendance नहीं लगवाते हैं ताकि employee आर्ट दिखाई देंगे तो इससे हमें graduate नहीं देना पड़ेगा अब आप गोगे साथ graduate का कानूं नहीं लगता है लोग देते हैं तो बहुत rare सी बात है अगर question में नहीं लिख रहा है कि covered by graduate or not तो यह माल लीजे कि अगर graduate दे रहा है तो covered ही होगा बिना graduate में cover हुए वाला क्यों बाला graduate देने लगया लेकिन एक्जाम में अगर साफ साफ लिका है कि not covered by graduate एक payment दे रहा है तो yes obviously आप उसके हिसाब से काम कीजिए देखिए theoretically तो हम रोग हर चीज पढ़ते हैं प्राक्टिकली यह सब थोड़ी ना होता है आपको लगता है कि practically जो entity not covered by graduate एक्ट होगी वो एक ग्रेशिटी देती होगी employee को obviously नहीं देती है यह theoretically पढ़ते हैं हम रोग हर चीज क्योंकि भाई कुछ भी हो सकता है ना दुनिया में कानून तो हर चीज को सोच समझ के बनाए गया है कि जो जो possibilities है उन सभी possibilities के लिए कानून है ठीक है इस covered by payment of gratitude एक 1972 ही रेटार स्वन दिसंबर 1218 दिसंबर 1218 को रेटार हो रहा है ठीक है अच्छा covered by gratitude एक तो बस अब दिमाग में covered वाली बात को लाईए last one salary into 15 by 26 into number of years of service rounded off ठीक है last one salary में salary का मतलब क्या होता है basic होता है और DA पूरा होता है after rendering services of 29 year and 8 month 29 year and 8 month को बच्चों पता है किताना लेंगे हम रो 30 साल ले लीजेगा rounding off चलती है यहां पर at the time of retirement is basic monthly basic salary and DNS allowance 40% farming part of retirement benefit was 4,000 and 1500 respectively basic जो था वो 4000 रुपए था और जो DA था वो 1500 रुपए था इस DA का 40% retirement benefit का हिस्सा है DA में 40% retirement benefit का हिस्सा है तो हमें retirement benefit के हिस्से से मतलब है नहीं DA फुल लिया जाता है यहां तो is the entire amount of gratitude exempt from text क्या पूरी gratitude एक लग 20 रुपए की exempt है यह वो तो calculation करनी पड़ेगी ना least of the following amount is exempt वाला करके देख लेते हैं यह ठादा है यह चरा जो करनी रुपए कह यह रसा-दी-्लश्रेशiqué प्ड़ेत्यर का चुक है एक थी के यह सNe यहां background잖 difो कहें देख लिए वह व्या है is exempt, इसमें number 1 क्या करेंगे, large drawn salary, into 15 by 26, into number of years of service, bracket में बताएंगे, rounded off. दो लाइंग की जगा छोड़ेंगे नीचे, और दूसरा point लिखेंगे, दूसरा point है maximum ceiling, चीक है, maximum ceiling फिर तीसरा point लिखेंगे, maximum ceiling में कोई calculation तो करनी नहीं है, सीधे 20 लाक रुपीज की limit ही तो लिखनी है, चीक है, और तीसरा क्या है, amount actually received, और amount actually received, बच्चों है कितना 1 लाग 20 यह calculation कर लो, large drawn salary, large drawn salary बताया है क्या, हाँ, basic और दिये पूरा लेना होता है, तो 4000 और दिये 1500, 5500 लेंगे, 5500 बच्चों, चीक है, into, oh this is, yes, 5500, into 15 by 26, 15 by 26, number of years of service rounded off, number of years of service rounded off, so rounded off कर देंगे, तो 29 year, 8 month है, तो 30 साल हो जाएगा, calculate कर लीजे, 5500 into 15 by 26 into 30, 95,192, is it so students, आ रहा है आपका, तीनों में से सबसे कम क्या हो गया, 95,192, पुलिकेंगे, और च्चचचचचचचचचचचर के लिए यच लोग्जाऎग, क्या में से सबसे करो बचस्चचचचचचचर को ऑन्जाख अगए, कितनी हो जाएगी एक लाग बीज़ रुपर रिसीव हुआ है माइनस पंचानवे अजार एक सुम्बानवे 24.808 यह टाक्सिमल हो गया ठीक है इसके बाद इलिस्ट्रेशन फॉर भी है बच्चों है इलिस्ट्रेशन पूर जो है न वो है न नॉट कावर्ड वाई गये चुट है तो उसमें बस इतना यहाद रखना यहां लाज़ डॉन सालरी की जगा दस महीने का अवरिज ले ले लेना जिस महीने में रेटायर हुआ है उस महीने को छोड़ तो उससे पुराने दस महीने का अ लेना है और 15 वाई 26 की जगा 15 वाई 30 करना होगा और नमबर वियस व सर्विस कंप्रीटेड वाला लेना होगा राउंडिंग अपनी करना होगी जैसे 29 यह रो रेट बंत रहेगा तो 29 यह लिया जाएगा बागी सारी चीज़े वही जाएंगी मतलब मैक्सिमुम सीलिंग रह देंगे है तो लेस्ट आपियर गुट मौनिंग तो अल यह रोन रिटार्मेंट बेनिफिट जिसमें से हम रोग ने लीविंग कैश्मेंट को प्रिया है लीविंग कैश्मेंट एक प्यूर तरीके से रिटार्मेंट बेनिफिट है ऐसा नहीं कहा जा सकता क्योंकि लीविंग कैश्मेंट जो होता है वो आप डूरिंग दे टेनियर ओफ सर्विस भी ले सकते हैं और आफ्टर दे टेनियर ओफ सर्विस भी ले सकते हैं बिसिकली जब after the tenure of service लेते हैं तो वो एक retirement benefit है otherwise वो एक normal item है जो आप job की दौरान continuous basis पे ले सकते है फिर अगला हम रूम ने किया gratuity, gratuity एक pure retirement benefit है वो retirement पे ही मिलेगा कौन देगा ये gratuity, वो entity देगी जहां पे आप employed है हो सकता है उनके उपर gratuity एक लगता है, हो सकता है ना भी लगता हो तो कि ऐसी entities भी हैं जिनके उपर gratuity एक नहीं लगता है फिर भी वो अपने employee को दे रहे है और हमने आपको बताये कि दुनिया जहां का कोई भी कानून ऐसा नहीं है जो यह कह दे employer को कि आप employee को यह payment नहीं कर सकते हो हाँ, यह कानून जरूर है जो कहता है कि employee को यह देना पड़ेगा ऐसा कानून जरूर है लेकिन यह नहीं दे सकते हो ऐसा कहने वाला कोई कानून नहीं है कहने का मतलब यह है कि employer employee को payment कितनी भी कर सकता है income tax बस इतना बताता है कि उस paid amount मेंसे कितना taxable है और कितना exempt है income tax क्या बताता है जब payment employer employee को कितना करेगा ये बताता है बिलकुल नहीं income tax कौन होता है ये बताने वाला कि employer employee को कितनी payment करेगा employer employee को कितनी payment कर रहा है ये हमेशा आपके question में provided होगा और अगर question में calculation भी दिया हुआ है तो ध्यान दीजे को वो income tax के provision वाले calculation नहीं होगी वो कौन सी calculation होगी जो employer, employee को payment कर रहा है उसकी justification दे रहा होगा कभी-कभी employee पूछता है employer आप हमें 5 लाख रुपए दे रहे हैं न तो वो कैसे calculate किये है leave salary जड़ा मुझे बता दीजिए तो वो calculation करके दिखाता है कि वो कैसे payment कर रहा है आपको calculation करनी होती है income tax के provision के हिसाब से और वो calculation किसकी होती है exemption के respect ले तो question की calculation कभी भी income tax provision के हिसाब से नहीं होगी ध्यान दीजेगा वो calculation सिफ employees को explain करने के लिए होती है कि how I have paid you such and such amount वो employee को justify करता है employer की ये payment आपकी इतनी कैसे आ रही है तो आप कभी भी उस calculation को income tax की calculation ना समझेगा income tax के हिसाब से calculation आपको करना होगा और आपको बताना होगा कि वो paid amount में से exempt कितना है और taxable कितना है तो gratitude हमने देखा leaving cashman देख लिया अब हम दो बात सुरू करने वाले हैं अपने अगले retirement benefit की और वो है pension pension is a pure retirement benefit pension is a pure retirement benefit तेख है वो retirement पे ही मिलेगा आईए देखिए book में pension क्या क्या है commuted pension uncomuted pension आप कुछ समझाते हैं पहले आप इस सुना है कभी कभी आप ऐसे सुनते होगे सर्मा जी रिटायर किये थे न तो उनको 20 लाख उपया मिलिया था कभी कभी ऐसे सुनते हो वर्मा जी रिटायर किये हैं तो उनको हर महिने 40 जार उटे आता है उनकी हर महिने की 40 जार की pension आती है कभी कभी pension हम ऐसे सुनते है सर्मा जी रिटायर किये तो pension कितनी मिल गई थी 10 लाख उपया वर्मा जी रिटायर किये तो उनको हर महिने pension आती है 40 जार उपया तो ये क्या है pension लंसम होती है एक बार में मिलती है या हर महिने मिलती है क्या जानकारी है आपकी आपको बताते है खुड़ा सा pension के बारे में हम समझ लेंगे न तो उसके taxation को और अच्छे से समझ पाएंगे ठीक है ये जो pension होता है employee employee को offer जब करता है तो वो पर मन्त ही होता है वो ऐसे offer करता है कहता है employee भाई साब आपको ना retire करने पे 6,000 रुपया पर मन्त की pension मिलेगी पर मन्त pension मिलेगी हाला कि जब employer employee को बोलता है कि आपकी 6 महिना पर मन्त की pension है तो employee को एक option भी देता है कि अगर आप ये 6,000 रुपय पर मन्त नहीं लेना चाओगे तो मैं आपको एक lump sum amount भी दे दूगा और वो employer कैसे calculate करता है lump sum amount वो मैं आपको बता रहा हूँ आपको नहीं करना होगा वो employer करता है entity करती है वो कैसे करती है वो देखती है कि इस employee के जिवित रहने की क्या percentage है कब तक ये जिवित रहेगा तो वो निकालते हैं कि ये 6,000 रुपय की payment इस employee को कितनी बार देनी है ये 6,000 रुपय, 6,000 रुपय कितनी देनी है वतलब पहले employee की life expectancy निकाली जाती है वो कितने वर्स जिवित रहेगा फिर employer देखता है कि मुझे 6,000 रुपय की कितनी payment इस employee को करनी होगी जीवन वर तक फिर वो क्या करता है उस में ऐसे देखिए, अब ये 6,000 रुपय एक महीने बाद देना है इसको अगर आज ही मांगा जाएगा तो निश्यत है 6,000 से कुछ कम दिया जाएगा अब द्याज घटा लिया जाएगा ये 6,000 रुपय दो महीने बाद देना है तो इसकी वैल्यू निकाल लिजाएगी कि आज कितनी होती है दो महीने का इंटरेस्ट घटा के इस 6,000 में से 3 महीने का इंटरेस्ट घटा के आज की वैल्यू निकाल लिजाएगी इस में से 4 महीने का इंटरेस्ट घटा के यहां की वैल्यू निकाल लिजाएगी इसमें से दस सार का इंटरेस घड़ा के वैल्यू निकाल ली जाएगी और यहाँ पर एक लमसम वैल्यू निकाल लेगा इंप्लॉयर कि अगर छे हजार रुपया महिना देते हैं इसकी जगा पे इसको एक लाख दीस हजार रुपय अभी तुरंद भी दिया जा सकता है यह वैल्यू जिस निकाली गई है तो यह जो छे हजार रुपय पर मन्त देते हैं इसे कहा जबता है Uncommuted pension Uncommuted pension का मतलब होता है monthly pension वो कितना है छे अजार रुप्या ये एक लाग बीज यार रुप्य जो आया है इसे खा जाता है कम्यूटेट पेंशन कम्यूटेट का मतलब होता है एक अठा ये एक अठा वाला पेंशन है जिसको हम आम बोलचाल की बासा में बोलते हैं लंशम पेंशन एक लाग बीज जार रुप्या इतनी बात समझ में आई अब इंप्लॉई के पास क्या आप्शन इंप्लॉई के पास आप्शन क्या है पेंशन के रिस्पेक्ट में या तो वो छे अजार रुप्या परमंत ले ले ये एक आप्शन है या तो वो एक लाख बीस हजार रुपया लंसम ले ले ये option है दोनों ले ले नहीं या तो छे हजार रुपया महिना ले लो और या तो एक लाख बीस हजार रुपया लंसम ले लो एक लाख बीस हजार रुपया लंसम ले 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 तो मंतली कुछ नहीं मिलेगा मंतली 6,000 रुपए ले लिए तो لمसं दुशनिंग लेगा दोनों को ब्रेक करके स्प्रिट करके भी लिया जा सकता है ऐसे भी लिये सकता है वो वो 3,000 रुपए पर मंत ले ले प्लस 7,000 रुपए लमसं ले ले दोनों में से आदा आदा basically 6,000 रुप्या महिना lifetime तक किसके बराबर है एक लाग 20,000 के बराबर है यह दोनों ची बराबर हो गई तो या तो तुम यह ले लो या तो यह ले लो और या तो इसका आदा ले लो इसका भी आदा ले लो फिर तो 3,000 रुप्या परमंद हो गया और 60,000 रुप्या लमसं भी दे दिया और क्या उप्शन है इसको किसी भी रेशियो में ब्रिक कर सकते हैं अगर अगर अब अन कम्यूटेट का 60% लोगे हैं तो इसका 40 आपको मिल जाएगा दोनों मिला कि 100% होना चीए बस ऐसे समझो जब यह हम 100% ले रहे थे तो यह हमको कितना मिल रहा था 0% यह वाला उप्शन देखो ना जब यह 100% ले लिए तो हमको यह थोड़ी ना कम्यूटेट मिल रहा था वो 0% अगर हम लमसं 100% ले ले लेते हैं यह वाला 100% ले लेते हैं तो यह 0% मिलता है ये नहीं मिलता है ये पचास लेते हैं तो ये भी पचास मिलता है समझ में आरी ये बात ये साथ लोगे तो ये चालिस मिल जाएगा आपको यानि कि सिक्स थाउजिंड का सिक्स्टी पास है छट्टिसो रुपए महिना ले लो दे देंगे हम अगर छट्टिसो रुपए महिने लोगे तो एक लाग दी जागा चालिस परसंट देंगे और तालिस जा रुपए लंसम दे देंगे और क्या क्या आप्शन है जैसे चाहे जैसे रेशियो में ब्रिक कर लो अब चाहते हो लंसम सतर परसंट चाहते हो ले लो तीस परसंट ये दे देंगे फिर तोटल परसंटेज निटू भी हंडरेट एक का सतर लिये तो दूसरे का तीस मिल जाएगा छे जागा तीस परसंट नहीं हम आपको अठारा सु रुपए पर्मन दे देंगे प्लस 84,000 एक लाग बीस जार रुपए का सतर परसंट 84,000 लंसम में ले लीजे इसी भी परसंटेज में दोनों को ब्रिक करके लिया जा सकता है जो एक अठा वाला लंसम वाला ले रहे हैं ये जो पॉर्शन है इसको का जाता है कम्यूटेट पेंशन और ये जो पर मंत वाला ले रहे हैं ये वाला पर मंत वाला ये क्या है अनकम्यूटेट पेंशन जहां पे भी हम बॉक्सेज बनाए हैं ये रेड लाइन बॉक्सेज ये कम्यूटेट पेंशन और जो हाइलाइट किया है येलो से वो क्या है? Uncommuted pension तो pension समझ में आगे Commuted क्या होता है? Uncommuted क्या होता है? ये भी समझ में आगे है कि 6,000 रुपए को 1,20,000 रुपए के बराबर कैसे बनाया? आपको नहीं करना है, ये सब employer करता है, ये सब actuarial science होता है जिसमें एक इनसान की आप life expectancy निकाल लेते हो, कितने साल जिवित रहेगा, ये बात estimate की जा सकती है, सब theoretical calculation है ध्यान दीजेगा, practical नहीं है, कौन कितना जिन्दा रहेगा, ये कोई बता नहीं सकता है ये theoretical calculation होती है ये सब basically आपका health test वगरा कराया जाता है, आपकी fitness चेक की जाती है, उसके इसाब से ये life expectancy निकाली जाती है, ये सब theoretical calculation है, understood ये सब life insurance company में भी चलता है life insurance company जब आपकी premium बताती है ना, बड़ी insurance कराईए आप life insurance company आपकी जो premium बनाती है वो बड़े सारे factors पे dependent होता है वो ये सारी चीजे चेक करते हैं आपकी medical fitness टेस्ट ताकि आपकी life expectancy बता चले और accordingly आपसको premium बताई जाती है जितना ज़्यादा आपके मिज़स दिखाई देता है उतनी ज़्यादा आपकी premium होती है छोटी मोटी policy लेते हैं तो बहले टेस्ट वगरा ना हो लेकिन बड़ी policy जैसे एक करोड़ या उससे उपर की आप policy ले रहे होंगे तो most of the company बड़े सारे आपके क्या करती है टेस्ट वगरा कराती है और फिर जाके उसके बाद आपकी premium decide की जाती है कोई दिक्कत तो नहीं ना हो रही है यहां तक तो basically यहां पर बस यही है कि यह जो actuarial science वाले लोग होते हैं इसको company hire करती है और यही लोग क्या करते हैं बताते हैं कि आप या तो ग्रेचुटी अभी 6000 रुपय महिना अगर आप परे pension अगर आपको 6000 रुपय महिना देना है तो lump sum में एक लाग भी जा दिया जा सकता है वो जितनी मार्च 6000 देना पड़ेगा उसकी present value निकाल लेते हैं future में जितने भी 6000 देने होंगे उसकी present value निकाल लेते हैं मतलब interest component को अटाते हुए आज की present value निकाल लेते हैं और बता देते हैं की आप या तो ये amount lump sum में उफर कर दो so the actual offerance in respect of pension is basically the uncommuted pension that is the monthly pension but employer always gives an option to the employee that you can even go for lump sum and if the employee goes for lump sum then he'll have to opt out of the monthly pension or he may do one thing more that he can take proportionate amount as lump sum and another portion as uncommuted pension monthly pension taxability समझते हैं अब अगर आप uncommuted pension लेंगे uncommuted मतलब यहां लिग भी देते हैं monthly pension इसको कहते हैं और इसको कहते हैं lump sum pension अगर आप monthly pension लेते हैं तो ये fully taxable होता है कहानिक खतम, monthly pension में कोई tension ही नहीं आपको याद रखने हैं कि monthly pension जेतना मिला पूरा taxable ये lump sum जो pension हम लेते हैं इसमें exemption होती है अगर government employee को मिल रही है including statutory corporation तो fully exempt बड़ी सुनदा बात government employee का fully exempt है commuted pension एक अठा वाला pension government employee को मिलता है fully exempt और government employee को ये बड़ी बड़ी pension मिलती भी है पूरा exempt दी रहता है including statutory corporation statutory corporation क्या होता है statutory corporation वो entities होते हैं जो किसी special act के तहत फॉर्म होते हैं अभी आपने देखा ऐसे लिखा रहता है ICAI bracket में नीचे setup अंडर एन act of parliament setup अंडर एन act of parliament ICSI यहां भी यही लिखा हुआ है setup अंडर एन act of parliament कुछ organizations कुछ entities कुछ bodies को एक परलियमेंट में की special act पास कराके बनाया गया है तो उसका एक कानून बनाया गया है एसी ऐसी body form होगी कैसे govern होगी उसके लिए एक special act बनाके उस body को form किया गया है उसे कहा जाता है statutory corporation जैसे institute of chartered accountant of India institute of company secretary of India यह सब सब क्या है एक statutory corporation नौन तो यह होगी इनको fully exempted नौन government employee के case में आपको यह देखना है कि gratuity मिली है कि नहीं मिली है तो पेंशन तो मिली है साथ में gratuity भी मिली है कि नहीं मिली है ठीक है exemption कितना है देखिए one by two of one by two into something committed value of full pension क्या होता है committed value of full pension छोड़ दीजिए अभी बोलिए one by two of something gratuity अगर नहीं मिली है not received है तो one by two of something exempt है अगर gratuity receive होई है तो one by three of that same something जो यहाँ था देखो वही चीज़ यहाँ पे भी है जोनों एक ही है दिमाग में क्या बैठाना अभी यह समझेए जब gratuity मिलती है तो one by three of something exemption होता है जब gratuity नहीं मिलती है तो one by two of something exempt होता है one by three of something जदा आएगा कि one by two of something जदा आएगा half of something will be more or one by three of something will be more obviously half of something will be more one by three of something will not be more one by two of something will be more तो this means here the exemption is more अब आपके दिमाग में एक बात बैठा दे रहा है जग ग्रेचुटी नहीं मिलती है तो गौर्मेंट ज़्यादा एक्जेंशन दे रही है पेंशन से जोगी गौर्मेंट कहरी है इस बेचारे को तो बस पेंशन मिली है ग्रेचुटी मिली ही नहीं है इसको ज़्यादा छूट दे दो इसमें इसे pension में से जिस बंदी को ग्रेचुटी भी मिली हुई है pension के साथ government के रही है pension से ज़्यादा छूट देने की ज़रत क्या है छूट कम दो exemption कम दो 1 by 3 दे दो तो ऐसे याद रखेंगे बेचारा जो रहे है बेचारा क्भो कहेंगे जिसको pastटे नहीं मिली है फिसको ग्रेच्विटी नहीं मिली है उसको exemption ज्यादा मिलेगी pension सी जिसको gratitude भी मिली है नसीम वाला है ग्रेच्विटी पारा है pension पारा है गर्मेट के लिए exemption ज्यादा दे के क्या करेंगी exemption कम कर रही है government pension वन बैट्री वाइट्री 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 व आपको exemption मिलेगा, वो full value का मिलेगा, full value of exemption क्या है, एक लाग 20 जर्व क्या है, full value of pension जो है, वो एक लाग 20 जर्व क्या है. आई example से दमगाते हैं. Pension. monthly 5,000 per month full value of commuted value of full pension, पूरे 5,000 रुपए की pension का committed value क्या होगा, committed value of full pension, यह माल दिजिए, देल लाग रुपए, ठीक है, I got a Mr. X got 60 percent of pension commuted. commuted, Mr. X got 60 percent of pension, commuted. carbure of pension can mortgage, यह थे सम्प्ए, प्वश्ब, क्यार फ्रिए, देल दिए, फ्रिर व्व दिट की नोट करिए एक्जामपल को पहले पेंशन मंतली कितनी फाइव थाउसन पर मंथ कम्यूटेड वैली फुल पेंशन एक लाग पचाश जार रुपए यानि पाच जार रुपए मंतली है लेकिन पूरी पेंशन को कम्यूट कराओगे तो कितना मिलेगा एक लाग पचाश जार लेकिन उसने पूरी पेंशन को कम्यूट नहीं कराया बस साथ पेंशन परसंट को कम्यूट कराया तो एक्जिम्शन प्रम पेंशन कितनी होगी और टैक्सिबल पेंशन कितनी होगी निकल देते हैं solution उसने साथ परसंट को commute करा लिया यानि पाँज आगा भी वो कितना ले रहा होगा अभी भी चालिस परसंट तो ले ही रहा होगा commute साथ परसंट कराए हो तो uncommuted भी तो लेंगे पूरा नहीं लिये ये पचास इसका साथ परसंट लिये तो इसका 40 परसंट लेंगे ना तो uncommuted pension 5000 का 40 परसंट 2000 5000 का 40 परसंट 2000 क्या महिने तक 12 महिने तक ये तो मंतली है ना तो 2000 into 12 24 जा रुपया आएगा ये फुली टैकसेबल होता है इसमें से कोई exemption नहीं अब commuted pension लिकेंगे commuted pension में exemption मिलेगी तो अंदा लिकिए पहले 30 लाक रुपया सॉरी 30 लाक नहीं बच्चों कितना 7% मैंने लिया इसका तो 90 जार रुपय होगा 90 तौजन less अच्चा बच्चों ये बात बताना बहुत जोरी था क्योंकि exemption depend करती है इस बंदे को ग्रेट्यूटी मिली है ग्रेट्यूटी मिली है तो half of half of what 90,000? No half of committed value of full pension full pension का half क्या मिलता है आपको अच्चा ग्रेट्यूटी रिसीव हुई है तो कितना हो जाएगा exemption 1 by 3 ग्रेट्यूटी मिली है तो 1 by 3 हो जाएगा 1 by 3 of what committed value of full pension, पूरी pension का committed value देर लाग रुपए था 50,000 रुपए की exemption मिल जाएगी 40,000 रुपए बाहर आगिया taxable और ये दोनों मिला की हो गया 64,000 ये हो गया taxable pension ठीक है question में दो चीज़े पूछ रहा था exempt कितना होगा year of 50,000 taxable कितना होगा 64,000 ठीक है एक example और देंगे solve कीजिए uncommuted pension uncommuted pension uncommuted pension 4,000 रुपए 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 1,020,000 गिरतु लाई पर ओखर प्या बियंदर्यु क्रलुपे। fulfill आप पर टॉबेंद़ गत्याकि स्थार। डॉपीर व्याटेंेर हैंदुट Name अनकम्यूटेट पिंशन कर लेको हमने साट परसेंट पिंशन कम्यूट कर आ लिए तो अनकम्यूटेट कितना हो जागा 40% 4000 का 40% क्या मेने के लिए 12 मेने ठीक है 4000 into 40 4000 परसेंट शीटीन अड़ेड इन्टू त्वेली ज़ा दो सु रुप चूआ है दूसरा हो जाएगा कम्मुटेद पेंशेंट कम्मुटेद पेंशेन एक बाद पो तो तहीं एक लाग बीज जाएगा साठ परसेंट निकालना है क्या आप क्याई एक लग भी जग कम्यूटेट वैली और फुल पेंशन है नहीं 60% पेंशन कम्यूटेट फॉर इतना 60% कम्यूट जब कराया तो एक बीस मिला 60% जो कम्यूट कराया गया वो एक बीस है तो इसको मिला एक बीस ही है last question में हमने ऐसे नही लिखाता last question में हमने लिखाता committed value of full pension एक पचास है और इसने 60% कम्यूट कराया इस question में हमने लिखा की 60% उसने कम्यूट कराया कितने रूपाय के लिए इतने रूपाय के लिए लिश इसमें से करना आ है graduatey not received तो आधा मिलता है exemption आधा exemption मिलता है 1 by 2 into what something and what is that something 1 by 2 of something and what is that something 1 by 2 of commuted value of 1 by 2 of commuted value of full pension 60% अगर 1,20,000 है तो full कितना होगा divide कर दीजिए 1,20,000 divided by 60% ऐसे किया जाता है full value हो जाएगी 2,00,000 रुप्या जैसे करते हैं 1,20,000 divided by 60% अगर आपकर देंगे न तो यह full value हो गई तो देखिए यह आएगा 2,00,000 रुप्या 2,00,000 रुप्या का 60% एक लाग वीज जाएगी जो 4,000 रुप्या की full value है वो 2,00,000 रुप्या है हमने तो 70% commute कराया था एक बीज के लिए इस कहा था एक लाग रुप्या होगी तो 20,000 रुप्या taxable हो जाएगा यह भी है यह तोटल पेंशन जो taxable होगा वो होगा 39,200 यह taxable pension सब को समझ में तो आ रहा है ना कोई तकलिफ तो नहीं हो रही है आगे देखते हैं अब तो यह हम रोको समझ में आ गया एक बार रिपीट भिगा देते हैं Commuted pension मिलेगा तो fully taxable है अगर uncomuted pension होगा अगर uncomuted pension होगा तो fully taxable है Commuted pension होगा तो आपको यह देखना एक government employee है कि non-government employee इंक्लूडिंग स्टार्टरी कॉर्परेशन पुली exempt होता है और non-government employee होता है तो चेक करना है कि graduate उसको मिली है कि ने graduate भी मिल रखी है तो one by three of committed value of full pension exemption हो जाएगी और अगर graduate नहीं graduate अगर मिल गई है तो ऐसे किसमें one by three of committed value of full pension exempt हो जाएगा tax treatment of pension in other cases कुछ special cases pension के देख लेते हैं रूख चेक हैं तो सम special cases of pension pension received from UNO by the employee or his family member pension किसके द्वार मिल रही है UNO से मिल रही है employee को या फिर उसके family member को तो not chargeable to tax वैसे तो हम आपको बता दें UNO से जो salary भी मिलती है न वो भी exempt है UNO क्या है जानते हैं आप what is UNO UNO is United Nation Organization basically आप ऐसे समझ लीजे यह विश्व इस्तर पर देशों का संगटन है सभी देशों का एक विश्व इस्तर पर जो संगटन बनाया है वही है United Nation Organization अब देखें निश्चित है कि United Nation Organization में जिस देश के जितने ज्यादा employees होंगे वहां पे काम कर रहे होंगे निश्चित है उस देश के favor में ज्यादा अच्छी बाते होंगे यहां पे हर देश एक member है और उस UNO में बड़े सारी employees है जो full time वहां पे work कर रहे हैं तो जिस देश के ज्यादा employees वहां पे होंगे निश्चित सी बात है कि उस संगटन में उस देश का hold भी ज्यादा strong हो जाएगा हर देश यह चाहता है कि UNO में उनके देश के नागरे काम करें तो encouragement है यह कि अगर आप UNO में हो तो आपको जो salary मिलेगी वो भी exempted आगे चलके दिखाएंगे वो भी अभी तो यहां पे यह बता रहा है कि pension जो मिलती है UNO के member को चाहिए उनके घरवालों को वो exempted है Family Pension Racked by the Family Member of Armed Forces Army वाले लोगों को जो आर्मी के घरवालों को जब pension मिलती है क्योंकि निश्टे से बात है घरवालों को क्यों मिल रही है और इसलिए एक गॉर्म्मन कहती है कि उनके घरवालों को जो pension आएगी वो tax free होगी family pension receive by family member after the death of an employee अब ये general case है कि अगर employee की death हो जाती है उनके घरवालों को pension मिलती है तो उसी को कहा जाता है family pension जब employee retire हो जाता है जब तक employee जिन्दा होता है उसे pension मिलती है तो हम उसे कहते है pension repeat करता हूँ employee retire हो जाता है लेकिन employee जेवित है pension उसी को मिलती है और उसे कहा जाता है pension लेकिन जब employee की death हो जाती है तो वही pension अब उनके घर वालों को मिलने लग जाती है और घर वालों को जब मिलना सुरू हो जाती है तो हम इसे बोलते हैं family pension tax treatment की आया है taxable in the hands of recipient under section 56 under the head income from other sources standard deduction is available under section 57 which is one third of such pension of 15,000 whichever is lower अगर family pension मिलते है तो घर वालों के हाथ में income from other sources है चुट मिलते है one third of such pension of 15,000 whichever is lower pension जितना मिला उसका one third या फिर 15,000 whichever is lower मान लिजे आपको family pension मिली है साथ हजार रुपे की तो कितना exempt होगा one third of such pension यानि twenty thousand of 15,000 whichever is lower तो 15,000 साथ हजार में से 15,000 की exemption होगी मतलब maximum 15,000 की exemption उससे ज्यादा नहीं होगा one third of the pension of 15,000 whichever is lower तो कम है दोनों में से उसकी exemption मिलेगी तो 15,000 से ज्यादा तो किसी हाल नहीं हो पाएगा जिसे माली जे 90,000 रुपे की family pension आपको में लिए तो one third होगा 30,000 और 15,000 whichever is lower तो 15,000 या ज्यादा नहीं होगा नहीं हजादा नहीं हजादा दूसरी बात कर लेते हैं माली जे 30,000 रुपे की family pension में लिए 30,000 तो one third होगा 10,000 और 15,000 whichever is lower तो 10,000 की exemption है one third ही अगर कम आगिया तो उतनी exemption है illustration five illustration five देखें determine the amount of pension taxable for the assessment year 19-20 in the following cases on the assumption that it becomes due on the last day of each month x receives 825 per month as pension from central government कौन सा pension है central government से मिल रही है इस बात से मतलब नहीं है pension कैसी है uncommuted pension pension कौन सी है uncommuted pension है तो ऐसे कि इसमें क्या होगा पूरा amount taxable होगा जहाँ जहाँ पर मंत वाट लिखा है पर मंत पर मंत यह सब fully taxable है पर मंत फुली taxable है सब जहाँ पर lump sum मिलेगा बस वहीं पर exemption है बस इतना ध्यान रखना है government employee को मिलेगा तो fully exempt है और non government employee को मिलेगा तो 130 या 1.5 exempt है लेकिन uncommuted वाला तो चाहिए किसी को भी मिल जाए उसमें government होगारा से मतलब नहीं था uncommuted किसी को मिल जाए पूरा taxable है fully taxable लास्ट illustration 5 का 5 करा दें आपको illustration 5 का 5 एक्स रिटार स्वाम ABC Company और जून 30 2018 ये गेट्स पेंशन आफ 2000 पर मंद अक्ट जैनवरी 31 2019 30 जून को रिटार किया है एक एक बात पर ध्यान दीजेगा 30 जून को रिटार किया है और उसको 2000 रुपे पेंशन मिली है जैनवरी 31 तक चीक है तो जूलाई अगा सेटेंबर अक्टूबर नॉंबर दिसंबर जैनवरी इतनी पेंशन मिली होगी जूलाई से लेके जैनवरी तक ठीक है वित अफेक्ट फर्वरी 1219 फर्वरी 1219 से क्या हुआ उसने 60 परसंट पेंशन कम्यूट करा लिए 40,800 के लिए 60% पेंशन कम्यूटेट फॉर 40,800 साथ परसंट पेंशन को उसने बोला इंपलाई को कम्यूट कर दो तो इंपलाई ने 40,800 रुप्या दे दिया यानि इसके बाद भी 40% अनकम्यूटेट पेंशन यह ले रहा होगा तो यह 30% लिए आया है कम्यूटेट ठीक है अगर उसे ग्रैचुटी भी मिल रही है चारज़ा रुपएगी तो फर्क पड़ेगा बिल्कुल पड़ेगा ग्रैचुटी मिल रही है तो एक्जिम्शन कम हो जाएगी अधरवाइस एक्जिम्शन जादा रहेगी तो पहले हम लोग इस बात को छोड़ देते हैं कि उसे ग्रैचुटी मिल रही है नहीं मिल रही है तो क्या होगा यह निकाल देते हैं इलस्ट्रेशन फाइव का फिफ्ट वेन ग्रैचुटी नॉट रिस्ट्रेट नमबर वन अनकॉम्यूटेड पेंशन कब से कब तक पेंशन मिली है बच्चों जून में वो 30 जून को रिटार किया था तो जूलाई से लेके जैनवरी तक जोड़िए जूलाई से जैनवरी कितना मिना होता है जूलाई अगर सेप्टमबर अक्टूबर नॉमबर दिसमबर जैनवरी साथ मिना उसके बाद एक फरवरी को उसने साथ परसेंट कम्यूट करा लिया यानि 40 परसेंट आज भी मिलेगा परवरी ओ मार्च में भी 40 परसेंट तो मिलेगा इतो दो जागा 40 परसेंट कितना होता है 800 आठ सो इंटू दो हो जाएगा तो 14 जार रुपया और 16 सो रुपया पंदरा जाच्छे सो रुपया अन कम्यूटिट पेंशन के बाद कम्यूटिट पेंशन लिख लीजें उसने कम्यूट करा है कितना चालिस जार आठ सो में ना लेस कीजिए इसमें से एक्जिम्ट पहले हम रुपमाने गेज़ुटी रीसीव नहीं हुई है तो ज्यादा एक्सेँशन दे तो बषभाई, वन बाई टू रस चालिस हजार आठ सो चालिस हजार आठ सो नहीं चालिस हजार आठ सो शिस्टी परिसंट है तो इसका सो पर सेंट बाँ हूँ तो इन कम्यूटिट वैली अ फूल स्पेंशन आधा मिलता है दिवाइड़ बई 60 परसेंट तर ये 40,800 डिवाइड़ बई 60 परसेंट डिवाइड़ बई 2, 34,000 6,800 यहां हो गया जोड़ दीजे 22 यह चार सुट गया ठीक है अच्छा अब इसी में यह कह रहा था कि अच्छा यह बताएए क्या होगा अगर ग्रेचुटी भी रिसीव हुई है पर्क पड़ेगा वन ग्रेचुटी इस रिसीवट ग्रेचुटी यह तो बिलकुल उतना ही जाहेगा पंदरा च्छे सो कम्यूटेट पेंशिन चालिस अजार आठ सो इसमें से लेस करेंगे एक्जेम्ट पोर्शन और एक्जेम्ट होगा आप वन बाई त्री और चालिस अजार आठ सो डिवाइड बाई साथ परसन क्योंकि फुल वैल्यू का ही तो होना है 22,667 22,667 एक्जेम्ट इससा घटा लीजे 4,800 में से देख लीजे कितना रहा है 18,133 Uncommuted ये Commuted में से इतना Dexable है जोड दीजे इतना Total Dexable हो जाएगा 37,777 तर दीजे 38,001 इतना तर दीजे 38,002 नावे जाएगा 40,002 तर दीजे 28,002 अब आगे देखिए अगला इलस्ट्रेशन क्या है अच्छा अगला इलस्ट्रेशन अब तक जितना पढ़े उससे कंबाइं डिलस्ट्रेशन इसमें लीविंग विया जारा है ग्रैच्टि विया जारी हो पेंशन करने के के बाद चेक किज가요 आपने पर्फेक्ट किया कि तो देखिए अभी तक जो हम लोग पोर्शन कर रहते हैं रिटार्मेंट बेनिफिट वाला यह बड़ा इंपोर्टेंट पोर्शन था अभी रिटार्मेंट बेनिफिट में कुछ और चीज़े भी हैं रेट्रेंजमेंट कंपनसेशन है एक और रिटेंशमेंट के जस्ट बात लिके वालिट्ले रिटार्मेट भी देखेगा आपको यह झालत रिटार्मेंट केज़्ेंट रिट्रेंचम 很 फारों or the trinch when we a little attention retrenchment composition least of the following amount is exempt a average monthly salary into 15 by 26 into number of years of service rounded off कितना exempt होगा retrenchment compensation में से average monthly salary into 15 by 26 into number of years of service rounded off अच्छा पहले retrenchment compensation तो समझ लिया जाए कि क्या होता है पता है आपको retrenchment compensation voluntary retirement compensation दोनों सब्दों को एक साथ समझना होगा retrenchment compensation और voluntary retirement compensation क्या होता है retrenchment compensation और क्या होता है voluntary retirement compensation दोनों मोटा मोटी एक ही चीज़े बस थोड़ा सा अंतर है दोनों में इसलिए दोनों की चर्चा एक साथ सुरू करते हैं मेरी कंपनी में workforce increase हो गई है बहुत ज्यादा employees हो गए है मुझे उनकी आविशक्ता नहीं है अब आप पूछेंगे कि सर आपकी entity में employees ज़्यादा हो क्यों गए किसी भी entity में employee ज़्यादा हो जानी का कारण ये होता है कि हो सकता है अभी तक वो boom में था इसलिए employee ज़्यादा hire किया था अब period boom का है नहीं बिजनिस उतना आ नहीं रहा है इसलिए इतनी employees की आवशक्ता भी नहीं है अब problem ये आती है कि अगर मैं अपने employees को हटाऊँगा अगर मैं अपने employees को हटाना सुरू कर दूँ तो जो काम कर रहे हैं ना वो सब management के खिलाफ क्या करेंगे conspiracy करेंगे कहेंगे ये तो बड़ी बिकार management है ये क्या करती है किसी भी point of time पे किसी को remove कर देती है बलकि in fact labor उसमें ये होगा कि अरे मेरे भाई के पेट पे लाट मारा है company ने वो labor labor तो भाई भाई ना तो भाई भाई ना मेरे भाई के पेट पे तो company ने लाट मारा है ऐसी company को छोड़ेंगे ने ये काम करते हैं ताला लगा कि बाहर सब कोई धरना प्रदर्शन करते हैं लॉक आउट पे चले गए हैं workers काम नहीं कर रहे हैं तो बहुत सारी industry ने ऐसा जेला भी है market में कि वो क्या करते हैं 10 labor को निकालते हैं अब बहुत सांती पुर्वक इस पूरे काम को करना चाहते हैं तो इसका दो तरीका है एक तरीका है retrenchment और दूसा तरीका है warranty retirement retrenchment में ये होता है कि अगर मेरे पास 100 लोग हैं और मैं 10 लोगों को निकालना चाहता हूँ तो retrenchment में क्या होता है एक list बनाती है management जिसमें specify कर देती है नाम की इस 10 लोग को मैं हटाना चाहती हूँ और जिन 10 लोगों को हटा रहे हैं इन्हें compensation दिया जाएगा दो दो राप रुपे का इसे का जाता है retrenchment compensation retrench company खुद से करती है company बताती है कि हम किसे हटा रहे हैं voluntary retirement compensation क्या होता है voluntary retirement compensation यह होता है जब voluntary retirement पे pay होता है voluntary retirement क्या है company ऐसे कहती है आप सभी जो 100 employees यहाँ बैठे हैं आप सभी मुझे बराबर clear है आप सभी की performance जबदस्त रही है आप सभी के मेहनत से आज ये company इस मुकाम पे पहुची है लेकिन सच पूछी तो ये company आप सभी की salary bear आज नहीं कर पा रही है आज कुछ समय से हमारा business low है और हमें 10 employees की आविशकता नहीं है इसमें से since आप सभी मुझे बराबर है सभी मुझे pre हैं इसलिए मैं बता नहीं पा रहा हूँ कि मैं कौन से 10 employee को निकालू इसलिए मैं चाहता हूँ कि 10 लोग अपनी switchा से निकल जाए company से अपनी मन से उठें और company से निकल जाएं जो लोग भी उठेंगे और जाएंगे उन्हें दो दो लाक रुपे दिया जाएगा इसे का जाता है voluntary retirement compensation ठीक है अच्छे लोग आप लोगों के दिमाज में ये बात तो नहीं ना आ रही है कि अगर company ऐसा कहीगी तो सारे उठके भाग जाएंगे अरे नहीं नोकली ले पाना भी तना आसान नहीं है कि एक जगर से नोकली छुटी तो तुरंट अगले दिन दूसरी जगर नोकली मिल जाएगी हो सकता है चार महीने पापर बिलने पड़ जाए बीच में तो हर कोई ये रिस्क नहीं उठाएगा हाँ किसी को अगर लगता है कि नहीं मुझे नौकरी तुरंट मिल जाएगी तो ही माइट इस्टाइड अप और वो दो लाक रुपटे भी ले ले लेगा और निकल जाएगा अच्छा बाकी वरकर्ट को परिशानी होगी नहीं क्योंकि मैंने किसी की पेट पे लाप नहीं मारा है मैंने तो खुदी बुल अपनी स्विच्छा से निकल जाओ सांती पुरवका काम कराया है रेट्रेंच्मेंट में क्या होता है रेट्रेंच्मेंट में बस मैं नाम ले लेता हूँ मैं ऐसे हाइलाइट कर देता हूँ, आप निकल जाओ, आप निकल जाओ, आप निकल जाओ, लेकिन आप सभी को मैं दो दो लाक रुपे दूँगा, तो बिसिकली बहुत ज़दा एक्मोस्फियर खराब नहीं होता कमपनी में, ठीक है, तो आई होब यह वंडर स्टूड रेट हो जाइए, और कमपन्सेशन दे देती है, यह जो कमपन्सेशन देती है, इसका एक हिस्सा एक्जिम्टेड है, बैलेंस टैक्सिबल है, कितना एक्जिम्टेड है, यह पढ़ने जा रहे हैं, इस रिट्रेंजमेंट कमपन्सेशन से, और वालिंटर रिटार्मेंट कमपन्से A, B, C में से जो सबसे कम है वो exempted है average monthly salary into 15 by 26 into number of years of service rounded off बढ़ी सुन्दर बात ध्यान से सुनिएगा average monthly salary into 15 by 26 into number of years of service rounded off ठीक है दूसरा amount notified by government basically इसको हम बोलते है maximum ceiling और maximum ceiling है पाँच लाख रुपे की याद करते है retention compensation में से exempt के हमिलता है least of the following पहला है average monthly salary into 15 by 26 into number of years of service rounded off rounding off का एक ही तरीका है 6 महिना पीछे की तरफ जाता है 6 महिना एक दिन भी हो जाता है तो आगे के years में round off होता है जैसे अगर 10 साल 6 महिना होगा तो 10 ही साल बोलेंगे लेकिन 10 साल 6 महिना एक दिन होगा तो 11 साल बोलेंगे amount received तीसरा amount received अब यहाँ पे भी तो बहुत सारी बात आगे कि सैलरी का मतलब क्या है average का मतलब क्या है salary का मतलब क्या है salary includes all but does not include bonus and employer pf contribution salary का मतलब है सभी बत इसमें bonus और employer pf contribution नहीं होगा अभी तक जितना भी हम लोग सैलरी के definition पाड़ रहे थे कोई भी calculation के लिए तुसे बड़े थे basic है डी ये है फ़लाना है डमका है यहाँ भी करना सब है salary में सारी ची जोड़ के लाईए बस bonus और employer pf contribution मत जोड़िये काड does not include these two average कैसे लेना है average salary of preceding three month preceding the date of retirement तीन महीने का average लेना है लेकिन उस दिन से लेना है जिस दिन रेटार्मेंट हुआ है रेटार्मेंट के दिन से लेना है आपको याद है अभी तक हम रोग ने पहले भी average वगर पढ़ा था आपको क्लियर है सबको आई जड़ा बुक पे देखिए इसको तो रेट्रेश्मेंट कंपनेशेशन एक बार और आप बुक से रेडाउट कर देते हैं आपके लिए आप दी देख लीजे लिस्ट आप दो फॉल्लिंग की अमांट इस एक्जिप आवरेज मंतली सालरी इंटो 15 वाइट 26 इंटो नंबर उफ यह सब्सक्राइब जिसमें अवरेज की और मंतली की आवरेज की और सालरी की डेफिनिशन नीचे है सालरी इंक्लूद्स आल इसमें सारी चीज होगी बट ड़स नॉट इंक्लूद्स और इंप्लॉइब पी अफ कांट्रिविशन चोड़ के सारी चीज़ सालरी भी जोग दीज़े सारे टैक्सेबल अलाएंस पर के जोग जोग दीज़े आफिए और आबरेज कैसे लेना है, तीन महीने का आबरेज लेना है तो आगे बढ़ेगा चे महीना होगा या उससे भी नीचे बढ़े होगा तो नीचे की तरों जाएगा Compensation on Voluntary Retirement Voluntary Retirement Compensation से Exemption क्या मिलेगी? Least of the following amount is exempt First, amount received or receivable, जो पैसा मिला है Two, पाँच लाख रुपया, तीसरा, हाईर रुप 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 है Two में A और B है A है, last salary into three into number of completed year of service Last salary into three into number of completed year of service अब ऐसे समय लीजे, गौर्णमेंट क्या लिए है कि हर completed year of service के तीन महिने की सालिए हर completed year of service के लिए तीन महिने की सालिए और या फिर B, last salary into number of months left for employment बात बता ही है यह तो retire कर गया है ना तो अब यह क्यों बोला है number of months left for employment employment के लिए number of months left हैं ही कहां वो तो retire कर चुका है number of months left for employment का मतलब यह है कि अगर वो voluntary अभी retire नहीं करता, normally retire करता तो कितना महिना बाकी है अभी वो voluntary retire कर गया ना तेकि अभी voluntary retire नहीं करता, normally retire करता तो कितना महिना employment में बाकी है तो compensation of voluntary retirement amount received or receable हो गया पहला दूसरा पांस लग रुपया और तीसरा इन दोनों में से जो जादा होगा इन दो A और B में से जो जादा होगा वो तीसरा हो जाएगा पिर पहले दूसरे और तीसरे में से जो सबसे कम होगा वो आपका बन जाएगा exemption का है एक example समझाते हैं आपको, जैसे मान ली जी पहला वाला आता है दो लग रुपया दूसरा पांस लग लिमिटी है तीसरे का A आता है मान ली जी एक लाख साथ हीजार रुपया और यह आता है एक लाख सी हीजार रुपया तो इन दोनों में से जो ज़ादा होगा वो तीसा पॉईंट माना जाएगा जैसे एक तशी अब दो लाख रुपया पांच लाख रुपया और एक तूसी इन तीनों में से जो लोर है एक गसी एक लार स्वारी एक जारImशन ओगी समझां या है 3AB मेसे जो ज़्यादा होगा वो 3 पॉइन ओगा और 1 2 3 में जो लोर होगा वो एक्जिमिशन होगी याद होगा की नहीं हुआ वो डियोट्रेटार्मेट कंपर्शेशन amount actually received or receivable दूसा पाश लाग रुपया की limit तीसरा higher of the two higher of the two में ए है large down salary into three into number of completed years of service large down salary into three into number of completed year service large down salary into number of months left for employment सब रटना है देखिए और कोई रास्ता है न इसमें और यहां पर salary का मतलब क्या है दो बार salary word यूज किया गिया नहीं यहां पर यह रहा और यह रहा salary तो salary includes basic और D under retirement benefits salary का मतलब क्या है salary includes basic और D under retirement benefits ठीक है note में second point में आईए if exemption is claimed in one assessment year then exemption shall not be allowed in another assessment year other exemption एक assessment year में claim कर ली गई है तो दूसरे assessment year में exemption claim नहीं होगी if exemption is claimed in one AY then exemption shall not be allowed in another AY यह जो exemption है इसके लिए देखे हम क्या line यूज कर रहे हैं ध्यान से सुनिएगा this exemption is once in lifetime exemption पहले हम ऐसे बोलते थे कि lifetime की limit है 20 लागत है लागत है लागत है यह नहीं कह रहे हैं यह यह once in lifetime exemption है एक बार कहीं किसी company से आप voluntary retire हुए और exemption claim कर लिए तो दुबारा कभी claim नहीं कर लिए तो दुबारा कभी claim नहीं कर लिए एक्जेम्ट भी करा लिए फिर बेल इमिटेट में गए वहाँ भी इसकी my voluntary retirement तुरंद वहाँ से निखल लिए सबसे पहले हम भी निखले पैसा लिए पैसा लिए बहुत अच्छी बात है यह पूरा taxable है एक्जेम्ट नहीं होगा दुबारा क्योंकि यह once in lifetime इसकी मोती exemption की यह government के employees को local authority, startry corporation, university, college वाले और जो public sector undertaking है ठीक है और any other company है सिर्फ उनके employees को मिलती है यह proprietor से partnership firm में employee है इन सब को नहीं मिलती है क्यों नहीं मिलती है क्योंकि government को लगता है यहां सब धोका धड़ी कर सकते है जैसे मेरा एक employee अब छोड़ के रिटार हो रहा है चिक है तो उसकी salary बाकी है 10 लाग हुट रहा है कि सर salary नाम से मत दीचे warranty retirement नाम से देचे बड़ा मज़ा आ जाएगा क्योंकि salary के नाम से देगे तो taxable हो जाएगा warranty retirement के नाम से देगे तो exemption मिल जाएगी उसमें से कुछ अरी है समझ में बाद तो government के रही है फ्रप्राइटर से बगर हमें इस सब planning चलेगी बाट के सब एक दूसरे से मिलके है यह सब करेंगे तो government के रही है central government, state government employee, public company है, strategy corporation है, local authorities है, बस इनके employees को allow करेंगे ठीक है clear है कहीं कोई दिख्कत तो नहीं है इसमें तो इस तरीके से हम रोग ने सभी retirement benefit को complete कर लिया हमने आपको बताया था कि साली चाप्टर में तीन portion है एक portion हमारा retirement benefit वाला है दूसरा allowances है और तीसा percusate है retirement benefit वाला हिस्सा complete हो गया क्या क्या देखा है हम रोग ने एक बार repeat करेंगे आप सबसे पहले leave engagement देखा था जो pure retirement benefit नहीं है क्योंकि retirement के पहले भी मिलता है तो उसके बाद हम रोग ने देखा था ग्रेचुटी फिर देका pension फिर वालेंटर रेटार्मेंट कंपंशेशन फिर रेट्रेंच्मेंट कंपंशेशन और देन वालेंटर रिटार्मेंट कंपंशेशन तो चली आज की Klas हम अंडेये समाट करां ते हैं अगली क्लास में हम रोगा सालरी का जो दूसरा वाली के अ भाली क्ली के छार्मेकरत क्षार्ण नहीं कि कि अवरांस से श्टार्टा या थी शटाड़ है we have already completed with retirement benefit and now we are moving to alliances what is alliances these are the monetary payments given by employer to employee so that the employee can manage some benefit on his own for example employer employee say that i will give you five thousand agreement and if you have to have a specialty malaria malaria so you have to have to do it for yourself so you have to do it for 5,000 rupees which will be the alliances employee has to be relocated to some other place for a job for example you are in Varanasi में है और आप जॉब करने के लिए डेली जाते हैं you do not have an house to live there in Delhi तो employer आपको क्या करता है rent का खर्चा manage करने के लिए कुछ पैसे देता है तो हम उसको क्या को बोते है house rent allowance राइट वह आपको house नहीं दे रहा है house के किराय का खर्चा manage करने के लिए आपको पैसे दे रहा है उसे कहते है house rent allowance कि जो alliances होते हैं employer से employee को receive होते हैं यह exact amount खर्च हो रहे हो benefit को avail करने के लिए ऐसा जहूर ही नहीं है ऐसा भी तो हो सकता है कि employer ने पैसा दिया कि आप कभी बिमार पड़ो तो अपना इलाज करा लेना और वो पैसा कितना है पांच जा रुपे इंप्लॉई कभी बिमार पड़ा ही नहीं उसका एक रुपे खर्च नहीं हुआ ऐसा भी पॉसिबल है कि employee बिमार पड़ गया और इलाज में खर्चा पांच जा रुपे से ज़्यादा लग गया the same goes for house rent allowance किराए के खर्चे को manage करने के लिए employer आपको 10,000 रुपीस पर मन देता है लेकिन employee तो 8,000 रुपे किराय देता है ये भी पॉसिबल है 12,000 रुपे किराय देता है ये भी पॉसिबल है और नाना मामा जी के घर में रह जाता है और एक रुपे का किराय देता है ये भी पॉसिबल है अब हम आपको बताना क्या चाते हैं ये समझेगा कि alliances के respect में जो amount employer देता है employee को कि आप इससे कुछ benefit manage कर लो on your own तो जरूरी नहीं है कि employee को वो पैसा खर्च हो ठीक है हो सकता है कि पूरा पैसा खर्च हो जाए हो सकता है उससे भी ज़्यादा खर्च हो जाए हो सकता है खर्च ही ना हो anything is possible in to that employer employee को 500 रुपे महीन देता है कि आप इससे अपना telephone bill manage कर लिया करो तो ये 500 रुपे क्या है ये 500 रुपे क्या क्या लाएगा telephone allowance राइट चलिए आईए पढ़ना सुरू करते हैं एक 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 allowance house rent allowance क्या होता है house का किराया manage करने के लिए पैसा employer employee को देता है ठीक है कि आप अपने लिए किराया पे कोई मकान डून दो ठीक है least of the following shall be exempt अब उसमें से exempt कितना होगा employer ने तो employee को दे दिया 10,000 into 12 months एक लाग बीज जा रुप्या अब उसमें से exempt कितना होगा कहता है number one hra actually received जो hra का amount actually received हुआ है वो दूसरा rent paid less 10% of salary rent paid minus 10% of salary तीसरा 50% of salary if the house taken on rent is situated in Kolkata, Chennai, Delhi, Mumbai मतलब metro में अगर house situated है तो 50% of salary non metro में situated है तो 40% of salary 40% of the salary for other cities I am repeating again hra में से exemption क्या मिलती है जितना hra मिला वो या फिर दूसरा point rent paid minus 10% of salary number three 50% of the salary if the house is located in metro cities and 40% of the salary if the house is located in non metro city यह तीन calculation कमनी है आपको तीनों में से जो सबसे छोटा amount आएगा वो exemption मिल जाएगी तीक है आचा metro city में 50% क्योंकि या government ने क्योंकि government कह रही है metro city है तो house किराय पे महंगा मिलता होगा तो तो थोई सी limit आपकी बहा देते 50% of salary तक देखेंगे non metro में हैं तो 40% of salary तक ही देखेंगे ठीक है अगली बाद समझने की कोशिस कीजेगा कि अगर आपको HRE मिलता है और आप किराय की मकान में नहीं रहते हो आपको HRE employee तो HRE दे रहा है ठीक है लेकिर आप मामा जी के घर में रहते हो तो आपका किराया तो लग नहीं रहा है तो ऐसी केस में क्या मुझे कोई exemption मिलेगी नहीं मिल पाएगी आईए समझाते ही क्यों क्योंकि HRE actually receive तो मान लीजिए आपका 10.000 रुपे महिना है एक लग 20.000 हो गया दूसरा पॉइंट आता है rent paid minus 10% of salary rent paid आपका क्या है पहली जीरो है minus 10% of salary salary का 10% less कर भी दीजिए क्या रह जाएगा 0 ही रह जाएगा minus में फिकर नहीं आती exemption minus में नहीं हो सकता यह जो calculation होगी वो या तो amount 0 होगा या तो कुछ positive figure होगा क्योंकि हम यह निकाल रहे हैं कि exempt कितना होगा ठीक है तो rent paid ही आपका कुछ नहीं है तो second वाला point क्या होगा आपका 0 होगया तीसा है 50% of salary और 40% of salary यह भी मान लो कुछ आगया anything तो तीनों में से lower क्या हो जाएगा 0 यानि किराया तो देना पढ़ेगा rent paid होगा तभी आपको exemption मिलेगी आर यह बास समझ में अगर rent paid नहीं होगा तो आपको exemption नहीं मिलेगी फिर से repeat करते हैं इस बात को दूसरे अंदाज में मान लिजे मुझे जाब मिलती है 1 April 2018 को कब मिली जाब मुझे 1 April 2018 को जाब मिली clear अब होता क्या है जब मुझे 1 April 2018 को जाब मिल जाती है तो उसके बाद क्या होता है कि मैं डेली सिफ्ट कर जाता हूँ जाब के लिए इम्प्राइब मुझे HR एक पहले दिन से ही April 2018 से देना सुरू कर देता है लेकिन डेली में मेरे मामा जी है तो मैं पहले मामा जी के यहाँ चला जाता हूँ में नौकरी मिली है इसलिए आया हूँ कुछ दिन रहूँगा April पुरा बिता दिये मई पुरा बिता दिये June पुरा बिता दिये अब तो निकल जाओ जब उनसे बरदास नहीं हुआ रहा नहीं गिया उन्होंने कहा की नहीं अब तो निकलना ही पड़ेगा अब मैंने July से किराये पे मकान दिया और July से किराये के मकान में रहना शुरू किया हूँ तो अब ध्यान दिजेगा मुझे exemption सिर्फ 9 महेने के Ahre से मिलेगा जो 3 महेने की मुझे air E मिली ती वो fully taxable है नो महीने के HELE में एकशारे मेंसे कुछہ एक्जिम्शन आएगी अब यह 9 महीने का जब पचास परसेंट करेंगे और 40% करना है तो 9 महीने की सालरे का ही 40% करेंगे आपको जो बताना चाहते हैं वो ध्यान से समझेए कि अगर आप किराया नहीं दे रहे हो तो HRE की exemption नहीं है अगर साल पर में किराया आप दो महिने का दी हो दस महिने का किराया नहीं दी हो तो exemption की calculation दो महिने के लिए ही होगी बारा महिने की नहीं होगी तो सेलरी का मतलब क्या है क्योंकि सेलरी का मतलब तो बहुत कुछ होता है सेलरी में तो बहुत सारी चीज होती है तो यहाँए पे जो हम 10% OF SELERI देख रहें 50% OF SELERI 40% OF SELERI तो SELERI का मतलब क्या है यहाँपे SELERI का मतलब यहाँपे है basic DA retirement benefit वाला A Commission if it is fixed percentage of turnover ऐसी ही सालरी की definition आपने पहले भी देखी है ऐसी सेम सालरी की definition आपने पहले भी देखी है वहाँ पे देखी है यह सेम सालरी की definition आपको बता है आपने leave in cashment में देखी है फिर आपने यही definition देखी है वहाँ पे भी Not covered by Gratuity Act में वहाँ पे भी आपने यही वाली डेफिनेशन देखी है तो salary जो आप लेंगे वो सिर्फ तीन component salary का लेंगे basic लेंगे DASF retirement benefit वाला जो हिस्सा है वो लेंगे और commission if it is a variable commission that is based on turnover commission salary salary determined on due basis इसका क्या मतलब है ऐसा भी तो possible है कि salary due हो गई 12 महीने की during the year लेकिन आपको receive हुई है सिर्फ 10 महीने की तो 10 महीने की salary के basis पर यह calculation नहीं होगा यह 12 महीने की salary के basis पर ही calculation होगा ऐसा भी possible है कि salary due हुई है 12 महीने की आपको receive होगा यह 15 महीने की तो salary taxable तो 15 महीने की होती है लेकिन इस calculation को जब हम करेंगे हरे की exemption के लिए जब calculation करेंगे तो salary 12 मैंने की लेंगे जितनी salary due होई है बस उसके basis पर यह calculation होगा हरे के वाला calculation के लिए जब salary लोगे आप जब तीन component लोगे basic DEA under retirement benefit or commission तो यह due basis पर लोगे exemption is given only for that period for which the house is taken on rent therefore HR and salary are taken only for that period during which the house is taken on rent जितने महिने के लिए आपने मकान किराय पे लिया यह सारी calculation उतने महिनों की होगी तो ऐसे केसमें यह salary और HR वगर यह सब कुछ उतने महिने का ही लिया जाएगा जितने महिने के लिया आपने किराय पे मकान लिया है अब एक बार फिर से आप ध्यान से इस calculation को देखिए कि जिसमें जो points है हमें क्या क्या चीज चाहिए अगर HR की exemption calculate करनी हो item required to calculate HRA exemption item required to calculate HRA exemption शुरू से पढ़ते जाएए HR actually received यानि हमको जानना होगा HR जानना है HR के बिना तो नहीं निकल पाएगा HR जानना होगा दूसरा rent paid minus 10% of salary है तो rent paid जानना होगा ठीक है HR जानना होगा HR जानना होगा rent paid जानना होगा minus 10% of salary तो यानि salary जाननी होगी फिर last point में है 40% of salary और 50% of salary और यह dependent होता है where the house is located तो house की location जाननी होगी salary 50 या 40 करना है तो salary तो जानी गए न तीसे पंड में यह चार सीच हम आपको बताएंगे तब ही आप हैचारी की exemption निकाल पाऊगे हमें आचारी बताना होगा rent paid बताना होगा salary बतानी होगी और house की location बताएंगे तो आप एचारी की exemption बताएंगे क्यों और भी कुछ चाहिए या इसमें से कोई item हटा दे तो अभी आप निकाल सकते है आचारी की exemption यह चार आइटम चाहिए तभी आप हैचारी की एक्जम्शन निकाल पाएंगे तो हमें यह बताएंगे 50% of salary लेंगे कि 40% example ले रहें वहां बताएंगे 50% of salary देखना है या 40% of salary you are working in Delhi your working in Delhi but आपने flat चुलिया है वो गुड़गाऊं पे लिया है क्योंकि अपका जो office है वो डेली गुरगाऊं के बॉर्डर पर ही है almost you live working in Delhi but you have taken flat in good गुड़गाऊं सब NCR में आपने हैं working in Delhi, flat in गुरगाओं 40% of salary लेना या 50% of salary लेना है 30 point के लिए 40% of salary लेना है आपका house गुरगाओं में है इस बात से नहीं मतलब है आप नौकरी कहां करते हैं what you have to see where the house is located house taken on rent is situated in ये राय पे जो मकान लियो वो कहां पे है तो इसे बात करते हैं आप नौइडा में काम करते हैं flat Delhi में ले रखे हैं काम नौइडा में करते हैं flat Delhi में ले लिये हैं अब बताईए 50% हो जाएगा तो क्योंकि flat Delhi में है हमें यही देखना है कि कहां पे हमने किराय पे जगा ली है that is material कहां जौब कर रहे हैं यह नहीं देखना तो हाउस की location देखनी है तो हाउस मेरा दिली में था ना जौब भले नौडा में कर रहा हाउस देली में है तो देली के इसाब से 50% हो जाएगा अब आप यह समझेए कि आप साल भर यह चीज कौमन है अगर यह साल भर कौमन है हर महिने का 8000 रुपया है 12 महिने तक रेंट पेट हर महिने का बराबर है 6000 रुपया महिना सैलरी में तीन component को जोड़ना होता है आपको मालूम ही है बेसिक लेना होता है डिये रेटार्मेंट वाला लेना होता है और कमिशन लेना होता है परसेंटेज वाला जो होता है चान वर पेम यह तीनों हर महिने का constant है बराबर ही चल रहा है यह है माली यह पच्चेश यह रुपया पर मन और हाउस की location भी constant है अमेशा नौइडा में यह हाउस रहा है तो आप single calculation कर सकते हैं एक calculation करेंगे बस आप क्या करेंगे हरे actually received तो कितना हरे है 8,000 into 12 एक calculation rent paid सीधे सालबर का rent minus सालबर की सालरी का 10% आपको single calculation करने की आविशकता है जेके हर जगा बारा मैनी की calculation एक बार में करनेगे युलाब तो में ज़स्ट one calculation for 12 months but in case this changes you will have to make separate calculation for example if HR is 8,000 per month for say 4 month but for remaining 8 month HR has become 9,000 for remaining 8 month now you will have to make 2 calculation now you will have to make 2 calculation अब हम calculation कैसे करेंगे आपको यहाँ पे दिखाते हैं HR exempt कितना होगा कैसे calculate होगा हम यहाँ पे 2 column बना लेंगे एक 4 महिने के लिए और एक 8 महिने के लिए और एक साथ calculation करेंगे particular 4 month और 8 month अच्छा ऐसे भी बच्चे हैं जो अब एक कॉशनी नोट ने की हैं बहुत सुभान अल्ला नोट करो बे सर्मों तुम लो क्या करते हो मतलब evaluate करते रहते हो क्या कि सर अगर काम की चीज़ लिखेंगे तो नोट करेंगे और नहीं तो नोट नहीं करेंगे अरे जितनी चीज़ लिख रहे हैं सब काम की है सोचना नहीं है लिख रहे हैं तो लिखना सुरू कर दो evaluation mode पर डाल देते हो अगर देखेंगे पहले फाइनली सब कायदे की बात लिख रहे होंगे तक तो नोट करेंगे नहीं तो छोड़ देंगे करेंगे इसको सबसे पहला क्या होता है least of the following exempt होगा exempt number one hra actually received hra actually received hra actually received कितना है यहां आठ हजार रुपया तो आठ हजार इंटू चार बत्तिस हजार रुपया और यहां पे नो हजार रुपया महिना हो चुका है आठ महिने के लिए तो 9,000 इंटू 8 72,000 number two rent paid minus 10% of salary rent paid minus 10% of salary rent paid कितना है छे जार रुपय महिना चार महिने का कितना हुआ 24,000 minus 10% of salary कितने महिने की salary का चार महिने की salary का चार महिने की salary कितनी होगी 25 जार के इसाब से एक लग रुपया सब को समझ में आ रहा है मैं फिर से repeat कर रहा हूं जो बच्चे ध्यान नहीं दिये सारी calculation calculation चार महिने की अलग होगी और सारी calculation आठ महिने की अलग दो बार में calculate करना पड़ा है क्यों calculate करना पड़ा है basically एक item मेरा बदल गया अगर ये चारो आइटम साल भर constant रहते हैं तो calculation एक होती है कोई भी item बदलेगा तो calculation अलग अलग करनी पड़े rent paid चार महिने का ही लेना है हर चीज़ चार महिने का अलग करना है और हर चीज़ आट महिने का अलग करना है क्योंकि HR मेरा बदल गया तो जब HR बदल जाएगा तो exemption भी बदल जाएगी न उतने period की इसलिए सारी calculation अलग अलग रंटे माइनस 10% साल्रे रेंट पेट इस 24,000 हाव कम 4000 पर मंध इंटो 24,000 अन 10% अधाली साल्रे अगेंस अलब टेकिन अफोर मंध 25,000 पर मंध तो इंटो 4 मंध इस विलेकम वन लाक वन लाक का 10% 24,000 में से 10% एक लाग का 10,000 रुपे मैनस कर दीज जाएगा 14,000 रुपैया यहां पे बताइए रैंक पेट 8 मैने का किराया आठ मैने का किराया 8 x 6,000 रुपैया 48,000 मैनस 10% आफ शैर तेन-पर शैर्ली 10% आठ महीने की साल्री 25,000 इंटो 8 25,000 इंटो 8 2,000,00 रुपैया और तालीस जार रुटे में से दो लाक रुपया है, आप दस परसेंट रटा ये तो बीज जार रटा ना होगा, अठाई जार रुपया होगा तीसरा तीसरा क्या है? 40% of salary होगा क्योंकि हाउस नौइडा में है, 40% of salary मेट्रो में होता तो 50% of salary, 40% of salary हो फूर मन्त उल्ली, तो 40% into 1 लाक और यहां पर बच्चों होगा 40% into 2 लाक 1 लाक का 40 परसेंट चालीस जार चालीस परसेंट दो लाक रुपया का हो जाएगा, अस्ती जार लीस्ट of the following is exempt, लीस्ट is exempt तीनों में से सबसे कम कितना? 14,000 रुपया यहां तीनों में सबसे कम कितना? 22,000 रुपया अचारे received, कितना अचारे मिला है? 8,000 into 4, 9,000 into 8,000 into 4 और 9,000 into 8 32,000 प्लस 72,000 यह हो गया, एक लाक 4,000 रुपया तीनों कितना है? 42,000 रुपया ठीक है? 14,000 यह और 8,000 यह मिलाके 42,000 रुपया तो हारे टैक्सेबल कितना हो गया? हारे टैक्सेबल हो गया 1,004,000 minus 42,000 यह हो गया 62,000 अच्छा अब एक बात समझेए नोट हो गया हो तो फिर बात करें आपसे आगे अब यह क्या होता है यहां पे? अगर मान लीजे मैं यह कहता कि 4 महीने तक एचारे आठ़जा था ठीक है? और 6 महीने तक किराया 6,000 था और फिर उसके बात किराया 12,000 रुपया हो गया 6 महीने के लिए अगले 6 महीने के लिए किराया 7,000 हो गया और एचारे में भी चेंज आया है एचारे चार महीने तक 8,000 रुपया फिर अगले 8 महीने के लिए चार महीने तक आठ़जा जाता फिर बाकी के 8 महीने के लिए 9,000 था तो अब यह क्यालकुलेशन अगर हमें करनी हो तो कैसे करेंगे? आपको तीन पार्ट में कैलकुलेशन करना होगा बिसिकली आपको देखना होगा कितनी महीने तक सारी चीश कॉंस्टेंट है तो पहले चार महीने तक कुछ नहीं बदला है तो यह रिंट भी बदला है तो 6 महीने बाद बदला है और एचारे चार महिने के बाद बिल रहा है तो चार महिने तक सारी चीज constant थी तो हम ऐसे बनाएंगे पहला चार महिने का एक कॉलम होगा चार महिने का अगला उसके बाद दो महिने में चार महिने के बाद जब एचारे बदल गया तो दो महिने तक एचारे तो रहा मेरा कितना 9000 चार महिने के बाद की बात कर रहा है अब एचारे हो गया है 9000 लेकिन किराया अभी भी 6000 है किराया बदल रहा है 6 महिने के बाद यानि दो महिने तक अभी किराया कॉंस्टेंट रहे का 2 महने का अलग निकालना होगा चुछी अभी 4 महने के बाद HR तो बदल गया लेकिन 6 महने के बाद rent भी बदल गया तो 2 महना अभी constant है 2 महने का अलग निकाल गये यह कुछ भी बदला तो तुरंट अलग करना पड़ेगा अब क्या हुआ इसके बाद अब इसके बाद छे महीने का अलग निकल जाएगा लास्ट के छे महीने का होगा क्या क्यों हम ऐसा कर रहे हैं देखी यहां पर पहले चार महीने एचारे जो है वो आठ हजार है लेकिन रेंट जो है वो क्या है पहले चार महीने छे हजार यहां पर रेंट 6,000 रुपया है लेकिन एचारे पता है कितना हो गया उसके बाद वाले महिने में 9,000 रुपया और आखरी के 6 महिने में बेसे किराया बदल गया था यह 7,000 हो गया था यह 9,000 था तो हमने यहीं ना बता है कुछ भी बदला तो आपको बदलना पड़ेगा यहां देखिए क्या चेंज हुआ था यहां एचारे 8 से 9 हुआ इसलिए मैंने क्या किया दो महिने का अलग बनाया और लास्ट के 6 महिने में आपको किराया बदल गया यह 6 था यह 7 हो गया इसलिए यह अलग करना पड़ा तो आपको कैलकुलेशन तीन पार्ट में करना पड़ेगा आप चाहें तो यह चीज़ नोट कर लें और आपको यहां पर लिख लें कि हमें तीन पार्ट में यह कैलकुलेशन अब करनी पड़ेगी तो चार महीने का सारा कैलकुलेशन करेंगे फिर दो महीने की सारी कैलकुलेशन करेंगे फिर छे महीने की अगीन कैलकुलेशन करेंगे understood or not? player है बाद सबको? तो ये सब ध्यान देना होगा आपको अच्छा अगर महीने कुछ ना कुछ बदल रहा है पहले महीने रेंट बदल गया मतलब पहले महीने सारी ची कौंस्टेंग पहले महीने कुछ था सेकेंड मंत में मेरा किराय बदल गया तीसे महीने में अचारी बदल गया चौते महीने में साली बदल गयी चाटवे महीने में फिर साली बदल गई, साथवे महीने में किराय बदल गया, आठवे महीने में अचारे बदल गया, हर महीने का अलग अलग निकालना पुड़ेगा, यह बदलना नहीं चीए, कुछ भी बदला अलग कीजिए calculation, उतने period कीजिए, अब exam में बहुत सारी calculation होती है, लेकिन एक कोई चीज़ बदल जाने की भी संभावना है, हाँ, चाहता चीज़ बदल जाएगा, तीन बाचार बर बदलेगा, ऐसा नहीं करेगा, ताकि question बहुत complex ना हो जाए आपकी लिए, लेकिन बास समझ में आगी है कि नहीं आपको यह calculation की, चार मिना, दो मिन छे मिना, छे मिना, ठीक है, सी पॉइंट इसका है, calculation for that period can be made collectively during which all the following are same, उतनी period का calculation एक बार में किया जाता है, जब ये चार चीज़ सेम होता है, यहीं तो हम भी बता रहे थे हैं, अगर ये बारा महिने तक सेम है, तो एक calculation करिए बस, ठीक है, illustration 7 तो अब मैं बिल्कुल नहीं करा हूँगा, क्योंकि उससे बहुत अच्छा illustration अभी अभी मैंने आपको करा है, जिसमें एक आइटम बदला भी, इसमें तो कुछ बदल भी नहीं रहा है, बारा मेने के लिए एक ही calculation करा रहा है, बहुत आसा है, एक भी बहुत आसा है, बलक अगला देखते हैं हम रोग, entertainment allowance, एक खास बाती entertainment allowance के बारे में, जो आमने आपको पहले भी बताया है, एक बार रिपीट करेंगे आप, what was something special about entertainment allowance, in every allowance other than entertainment allowance, you have either exemption, partial, either full exemption, और fully taxable, मतलब सभी जो भी अलाइंसे होते हैं न, वो या तो fully taxable होते हैं, या partially exempt होते हैं, या partially exempt और partially taxable होते हैं, deduction जैसी कहानी किसी भी allowance में नहीं है, सिर्फ एक मात्र entertainment allowance है, जिसमें deduction मिलती है, section 16 से, पहले gross salary अड़ करते हैं, फिर जाके वहाँ से entertainment allowance का deduction लेते हैं, यानी जब entertainment allowance की बात आए, तो पूरा जितना मिला, पूरा जोड दो, और अगर deduction है, तो last मुझा के under section 16 घटाओ, परते हैं इसको, entertainment allowance is first included in salary income under the head salaries and thereafter a deduction is given from total salary, deduction can be availed only in the case of a government employee, that is a central government or a state government employee, the least of the following amount is deductible, entertainment allowance is first included in salary income under the head salaries and thereafter a deduction is given from total salary, entertainment allowance को सबसे पहले क्या किया जाता है, salary income में जोड दिया जाता है, अफिर deduction दिया जाता है, deduction can be availed only in the case of a government employee, deduction सिफ government employees को ही मिलेगा, entertainment allowance का, अगर आप private company की employee हो, तो entertainment allowance fully taxable है आपके लिए, central government employee को मिल जाएगा, state government employee को मिल जाएगा, ध्यान दीजे, local authority की employee तक को नहीं मिलेगा, entertainment allowance की deduction सिफ central government और state government employee को मिलेगा, तो लोकल authority, ग्राम पंचान, municipal corporation, municipality के भी employee हो, तो वो भी local authority, government employee के लाते है, तो आपको ये entertainment allowance की deduction नहीं मिलेगी, least of the following amount is deducted, बहुत छोटा amount भी है, जो तीनों में सबसे कम है, वो deduct होगा, 5000 रुपया, 20% of basic salary, बस basic लेना है, 20% of basic salary, या फिर amount received, ये पर एनम है सब, 5000 रुपया भी, ठीकिए, छोटा amount एक नहीं confusion ना हो जाए, इसलिए हम बोल दिये, वैसे तो जो भी amount होता है, वो पर एनम ही लिखा होता है, ठीकिए, तो कि पर मंत amount में हम ये साब पर मंत ही specify करेगा, जब कुछ नहीं लोता है ना तो पर एनम ही consider करते हैं, तो 5000, 20% of basic pay or the amount received, तीनों में से जो लोर है, इदम सिंपल सी बाद, तो से रिपीट कर लेते हैं, 5000 रूपीस, 20% of basic or the amount received, whichever is lower, note 1, amount actually expended towards entertainment, out of the entertainment allowance received is not taken into consideration, amount actually expended towards entertainment, out of the entertainment allowance received is not taken into consideration, entertainment allowance आपको मिला, आपने उसमें से कितना खर्चा कर दिया, entertainment पे इस बात से फर्क नहीं परता, क्योंकि ये deduction जो है, इन तीनों में से जो lower amount है, उसी की है, तीकि आपको entertainment allowance मिला, एक लाग रुपया, आपने deduct के खर्चा कर दिया, उसमें से एक लाग बीज़ा रुपया, तो भी कोई फर्क नहीं परता, deduction तो यहीं मिलेगी, पांच ज़ा रुपया, तो पांच ज़ा रुपया से ज़्यादा एक तो पांच ज़ादा का amount है, तो यानि किसी भी हाल में पांच ज़ादा तो वहीं नहीं पाएगा, यानि किसी भी हाल में पांच ज़ादा तो यह deduction जाएगी ही नहीं, In case of non-government employee including employees of statutory corporation, local authority, entertainment allowance is not deductible, Non-government employee की case में, statutory corporation की employee की case में, local authority की employee की case में, कोई deduction नहीं है, Illustration 9, Mr. Rishi के government employee gets 2,40,000 per NMS basic pay, In addition, he received 15,000 as entertainment allowance, बहुत अच्छी बात, His actual expenditure, यह government employee है, पहले देख लिजए, तब ही deduction की बात आ रही है, नहीं तो आती ही नहीं, नहीं तो पूरा-पूरा entertainment allowance taxable हो जाता है, His actual expenditure on entertainment for official purposes, however, is 30,000, इसने इस 15,000 रुपे में से 30,000 रुपे का खर्चा कर दिया है, entertainment पे, तीकि official purpose का खर्चा है, इस बात से फर्क नहीं परता है, हमने आपको बताया था कि यह entertainment allowance का मतलब क्या होता है, यह उन employees को दिया जाता है, जिनको कहा जाता है कि आपको company के client को लेके जाना है, club में, वहाँ पर meeting करनी है, डिस्को लेके जाना है, वहाँ meeting करनी है, बार में लेके job, पहले client को पिलाओ, फिर agreement करवाओ, ठीकिए, इस तरीके के काम जब लेने होते हैं न, client से, तो हम कुछ employees को लगा देते हैं, कि इनको लेके बाहर जाओ, ठीकिए, और बाहर जब entertain होंगे यह, तब उस समय इन से business की deal करना, तो यह जो employee है, इसको जो हम पैसे देते हैं, यह सारे काम करने के लिए, club में गुमाने के लिए client को, जिसको ले जाने के लिए, hotel ले जाने के लिए, तो यह जो पैसे देते हैं, इसी को कहा जाता है, entertainment allowance, जब government company यह पैसे देती हैं, तो इसमें से deduction मिलती है, private company के employees को कोई deduction नी मिलती, जितना पैसा entertainment के लिए मिला है, वो पूरा taxable हो जाता है, कितना खर्च किया employee ने, उसमें इसे भी मतलब नहीं होता है, यह पूरा employee के आप में taxable है, his actual expenditure for entertainment for official purposes, always 30,000, 30 जा का खर्चा है, इग्नोर कर देना, इसे मतलब भी नहीं होता है, this is to be no 30,000 rupees, can he claim deduction of actual amount spent by him on entertainment, obviously not, no, वो claim नहीं कर पाएगा actual कर्चा, claim क्या कर पाएगा, 5,000 rupees, 20% of basic, 48,000 rupees, अब 15,000 rupees lower, lower होगी है, 5,000 rupees, 5,000 rupees की deduction मिल जाएगी, 10,000 rupees पे tax लेगा, ठीक है, हाँ, लेकिन जब जोडोगे उपर ना, entertainment allowance, तो 10,000 नहीं जोड़ना है, पंदर आ जा रहा है, deduction 5,000 rupees, last मिल जाकी लेना है, ठीक है, तो, दो exemption, अभी basically, दो alliances हम लोग ने पढ़ा, एक था HR और दूसरा था, entertainment allowance, ठीक है, जिसमें least of the following is exempt, हम लोग कह रहे थे, अब जो भी alliances बचे हैं, वो कैसे हैं, मैं आपको बताऊं, देकिए, alliances जो हैं, वो कितने प्रकार के हैं, पहला तो हो गया अपका HR, दूसरा हो गया आपका, entertainment allowance, इन दोनों में क्या खूबी थी, खूबी भी इनकी लिखते जाएं, इसमें था least of the following is exempt, least of the following is exempt, इसमें बेसिकली एक slaps हैं, तीन पॉइंट हैं, जो सबसे कम हैं, वो exempt हैं, entertainment में भी क्या था, यही था least of the following is exempt, तीसरा वाला क्या है, तीसरा है, alliances, alliances, list है, ठीक है, few alliances हैं, कुछ alliances हैं यहाँ पे, there's some alliances, यहाँ पे जो exemption है, वो depend करती है, expenditure पे, exemption is equal to the amount of expenditure, जितना खर्चा करोगी है, उतनी आपको exemption मिल जाएगी, चौथी category क्या है, alliances की, again few alliances हैं, कुछ alliances हैं, इस category में, यहाँ पे होता है, fixed exemption, fixed exemption मिलती है, मतलब, 5,000 रुपय का alliance मिला है, exemption गौ़र्मेंट बता रही है, fixed है, 2,000 जाब मिलेगा, 3,000 जाब मिलेगा, 4,000 मिलेगा, fixed exemption है, irrespective of expenditure, खर्चा की हो नहीं की हो, यह सबसे मतलब नहीं है, fixed exemption है, यह कहलाता है, rule 2 BB, यह rule 2 BB में, exemption दिया हुआ है, ठीक है, यह fixed exemption है, यहाँ पे, इस category के, जो चौथी category के alliances होते हैं, इसमें जो भी alliances आपको मिलते हैं, उस alliance को आपने खर्च किया, नहीं किया, जादा किया, कम किया, कोई मतलब नहीं है, गौर्मेंट ने लिमिट बना रखी इसकी, कि इतनी छूट है, balance tax symbol है, exemption decided है, गौर्मेंट के तोरा, ठीक है, कहां पे लिखा हुआ है, वो exemption का amount, rule 2 BB, रट लेना इसको, rule 2 BB में लिखा है बच्चों, एक-एक BB आगर बात कहती हैं, तो वो पत्थर की लकीर बन जाती हैं, तो दो-दो BB है, दो BB आगर कोई बात कह दें, मिल के कह दें, तो बताएए वो पत्थर की लकीर बन जाएगी की ने, वो तो लकीर बनी जाएगी, वो fixed है, अब वो बात परिवर्टित नहीं होगी, ख़्या क्या है इसके बाद भी कुछ है हाँ इसके बाद है फुली एक्ज इंट वाली ऐलाइनस तो फिर कुछ ऐलाइनसे हैं फुली एक्जेम्ट एलाइनस है और फुली टैकसिबल है तो इतनी सारी कैटेग्री हम पढ़ेंगे तो हरे और इंटर्टेन्मेंट हो चुका है अब कुछ है लॉइंसेस की लिस्ट है जिसमें खर्चे पे एक्जेंशन डिपेंड होगा पाँजार रुटे मिला तीन हजार खर्चा कर दिये तो तीन हजार खर्चा कर दिये तो तीन हजार खर्चा कर दिये तो भाई एक्जेंश can never exceed income टीक है 5.000 रुपे आपको मिला 3.000 रुपे आपने खर्च किया तो 3.000 की exemption पाच रुपे मिला 8.000 खर्च किया तो अभी पाच ही ऐजार की exemption वो income निल हो जाएगी टीक है कभी भी exemption की वज़े से income minus नहीं हो जाएगी टीक है ऐसा नहीं हो जाएगा कि exemption की वज़े से income को minus कर दिया सरकार सी पैसा लेगा लो तुम ही दे दो हम मेरा negative होगा नहीं exemption can be equal to the amount of income और it can be lower than the amount of income it cannot exceed income in any case फिर कुछ alliances ऐसे हैं जिसमें fixed exemption है rule 2BB में exemption specified है आपको मिलना है 3000 रुपया और rule 2BB में लिखा है कि 2000 exempt है तो 1000 taxable आपको मिला 3000 rule 2BB में लिखा है 4000 exempt है rule 2BB में 4000 exempt लिखा है तो पूरा exempt होगा आपका तीन जितना मिला क्योंकि 4000 तक exempt है ठीक है फिर क्या है fully exempt fully taxable fully exempt या फिर fully taxable fully exempt मतलब एक रुपया टेक्स नहीं लेना है fully taxable मतलब पूरे अमांट पे टेक्स लगएगा कोई छूट नहीं है अभी बात आपसे करनी जा रहे है बच्चों आप ये बताओ आपको क्या लगता है कितने alliances होते होंगे गेम किरते हैं चीक है आपको पता तो है नहीं अंदाज लगाते है कितने alliances होते होंगे alliances है क्या अगर हम employee को कुछ पैसे देते हैं monetary payment करते हैं benefit तुम खुद से manage कर ले ना तो उसे alliances का आजाता है कुछ alliances के नाम आपने देखी लिए है house rate alliance, entertainment alliance हम आपको और भी बता देते हैं convince alliance होता है, transport alliance होता है food alliance होता है traveling alliance होता है बड़े सारे alliances और भी है ये सब क्या होता है food alliance का मतलब food manage करने के लिए पैसा helper alliance का मतलब helper manage करने के लिए पैसा uniform alliance मतलब uniform खुद से manage कर लो इसके लिए पैसे ले लो कितने alliances होते होंगे एक अद्धाच आप अगर near by भी रहोगे ना तो मैं मालूँगा कि यहाँ आपने सही guess work लिया मैं देखना चाहता हूँ कि आप कितनी अच्छी guess work भी करते हो कितने alliances होते होंगे हम बोलें आपको लगे का कि ज़्यादा हो रहा है तो रोग देना मुझे टोटल दस alliance होते होंगे नहीं पच्चिस और ज़्यादा लग रहा है पचास पचास क्यास पास कुछ लोग agree कर रहे हैं सब पचास क्यास पास होता होगा जो लोग नहीं agree कर रहे हैं उनके लिए और आगे बढ़ रहे हैं देखें कहा आपके जाके रुकते हैं सब 100 alliance अच्छा अब मुटा मुटी सारी लोग settle हो रहे हैं दो alliances होते होंगे जो नहीं settle हो रहे हैं उनके लिए 200 alliance 500 1000 infinite is the right answer कोई limit नहीं है alliances की अरी employee को आप जो benefit देना चाहते हैं चीक है उसके लिए आप पैसे दीजिए और उसका नाम क्या होगा जो benefit देना चाहते हैं वही उसका नाम होगा जैसे मेरा एक employee आया चीक है हमने देखा कि उसके suz बड़े खराब है हमने उसको 2000 रुटे दे दिया बोला suz alliance अरी alliance के नाम कोई कानू थोड़ी ना पताएगा alliance का मतलब तक किस benefit के लिए पैसा दे रहो है ये तो unlimited हो सकता है चीक है मेरी सुन्दर सी secretary है बड़ी प्यारी सी सुन्दर सी secretary है मैंने एक दिन उसको 10,000 रुपे दिया उसे पूछा सर्क कौन सा alliance है ये क्या है हमने का secret alliance किसी को बताना नहीं है secret alliance क्या है ये भी एक नाम बन जा secret alliance बस समझने की कोसिस कीजिए अंदर में मत गुसिए सुन्दर सी secretary में समझने की कोसिस कीजिए जो समझाना चाह रहे है कि alliance का नाम कहीं decided नहीं है जो मैंने बोल दिया वो नाम है ये कहना चाहते है कोई सुन्दर सेकेटरी नहीं है मेरी बात समझ में आई सबको employee सुबह सुबह आया किसी दिन चार बज़े ही हमने सुबह बुला लिया उसको घर से नास्ता भी करके नहीं आया है खाना भी नहीं लाया है हमने उसको नास्ते के लिए पैसा दिया ब्रिक्वास्ट एलोइस खाने के लिए पैसा दे दिया लंज एलोइस कोई लिमिट थोरी ना है जिस बेनिफिट के लिए आप पैसे दे रहे है employee को वो उस एलोइस का नाम है चीक है मैंने आज एक employee को पांचा रुपे दे दिया employee ने पूचा क्यों हूँ तो हमने का आज मैं खुस हूँ happy allowance yes this can also be a name of an allowance happy allowance understood everyone आज employee का birthday था हमने पांचा रुपे उसे दे दिया उसे पूचा सर किस बात का मैंने का gift allowance अपने लिए खुदी gift खरीद लो are you getting my point सबको बात समझ में आ रही है employee के बच्चों की पाहाई के लिए पैसा दिया हमने children education allowance हमने convince के लिए पैसा दिया convince allowance so allowances can be infinite कितने भी हो सकते है तो हमें क्या पाहाँ जाएगा क्या infinite allowance पढ़ेंगे अरे नई बच्चों infinite कैसे पढ़ सकते हैं तो हम पढ़ेंगे क्या हमने अचारे पढ़ लिया ये पढ़ना था entertainment पढ़ लिया वो पढ़ना था वो allowances जिसमें एक limit तक क्या होता है खर्चे की limit तक exemption मिलती है वो पढ़ लेंगे क्योंकि ये थोड़े सही है जिसमें खर्चे पे dependent होता है आपकी exemption तो कुछ allowances होते हैं जो rule 2BB में लिके हैं जिसमें fixed exemption मिलती है ये पढ़ लेंगे कुछ allowances ऐसे होते हैं जो fully exempt होते हैं ये पढ़ लेंगे और जो बच गया वो होता है fully taxable ये नहीं पढ़ेंगे जो बच गया वो क्या होता है fully taxable fully taxable के कुछ example जरू देख लेंगे हम रो लेकिन जो भी ऐलोइंसे बच गया जो आपने नहीं सुना है class में हमसे वो सभी क्या है fully taxable अलोइंस तो को बात समझ में आ रही है सबसे जब हम आपको पढ़ाएंगे तो हम ऐसा कोई ऐलोइंस नहीं पढ़ाएंगे इंफाइनइट बन जाएगा यही इंफाइनइट है बागी सब तो लिमिटेड है और यही वाला इंफाइनइट है जो आपको देखना नहीं है क्योंकि जो बच गया वो क्या है fully taxable कोई तकलिफ तो नहीं है यहां तक आईए when exemption depends upon actual expenditure by the employee खर्चे पे जहां exemption depend करती है उन allowances को देखने जा रहे है the following allowances are exempt under section 1014 to the extent the amount is utilized for the specified purpose for which allowances received आपको allowance जिस purpose के लिए दिया गया है उस purpose के लिए आपनी जितने पैसे खर्च की है वो आपको deduct करने को मिलेगे वो exempt हो जाए आपको पैसे मिले convince के लिए पाँजार रुपे आपने convince पे 4000 रुपे खर्च किये तो 4000 की exemption खर्चा कहां पे होना चाहिए उसी purpose के लिए होना चाहिए जिस purpose के लिए allowance मिला है तो आपको उतना पैसा exempt हो जाएगा यह कहां कहां चलेगा ऐसी कहानी कहां कहां खर्चे पे डिपेंडेंट होती exemption convince allowance, daily allowance, traveling allowance transfer allowance, helper allowance, research allowance uniform allowance इतनी allowance convince daily allowance क्या daily allowance को DA कहते हैं नहीं बच्चों what is DA, dearness allowance DA is dearness allowance महिंगाई बता daily allowance का short form DA है ही नहीं उसको daily allowance ही बोलते हैं short में बोला ही नहीं जाता ठीक है कहीं आप confuse ना हो जाब बाद में अपनी DA पढ़ा कहीं आपके दिमाग में आने नहीं लग जाए कि DA is daily allowance no dearness allowance was DA daily allowance को daily allowance ही कहते हैं convince allowance, daily allowance, traveling, transfer, helper, research and uniform इन alliances को अगर आप अवेल करते हैं employee से तो जितना खर्चा करते हैं इसके purpose के लिए उसे आप deduct कर लीजे वो exempt हो जाएगा बाकी taxable है देखें यहां पर तीन वर्ड है जो basically लोग एक जैसा ही समझते हैं मैं लिख देता हूं से convince convince allowance के बाद daily allowance है फिर traveling है एक वर्ड convince क्या होता है traveling क्या होता है transfer transfer क्या होता है convince allowance क्या होता है यह किस लिए पैसा मिला है traveling allowance अगर employer दे रहा है तो वो किस लिए दे रहा है क्या मतलब है इसका transfer allowance दे रहा है तो यह इसका क्या मतलब है और एक होता है transport allowance transport allowance यहां इस वाली लिस्ट में आपको नहीं मिलेगा यहां वाली लिस्ट में नहीं दिख रहा है पता है क्यों नहीं दिख रहा है क्योंकि ये इसमें है ये रूल 2BB वाले में है जहां पर फिक्स डेड़क्श आपको एक्जंशम्शन मिलती है ये वह वहाँ वाली लिस्ट में है लेकिन चर्चा भी यह कर लेते हैं क्योंकि सब एक जैसा ही है बिसिकली लोग एक जैसे ही अलाइन समझते हैं इनमें अंतर क्या यह समझते हैं एले इन दोनों का अंतर समझ लेते हैं कन्वेंस और ट्रेवलिंग क्या है अगर employer employee को वारनसी से दिल्ली भेज रहा है तो दिल्ली आने जाने के लिए जो पैसा देगा ओफिस के काम से वारनसी से दिल्ली भेज रहा है ओफिस के काम से कोई मीटिंग है या कोई कॉन्फरेंस है वहाँ पे या कोई क्लाइंट से मीटिंग करनी है उसके लिए भेज रहा है तो employer employee को जो पैसे देता है उसे का जाता है traveling allowance 12 नसी के अंदर ही client से मिलने की जाना है ठीक है client से पैसे लेने जाना है client को invoice देने जाना है client से मिलने जाना है whatever सहर के अंदर ही अगर employee को भेजा जा रहा है employer के द्वारा और भारे के लिए पैसा दिया जा रहा है तो उसे कहा जाता है convince convince होता है within city और यह होता है from one city to another अगर हम employee को दूसरे सहर भीजते हैं तो भारे का जो पैसा देते हैं उसे कहा जाता है traveling अगर same सहर में वो घूमता है उसके लिए हम पैसे देते हैं तो उसे कहा जाता है convince अब जब एक employee का transfer होता है transfer का मतलब होता है तुम्हें अब shift कर रहे हैं तुम अभी तक बारनासी में काम करते थे company की एक office दिल्ली में भी है तुमको दिल्ली भेजा जा रहा है तुम्हें वहाँ काम कर रहा है तो जब आपको देली भेजा जाएगा तो उस समय आपको पैसा दिया जाएगा दिल्ली जाने का, खुद का, और आपको अपना ट्रक में सारा समान लाद के भी तो दिल्ली ले जाना पड़ेगा, अब दिल्ली जा रहे हो, परवान इंटली वहीं पे जॉब करोगे, तो घर में जो टीवी है, ठीक है, सोफा सेट है, डाइनिंग टेबल है, बेड है, तो यह रेफ्रीजरेटर है, वो भी तो लाद के ले जाओगे दिल्ली, तो इंप्लॉयर आपको पैसा देता है, दिल्ली खुद के जाने का, और समान को ले जाने का, समान को ले जाने का, जो पैसा दिया जाता है, उसे कहा जाता है, ट्रां तर्दिय हो आया के इड़ू से बोलते हैं सहर के ंंदर जाना है इंप्लयोाई पैसे दे रहा है कि आस थे मिनगीन सार के बाहर जाना है या मैं एलो제를 किया ग ढोला है दूसरी जग़ा पर हमों को जौब करनी है तो इंप्लयाई पैसे दे रहा है खुद गे जाने का तो traveling है और समान ले जाने का पैसा दे रहा है कि ट्रक का भाड़ा उड़ा दे देना इससे तो वो क्या ग़रेगा transfer alliance transport alliance अब क्या चीज़ है transport alliance बताने के लिए आप से ही पहले एक बार तूछनी होगी कितने बच्चे ऐसे हैं जो स्कूल बस से जाते थे स्कूल बस से कितने बच्चे स्कूल बस से जाते थे स्कूल अच्छा एक बात बताओ जो fee receipt होती थी उसमें लिखा होता था पिर tuition fee ठीक है यह तो स्कूल के tuition fee हो गई उसके अलावा फिर आप bus से जाते थे तो एक पैसा और जोड़ा जाता था उसको क्या लिखा रहता था फी रिसे देखे थी कभी आप ने क्या लिखा होता था उस पे उस पे लिखा होता था ट्रांसपोर्ट फी हो सकता है बस पी भी लिखा होता हो transport fee आप देखेंगे लिखा होता था transport का मतलब क्या होता है आपको बताएं अगर एकी route पे regularly आपको travel कराये जाता है एकी route पे regularly travel कराये जाता है तो उसे कहा जाता है transport ठीक है same route होना चीए तो उसे कहा जाता है transport अभी बात बताईए स्कूल में जो बस का पैसा लिया जाता था वो ट्रांसपोर्ट फीक्यों का जाता था क्योंकि सेम रूट के आपको रोज ले जाता था बस वाला ठीक है आज सिग्रा से उठाता था ठीक है स्कूल कहा है सिग्रा से उठाता था इसकूल लवरा भी रह तो सिग्रा से उठाता था लवरा भी ले जाता था वापस लवरा भी से सिग्रा लाता था कि ऐसा भी होता था कभी आप उसको बस वाले को कहते थे एक काम करो मुझे तो महमूर गंजी छोड़ दो अगले दिन कहते थे काम पर मुझे लंका छोड़ दो बचा हर दिन कहीं न कहीं मस्ती करता है पता नहीं स्कूल के बाद क्या करता है फिर घर जाता है नहीं ऐसा नहीं होता है बस वाला जहां छोड़ता है वहीं अगले दिन फिर उठाता है फिर वहीं छोड़ता है same root पे आपको हर दिन ट्रेवल कराता है बस same root से चलती है हर दिन same root पे आपको ट्रेवल कराती है इसलिए इस पैसे को सिस्टम को का जाता है transport और इसके लिए जो फिश ली जाती है वो ट्रांसपोर्ट होगा इम्प्लॉउई को ट्रांसपर्ट एलाइस इम्प्लॉई को ट्रांसपोर्ट होग से गर यह तो हर दिन होता होगा अगर घर से ऑफिस ऑफिस से घर इसके लिए पैसा इंप्लॉयर ने दिया तो इसे कहा जाता है ट्रांसपोर्ट एलाइंस ठीक है अब समझे आप एंगे सर तो घर से ऑफिस ऑफिस से घर तो सेम सिटी के अंदर है तो गन्विञ्स ऑफिस ऑफिस की नहीं है ध्यान दीजें गन्विञ्स होता है जब आपको पैसे दीए जाते आफिस के काम से सेहर के अंदर जाने के लिए अच्छे एक बात बताओ आप इंप्लॉय घर से आफिस आता है ओफिस से घर जाता है क्या ये ओफिस का काम है कि परसनल काम है उसका थेले तो ये बताओं को हमसे कम इसकी तो जानकारी होनी चीए कि घर से ओफिस जाना और ओफिस से घर जाना ये ओफिशियल वर्क है कि नहीं है परसनल है यह ओफिशिल वर्क नहीं है घर से ओफिस ओफिस से घर ओफिशिल वर्क नहीं होता है ओफिशिल वर्क होता है अगर इंप्लॉई को नौ बजे पहुचना है और साम को छे बजे ओफिस से निकल जाना है कैसे दे सकता है employee, employer तो चाहे जो दे देना, हमने तो कहा ना कि employer जो चाहे जो दे सकता है employee को, अगर वो सचमुच इसके लिए भी पैसे दे रहा है, office आने का, office से घर जाने का, तो ये कहलाएगा transport alliance, अब वो 9 से 6 के बीच में office में है, इस दौरान मैंने उसे कहीं काम से भेजा, तो हमने उसे वहां तक पहुचने का भाड़ा दिया, ये क्या कहलता है? convince alliance ठीक है? convince alliance दिया जाना, official काम के लिए सहर में घूमने का, official काम के लिए सहर में घूमने का, और transport alliance official काम के लिए नहीं दिया जा रहा है, transport alliance तो घर से office, office से घर, जो basically एक personal काम है, किसका employee का, उसके लि और ट्रेवलिंग है जब SARS候Accanda कर रहा हूँ कि मैं एक साए से दूसरे साए बेच रहा हूँ तो ट्रेविंग एलॉइस देता हूँ पर अगर ट्रानस्फर रहा हूँ उसको ट्रानस्फर ही किया जा रहा है तो समान ले जाने के लिए ट्रक वगरे से जो समान जाता है उसके भाड़े के लिए जो पैसा दे रहा हूँ वह है ट्रांसफर एलोइंस ठीक है अब आपको यह सब पढ़ना तो ही नहीं नेचर ऑफ अलोइंस क्योंकि यह तो मैं समझाते जा रहा हूँ आपको यह पढ़ने की अविशक्ता नहीं है कंवेंस अलोइंस क्या होता है ओफिशियल परपस के लिए ठीक है विदिन सिटी जो इंपलोई जाता है उसका पैसा मिलता है वो कंवेंस अलोइंस है और जितना पैसा वो खर्च कर देगा वो एक्जेंट बैलेंस टैक्सपल ठीक हर केस में यह जितना खर्च उतना एक्जेंट बैलेंस टैक्सपल डेली अलोइंस daily allowance क्या होता है अगर मैं अपनी employee को वारण नसी से दिल्ली भेशता हूँ तो मैं उसे भारे के रूप में क्या दे देता हूँ traveling allowance लेकिन एक बात बता है कोई भी इंसान जब अपने घर से दूर होता है तो क्या उसका खर्चा थोड़ा जादा होता है जब मैं घर में होता हूँ तो बीबी चाय बनाके दे देती है बहुत सस्ती पढ़ती होगी लेकिन जब बाहर निकलते हैं तो मार्केट से चाय खरीत के पीनी पढ़ती है तो सब 20 रुपے लग जाती है तो महंगी पढ़ती है जब हम घर में रहते हैं तो बीबी वॉसिंग मशीन में कपड़े डाल देती है ये फोकट में डूल जाते है लेकिन जब बाहर जाते हैं तो ड्राइ क्लीन में देते हैं अपनी साट्रो पैंट को अब पचास रुपे लग जाते है इसका मतलब ये है कि जब भी इंसान अपनी घर से दूर होता है तो कुछ ऐसे खर्चे होते है जो वो इंकर करता है चैक है साथ वो घर पे होता तो वो इंकर ना हो रहे होते है तो इन खर्चों को मीट आउट करनी के लिए एंप्लॉयर आपको कुछ पैसा देता है daily basis पे या पांच दिन के लिए बहाँ जा रहे तो मैं पांच दिन के लिए आपको extra पैसे दूँगा 200 रुपए पर डे तो ये कहलाता है daily alliance या 500 रुपए पर डे ये कहलाता है daily alliance क्या होता है जब भी employee अपने normal workplace से दूर जाएगा तो employer उसे कुछ पैसे देगा पर डेगा extra पैसे ताकि वो अपने खर्चे उठा सके किस तरीके के कपड़े की दूलाई के चाए के नास्ते के इस सब के खर्चे उठा सके जो normally हम घर में रहते हैं तो नहीं लगते हैं या बहुत कम लगते हैं ठीक है यह तभी होगा जब आपके normal place of duty से आपको कहीं दूर बेजा जा रहा है आप दिल्ली में जॉप करते हो आपको बेजा जा रहा है मुंबाइक पांस दिन के लिए तो पांस दिन का आपको क्या मिलेगा daily allowance ट्रेवलिंग तो मिलेगा ट्रेवलिंग तो भाड़ा हो गया जाने आने का और daily allowance हो गया कि वहां के खर्चे उठाने का तो convince समझ लिया हमने daily allowance समझ लिया daily allowance में हमको मिला मालीजे 500 रुपया पांस रुपया मिला मैं बाहर गया हुआ था दिली से मुंबई गया हुआ था मुझे employer ने 500 रुपया दिया कि चाहे पानी इससे कर लेना तुम मेरा खर्चा आया 300 रुपया तो 300 रुपया exempt हो जाएगा और 200 रुपया टेक्सिबल हो जाएगा 200 रुपया मुझे टेक्स देना होगा क्योंकि employer 500 रुपया दिया है employer को 500 रुपया में से 200 रुपया लोटाने है उस case की बात नहीं हो रही है तो लोटा दिया सब तो 300 मिला ना सब तो 300 रुपया exempt हो जाएगा 300 खर्चा 300 मिला employer ने 500 रुपया दिया और employer तुम से हिसाब नहीं ले रहा है कि तुम चाय कितने की पी रहे हो और फिर उसके बाद कितने रुपया का डाइटिंग करा रहे हो 500 रुपया दे रही है कि इससे कर लिना आपना manage ठीक है तो ऐसे कि इसमें हमने तो 300 में manage कर लिया तो 500 में से 300 exempt हो जाएगा और 200 रुपया क्या हो जाएगा taxable हो जाएगा ठीक है traveling allowance traveling allowance उतले एक साथ से दूसरे साथ जाने के लिए fair जो दिया जा रहा है ठीक है मुझे fair दिया गया वारन रसी से दिली जाने का पाच जा रुपया और जो मेरा fair लगा basically वो कितना था माली जे 4000 रुपया तो 1000 रुपया taxable हो जाएगा transfer allowance ट्रक से समाल ले जाने के लिए पैसा मिल रहा है employee ने दिया था 20 जार रुपया ट्रक वाले ने लिया सिर्फ 17 जार रुपया तीन जार रुपया में दियी income तीन जार रुपया taxable income हो जाएगी सत्रा जार exempt हो जाएगा helper allowance दो चीजे होती हैं और लोग एक ही समझते हैं इसलिए पहले आपको बता दें helper और servant दुनों में अंतर समझते हैं helper किसे कहते हैं servant किसे कहते हैं helper and servant वैसे तो लोग एक ही word मानते है helper हो गया servant हो गया तुनों में अंतर है थ्वास अंतर है minute सा helper वो होता है जो official work कराता है मतलब मेरी office में कोई काम करेगा मेरी office में कोई help करेगा तूसे हम helper कहेंगे घर में कोई मेरी बीबी के साथ सबजी बनवाने में मदद करेगा तो उसे हम सर्वेंट करेंगे बास समझ में आ गया helper is for official work और सर्वेंट जो होता है वो domestic work के लिए होता है अब आपको समझाते हैं क्या होता है बहुत सारी बड़ी कंपनियों में ऐसा होता है मेरा friend भी एक company में है वो reliance finance में है चेके हैं और reliance finance में उसमें करना क्या होता है उसको बताए हम आपको उसको उसके पास जितनी भी loan के लिए file है आती है कि मुझे loan चाहिए तो वो चेक करता है कि whether the person is worth it or not किसी ने file लगाई कि मुझे 2 करोर उपे का loan चाहिए तो वो देखता है कि क्या ये आदमी 2 करोर उपे का loan लेने लायक है की नहीं उसका यही काम है company वो अगर sign कर देता है तो company loan दे देती है ठीक है उसका यही काम है basically वो चेक करता है profile चेक करता है कैसे करना होता है देखे बहुत सारी चीज़ देखनी होती है एक इसान आया कि मुझे 2 करोर उपे का loan चाहिए तो बहुत काम करना पड़ेगा पहले उसकी जग़े पर जाना पड़ेगा देखना होगा उसका business कैसा है business में earning कैसी है ठीक है फिर वो जो return वगर देखे जब हम loan के लिए कोई apply करता है तो अपनी return वगर हम उसे submit कराते है तो return वगर income tax रिटरन भी चेक कराई जाती है कि यह सही है कि नहीं है ऐसा तो नहीं कि जो income tax में return फाइल कर रहा है वो उसमें लिख रहा है कि मिरी income दो लाक रुप्या है अब पांस लाक रुप्या है और loan लेने के लिए हमें जो return की copy दे रहा है उसमें पचास लाक रुप्या है मतलब जो return हमें देखा रहा है वो जमा नहीं किया है वो गलत return है ऐसा भी तो हो सकता है तो हमें ये सारी चीज़ें चेक करनी होती है तो इसके लिए बार बार आफिस से बाहर भी जाना पड़ेगा और अब आप बताईए क्या सीए दोर दोर के जा जाके हर जगा त्राइल को site visit करेगा उसकी file collect करेगा पेपर उससे लेगा income tax department जाएगा वहां से verify कराएगा कि return सही है कि नहीं है नहीं ये थोड़ी नए expect किया जा रहा है चार्टर एकाउंटेंट से कि वो ये सारी चीज़े करे तो company क्या करती है मैं आपको बताऊँ मैं अपने friend की प्राक्टिकल बात बता रहा हूँ उस friend को यो जो मेरा friend है उसको salary मिलती है तर एक दो लाक रुपे महीने की उसको salary है दो लाक रुपे पर महीन और उसको company क्या करती है 30,000 रुपे महीना अलग से देती है करती है यह हेलपर एलोइंस और company ने बोल रखा है कि तुम एक काम करो दो helper अपने अंडर रख लो अपना salary दे दिया करो इसी 30,000 रुपे में तुमको अलग से दे रहे हैं तुम दो helper रख लो यह लोग को fill work कराए करो यह लोग fill में दोड़े हैं जाएं client के file लाएं client से बात करें client का evaluation मतलब field work जितना भी है यह इन से कराए करो इनको भेजो income tax department verify कराने के लिए field work client paper नहीं दे रहा है paper लेने के लिए ठीक है सारे field work इन से कराओ यह जो company 30,000 रुपे दे रही है क्या यह खर्च करना मेरे friend के लिए जरूरी है जरूरी नहीं है वो हो सकता है एक ही helper रख ले 15,000 रुपे का यह 10,000 रुपे का एक ही helper रख ले अभीजा बचा लिया ऐसा भी हो सकता है वो 30,000 रुपे पूरा बचा ले खुदी बाइक लेके निकल जाता है जहां जाना होता है निकल जाता है हर जगा field work सारा यही कर रहा है यह company को काम चाहिए company ने का इतना काम चाहिए हमको हम चाहते हैं कि तुम बैठ के काम करो दो लाक रुपे तुम अपनी तनका रखो 30,000 रुपे और ले लो 15,000 रुपे के दो लड़के लगा तो field work कराओ उनसे फुदा जहां भी भेजना हो पेपर कलेक करने डिपाट्मेंट वगरा सब इनको भेजो ऐसा भी possible है कि मेरा फ्रेंड 20,000 रुपे के दो employee रख ले या 20,000 रुपे के तीन employee रख लिया है company तो 30 जा दे रही है वो 60 जा का खर्चा कर दे रहा है अपनी जेब से भी कुछ लगा दे रहा है possible है को सकता है इसको ज़्यादा काम करेगा ये तो इसको ज़्यादा इंसेंटिव अगरा company से मिलता है तो ये कुछ employee के पैसे अपनी जेब से भी लगा दे रहा है काम ज़्यादा हो ताकि company को दिखाई थे कि इस employee से ज़्यादा आउप उपटा रहा है पॉसिबल है ये भी पॉसिबल है ठीक है अब हम लोग बात कर लेते हैं exemption की अगर helper allowance के नाम पे 30,000 रुपया मिला है employee ने खर्च किया से 10,000 रुपया तो 20,000 रुपया taxable हो जाएगा 10,000 रुपया exempt है अब employee को मिला 30,000 रुपया लेकिन income में जोड़ा नहीं जाएगा tax नहीं रगेगा माइनस नहीं हो जाएगा helper allowance समझ में आ गया official work के लिए company क्यों ने इन लोग को रख ले रही है company नहीं रखना चाथा company अगर अपने payroll पे रखेगी तो company को बड़ी आफ़त होगी company को इसका gratitude जमा करना पड़ेगा इसका pension जमा करना पड़ेगा company कहती है हम क्यों टेंचन ले ये दोर helper जो इसने रखा है ना मेरे friend ने रखा है ये company के employee नहीं है ये मेरे friend के employee हो गए और मेरा friend किसका employee है? Reliance company का मैं समझ मैं आरी Reliance company इन दोर लोगों को अपने अंडर में और वो खुदी salary दे देगा समझ में आरी बात Research and academic allowance Research कोई academic भी का जाता है Research allowance के लो या academic allowance के लो It's one and the same thing क्या मतलब इसका? Company अगर आपको research करने के लिए पैसा देती है तो उसे का जाता है Research allowance या फिर academic allowance जैसे company mobile बनाती है और मैं company का employee हूँ और मैं mobile पे कुछ research कर रहा हूँ Company को पता भी नहीं है ये बात मैं mobile पे कुछ research कर रहा हूँ एक दिन company के director मेरे घर आते है और मैं कहता हूँ अच्छा बैठे पैठाता हूँ उनको और जब तक मैं चाय लेने जाता हूँ उनके लिए तक तक वो जो मेरी study paper अगरा था मेरे table पे आते हैं देख लेते हैं कि अधि मैं mobile पे कुछ research कर रहा हूँ तो मुस्से पूछते हैं कि क्या तुम कुछ mobile पे research कर रहा हूँ मैंने बताया कि हाँ हाँ मैं ऐसा research कर रहा हूँ इस तरीके का mobile बनाने की पूरी planning चल रही है मेरी तो कहते हैं अपनी research को continue रखो ठीक है और अब अगले महिने से research का पैसा मैं दिया करूँगा research में खर्चे अपनी जेब से मत उठाओ मैं research को finance करता हूँ तुम research करो जितना पैसा लगेगा इस research में मैं दूँगा तो अगले महिने से employee ने एक लाख रुपए महिना देना सुरू कर दिया उस पे research करने के लिए मेरा खर्चा आया 80,000 रुपए का तो 80,000 रुपए exempt हो जाएगा 20,000 रुपए taxable income हो जाएगी तो research के लिए अगर पैसा मिलता है academic alliances मिलते हैं तो जतना पैसा आप खर्च करते हैं वो exempt है, balance taxable है uniform allowance uniform allowance uniform ka मतलब क्या हुता है schoolud के ڈरंस को uniform कह जाता है मालू में न? क्यों? क्योंकि uniform का मतलब होता है uniformity uniform का मतलब ही होता है एक जैसा एक जैसा अगर कोई चीवचे होज़ होता है तो उसी को बोला जाता है uniform school के address को uniform क्यों बोला जाता है मालू में क्योंकि सारी लोग एक जैसा पैने हुए है and therefore it is uniform uniform is basically a word called uniformity, uniformity क्या होता है एक जैसा uniform allowance का मतलब है कि आपको uniform खरीदने के लिए पैसे दिये जा रहे है, अब uniform कहा होता है company में चाहिए, तो uniform किसके लिए होता है मालू मैं, प्यून का uniform होता है guards के लिए uniform होता है बाकि जो senior employees होते हैं उनके लिए भी uniform होता है, क्या कि आपको सफेज सार्ट काला पैंटी पैंट कहाना है, नहीं यह नहीं देखने को मिलता है नॉर्मली जो हमें देखने को मिलता है वो यह देखता है कि प्यून कैडर पे, यह फिर guard कैडर पे इन सब पी uniform होता है, ताकि पहचान में आए कि they are guards, right तो उनको uniform बनाने के लिए company क्या करती है, पैसे देती है तो इससे का जाता है uniform allowance, तो मैंने क्या किया 2000 रुपए guard को दिये कि इससे अपना uniform बन वालो, guard भी uniform कितने में बन वाली है, 1500 रुपए तो 500 रुपए taxable अब 500 रुपए exit ठीकिये बत, लेकिन बहुत सारी company आए, senior level पे भी employees को uniform में आने को कहती है मैं आपको बताता हूँ, मेरा एक friend है, वो Tata रही है one of my friend is in Tata ठीकिये और वो बताता है कि मेरे यहां भी uniform है और uniform क्या है, white shirt पहन नहीं होती है उनको, और उनके यहां pocket पे stripe लगी होती है वहां पे company का नाम लिखा होता है Tata लिखा होता है He is on senior level, he is also chartered accountant सभी को पहनना होता है मतलब white shirt है और shirt पे stripe रहेगी उस पे Tata लिखा रहता है और यह company बेचती भी है shirt भी कहां मिलता है, company में ही मिलता है company में counter है, shirt का, वहां से जाके खरीदना है और मजबूरी है, खरीदना पड़ीगा तो आपको बता है, वो लोग क्या करते है allowance देना तो दूर चाटा company में allowance नहीं देते कि shirt खरीदने का पैसा बलकि वो तो क्या करते है, वो लटे है salary में से काट लेते है पैसा जैसे वो कहता है कि मेरी salary माली जी एक लाख रुपया है तो कहता है कि company क्या करते है पांसुर रुपया काट लेती है हर महिने कहता है एक shirt खरीद लेना, shirt का voucher पकड़ा देती है कि नीचे जाके counter से shirt ले लोगे तो uniform तो वहाँ पे भी है लेकिन alliances नहीं है तो यूनिफॉर्म तो वहाँ पे भी है लेकिन बोले कि आपको एक jeans और t-shirt खरीद ली है एनी jeans और t-shirt that you like you can purchase it from the market is it uniform allowance, no यह uniform allowance तो ही नहुआ कोई भी jeans और t-shirt खरीज सकते है तो uniform का हुआ uniform का मतलब होता है जब मेरी company में एक dress code होता है और आपको उस dress code का कपड़ा लेने के लिए यह पैसे लिए जाते है मेरी company का dress code ही क्या है white t-shirt and black jeans white t-shirt and black jeans यह मेरी company का dress code है टीक है white t-shirt black jeans is the dress code of my company अब हम employees को पैसे देते हैं कि तुम्हे white t-shirt करीद नहीं है black jeans करीद नहीं है अब यह uniform allowance है जितने रुपे का करीदेंगे वो deduct कर लेंगे वो exempt हो जाएगा balance taxable समझे आ रही है बात सबको तो uniform allowance तभी कहा जाएगा जब uniform dress code company में चलता है जब कोई dress code चलता ही नहीं है तो कुछ भी पैसा दे तो uniform allowance नहीं है वो uniform allowance तभी कहलाएगा जब dress code चलता है और अगर dress code चलता है तो जितना पैसा मैंने खर्च किया uniform खरीज देंवे वो exempt balance taxable चीक है आईए आपको illustration पर ले जाते हैं बहुत simple होता है जितना खर्च उतना exempt balance taxable convince allowance मिला 25,000 रुपे का 23,000 खर्च तो 2000 taxable traveling allowance मिला 15,000 रुपे का 18,000 रुपे का ज़्यादा ही खर्च हो गया तो भाई कुछ भी chargeable to tax नहीं होगा ठीक है exempt कितना होगा 15,000 में से 15,000 ही exempt होगा ज़्यादा exempt नहीं हो सकता ज़्यादा खर्चा कर भी दिये transfer allowance 20,000 रुपे का 18,000 खर्च तो 2000 रुपे क्या हो जाएगा आपका taxable very simple thing जतना खर्च की हो उतना exempt balance taxable ठीक है तो आज हम रुपने एक variety देख ली alliances की ठीक है where the alliances is exempt depending upon the amount of expenditure और दो तो एकदम अलग तरीके के alliances थे है एचारे और entertainment alliance जो हाँ पर least of the following is exempt तो वो हमने देखा तो आपको एक बार वापस से ले जाएं कि हमने क्या क्या आपको बताया था देखे है एचारे यह हम रुपने कर लिया complete entertainment कर लिया alliances जो की dependent upon expenditure है वो कर लिया अब हम रुप fixed exemption वाला rule 2BB ठीक है fully exempt यह सब कुछ next class में करेंगे ठीक है so we'll stop over here we have already started with alliances and in that alliances you have already seen with house rent alliance entertainment alliance in house rent alliance and entertainment alliance least of the following was exempt actually there was in three criteria and you had to identify which is the lowest out of those three and that was exempt after that आपनित list of alliances देखे जहां पर जो exemption है that is dependent upon expenditure आप जितना खर्चा करेंगे उतना exempt हो जाएगा balance taxable हो जाएगा खर्च कहां पर करना है exactly उसी purpose के लिए जिस purpose के लिए आपको वो alliances दिये गए कितनी बात हो चुकी थी उसके बात जो आप हमें करना है वो क्या है कि यह देखेंगे हम रूप उसके बाद हम रूप क्या देखेंगे जो alliances fully exempt है या फिर fully taxable है in fact जो fully taxable है उसकी तो endless list है वो infinite है तो हम रूप fully taxable के कुछ examples देखेंगे basically और ऐसा समझ लीजे कि पूरे alliances में जिसको भी आपने देखा नहीं सुना नहीं वो सभी alliances क्या है fully taxable है तो अब हम रूप टू बी वाले alliances देखने जा रहे है आईए देखेंगे when exemption does not depend upon expenditure जब exemption खर्चे पे dependent नहीं है क्यों नहीं dependent ही क्योंकि यहाँ पे आपको fixed exemption मिलेगी और वो exemption rule टू बी वी में specified है लेकिन ध्यान दीजिएगा कभी भी exemption income से ज़्यादा नहीं हो सकती कहने का मतलब अगर आपको 500 रुपए का एक particular allowance मिलता है और rule 2 बी वी में specified है कि exemption 600 रुपीज है तो क्या आपको 600 की exemption मिल जाएगी बिलकुल नहीं exemption तो 500 की होगी तो क्योंकि exemption के never exceed your income राइट आई ये पाना सुरू करते हैं बुप सबसे पहला allowance tribal area object scheduled area allowance tribal area object scheduled area allowance ये क्या है tribal area allowance का मतलब है कि अगर आपको company tribal area में भेज़ती है तो आपको कुछ additional पैसे देती है ठीक है क्यों देती है जैसे मान लीजिए आप मुंबई में काम कर रहे हो और company आपसे कहती है कि मैं आपको एक ऐसे area में भेज़नी हूँ काम करने जहां पे हू लाला ऐसे लोग है tribal area है चीक है तो आप काम करना पसंद करेंगे वहाँ जाके बिलकुल नहीं तो निश्यत है कुछ ना कुछ तो लालच होना चाहिए कुछ एक्स्ट्रा एड्वांटेज होना चाहिए तो company हो सकता है आपको tribal area allowance बे करें company कहेगी कि देखें अभी आपकी salary है 50,000 पर मंत आप tribal area में जाएए वो 50,000 पर मंत तो देंगे साथ में आपको पांच यह रुपय में आप tribal area allowance देंगे तो exemption इसमें से क्या है let us see exemption is रुपी 200 पर मंत the exemption is very low it is only 200 पर मंत in fact लेकिन आपको अगर employer पैसे देगा तो वो 200 रुपय में कौन tribal area जाना पसंद करेगा 200 रुपय महीने की extra payment के लिए in fact आपको बता दें कि क्यों यह इतना कम दिख रहा है income tax जो कानून हम लोग पर रहे हैं यह बहुत पुराना कानून है it was it is of the year 1961 तो बहुत सारी चीज़े तो gradually change होती गई लेकिन बहुत सारी चीज़े बहुत लंबे समय से continue कर रही है कि जो 200 रुपय का tribal area allowance ही आप ऐसे समझ दीजे कि 15-20 सालों में बदला ही नहीं है यानि 15-20 सालों से लगाता 200 रुपय की exemption चल रही है तो आप भी समझ सकते हैं कि 15-20 साल पहले कि अगर बात करें तो 200 रुपय की value थी 200 रुपय मेंने अगर कुछ मिल रहा है तो उसकी value थी आज 200 रुपय मेंने की कोई value नहीं है तो इसलिए भी ऐसा है कि आपको जो limit यहां पर दिखाई देगी exemption की वो लगेगा कि बहुत कम है वो कम इसलिए है क्योंकि यह बहुत सालों से बदला ही नहीं गया है जो government को बदलना चाहिए था समय की इसाब से ठीक है Rule 2 BB में जितने भी exemption दिये गए हैं वो सभी exemption पर month हैं सबसे खास बात यह तो आपको याद रहेगा Rule 2 BB में सारे के सारे amount जो भी specified हैं exemption के वो पर month के ही specified है तो tribal area allowance के respect में exemption कितनी है 200 रुपय महिना next allowance for transport employees this is not transport allowance बच्चों ध्यान से समझेगा this is allowance for transport employees जो लोग transport system में काम कर रहे हैं जो लोग buses में काम कर रहे हैं जो लोग train में काम कर रहे हैं उनको एक allowance दिया जाता है जिसका नाम है running allowance तो इसको हम ऐसे भी बोलते है allowance for transport employees इसको transport allowance नहीं बोलते हैं इसको बोलते है allowance for transport employees और या पर बोलते है running allowance जो लोग हमीशा train में हैं चीक है और जो लोग buses में काम कर रहे हैं तो वो हमीशा घर से दूर है और हमने आपको लास क्लास में बताया था कि अगर एक इंप्लॉई गर से दूर होता है तो इंप्लॉईर उसे डेली अलरंस के नाम से कुछ पैसे देता है किस देंस आप गर से दूर हो तो आपके जो एडिशनल खर्चें बढ़ जाते हैं उसके लिए ये अमाउंट है ताकि आप वो खाने का चाय का इन सबता खर्चा निकाल सको जो लोग ट्रांस्पोर्ट सिस्टम में होते हैं वो लोग घर से दूर ही तो हैं तो उनको क्या मिलता है, extra पैसे जो मिलते हैं वो in the name of running allowance मिलते हैं running allowance is almost equivalent to daily allowance जो लोग ट्रांस्पोर्ट सिस्टम में काम करते हों उनको daily allowance अगर मिलता है तो उसी का नाम है running allowance अब बाकी employees को अगर मिलता है तो उसे क्या का जाता है daily allowance समझ में आर यह बास अब को It is an allowance granted to an employee working in any transport system to meet his personal expenditure during his duty performed in the course of running of such transport provided that such employee is not in receipt of daily allowance सी ती सी बात है is running allowance तभी मिलता है if you are not in receipt of daily allowance अगर आपको daily allowance मिल रहा है तो running allowance नहीं मिल रहा होगा क्योंकि daily allowance और running allowance is one and the same thing basically बस system यह है कि transport system में हम लो क्या उसको बोलते है running allowance बोलते है instead of daily allowance exemption कितना मिलेगा the amount of exemption is 70% of such allowance or 10,000 per month whichever is lower 70% of such allowance or 10,000 per month whichever is lower आईए example समझ लेते हैं आपको running allowance मिल रहा है माल लीजे 20,000 ठीक हैं आपको running allowance कितना मिला है 20,000 per month तो exemption कितना होगा जहां दीजेगा यह सारे रूल टू बीबी वाले पर month वाली ही exemption बताते हैं exemption will be 70% of such allowance 70% कितना हो जाएगा 14,000 रुपटा 10,000 per month whichever is lower यहनी exempt हो जाएगा 10,000 per month exempt अगर 10,000 per month होगा तो taxable कितना हो जाएगा taxable भी हो जाएगा वाई 10,000 per month 20,000 रुपए यह है exempt अगर 10,000 रुपए महिना होगा तो taxable भी कितना हो जाएगा balance 10,000 रुपए महिना ठीक है यह बात children education allowance this allowance is given for children's education और children की education के लिए employer पैसे देता है तो उसे कहा जाता है children education allowance and how much is exempt out of it exemption is 100 per month per child up to a maximum of 2 children this is 100 per month per child 100 per month per child up to a maximum of 2 children लेकिन दो बच्चों से ज़्यादा की exemption नहीं मिलेगी एक बात बताएगे employer के 5 बच्चे है तो क्या ऐसा possible है कि employer पाँचों बच्चों की पढ़ाई के लिए पैसे देता है employee को employee की पाँच बच्चे है employer पाँचों बच्चों की पढ़ाई के लिए पैसा देता है is it possible obviously it is possible employer तो कुछ भी देना किसी कानून में ये तो ही न लिखा है employer को कितना पैसा देना है या क्या नहीं दे सकता है income fix कहता है कि पाँच बच्चों की रिस्पेक्ट में जो पैसा मिलेगा उसमें से exemption हम दो ही बच्चों की रिस्पेक्ट में देंगे और भी कितनी देंगे सौर रुपे महिना की हिसाब से देंगे जादा जादा दो बच्चों के लिए आई इसका मतलब समझते है इसके एक्जामपल जरूर लिखिएगा Children Education Alliance हम दो चार पाँच एक्जामपल हो सकता है करें इसके लिए Depending upon की आप कितनी जल्दी इस बात को पकड़ते है Children Education Alliance Suppose Employer के तीन बच्चे है जिनका नाम है चिन्टू मिठ्टू और बंटू तेके चिन्टू मिठ्टू बट्टू और इसके लिए Employer क्या पैसे देता है वो भी आपको बता देता हूँ Employer चिन्टू के लिए देता है 120 रुपे महीने 12 महीने तक का मिठ्टू के लिए Employer ने दिया 100 रुपे महीने 12 महीने का और बंटू के लिए दिया का 90 रुपे महीने के साब से 12 महीने का का अपने बच्चों को पढ़ाओ चिन्टू को मिठ्टू को बंटू को सब को पढ़ाओ ठीक है ये कितना हो गया 1440 रुपे, 1220 रुपे, 1080 रुपे तो इंप्लाइट ने इतने पैसे दिये, जड़ लीजे तो देखे कितने पैसे इंप्लाइट ने दे दिये 1440 प्लस 1220 प्लस 1080 ये हो गया साल वर का पैसा 3740 रुपया अब ये कैसे निकाला जाता है उसका मैं तरीका रेट पैन से बता रहा हूं ये लिखना नहीं होगा ये बस सोचना है वापस से जो चीज लिखनी होगी वो मैं ग्रीन पैन से करने लग जाओंगा लेकि अगर चिंटू के रिस्पेक्ट में मुझे एक्जिम्शन लेनी हो तो मुझे कितनी मिल सकती है 100 रुपय मैंने से ज्यादा की एक्जिम्शन नहीं मिलती यानि इसके रिस्पेक्ट में अगर मैं चाहूँ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ एक सिकिन बच्टू ओ एक गरवड है यहाँ पर हाँ देख लिया यह बारा सो रुपया है एक सो चौदा सो चालिस यह बारा सो रुपया एक हजार असी अब टोटल फिर से कर दीजिए बच्चों 3720 उपया चीक है 3720 उपया अब एक सिम्ट कितना होगा अगर मैं चिंटू के रिस्पेक्ट में एक सिम्टिन लेना चाहूँ तो एक सिम्टिन कितना मिलेगा मुझे चिंटू के रिस्पेक्ट में बारा सो रुपयी मिलेगा बारा सो से जादा नहीं मिल सकता चीक है क्योंकि हंड़ेट पर मंती मिलेगा अगर मिट्टू के रिस्पेक्ट में एक सिम्टिन लेना चाहूँ तो कितना मिलेगा बारा सो रुपये नहीं मिल पाएगा क्योंकि एक तो आपको समझ में आया की नहीं आया है तो आप ये देखेगा अगर एक से अधिक बच्चों के रिस्पेक्ट में आपको समझ में आया की नहीं आया है तो आप सभी चिल्ड्रिंग के रिस्पेक्ट में क्या एक्जिम्शन मिल सकती है ये कैलकुलेट कर दीजीए ठीक है और फिर दो जो हाईएस्ट एक्जिम्शन है वो आप क्लेम कर दीजीए ठीक है ये बात आई ये देखते हैं कौन सा बच्चे अगी सेकंड एक्जम्पल मेर बच्चे ए बी सी इंप्लाइट क्या पैसे दे रहा है एक के लिए उसने एक सो दस रुपे महिने दिए एक ग्यारा महिनों के लिए बी के लिए उसने सो रुपे दिए बारा महिनों के लिए चिक है और सी के लिए उसने दिए एक सो बीस रुपे नौ महिनों के लिए तो उसने payment क्या की वो आपके सामने है आपको बताना है कि exemption कितना होगा अब नौ महीने और ग्यारा महीने क्यों दिये क्योंकि साल बर में ग्यारा महीने ही fall की है जब वो A पढ़ने गया था ठीक है ऐसे समझ लीजे कि A बच्चे के respect में मान लीजे में से पैसा देना सुरू कि इंप्लॉयर ने था ठीक है तो मैं से लेके माज तक कितना हुआ है ग्यारा महीने ही चिक है सी के respect में पैसा देना सुरू किया होगा मालीचे अप्रिल माई जून तीन महीना निकाल दीए जुलाई से देना सुरू किया सी के लिए तो नौ महीने कही दिया इंप्लॉयर ने जैसे ऐसा हो सकता है कि बी के लिए वो एप्रिल महीने से ही देना सुरू कर दिया था तो एप्रिल तुमाच बारा महीने का पूरा आया ठीक है फिर इंप्लॉयर ने कहा कि साहब एक काम करिये ना मेरे बच्चे ए के लिए भी आप फीस दे दिया करिये कुछ पैसे दे दिय करिये तो उसने में से देना सुरू कर दिया एक के लिए फिर उसने का एपरिल में जून जब 3 महीना बीद किया तो उसने जुलाई में का कि साहब एक काम करिये ना C के लिए भी मुझे कुछ पैसे दे दिया करियो उसकी पढ़ाई के लिए तो वो जुलाई से पैसा आना सुरू हुआ चिक है अब आप बताईए कि कितना पैसा इंप्लॉयर ने दे दिया पहले तो मल्टिप्लाई कर लीजिए इसको वन डेट टैन इंटू 11 यह हो गया 1210 रुप्या ठीक है फिर बारास रुप्या और फिर 1080 रुप्या टोटल देख लीजिए 3490 रुप्या इसमें से लिस्ट करेंगे एक्जिम्ट और यह अब आप बताएंगे तो सभी इंडिवीज्वल चाइल्ड के लिए देखें कि एक्जेम्शन मैक्सिम्म क्या हो सकती है तो जो हाइस्ट एक्जेम्शन हो वो क्लेम कर लीजिएगा करिए कुछ से दिमार्ग लगाईए फिर बात करेंगे हम आपसे अंड्रेट पर मंद पर शाइल अप्वा मैक्सिमम आफ तू चल्डेंड चल्डेंड आईए एक रिस्पेक पर बताएए जादा से जादा कितनी एक्जेम्शन हो सकती है नहीं कि ग्यारा मैने का सौर रुपे मैने के साब से ग्यारा सौर रुपे की एक्जेम्शन ले सकते हैं तो एक यारा महीने की एक्जेम्शन ले गटेंगी है ठीक है और 11 महीने की जादस जादा एक्जिम्शन होसकि एक 1100 रुप्या ठीक है बी चाहिल के रिस्पेक्ट में मुझे 1200 रुप्य की एक्जिम्शन मिल सकती है सी सी चाहिल के रिस्पेक्ट में मुझे 9 महीने की एक्जिम्शन मिलेगी और ज्यादर ज्यादर 100 रुपय महीना मिलता है यही 900 रुपय मिल सकता है इसके रिस्पेट जो highest दो है उतनी exemption क्लेम कर लेंगे यह exemption कितना होता है 2300 यहां पे 1100 क्यों होगा क्योंकि 100 रुपय पर मन से ज्यादा नहीं न मिलेगा और 11 मुहीने की बात है तो 1100 exemption मिल पाएगा calculate कर लेजिए 9011 1190 टाक्सिबल होगया कोई रिक्त किसी को एक और example कर लिया जाए ठीक है एक और example कर लेते हैं जिन से भी गलत होगया साथ इस बार वो सही करके दिखा देंगे जाए प्रक्रेश करें आप ए बी सी त्रीं चाइल्ड हैं इंपलोई के इंपलोई हैं जो पैसे देता है वो देख लीजिए और अपाट्वाश्ट अब काट्वाश्ट कर देख लिए भी यद्यूश्ट नब्डे इंटू बारह सो इंटू एक ग्यारह एक सो दस इंटू दस ये इंप्लायर ने पेमेंट की है Children Education Alliance की आपको बताना है कि इसमें से एक्जिम्ट कितना है तो पहले कितना पेमेंट किया है ये मैं आपको बता दू 1080, 1100, again 1100 The total payment comes to 802, 3280, 3280 इसमें से एक्जिम्ट कितना हो जाएगा ये आपको बताना है ये आपने हैं ये आपने हैं देखें हाई के रिस्पेक्ट में 90 रुपे पर मंद मिल रहा है चीक है 12 माईने तक मिल रहा है चीक है तो 90 रुपे पर मंद ही मिल रहा है तो सीधी से बात है 100 रुपे की exemption तो आ नहीं सकती है exemption के never exceed your income income ही कितनी है 90 रुपे पर मंद 118 मुझे ये exemption मिल सकती है 200 रुपे पर मंद टीक 11 की exemption मिल सकती है मुझे 110 रुपे कर 110 महिन के लिए मिला है आपको टसर रुपे जादा exemption होगी नई तो दस महिनी की exemption के applies कितनी हो जाएगई एकजार उपे आखरी वाले में ध्यान से समझेगा 110 रुपे महेने मिल राना आपको तो exemption थोड़ी ना 110 रुपे महेने होगी exemption तो 100 रुपे महेने होगी ना और 10 महीने मिला है तो 10 महीने की exemption कितनी हो जाएगी 1000 रुपीस अब इन तीनों में हाइस्ट दो कौन से हैं देख लीजिए हाइस्ट ये और ये हो जाएंगे तो 2180 रुपए की आपकी एक्जेम्शन हो जाएगी तो 1100 ये डेक्सवल हो जाएगा प्लेयर है ना सब को अब ठीक है अगला देखते हैं अब हम रूप अब लीजिए कौपी है होस्टल एक्स्पेंडीचर एलोइंस होस्टल एक्स्पेंडीचर एलोइंस के इस एड्जाक्री सिमिलर टू चिल्रेन एड्यूकेशन एलोइंस यहाँ आपके 100 रुपए महिने की वजए 300 रुपए महिना है पर चाहिल अप टू चिल्रेन जब आज़ाक्ली सिम बस यहाँ 100 रुपए है यहाँ 300 रुपए है तो बिलकुल काल्कुलेशन का तरीका यही होगा जैसा हम लोग कर रहते हैं तो 300 रुपए महिने में कौन से पढ़ाई होती है और 300 रुपए महिने में कौन सा होस्टल मिलता है पता है यह लिमिन इतनी छोटी क्यों है इतनी लोवर क्यों है वो इसके पीचे कारण यह है कि यह सब लिमिन्ट जो हैमां की बहुत पहले बनाई गए थे बहुत साल पहले की लिमिट है मतलब यह 15 20 सालों से यह लिमिट बदली लई गई है और इसलिए ये इतनी कम देखाई दे रही है इंप्लॉयर आपको 100-200 रुपए तो ही न दे रहा होगा आज की तारीक में अगर इंप्लॉयर पैसे दे रहा होगा तो 500-1000 रुपए कुछ इस तरीके से दे रहा होगा पर मज़ पर चाहिए वो भी हम चिल्डेन एजुकेशन अलाइंस की बात कर रहे हैं और इंप्लॉयर टे कर रहा होगा तो लेकिन ये जो एक्जिम्शन है ये बस यही लिमिटेड आइमांट जो बहुत छोटा साए यही लेगा अपको ये भी बताते है जो लास्ट बजट आया ना इंस्टिट आफ चार्टर एकांटेंट आफ इंडिया ने फाइनस मिनिस्ट्री को ये प्रपोजल भी भेजाता इसके लिए कि देखिए ये जो चिल्डेन एजुकेशन अलाइंस है इसकी लिमिट को बढ़ाईए ये बहुत पुरानी लिमिट है और आज की तारीक में ये लिमिट यूजलेस बन गई है जब तो फाइनस मिनिस्ट्री ने कंसिडर नहीं किया होगा उन पॉइंट को और इसलिए ये एस इस रहे गया अदर्वाइस इसको तो इस इंस्टिट्ट ओफ चार्टर अगांटेंट ओफ इंडिया ने भी क्या किया पाइनस मिनिस्ट्री को अवगत कराए कि यहां की जो इंकम टेक्स की लिमिट है ये ठीक नहीं चल रही है आज की हिसाब से ट्रांस्पोर्ट एलोएंस ट्रांस्पोर्ट एलोएंस ट्रांस्पोर्ट एलोएंस का मतलब क्या है घर से ऑफिस ऑफिस से घर ठीक है इसको वेरी, वेरी इंपॉर्टिंट मार करिये तो अब से पहली बात इसको वेरी इंपॉर्टिंट मार कीजिए ट्रांसपोर्ट आओंस को very important expected है आपको transport allowance का question आ सकता है exam 3200 पर मन की exemption है but अब जो highlighted बात है only in case of an employee who is blind और orthopedically handicapped normal persons के लिए कोई यहां पे exemption नहीं है exemption 32 सो रुपए महिने की है लेकिन सिर्फ और सिर्फ उनके लिए है जो handicapped employees है blind है handicapped है उनके लिए अब आप सूच रहोंगे कि सब normal persons के लिए क्यों नहीं कोई benefit दिया जा रहा है government आपको याद है section 16 में standard deduction देती है जो हमने बताया था performa के समय format कैसा बनता है gross salary less deduction under section 16 उसमें standard deduction basically standard deduction में government अल्रेड़ी यह सब चीज consider कर ले रही है ट्रांसपोर्ट एलाइस वगरा को government ने वहाँ consider किया हुआ है government 40,000 रुपय किसी सब बातों का दे रही है मिल रहा है नहीं मिल रहा है वो तो सब को benefit 40,000 रुपय का तो benefit मिली रहा है अगर आप यह कहते हो कि मुझे यह यह नहीं मिला मुझे यह नहीं मिला तो government 40,000 रुपय का amount दी हुई है आपका मुप बंद रखने के लिए कि देखो बाकी सब चीज भी तुमको दे रहा है कुछ और मत बोलो कि यहां पर benefit नहीं मिला यहां पर benefit नहीं मिला फो चाली चरक्या है वो तो सब को दे ही रहे हैं क्या है वो handicap, blind employees को मिलेगा यह एक्स्ट्र advantage है यहां पर handicap, blind employees के लिए वो क्या एक्स्ट्र advantage है कि 32,000 रुपय का यहां पर भी exemption है उनके लिए अचा इत ब्लाइंड इंप्लॉई है उसको ट्रांस्पोर्ट एलाइंस के नाम पात तीन हजार रुपे महिना मिलता है तो एक्जम्शिंग कितनी हो जाएगी एक्जम्शिंग कितनी हो जाएगी तीन हजार रुपे महिना आई अचा इत ब्लाइंड इंप्लॉई है ध्यान से स पांच जार रुपे पर मन्त, ठीक है, ब्लाइंड इंप्लॉई है, इसको ट्रांस्पोर्ट एलाइंस मिल रहा है, पांच जार रुपे महिना, और इसका जो एक्स्पेंडीचर है, अन ट्रांस्पोर्ट, वो निल है, रिजन बिंग कि ये अपनी फ्रेंग की बाइक पर पीछे बैटकी चला जाता है, ठीक है, जिसका एक्स्पेंडीचर और ट्रांस्पोर्ट निल है, I want to know what is the exempt amount, exempt कितना होगा इसमें से, खर्चा एक रुपे का नहीं है, ट्रांस्पोर्ट एलाइंस पाज रुपे महिना मिलता है, बता पाएंगे, हाँ, खर्चा कितना हो रहा है, इस बात से फ़र्ख परता ही नहीं, हम रो रूल 2BB कर रहे हैं, रूल 2BB में amount specified है, वो कितना है, 3200 per month, 3200 per month की exemption है, taxable कितना हो जाएगा, 1800 per month, did you understand this, expenditure has not to be understood over here, अच्छा आप लोग चिल्डेन एजुकेशन अलाइंस पढ़ रहे थे ना, 200 रुपे महिना पर मंद पर चल्ड, 800 रुपे महिना पर मंद पर चल्ड for a maximum of two children, अब बता है ये चिन्टू और मिट्टू के लिए employer पैसे दे रहा है, जिसमें से मिट्टू तो नहीं है, वो गुली डंडा खेलता है और चला आता है घर पर प्रोच, exemption मिलेगी कि नहीं मिट्टू के लिए भी, मिट्टू पढ़ता ही नहीं है, कोई खर्चा ही नहीं है उसका पढ़ाई का, मिल जाएगी exemption, देखे, गौवर्मेंट यहाँ पर कह रही है, मुझे खर्चे नेक्स ताज़ आजएगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंग कि वहाँ पर आपको पता है आक्सीजन मास्क वगर लगा की लीचे जमीन में उतरना होता है तो यह वहाँ आक्सीजन भी प्रॉपर नहीं है तो जह यह बताइए कोई पसंद करेगा कि हम जमीन के अंदर जाके काम करें जहां पर अननेचरल क्लाइमिटिक कंडिशन है मतलब आपको हेल्थ इसूस भी हो सकते हैं प्रॉब्लम भी हो सकती है क्या कोई काम करना पसंद करेगा काम करना तो पसंद करेगा लेकिन निश्चेत है बाई कि अगर कुछ तकलीफे हैं तो पैसे भी एकॉर्डिंगली ज़्यादा होने चाहिए फिर उसके तो अगर आप काम कर रहे होते हैं तो इंप्रॉयर आपको अंडर ग्राउंड एलॉइंस प्रे करता है इसमें से एक्जिम्शन कितनी है वो हम दो देख लेते हैं अगें आपको इमाउंट बहुत खम लगेगा उसके पीछे भी वही कारण है कि बहुत पहले से यही लिमिट चली आ रही है आज की हिसाफ से आज सो रुपे महिना नहीं होना चाहिए आज की हिसाफ से एक्जिम्शन ज्यादा होनी चाहिए क्योंकि इंप्रॉयर बहुत अधिक अमाउंट पी कर रहा होगा ठीक है लेकिन एक्जिम्शन चोटा है सही है मालीचे इंप्रॉयर आपको आथ हजार रुपे महिने देता है अंडर ग्राउंट एलॉइंस एक्जिम्शन कितनी आथ सो रुपे महिने टैक्सिवल कितना है सेविंटी टू एंटेड एलिस्टेशन है ट्राइबल एरिया एलॉइंस मिल रहा है पोस्टिंग इन आसाम फर तू मन दो महिने की पोस्टिंग हो यह आसाम में और आपको कितना मिल गया है उसके लिए 900 रुपे प्राइबल एरिया एलॉइंस की इंप्जिम्शन कितना है 200 रुपे महिना तो 400 रुपे की एक्जिम्शन हो जाएगी 500 रुपे टैक्सेबल हो जाएगा दो महिने की पोस्टिंग का नौस मिला है ना तो 400 रुपे एक्जिम्ट 500 रुपे टैक्सेबल चिल्डेन एजुकेशन अलाइंस कितना मिल रहा है देख लीजे एक बेटे के लिए 2,000 रुपे एक बच्चे के लिए 7,500 रुपे और एक बच्चे के लिए 1,000 रुपे हम यह मान के चल रहा है अगर मंत नहीं दिया है तो यह सारा ही 12 महिने के लिए पेमिंट है यह मान के चलेंगे जब महिना नहीं दिया है तो 12 महिने की पेमेंट यह मान के चलेंगे तो इस चाहिड के रिस्पेक्ट में 1200 की एक्जिम्शन मिल सकती है और यह वाले चाहिड के रिस्पेक्ट में भी कितनी एक्जिम्शन मिल सकती है इस वाले चाहिल के रिस्पेक्ट में कितनी exemption मिल सकती है बताईएक। इस वाले चाहिल के रिस्पेक्ट में 1000 रुपे की exemption मिल सकती है कि बारा बारा महिने की पेमेंट है यहां मान के चल रहे ना तो बारा सुर रुपए यहां मिलेगा जाए जाता और यह भी बारा महिने की पेमेंट है तो भाई अजार रुपए पूरा मिल जाएगा तो हमें जो exemption मिल जाएगी वो 2200 रुपए की मिल जाएगी यानि यह साड़े 700 रुपए यह वाला जो है यह taxable हो जाएगा costal expenditure aligns 7500 रुपए मिल रहा है 300 रुपए महिने की साफ से 3600 रुपए की exemption होगी balance taxable हो जाएगा transport aligns between office and resistance 15000 रुपए का मिल रहा है क्या हमें blind employee बोला गया है यहां पर कि the employee is blind नो ऐसा कुछ नहीं बोला गया है तो हम अपने मन से नहीं मालनेंगी कि वो अंधा है या फिर handicapped है by default आप यहीं करेंगी कि वह नॉर्मल employee है और नॉर्मल employee है तो ऐसे में exemption कितनी होगी निल और पंदा जार रुपए पूरा taxable हो जाएगा चीक है तो rule 2BB भी देख लिया हमने अब हम लोग बाकी aligns को देखने जा रहे हैं अब जो aligns आप देखने जा रहे हैं वो या तो fully taxable होंगी या फुली exempt आपको complete list यहां पर देखने को मिल जाएगी इसमें सबसे पहला डियर्नेस यह तो हमने आपको बताए है कि basic डिय बोनस commission यह सब fully taxable होता है डियर्नेस अलाइस stands for allowance which is given by employer to employee in order to compensate the effect of inflation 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 महंगाई भता ही से कहा जाता है हिंदी में महंगाई को काबू पाने के लिए जो employer आपको पैसे देता है अलग से उसे कहा जाता है डियर्नेस अलाइस अंड दिस पुल्ली taxable city compensatory allowance city compensatory allowance यह क्या होता है city compensatory allowance देखिए हर सहर में cost of living अलग अलग है हर सहर की cost of living अलग अलग है कि बद दोता है यह cost of living वारन असी की जादा है या फिर मुम्बई की जादा है obviously मुम्बई की जादा है ठीक है अगर किसी को वारन असी में 50,000 रुपय की salary मिल रही उसे कहा जाता है कि अब आपको मुंबई में काम करना है at the same salary of 50,000 रुपीज तो वो साथ पसंद नहीं करेगा क्यों? क्योंकि निश्चित है उसे मालूम है कि मुंबई में रहना ये थोड़ा सा महना पड़ेगा तो मुंबई में अगर उसे shift किया जाएगा ना तो वो चाहिएगा कि कुछ उसे additional payment मिले और employer भी यही करता है कि employer अगर आपको एक low cost living place से एक high cost of living place पे shift करता है तो ऐसे कि इसमें आपको city compensatory allowance देता है ये जो एक सहर से दूसरे सहर में महगाई का अंतर होता है उस अंतर को compensate करने के लिए जो आपको पैसे मिलते हैं उसे का जाता है city compensatory allowance तो वारा नस्री से किसी को अगर transfer किया जाएगा मुंबई तो उसे एक additional payment मिल जाएगी जिसे हम कहेंगे city compensatory allowance and this is fully taxable तिक है medical allowance medical allowance क्या होता है हर महिने employer आपको दस जा रुपे महिने दे देता है कि आपको कभी भी कोई भी medical related issue हो सरदी खासी बगरा हो कुछ भी हो अपना खुद से manage कर लेना और यह जो पैसा मिलता है employer से यह fully taxable होता है just fully taxable तिक है different lunch dinner allowance यह सब क्या होता है different lunch dinner allowance employee को किसी दिन सुबह 6 बज़े बुला लिया गया ठीक है अब employee को सुबह 6 बज़े बुला लिया गया तो वो tiffin लेके नहीं आया था इसलिए tiffin के लिए उसे 200 रुपे दे दिया गया यह कह लिजे lunch के लिए उसे 200 रुपे दे दिया गया तो इसे कहा जाएगा lunch allowance यह फिट टिफिन allowance किसी दिन employee को बहुत लेट हो गया office में माली यह 10 बज़े यह office में तो आथ बज़े उससे क्या किया गया था dinner allowance दे दिया गया था ताकि वो खाना खाले और accordingly वर्क पे लगा रहा है तो इसे कहा जाएगा dinner allowance यह सब fully taxable होते है overtime allowance ज्यादा काम करें extra time काम करने के लिए पैसे servant allowance servant allowance क्या होता है क्या दरा है हमने आपको helper allowance और servant allowance एक साथ ही बताया था helper allowance क्या होता है जब official काम के लिए staff रखने के लिए आपको पैसे दिये जाते है अगर domestic काम के लिए आपको staff रखने के लिए पैसे दिये जाते हैं तो उसे कहा जाता है servant allowance अलागर employer आपको पैसे देता है हर महीने पांच जार रुपया कि ए बंदा घर पे रख दो ताकि वो तुम्हारी बीवी के साथ सबजी कटवाए तेक है रोटी बनाए तुम्हारी बीवी के साथ मदद करें उसमें तो इसे कहा जाएगा servant allowance this is again fully taxable warden और proctor allowance यह हमने बताया था कि कभी-कभी college के professor है teacher है और वो भी hostel में ही रहते हैं college के hostel को use करते हैं तो उन्हें कभी-कभी warden से दे दी जाती है प्रॉक्टर का role दे दिया जाता है warden proctor is one and the same thing कि आप रात में क्या कीजेगा बच्चों की attendance ले लीजेगा सूने से पहले और main gate को close कराके सो जाईएगा ठीक है this is basically the role of warden तो इसके लिए जो पैसे मिलते हैं that is called warden allowance चीक है और यह भी क्या है fully taxable non practicing allowance non practicing allowance यह क्या होता है आपको हर महीने पैसे दिये जाते हैं कि आप अपनी practice नहीं करोगे जैसे आपको समझाते हैं जैसे जो doctors होते हैं ठीक है chartered accountants होते हैं यह सब जब job कर रहे होते हैं तो जो employer होते हैं इनके वो क्या करते हैं इनको salary देते हैं job करने की और साथ में इनको कभी-कभी monthly payment दी जाती है कुछ monthly payment दिया जाता है वो इसलिए दिया जाता है कि आप अपनी practice खुद की नहीं करोगे कि अलब डॉक्तर से का Maharता है आप सरकारी hospital में काम करने हैं आप अप में private clinic नहीं खूलेंगे इस बात का पैसा अब सरकारी एस्पताल में काम करनें इसका एक लाफ रुपया महिना लो और आप अपना क्लिनिक नहीं खोलोगे इस बात का वादा है जिसके लिए आपको दरज़ा रुपया महिना और दे रहे हैं क्यों किया जाता है ऐसा हम आपको समझाते हैं जैसे आप लोग क्वालिफाई करेंगे तो क्वालिफाई करने के बाद हो सकता है बहुत बड़ी कंसल्टेंसी कंपणी में आप जॉब कर रहे हैं एसी consultancy company में आप जॉब कर रहे हैं जहां पे client अगर एक consultancy लेने आता है तो उसे पास दस लाख रुपए की fees ली जाती है उस consultancy company में आप की salary कितनी है पता है मातर एक लाख रुपए महीना आपको कितना मिलता है एक लाख रुपए महीना आप ऐसे समझे हैं आप एक कंपनी में जॉब कर रहे हो और तब तक एक क्लाइंट आता है आपके पास और डिस्कस करता है इशूस को आपके साथ कि मुझे इस ग्राउंड पर कंसल्टेंसी चाहिए अब धीरे से उसके कान में बोलते हो एक कान करिए अभी कंसल्टेंसी यहां आफिस में बैटके मत लीजिए आफिस में बैटके कंसल्टेंसी लेंगे तो कंपनी आपको बिल बना के देगी पांच लाक रुप्या और कंसल्टेंसी देना किसे है मुझे ही देना है एक काम करिएगा आप साम को मेरे घर चले आईए जब आप घर पे आएंगे तो मैं सेम कंसल्टेंसी आपको देंगा सारी चीजे आपको बताऊंगा और आपसे सिर्फ एक लाख रुपए चार्ज करूंगा मतलब अंतर समझ में आ रहा है क्या भाई वो तो वहाँ पे बंदा नौकरी करता है उसे तो जो महिने की साली मिल रही है वही मिल रही है अगर वो आफिस में बैटके बता दी था उसको सारी बात तो पांच लाख रुपए की बिल कौन बनाता कमपनी बनाती हो पैसे कमपनी के पास जाते आपने उसे घर बुला लिया धीरे से और धीरे से घर बुला लिया तो घर पे बुलाके जो कंसल्टेंसी दोगे तो उसका पैसा भी क्या करोगे घर पे खुदी ले लोगे तो आपको तो एक लाग रुपे भी मिल जाएं तो मस्त हैं कमपणी में बहले पांच लाग रुपे का नुकसान हो रहा हो आपको तो एक लाग रुपे मिल गए आप मस्त हो उससे ऐसा आप निश्यते करने का प्रयास करोगे ये कमपनी जानती है ऐसा नहीं कि आप ऐसा कर रहे हो ऐसा कमपनी भी जानती है जहां पे आप नौकरी कर रहे हो कि ऐसा आप करने का प्रयास कर सकते हो तो अप कमपनी ने इसके लिए क्या किया company ने आप इसकी के लिए आप से एक agreement sign कराया कि आप अपनी practice खुद की नहीं करोगे और उस agreement में लिखा कि अगर आप अपनी practice करोगे तो आप और ऐसा पाया गया तो आपको 10 करोर रुपए की penalty देनी पड़ेगी company को ठीक है और आप अपनी practice नहीं करोगे इसलिए company हर महिने आपको 50.000 रुपए महिना और देगी जिसका नाम होगा non-practicing allowance तो अब देखिए आपको क्या मिल रहा है एक लाख रुपए की salary मिल रही है महिने की और 50.000 रुपए non-practicing allowance भी मिल रहा है तीक है और इस बात बताइए तो इसलिए आप कभी भी हिम्मत नहीं करोगे कि आप ऐसा काम करो यही company करती है non-practicing allowance में आपको बांद देती है यह आपने agreement खळा लिया है आपसे तो और आपको हर महिन इतना पैसा दे दे रहे है इसलिए company निश्चिन्त है कि आप कुछ भी दरबर नहीं कर पाओगे समझ में आगे है सबको and this non-practicing allowance is fully taxable family allowance is fully taxable special allowance family allowance is क्या होता है family के लिए पैसा दे दिया आपको पता है ना कि allowance का बहुत कोई मतलब होता हो ऐसा नहीं है जो मर्जी जो नाम रख लेजे special allowance, gift allowance deputation allowance deputation allowance क्या होता है employer employee को एक दूसरी location पे shift कर रहा है बहुत लंबे समय के लिए नहीं एक temporary period के लिए तो उसे दिया जाता है deputation allowance for example company की दिल्ली में भी office है, Mumbai में भी office है Mumbai वादी office में चार employee ने अभी-अभी resign किया है तो Mumbai employee Mumbai office में employee की थोई shortage हो रही है तो Delhi office से अभने क्या किया है एक employee को Mumbai office का कि चले जाओ पंदा दिनों के लिए तब तक में हम लोग interview अगर conduct कराएंगे और recruit कर लेंगे extra लोगों को तो इन पंदा दिन काम समालने के लिए तुम एक बार Mumbai office चले जाओ Delhi office हमने Mumbai office बेज़ दिया अब बताएंगे वो 15 दिन बाहर वहेगा तो निश्यत है कुछ उसे extra तो पैसे मिलने चाहिए ना तो उसी को हम क्या देते हैं deputation है तो उसको नई जगा पर हम depute कर रहे हैं इसलिए हम deputation हम देते रहे हैं daily allowance क्या होता है daily allowance हम काम करने के लिए नहीं बेज़ते हैं हम उसको meeting, seminar, conference अटेंड करने के लिए बेज़ते हैं चीक है, client के साथ meet करने के लिए बेज़ते हैं तो हम उसको क्या देते हैं daily allowance per day के इसाब से alliances to government employees outside India किसकी बात हो रही है embassy की government employees outside India इनको जो पैसे दिये जा रहे हैं that is fully exempt तेकिए जितने भी alliances embassies को दिये जाते हैं वो fully exempt है alliances to अभी तक सब taxable पढ़ रहते हैं ध्यान दीजिएगा बस अब ये वाला exempt रहना सुरू की हैं embassies को जो पैसा मिला है fully exempt, high court judges, supreme court judges को जितने भी alliances मिलते हैं वो भी exempt है salary and alliances paid by UNO to its employees UNO वालों को alliances ही नहीं salary तक क्या है exempt है ये हमने पहले भी बताया था आपको UNO, world basically एक ऐसी संगटन है wish oyster पर ये एक संगटन बनाया गया है जिसमें सभी देश मेंबर है और हर देश चाता है कि उसके लोग वहाँ पर job करें क्योंकि निश्यत है ज़्यादा लोग हमारे अगर वहाँ पर होंगे तो हमारी representation ज़्यादा होगी ठीक है तो जितनी भी salary और alliances UNO से मिलती है एक भारत के नागरिक को ठीक है आपको ये भी बताते हैं सुप्रीम कोर्ट के जज और हाई कोर्ट के जज़ेस को alliances उनकी salary से ज़्यादा मिलता है उनको बड़े सारे benefit मिलते हैं ठीक है इसकली जज वगर जो होते हैं इनके benefits बहुत हाई है इनको बहुत सारे benefits के लिए पैसे दिये जा रहे हैं ये manage कर लिजेगा ये manage कर लिजेगा इसके लिए पैसे उसके लिए पैसे बहुत सारे alliances मिलते हैं इनके पैसे समझ लिजे कि अगर इनके alliances पे tax लेने लग जाएंगे न तो बहुत ज़्यादा tax हो जाएगा इनका क्योंकि इनको benefits ज़्यादा मिलते है rather than the fixed basic salary basic ही इनका बहुत कम है as compared to alliances alliances इनके बहुत हाई होते है और आप भी समझ सकते हैं कि Supreme Court और High Court के judges का मतलब क्या है हमारे देश का law and order इनके हाथ में ठीक है इनको खुष रखना बहुत ज़ूरी भी है भारत सरकार के लिए प्योंकि अगर ये खुष नहीं रहेंगे satisfied नहीं रहेंगे तो सायद ये एक गलत कदम उठाएंगे जिससे हमारे देश का प्योगा law and order क्या होगा disturb हो जाएगा इनके मन में कभी भी कोई लालच नहीं होना चाहिए इनको कभी ऐसा लगना नहीं चाहिए कि इनको इस चीच की कमी है हमेसा इनको satisfy करने की और खुस करने की courses की जाती है इसलिए इतने सारे advances और benefiting को दिये जाते है इनको percusate भी बहुत high मिलते है बहुत high percusate है benefiting kind directly बहुत मिलता है तेकि जितनी इनकी salary नहीं होती नहीं ये judges की उससे जदा इनकी security पे खर्चा हो जाता है इनके body guards जितने होते हैं उनके जदा खर्चा हो जाता है उनकी salary जदा हो जाती है taken together as compared to the salary of judge of the supreme court तो guardman बहुत खर्चा कर रही है इनके उपर और ये जो alliances मिल रहे है judges को ये fully exempt है और last way हमने दिया कि all other alliances not mentioned इसके अलावा कोई भी alliance जो हमने mention नहीं किया वो सब क्या है fully taxable जैसे कि family alliance तो चाम mention किया था project alliance, marriage alliance अब हमने का कि ये लो पैसे दस लाख रुपया, अब भी साधी कर लो marriage alliance हो किया education alliance ये क्या है other than children है education alliance other than children क्योंकि children education alliance की case है तो आपने देखा ये 300 रुपया per month per child up to a maximum two children exempt होता है हमने education alliance दिया है grand children के लिए brother and sister के लिए employee को तो वो exemption को सिर्फ children की थी education alliance था तो बाकी education alliance देंगे तो वो fully taxable है in fact ऐसे समझ लीजिए जो भी alliances का नाम अपनी नहीं सुना नहीं पढ़ा वो सब fully taxable है और बहुत सारे तो fully taxable की अपनी example भी आपको दिखाई दिये कि क्या क्या fully taxable होती है illustration 12 आपको बहुत सारे यहां पर alliances के नाम लिखे हुए है children education, city compensatory, hostel, tiffin alliance आपको बताना इसमें से क्या taxable है, क्या exempt है और total income निकाल देनी है चल लेंगे आप बहुत आसान है now my dear students we are moving towards percusate हमनों भी alliances देख लिया अब हमनों percusate की तरफ move कर रहे है percusate क्या चीज़ होती है alliances जो होते है वो monetary payment होते है और जो percusate होता है वो benefiting kind होता है लेकिन अभी थोड़ी दिर बाद एक चीज़ इसमें और add करेंगे पहले इतनी बाद समझ ले फिर ये एक दूसरी चीज़ और add करेंगे कि percusate और भी क्या होता है अगर हम benefit manage करने के लिए employee को पैसे देते हैं तो उसे कहा जाता है allowance अगर benefit ही directly दे देते है तो उसे कहा जाता है percusate जैसे mobile का bill जमा करने के लिए अगर हमने उसे पैसे दिये हर महीने 200 रुपए तो ये कहलेगा telephone allowance जितना mobile bill उसका आता है सीधे pay कर देगी company तो इसे क्या बुला जाएगा telephone percusate बास समझ में आ रही है फिर से वही बात हम कहते हैं कि मान लीजे employer ने क्या किया आपको किराय मैनेज करने के लिए पैसे दिया तो उसे कहा जाएगा house rent allowance अगर एक मकान ही आपको रहने के लिए दे दिया जाए तो उसे क्या बूला जाएगा एक मकान ही आपको रहने के लिए दे दिया जाएगा तो उसे क्या बूला जाएगा उसे बूला जाएगा फिर percusate उसे कहा जाएगा rent free accommodation percusate बिना किराय के accommodation बिला है वो percusate है अब एक ध्यान से मेरी बात समझेगा इस लाइनों को बहुत ध्यान से सुनिएगा क्योंकि दो लाइन तक तो आप अंसर कर पाएगी जब मैं तीसरी लाइन बोलूंगा तो साहथ आपको कुछ सोचना पड़ जाए तो सुरू से पहली लाइन से ध्यान दीजे पांचार रुपे महिने इसके लिए देता है यह क्या है मेडिकल अलॉइंस अन्स फुली टाक्सेबल यह भी आपने अलॉइंस में पड़ लिया है अब बिमाग पढ़ते हो और हस्पीटल का बिल आता है 6,215 रुप्या 6,215 रुप्या और इंप्लॉइल यह बिल खुदी बहर देता है 6,215 रुप्या यह क्या है यह है मेडिकल पर्क्यूसेट यह है मेडिकल पर्क्यूसेट तीसी बास समझने की कोसिस कीजिएगा चुकि आपको बेनिफेटिंग काई यहाँ पे मिल गयाता है इसलिए यह है मेडिकल पर्क्यूसेट आप बिमार पढ़ गए इंप्लॉइर आपसे मिलने आता है हॉस्पीटल आपसे पुछता है कि हॉस्पीटल का बिल कितना है बता दो आप बताते हो कि 6,215 रुप्य है इंप्लॉई 6,215 रुप्य निकलता है और आपके हाथ में पकड़ा देता है और कहता है निकलते समय हॉस्पीटल में पे करके निकल जाना अब यह क्या है 6,215 रुप्य जो इंप्लॉई को पकड़ाये गया आलॉईण्स है की पर्क्योषिट है क्योंकि हमने आपको यह सिखाया है कि बेनिफिटिंग काइन जो होता है वो पर्क्योषिट होता है और अगर मॉनिट्री टेमिन दी जाते हैं किसी बेनिफिट के लिए तो वो आलॉईण्स है यह क्या है बच्चों ये ऐलोइंस नहीं है ये पर्क्यूसिटी है जा सोच की देखिए अब वो इंप्लॉयर जाएगा हस्पिटल की लाइन में खड़ा होके पैसा जमा करेगा तो आप पर दो के पर्क्यूसिट और इंप्लॉई के हाथ में ही पकड़ा के चला गया तो वो एलोइंस बन आप क्यों नहीं दूसरी बातों पर भी फोकस कर दो एलोइंस के लिए सिप मॉनिटरी पेमिंट होता है यही थोड़ी ना बता है और भी बहुत सारी बाते बताईए आपको एलोइंस बिसिक्ली कैसा पेमिंट होता है जहां पे आप खर्चे कभी-कभी पेमिंट से ज़्या कर देते हो कभी-कभी खर्चे कर देते हैं क्भी-कभी खर्चे के बराबर करते हैं ऐलोइंस वो होता है कि आज आपको पांगे रुपये हो सकता है आपको शह झालोइंसipes दोजह पे करने के लिए पर्क्योसिट में सीधे बेनिफिटिंग काइन मिला पैसा मिला ही नहीं जास बात समझने की कोशिश कीजिए अगर इंप्लॉयर ने आपके हाथ में छेजा दो सुपंदार रुपय रखे तो क्या मेरे हाथ में वो पैसा आया नहीं वो पैसा तुरंट जाना है और तुरंट कह काश्पिटल का बिल कितना है आप किता हुछ छेज़ा ढूस बंदार रुपय इंप्लर कहता है पैसे अभी तो आप किती हुआ पैसे तो है मेरे पास तो कहता है की काम करना हुछ भी छेज़ा दूसो पंदार रुपय भर देना खल जब ऑफिस आओगी तो यह सट्वावमा actual expenditure आपके एक benefit के लिए आपने पैसा दिया और थोड़ी दे बाद employer ने उसे दे दिया कोई जरूरी नहीं है इस बात समझेगा employer अगर आपको car दे दे तो ये percusate की allowance है आप कोगे percusate आप कोगे percusate है क्योंकि benefiting kind है employer आपसे अगर ऐसे कहते है जाओ जाओ सोरूरी में car पसंद करके आओ एक अपने लिए आप पसंद करके आते हो employer कहता है quotation बनवा के ले के आना आप ले के आते हो कितने का quotation है 6,12,920 रुपया employer आपको 6,12,920 रुपया हाथ में पकड़ाता है जाओ जाके कार खरीद लो तो अभी क्या यह एलॉइंस हो गया है क्या औरी इस्टिल पर्क्योसिटी है benefiting kind का मतलब यह नहीं कि एड्जक की benefiting kind लाके आपके सामने पकड़े पैसा दे दिया एड्जक के amount ताकि आप वो benefit ले आए तो यह भी पर्क्योसिटी है एक और अमतर आपके दिमाग में बढ़ाते हैं जिससे यह बात और clear समझ में आए एलॉइंस क्या चीज़ है एलॉइंस basically खर्चा होने के पहले ही आपको दे दिया जाता है मतलब जब खर्चा दिक भी नहीं राए ना उसी समय पैसा आ जाता है अगर पेमिन्ट के फॉर्म में आपके पाश आ रही होगी तो खर्चा डिसाइड हो गया तब आपके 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 पेमिन्ट आ रही है जैसे मान लिए इम्प्लाइर आपको हर महीने 200 रुपए देता है कि अपना टेलिफून बिल पे कर लेना तो यह ऐलोइन्स है आपका बिल आया पाँचिए 911 रूपए और ways ले ने किया जमा कर दी है अभी आपका बिल आया है पाँचिए 911 रूपए और एम्प्लाइर बिल आपके आपके हाथ में रख दिया reimbursement मिलता है या फिर benefiting kind मिलता है then it is percusate otherwise एक monetary payment मिलती है मुझे जहाँ पर खर्चा ज़्यादा हो सकता है कम हो सकता है बरावर हो सकता है then it is an allowance percusate में अगर आपको monetary payment मिली है तो खर्चा ज़्यादा या कम नहीं हो सकता क्योंकि वो exact amount होगा यहाँ पर खर्चा exact amount होगा और यहाँ पर जब payment मिल रही है alliances में तो खर्चा ज़्यादा कम हो सकता है अब clear है कि नहीं है बात आईए percusate की definition देखते हैं और यह जो definition हम यहाँ पर percusate की देख रहा हैं यह income tax की definition नहीं है यह general definition ठीक है percusate क्या होटा है generally उसे समझते हैं layman की भासा में percusate may be defined as any emolument in addition to salary or wages it is not necessary that a recurring and regular receipt alone is a percusate पढ़ी सुन्दे बात कहता है percusate addition है salary or wages में it is not necessary that a recurring and regular receipt alone is a percusate क्यारा है कि अगर आपको हर महिने वो चीज़ मिलता है तभी वो percusate ऐसा नहीं है वो benefit अगर कभी कभार भी मिलता है आपको साल बर में तो भी वो percusate है employee ने आपको mobile साल में एक बर mobile दिया था percusate है हर महिने mobile देगा तभी percusate है ऐसा नहीं है तो कि salary हर महिने आती है लेकिन बहुत सारे benefiting kind साल में एक बार मिल सकते है employee ने आपको free में रहने के लिए मकान दिया है बारा महिने के लिए percusate है free में एक mobile देदी है ये भी percusate है साल में एक ही बार दिया है तो भी percusate है तो recurring और regular receipt हो ये जहूरी नहीं है एक बार भी साल में मिलता है तो भी वो benefit क्या कहलाएगा percusate कहलाएगा even a casual and non recurring receipt can be percusate एक casual और non recurring receipt भी percusate हो सकता है इसका क्या मतलब में जो कभी कभार मिलता है उसे casual कहा जाबता है non recurring मतलब कभी कभार है again can be percusate if the apposate conditions are satisfied percusate received from a person other than employer are taxable under the head PGVP percusate received from a person other than employer अगर employer के अलामा किसी से मिल रहा है तो ये PGVP head में taxable होगा ज्यान से समझेगा PGVP या income from mother sources में taxable होगा percusate का मतलब होता है benefiting kind अगर employer से मिल रहा है तब तो क्या है ये salary अगर employer के अलामा किसी से मिल रहा है then it is PGVP और income from mother sources बात समझते एक्जामपल से मैं TV की दुकान चलाता हूँ I'm a TV dealer और Samsung की TV बेच रहा हूँ मैं Samsung company मुझसे कहती है कि 1000 TV बेच दीजी अगरवाल जी मैं आपको Europe का एक टूर दे देता हूँ आपको Europe का टूर टूर पैकेश दे देता हूँ 1000 TV सेमसंग की बेच दीजिए मैंने 1000 TV सेमसंग की बेच दी मुझे Europe पर टूर मिल गया क्या है ये पर क्यों से डिस बेनिफिटिंग काइंड गिवन तू मी understood क्या ये taxable है मेरे आप में बिल्कुल taxable है पता किस साइट में taxable है मेरे लिए जो samson company है मेरी employer नहीं है मेरे साथ मेरे से उसका कौन सा relation है business का and therefore ये जो मुझे benefit मिला है in kind ये कौन सी income है PGBP ये यूरोप के tour की valuation करनी होगी और जो value आएगी वो PGBP की income है मेरी आप बच्चे जो मुझे fees देते हो इस fees को कहां पर किस head में consider किया जाता income निकालने के लिए आप से आने वाली fees बच्चों कौन से head में consider की जाती है मेरी income निकालने के लिए PGBP मेरी PGBP head की income निकालने के लिए आप से आई रिसेट कंसिडर की जाती है एक बच्चे ने मुझे फीज देने की वजाए पता है क्या देती है एक मोबाइल देती है क्या वो भी मेरी इंकम है हाँ दिस बेनिफिटिंग काइन बिकाउस अब में बिजनेस इंप्रोफेशन इसलफ and therefore this is also taxable and this will be taxable under the head again PGVP उस मोबाइल की वालुएशन होगी और वो वालु मेरी PGVP की इंकम कहलाएगी बात समझ में आई जान दीजेगा अगर ये taxable नहीं होता तो मैं क्या करता पता है आपको मैं आप सभी बच्चों से कहता कि काम करो फीस मत दो सारे लोग मोबाइल दे दो मुझे राजसर इतने सारे मोबाइल का क्या करेंगे अरे चिंदा मत करो जितना मोबाइल आप से लिए पांस-दस परसेंट करके किसको दे देंगे किसी दुकंदार को वापस से मोबाइल बेच देंगे अगर गौर्णमेंट कहेगी ना मोबाइल ले रो बेनिफिटिंग काइड ये टेक्सेबल नहीं है तो यही करेंगे आप से मोबाइल पकड़ेंगे किसी दुकानदार को 50% लेस करके वापस से बेश देंगे अरे 30% के टेक्स देने से अच्छा है 5% का मोबाइल पर नुक्सान सहलो आपको पता है ना कि आप अगर मुझे 10,000 रुपए देते हो तो मेरे हाथ में कितना लगता है 7,000 रुपए 3,000 रुपए तो मैं इंकम टेक्स दे देता हूँ तो इस बेटर कि आप से फीज जो आई वो मोबाइल के रूप में ले लूँ और किसी दुकानदार को 5% कम करके वो मोबाइल वापस से बेच दूँ समझने की गोसिस कीजिएगा कि जो आपको बता रहे हैं कि बेनिफिटिंग काइंड भी अगर मुझे मिलता है तो आप से जो कुछ में मिलेगा वो मेरी PGVP की इंकम है अब फीस के अलावा मुझे कोई गिस्ट भी दे दोगे तो वो मेरी PGVP की इंकम है ठीक है इसका क्या बत्लोगा इसका क्या बत्लोगा इंप्लोइर इंप्लोइई को कार देता है ओफिस से घर घर से आफिस आने जाने के लिए क्या यह परक्यूसित आज यह एक बेनिफिट है इंप्रॉई इंप्रॉई को का दे देता है कि जो इससे बीवी को मूवी देखा लाओ चाहिए एक benefit है येस इसकी भी valuation करनी होगी और फिर ये डाक्सिबल होगा हां दीजिए percusate में यही तो complex बात है कि percusate एक benefit है काइन में तो यहां valuation करनी परती है क्योंकि एक monetary payment होता है तो हमें value पता आए पर क्यूज़ी पे भी जब reimbursement होगा ना actual expenditure का तब परशानी नहीं आएगी क्योंकि वह monetary payment ही हो गया तो basically percusate is both benefit in kind it is also monetary payment but when it is monetary payment it is always in the nature of reimbursement तो वहाँ पर tension नहीं है क्योंकि मुझे amount पता है तो हम बता देंगी कि इतने रुपए का benefit है लेकिन जब benefiting kind दिया चाता है न तो बड़ी tension है वहाँ पर क्योंकि वहाँ valuation करने की आवशकता है यहां पर क्या बात बोल रहे यह बताते हैं आपको एक company है जहां पर employee की जो job timing है employee को क्या बज़े आना और जाना होता है मैं बता दू employee को 9 बज़े आना है अस्साम को 7 बज़े जाना है इसको यह office timing है employee की employee की office timing क्या है employee खुद कब आता है मालिक कब आता है वह 10 बज़े आता है और 6 बज़े चला भी जाता है employee पहले ही 9 बज़े आ जाता है और office में last employee जाता है वह 7 बज़े जाता है particular employee employee 10 बज़े आता है और 6 बज़े निकल भी जाता है office में office के नीचे basement में Employee کی कई सारी चार खड़ी हुई है थिक है Employee तो स् Eariseen जा चुछा है कोई एक चार लेके चला गया Joy बाकी की सारी चार खड़ी है और उसकी कीस भी वहीपे आफिस में है Employee जब साथ बज़े निकलता है तो वो एक कार लेके निकल जाता है कौन देखा है उसको? कोई नहीं और अगले दिन नो बजे वो Employer के आने के पहले पहले यहाजाता है तो आखर ले भी आता है और लाके यहीं प्रेवापस से ख़ड़ी कर देता है यानि जब Employer आता है Employer जब आता है आफस तो देखता है हाँ कार खड़ी है कार लेकि घर आ जा रहा है it's a benefit to employee but has it gotten legal हो रहे हैं क्या ये legal है नहीं ये legal नहीं है और जो legal नहीं है उसकी valuation नहीं की जाएगी वो employee के हाथ में नहीं जोड़ी जाएगी यानि इसकी valuation ये जो benefit employee ने अपने से ही ले लिया employee ने दिया नहीं ये benefit तो employee ने बिना बता ही ले लिया क्या इसकी valuation की जाएगी और employee के हाथ में सालरी की income बनेगी नहीं तो आप को गे सरी ये तो बड़ी अच्छी बात है फिर तो employer को बताने की जोटी नहीं है जो benefit लेना हो अपने से ही ले लिया करो बिना लेंगे तो taxable भी नहीं होगा लेंगे तो taxable हो जाएगा पूच के लेंगे कार अगर पूच के कार ले गया होता तो उसकी value लगाई जाती है और वो income में जोड़ दिया जाता उस पर tax लग जाता employee का अब बिना बताय ले गए तो बड़ी अच्छी बात है पर्क्यूजिट के valuation ही नहीं होई तो ध्यान दीजेगा हिंदुस्तान में सिर्फ income tax का ही कानून नहीं है civil laws और criminal laws भी है इंप्लॉयर तुरंद अगले दिन जाएगा F.I.R. कराएगा और employee को legal consequences दूसरे law में जहिलने पड़ेंगे बास समझ में आरी है न तो यह मत कहिएगा कि यह तो ज़्यादा अच्छी बात है बिना employer को बताई कार ले जाओ A benefit or advantage would be taxable as perquisite only if it has a legal origin अगर legal origin है तभी वो benefit perquisite कहलाएगा An unauthorized advantage taken by an employee without his employer's authority would not amount to perquisite taxable under the Act An unauthorized advantage An unauthorized advantage taken by an employee An unauthorized advantage taken by an employee without his employer's authority would not amount to perquisite taxable under the Act अगर कोई unauthorized advantage employee लेता है employer को पता ही नहीं है employer की knowledge के बिना ही वो benefit अवेस कर लेता है ठीक है on his own So that would not be perquisite under the Act On the other hand if the benefit has been conferred unilaterally without the aid of agreement between the parties The employee can be tested on the perquisites क्या किया रहा है benefit अगर unilaterally मिलिया क्या मतलब इसका मैंने जब employee को hire किया था ना तो मैंने उसे बोला कि सिर्फ तुम्हें 15,000 रुपय की basic salary मिलेगी महीने की और कुछ नहीं मिलेगा लेकि जब वो काम करने आया तो पहले मैने के बाद ही मैंने उसे car दे दिया आने जाने के लिए दूसरे मैने मैंने उसे घर दे दिया रहने के लिए क्यों क्यों क्योंकि वो बहुत अच्छा काम कर रहा था तो क्या ऐसा कुछ decided था कि I have to give all this perquisite to him No But still I am giving all this perquisite to him It is called unilateral Bilateral कब होता जब दोनों ने मिलके decide किया था जब हमने उसे appoint किया उसी सामें बुला कि देगो तुम्हें ये मिलेगा ये मिलेगा तब वो जाके क्या हुआ था आया था हमारे यहां job करने लेकि ना साही नहीं मैंने तो उसे बुला था कि तुम्हें 15,000 पर मंद की salary मिलेगी हो वो मेरे यहां job करना है के लिए ready था उसने start भी कर दिया लेकिन मैंने उसके performance की वज़ए से unilaterally अपने मन से उसे कुछ advantages दिये Will it be taxable as perquisite? Obviously yes ठीक है employer दे रहा है employee अपने से ही कुछ ले लेता है benefit employer को पता ही नहीं लगता ठीक है तो यह illegal है और यह perquisite भी नहीं क्या लाएगा निश्यत है employee के उपर दूसरे laws को दूसरे law के तहब उसे परशानी उठानी पर सकती है It is not necessary the benefit should have been received under an enforceable right यह जवरी नहीं है कि एक enforceable right होना चाहिए perquisite को receive करने के लिए मतलब कि कहीं पर written agreement हो कि employer यह चीज़ employee को देगा ऐसा जवरी नहीं है Employer ने अपने मन से भी दे दिया ना तो वो employee के आद में ठाक से बढ़ देगा Hello everyone Last class में आपने perquisite की definition in name and language देटी थी और एक basic understanding develop करनी थी कि Alloyances और perquisite में क्या अंतर होता है जब employer आपको एक benefit manage करने के लिए पैसे दीता है तो वो Alloyances लेकिन अगर वो benefit ही दे दे तो वो क्या होता है perquisite और एक बात आपने आउव सिखी कि if it is a reimbursement if it is a reimbursement then it is perquisite For example अगर employer आपका telephone bill भर दे employer employee का telephone bill भर दे तो इसे क्या कर जाएगा परकियों से लेकिन अगर employer employee को हर महिने 5 रुपे दे कि इससे तुम अपना telephone का bill manage कर लिया कर तो बताईए क्या होगा Alloyances अच्छा अब एक तीसरी बात यह होती है कि employee का जितना बिल आएगा employer उतना उसे reimburse कर देगा यह क्या है यह भी perquisite है benefiting kind ही है यह भले पैसा मिल रहा है बट this is a benefiting kind है क्या employee इसमें से कुछ पैसे बचा पाएगा नहीं पहले ही मिल जाता है खर्चा हो ना हो जादा हो कम हो कुछ भी हो सकता है बट perquisite क्या होता है या तो इंप्लॉइट डारेक्ट वो benefiting kind दे देता है या पैसे देता है तो उतना ही देते ही जितना खर्चा हुआ है यह होता है पर लेमेन वाली बात तो लोग ने कर ली थी लेकि तो करेगा नहीं इंकम टेक्स्ट तो confined बात करता है पूरा क्या करता है boundary यह इंकम टेक्स्ट तो लच्मन रेखा खिच के सारी चीज़ बताता है ताकि कोई भी च्छलांग ना मार पाए कि लुकि हलका सा भी च्छलांग मारे तो आप तो जाते ही हमारे देस की जंता को कैसे कैसे text बचाने में लोग माहिर हैं तो boundary तो खीची देता है तो आइए हम देखते हैं section 17-2 में कैसी boundary खीची गई है for the definition of percusate let's see section 17-2 gives an inclusive definition of percusate as per this section percusate includes सबसे सुन्दर बात ये definition एक inclusive definition है और ये सब कुछ percusate की definition में included है यानि अगर कोई और benefiting kind भी आ गया तो सरकार उसे भी percusate कह सकती है right ऐसी definition आपने basic conception classes में देखनी तो याद है आपको definition of person person includes right तो वहाँ पर मैंने बताया था कि अगर कोई अपने आपको साबित करते हैं कि हम individual नहीं कुछ सबसे बाहर निकल जाए alien है कहते हैं तो भी क्या हमारी भारत सरकार उसको पकड़ के text ले सकती है हाँ ले सकती है क्योंकि भारत सरकार क्या बोलेगी वो कहें कि person इतने ही लोग होते हैं ऐसा थोड़ी न हमने कहा हमने कहा ये लोग person होते हैं ये थोड़ी न बुला तुम नहीं होते हो ये लोग person होते हैं कि person की definition में ये भी included है तुमको थोड़ी न मना किया अच्छा की the same thing is over here number one perquisite की definition में क्या क्या हैगा the value of rent free accommodation rent free accommodation मतलब घर बिना किराय इंप्लॉयर में employee को घर दिया रहने के लिए और किराया भी नहीं ले रहाए इंप्लॉयर तो ये benefit है perquisite दूसरा the value of any accommodation provided at concessional rate इंप्लॉयर ने employee को घर दिया रहने के लिए जिसका किराया होना चाहिए 25,000 लेकिन employer employer इंप्लॉयर से 5,000 रुपे लेता है तो क्या ये भी फायदा है employee को घर दिया employer ने employee को किराया भी लेता है employer लेकिन किराया ले रहा है मातर 5,000 रुपे जबकि उसका किराया होना चाहिए 25,000 लुपे जबकि उसका किराया होना चाहिए 25,000 लुपे क्या ये benefit है yes income tax कहता है ये benefit है this is an perquisite तीसरा any sum paid by the employer in respect of any obligation for which payment would have been made by the employee बड़ी सुन्दर बात कह रहा है कह रहा है any sum paid by the employer in respect of any obligation एक ऐसी obligation थी जिसकी payment तो employer नहीं किया लेकिन उसकी payment करनी चाहिए थी employee को आई समस्ते हैं आपी से पते ही employee के घर का बिजली बिल कौन भरेगा employee को भरना चाहिए कि employer भरना चाहिए जिसके घर का बिजली बिल है वही भरेगा employee के घर का बिजली बिल है employee भरेगा लेकिन अगर employer ने भर दिया तो वो perquisite टेगा अच्छे इंप्लॉई के घर में गैस का सिलेंडर आया है उसका पैसा किसको देना चाहिए और अब्यस्ली इंप्लॉई को देना चाहिए लेकिन अगर इंप्लॉई ने दे दिया तो परक्योजिट आई होपाबको बात समझ में आ रही है तो कोई भी ऐसी ऑप्लिकेशन जैसे इंप्लॉई ने अपना इंशूरेंस कराया है तो प्रीमियम कौन भरेगा इंप्लॉई भरेगा लेकिन अगर इंप्लॉई ने भर दिया तो परक्योचिट कि कोई भी खर्चा जिसकी पेमेंक इंप्लॉई को करनी चाहिए वो इंप्लॉई कर दे तो वो इंप्लॉई के आत में पर्फिट केंड आई जा next लेकिए अगर कोई भी पैसा employer directly employee को देते या पर किसी fund से निकाल के देते लेकिन other than ये fund ये वो fund है जो सरकार कहती है बनाने को अच्छली deposit linked insurance fund और recognized provident fund ये पता है सरकार कहती है बनाने को ये fund तो employer को बनाना ही पड़ेगा इसमें से निकाल के पैसा दे दिया है तो वो पर्क्योजिट है कहरा नहीं कहरा है employer में कोई fund बनाया जो कि सरकार नहीं कहती है बनाने को बनाया और उससे निकालके employee को पैसा दे दिया तो ये पर्क्योजिट कहला है और या फिर डारेक्ली employee को पैसा दे दिया मैं example से समझाता है इस पाथ को कि पता है जितनी soft drink वाली company है और पेपसी देस दाट चीक है मैं तो पीता नहीं इसने जानता भी नहीं है इनकी employees आपस में बहुत ज्यादा interchange होती है एक soft drink की company दूसरे soft drink की company के managers को employees को hire करने में ज्यादा interested होती है ताकि उनको पता चले कि उस company में क्या क्या चीज़े मतलब marketing की क्या strategy है उनकी production की क्या strategy है यह सब जानने के लिए employees को hire करते हैं to hire salary मतला आप समझ रहो कि अगर वो एक इंदूसरी company में काम करता है तो उसको offer करेंगे बड़ी salary ताकि तुम मेरे यहां आ जाओ तो कुछ marketing के ideas पता चलेंगे उससे ठीके technology पता चलेंगे ठीक है लेकिन उसकी training में उसके development में employer का खर्चा होता है और क्या उसकी productivity उतनी आती है जितनी पुरानी किया क्योंकि यह नहीं क्योंकि उसने gradually over the period of time बहुत कुछ learn किया अब मैं आपको कुछ companies की strategy बताता हूँ employees को कैसे retain करते है अब देखे कुछ company क्या करती है इस तरीके के fund बराती है employees, children, education, fund जा कह लेते है higher education fund अब यह क्या है बता देए यह गुल्लक है समझे, employer कहता है हम हर साल इसमें पैसा डालेंगे 10 लाग रुपे और मेरी company में जितने लोग भी 10 साल काम कर चुके होंगे, तो यह condition होगे हम हर साल 10 लाग रुपे डालेंगे और मेरी company में जितने employees 10 साल काम कर चुके होंगे, उनके बच्चे को अगर higher education के लिए पैसा चाहिए होगा, तो इस fund से दिया जाएगा अब बताइए हर employee के मन में ये बात आएगी कि नहीं कि 10 साल अगर इस company में टिक जाते हैं तो कम से कम बच्चे की पढ़ाई की टेंशन नहीं है भाई, वो तो company क्या करेगी, इस fund से निकालके देगी, तो इस थरीके के fund बनाते हैं, और क्या बनाती है ये companies, company बनाती है, employees, children, marriage fund, company ने कहा है कि जो भी employee मेरे यहाँ 10 साल या 15 साल वोटेवर रह जाएगा, तो उसके बच्चों की साधी का खर्चा इस fund से निकाला जाएगा, और हम इस fund में हर साल पैसा डालते हैं, company के लिए हम हर साल इसमें 20 लाक रुपए डाल दे रहे हैं, जिस भी employee के बच्चे की सा साधी होगी, तो इसमें से उसे 30 लाक रुपए दिये जाएगा, आई होप आपको समझ में आ गया कि कैसे retain करते employee को, अब बताएए कोई भी employee जो 10 साल, 12 साल रह चुका होगा, अब 15 साल बाद बच्चे की साधी के लिए पैसा मिल जाएगा, तो वो टेक के रहेगा की नहीं, अब गौर्मिंट क्या कह रही है, कह रही है, इस fund से जो पैसा आएगा, क्या यह कानून में fund बनाना जो रही है, कोई कानून कहता है, ऐसा fund बना employee, ऐसा कोई कानून नहीं है, तो company अपनी मर्जी से बनाती है, ऐसे fund से पैसा निकाल के अगर employee को दिया जाएगा, तो वो परक directly, directly का मतलब क्या है, हमने कोई fund नहीं बनाया है, ठीक है, और employee के बच्चे की पढ़ाई के लिए, मैंने उसे दो लाक रुपए की मदद कर दी, कोई fund बन नहीं बनाया था, क्योंकि सभी employee को देंगे, ऐसी कोई announcement की नहीं है, कोई एक employee था, वो मेरा बढ़ाई अजीस था, उ नेक्स देखिएगा, the value of any specified security or threat equity shares allowed free of cost or a concessional rate to the SEC, यह तो market में सिस्टम चलता ही है, इस swap आपने सुना होगा, कि company अपने employees को shares देती है, सस्ते रे, बिसिकली जब company के employees के पास shares आ जाते हैं, company के, तो वो भी अपने आपको क्या फिल करता है, भाई, share का मतलब बालिक है हम भी company में, इससे दाली है हमारी, तो बहुत सारी company अपनी employees को encourage करने के लिए company के कुछ shares देती है, और share कैसे देती है, free में दे देती है, यह पिर राट रुपय का share है, 10 रुपय में देती है, जिसे employee क्या बन गया, मालिक बन गया, कुछ point में कुछ percentage का वो भी मालिक बन गया, company में तो जब यह shares दिये जाते है employees के हाथ में, तो जितना, जितनी value का share दिया जाता है, वो employee के हाथ में क्या कहलाता है, percusate के, अगर मालिजे 100 रुपय का share दिया गया है, तो 100 रुपय का share 10 रुपय में दिया गया है, तो 90 रुपय पर्क्यूसिट कहलाएगा, clear है सबको, now last, इसको important mark कर लिजे, please mark it as important, this is a new amendment, which has been brought by budget, budget 2020, applicable for assessment year 21-22, ठीक है, ay 21-22 के लिए latest amendment है, इसलिए मैंने important mark किया इसे, क्या है यह चेक करिया, the amount of any contribution to provident fund, super innovation fund, national pension fund by the employer, in respect of the SSE, to the extent it exceeds 7,50 थाओट, provident fund, super innovation fund, national fund, provident fund, super innovation fund और national fund में employer जो पैसा डालेगा, उसकी जोड लगाई जाए, और यह साड़े 7 लाग रुपय से जितना ज्यादा होगा, वो employee के आप में taxable होगा, हाला कि provident fund की अपनी internal limit भी होती है, मैं आपको बताऊंगा, वो सब बात दे हम रुपढ़ेंगे, यह provident fund में भी एक internal limit भी होती है, इस से ज़्यादा अगर है, तो provident fund पैली taxable होगा, फिर टोटल साड़े 7 लाग रुपय से ज़्यादा हो रहा है, तो again taxable हो जाएगा, इस बात को एक example से समझे है, कि मान लिजे employer ने contribute किया है, provident fund में एक लाग तीज़ार, super innovation fund में 7 लाग और national pension fund में, यही तीन था, provident fund, approved super innovation fund और national pension fund, इसमें employer ने contribute किया है, एक लाग रुपय, मिला के कितना हो गया है, नो लाग तीज़ार रुपय, तो साथ लाग पचास ज़ार रुपया exempt हो जाएगा, balance taxable हो जाएगा, कितना हो गया, साढ़े साथ, आठ नो, देड़ एक लाग असी ज़ार, एक लाग असी ज़ार रुपया टाक्स ज़ाएगा, ठीक है, बहुत सारे बच्चों के मन में ये भी बात आती होगी, सब provident fund का मतलब क्या होता है, पंड का मतलब क्या होता है, नेशनल pension fund का मतलब क्या होता है, पिटा, ये सब तक कोई मतलब नहीं होता, समझाओं एक बात, जैसे मान लीजे किसी बच्चे का नम मोहन है, और किस दूसरे बच्चे का नम सोहन है, मैं आपसे पूझ हो कि बताओं दोनों में क्या अंतर है नाम में, मोहन का मतलब क्या होता है, सोहन जातों बताओं ये नाम है, वैसे ही ये सब benefit employee को दिये जाते हैं, उसके नाम है, जैसे employer में किसी को ये कानून बनाया हो कहा कि employee को ये फायदा देना पड़ेगा, भी तो नाम रखें, कुछ नाम तरन करते हैं उस पायदे का, तो नाम रख दिया, प्रोविटेंट पड़ेगा, फिर एक benefit के लिए सोचा, ताकि ये भी employee को मिलना चाहिए, इंप्लोयर देगा, उसका नाम क्या रखा जाए, super innovation fund, it could have been any other name like लल्लू पकु भी हो सकता था इसका नाम, ये तो बस क्या है, नाम है, ठीक है, अलग-अलग कानून में अलग-अलग बात बताई गई है, कि ये सब benefit employer, employee को देगा, तो if it is exceeding 750,000, then it is taxable, अब एक छोटी बात और बताता हूँ आपको, माल लीजिए, अब इसी बात को दूसरे तरीके से देखे, अगर employer ने contribute किया, ठीक है, कितना, पी-एफ में एक लाग-टीस जाग, SAF, Super Innovation Fund में माल लेते हैं, दो लाग, और National Pension Fund में माल लेते हैं, एक लाग जाग, ठीक है, और employee की जो salary है, वो है दस लाग जाग, तो, actually, आप आगे चलके ये पढ़ेंगे, अभी आप नहीं पढ़ना है, आगे चलके आप पढ़ेंगे कि, P.E.F. में, Recognized Provident Fund अगर है, और P.E.F. है, Recognized Provident Fund है, तो, 12% of salary तक exempt होता है, उसके दियों taxable होता है, तो, 10 लाग की salary पे 12% होगा, एक लाग दीजार रुप्या, ठीक है, टोटल हम जोड़ रहें, कितना आ रहा है, 4 लाग तीजार रुप्या, साड़े 7 लाग रुपे से कम है, लेकिन फिर भी taxable होगा, हाँ, क्योंकि ये वाला 12% से जादा है, तो, हम कहेंगे, 12% of salary, साड़ी, एक लाग दीजार, ठीक है, तो, इसलिए, और पी अफ जो होगा, और पी अफ टैक्सिबल होगा, 10 लाग रुपे का, अभी बस इतना बताना चाहते थे, कि टोटल वाली limit अभी आपको सिखाई जा रही है, individual limit आप अभी आगे देखेंगे, और वो किस में पढ़न फंड में फंडे को मिलेगा, तो वहाँ पे आप इस बात को सीख लेंगे कि, यस, हमें 12% से जादा, इंडिवीजुली भी टैक्सिबल हो जाएगा, अगर तोटल साड़े 7 लाग से जादा नहीं है, जो भी, यह साड़े 7 लाग से कम है, फिर भी दरजार यहाँ पे टैक्सि तो इस क्लास को छोटी क्लास थी, बट इस क्लास को हम रोग यहीं पे खतम करते हैं, ताकि with a fresh mind, you start the next class with one by one learning all the percusate valuation, यह जो percusate की valuation होती है, वो income taxly specified है, कि अगर एक employer, employee को benefit देता है, तो उसकी क्या value होगी, उसका फुला procedure बताया गया है, आपको वो valuation के procedure याद करने होगे, valuation के अपने rules हैं, वो याद करने पड़ेंगे, कि अधर यह benefit है, तो value कैसे लगाई जाएगे, employee ने employee को घर दे दिया रहने के लिए, बीना पैसे की, तो उसकी क्या value होनी की है, तो valuation is prescribed under income tax, so you need to learn those valuation, and this we are going to see in the next class one by one, we'll stop here. We have completed with all the alliances, and now we are moving to perquisites, लेकिन एक बार आपको बताना पड़ेगा अब कि alliances और perquisites में क्या अंतर है, हाँ, alliances are monetary payments, perquisites क्या है, perquisites are benefiting kind, can it be monetary payment also, yes, perquisites can even be a monetary payment, but perquisites अगर monetary payment होते हैं, तो वो होते हैं in the form of reimbursement, और एक खास बात, कि alliances का जो amount मिलता है, employee से employee को, हो सकता है, खर्च उससे ज़्यादा हो जाए, कम हो जाए, या फिर उतना ही हो, लेकिन जहां तक रही बात perquisites की, तो perquisites में अगर monetary payment मिला भी ना, तो वो exact amount of expenditure होगा, क्योंकि वो in the nature of reimbursement होता है, ठीकिए, और या फिर benefiting kind ही सीदे मिलेगा, एक और विशेज बात, alliances तो हमेशा monetary payment रहता है, इसलिए कभी valuation की tension नहीं होई, कि ये benefit कितने का है, भाई, benefit खुदी monetary payment है, 10,000, 20,000, 25,000, कुछ ना, कुछ amount in money मिल रहा है, लेकिन perquisites तो benefiting kind भी होता है, times other than reimbursement, कभी-कभी ये benefiting kind है, कभी reimbursement है, reimbursement है, तब तो monetary payment रे tension कम है, क्योंकि मुझे पता है, वो benefit कितने रुपए का है, लेकिन अगर कोई भी चीज काइन में मिल जाए, तो उसकी valuation करनी पड़ती है, और valuation कैसे करेंगे, वो income tax बताएगा, अब हम लोग जो चर्चा करने वाले हैं, discussion करने वाले हैं, वो पता है क्या है, कि जो भी benefit employer employee को दे रहा है, in kind, उसके value कैसे की जाती है, उसकी value कैसे होगी, as per income tax, right, तो चलिए आईए, एक एक करके शुरू करते हैं, valuation of percusates, चलिए दिखिए, the very first thing that we need to see under valuation of percusate is rent-free accommodation, or accommodation provided at concessional rate, rent-free accommodation, or accommodation provided at concessional rate, आईए बच्चों, मैं आपको बताता हूँ कि हमें यहां पे देखना क्या है, आपने heading देखिए, rent-free accommodation, लेकिन seriously बच्चों, इसमें हमें 5 चीज़े देखनी हैं, मैं पहले बताता हूँ आपको क्या-क्या वो है, 5 चीज़े हैं, number one, सबसे पहला जो valuation हमें देखना है, हमें rent-free accommodation के अंदर कौन-कौन सी valuation देखनी है, सबसे पहली valuation देखनी है, हमें rent-free, unfurnished accommodation, दूसरी चीज़ क्या देखनी है, हमें, concessional rent, unfurnished accommodation, तीसरी चीज़ क्या देखनी है, हमें, rent-free, furnished accommodation, चौती चीज़ क्या देखनी है, हमें, concessional rent, furnished accommodation, और पाँचमी चीज़ है, hotel accommodation, तो पाँचमी चीज़ है, hotel accommodation, इन सभी के वालुएशन हमें सीखना है, rent-free, unfurnished accommodation का मतलब क्या है, पहले तो हम रोग ये वर्ड समझ ले, what is this furnished, and what is unfurnished, यहां पे unfurnished है, यहां पे unfurnished है, यहां पे furnished word है, यहां पे furnished word है, furnishing का मतलब क्या होता है, what is furnished, and house is said to be furnished, जब उसमें, जब उसमें sofa सेट, dining table, टीवी, यह सारी चीज़ लगी होती है, तो हम उसे कहते हैं furnished house, basically ऐसे समझ लीजे, अगर साथ सज्जा वाली चीज़े भी घर में हैं, तो उसे कहा जाता है, furnished house, unfurnished house का मतलब होता है, खाली घर है, उसमें कोई भी furniture वगर नहीं है, there's no furniture in the house, then it is called unfurnished, when there are furnitures in the house, then it is called furnished house, understood everyone, तो हमें सबसे पहले valuation सीखना है, अगर employer ने employee को rent free दिया, unfurnished house, अगर खाली vacant flat दिया है, कुछ उसमें furniture नहीं है, vacant flat दे दिया, employee को रहने के लिए, बिना किराए के, तो उसकी या value होगी, दूसरा, flat तो खाली दिया है, unfurnished accommodation है, लेकिन consistional rent है, मतलब अगर 10,000 रुपए flat का किराया मानली जे बनता है, तो दिया कितने में गया है, मातल दो हजार रुपए में, तीसरा, rent free furnished accommodation, rent free furnished accommodation, मतलब आपको जो घर दिया गया है, वो सिर्फ खाली घर नहीं है, उस घर में टीवी भी लगा हुआ है, फ्रिज लगा हुआ है, एसी लगा हुआ है, यह सारी चीजे हैं, बेड है, डानिंग केबल है, सोपा सेट्स हैं, यह सारी चीजे भी घर के अंदर है, ठीक है, अच्छा, क्या सारी चीजे होना जो नहीं है, अगर कुछ भी furniture है, तो वो furnished house कहलाएगा, ठीक है, income tax की language में बात कर लेते हैं, अगर कोई भी furniture है, तो उसे हम furnished house ही कहेंगे, कोई भी furniture है, एक भी furniture है, हम furnished house कहेंगे उसे, क्योंकि कुछ extra valuation करनी पड़ेगी यहां पे, उसे हम unfurnished नहीं मानेंगे, तो rent free furnished house की value, कि अगर घर में समान भी है, और किराया नहीं देना employer को, तो उसकी क्या value होती है, चो था, consistional rent furnished accommodation, employer ने जो accommodation दिया है, फ्लैट दिया है, वो furniture सहित है, किराया भी लिया जाता है, लेकिन consistional लिया जाता है, थोड़ा सा लिया जाता है, वो सकता है कि furniture सहित, उस flat का जो किराया बनता है, वो मान लिजिए 20 जार रुपे महीने बनता है, employee सिफ 4,000 रुपे महीं ने ले रहा है employee से तो इस वाले case में perquisite valuation सीखना है जहां पर rent लिया जा रहा है employee से लेकिन बहुत कम लिया जा रहा है as compared to the its value and पांच वाए होटल accommodation employee में employee को hotel accommodation provide कर दिया वो hotel में रहता है hotel में basically accommodation तो provide नहीं करेगा employee generally नहीं provide करेगा वो emergency cases होते है जैसे मान लीजे अभी employee ने employee को एक नई place पे बेजा अब उस नए वाली place पे flat ढूंडने में कुछ समय लग सकता है और जब तक flat manage नहीं हो रहा हाउस manage नहीं हो रहा है employee ने employee को hotel में जगा दे दिये रहने के लिए एक hotel book कर दिया है उसके लिए जहां वो रहता है so this is hotel accommodation is it a benefit from employer to employee obviously yes this is a benefit from employer to employee and therefore we need to make its valuation and add it as perquisite in the hands of employee आपको पढ़नी तो ये 5 चीज़े हैं लेकिन पता है मैं आपको पढ़ाऊंगा क्या मैं आपको पढ़ाऊंगा number one value of unfurnished accommodation number two मैं आपको पढ़ाऊंगा value of furnishing and number three मैं आपको पढ़ाऊंगा value of hotel accommodation बस इससे ज्यादा कुछ ने पढ़ाऊंगा आपको पढ़ना है पांच चीज़े मैं पढ़ाऊंगा आपको तीन चीज़े काम हो जाएगा आपका हाँ in fact यही तीन चीज़ income tax में भी दी हुई है और यही तीन चीज़ पढ़ाणी है इन तीन चीज़ों की मदद से उपर वाली पांच चीज़ों की valuation हो जाएगी कैसे value of unfurnished accommodation तो मैं आपको सुखाई रहा हूँ यह पहला वाला काम हो जाएगा unfurnished accommodation की value क्या होती है दूसरा है consistent rate unfurnished accommodation इसकी valuation सिखाने की जोतनी पढ़ती है आपको इसकी value करनी होती है as if it is rent free unfurnished accommodation की value कर लीजे उस value में से जितना किराया employer employee से ले रहा है वो गटा दीजे जैसे पहली वाली यह वाली valuation सिखा ही ना आपको unfurnished accommodation की मालीजे आपने unfurnished accommodation की value लगाई 10,000 रुपया यह हम सिखा देंगे आपको value कैसे करना है आपके इसाब से value इसकी आभी 10,000 रुपया तो rent free unfurnished accommodation की value कितनी 10,000 रुपया अब consistional rent वाली unfurnished accommodation की value कितनी इसमें से minus कर दीजे जितना employer employee से recover कर रहा है employer employee से 3000 रुपय recover कर रहा है तो यह 7,000 value हाजाएगी 2000 रिकावर कर रहा है तो यह 8,000 की value हाजाएगी ठीक है तीसरा rent free furnished accommodation rent free furnished accommodation हम आपको यह नहीं सिखा रहे हैं हम आपको सिखा रहे value of furnishing basically furnishing जो उसमें है basically जो furniture उसमें है उसकी अलग से valuation सिखा देंगे तो अगर आपको rent free unfinished accommodation की value निकालनी हो تو आपको करना क्या होगा इसमें इसमें आपको unfurnished accommodation की value जोडनी होगी plus value of furnishing जोडनी होगी अल्द आम आपको value of unfurnished accommodation सिखा देए यह 10 रहे है value of furnishing furniture जो उसमें रखा हुए उसकी value हमने निकालना सिका दी वो माल लिज़े 1000 रुपया आया तो rent free unfurnished accommodation की value पता है कितनी हो जाएगी 11000 रुपया unfurnished accommodation की value को तो आपको निकालनी ही पड़ेगी अगर furnished house है तो भी unfurnished house की value निकालनी होगी कि अगर वही house बिना furniture की होता है तो उसकी value कितनी है अफिर furniture की वज़े से जो benefit move कर रहा है उसकी value अलग से निकालेंगे furniture की value अलग से निकाल देंगे Consistional rent furnished accommodation इसके लिए मैनफ करनी ही नहीं है इसके लिए again unfurnished house में furnishing की value को add करना है 10,000 और 11,000 जितना employee से पैसा लिया जाता है वो less कर दीजे माली ये 11,000 रुपे value आई कैसे unfurnished का 10,000 रुपे furniture के respect में एक हजार की value आई 11,000 रुपे हुआ तीन हजार employee से recover कर रहा है तो ये हो जाएगा 8,000 रुपे और hotel accommodation की value हम आपको सिखाएंगे तो आप वो value यहां रख देंगे तो सीखना क्या क्या है unfurnished house की valuation plus furnishing की valuation और hotel accommodation की valuation कितनी सीखनी है तो हम रोग एके करके सुरू कर रहा है सबसे पहले हम रोग unfurnished accommodation की valuation देखने जा रहे हैं तो देखिए employer को rent free accommodation देना है employee को तो वो कैसे दे सकता है या तो employer के पास अपना flat है अपना house है देने के लिए और या फिर employer किराय पे लेगा और rent free accommodation employee को देदेगा इन बात बताईए अगर मैं employer हूँ अब 15,000 रुपे महिने पे एक flat किराय पे लेता हूँ और employee को दे देता हूँ free में रहने के लिए कितने रुपे का benefit employee को मिला है जान से सुनी हूँ मैंने 15,000 मैं employer हूँ मैंने 15,000 रुपे पे flat किराय पे लिया और employee को rent free दे दिया रहने के लिए कितने रुपे का benefit employee को पहुचा है 15,000 पर मन का अगर मैं rent पे लेके आपको flat देता हूँ रहने के लिए free of course तो जितना रुपे मैं किराया दे रहा हूँ basic कि वही benefit आपके हाथ में है लेकिन मेरा अगर अपना flat है वो मैंने आपको दे दिया free में रहने के लिए तो उसकी valuation कुछ करना पड़ेगा तो income tax उसी में आपकी help कर रहा है अब देखें rent free accommodation if it is provided to a government employee central government and state government employee then license fee determined by the government would be the value of percursive basically government employees को government के ही quarters मिलते हैं government quarters कहते हैं हमने और जितने भी government quarters हैं उसकी valuation हो रखी है उसके किराए की valuation हो रखी है वो government नहीं कर रखा है और उसे कहा जाता है license fee what is license fee? license fee का मतलब है उस मकान के government की जितनी भी buildings हैं basically आप ऐसे समझ लिए government की जितने भी flats हैं, quarters हैं, buildings हैं government की उससे किराए की एक valuation government ने खुद ही कर रखी है जिसे कहा जाता है license fee ठीक है जो भी license fee उस मकान का है वो उस employee के हाथ में percursit कहलाए सीधी सी बात है अगर आप एक government employee हैं और आपको एक government flat मिला हुआ है तो उस government flat की जो license fee है license fee का मतलब क्या होता है उसका किराया कितना होना चाहिए government ने उसकी value लगा रखी है तो जो भी उसकी license fee है वही आपके हाथ में percursit है simple सी बात ये question exam में generally आपको नहीं पूछा जाएगा government employee वाला क्योंकि इसमें पूछने जैसा कुछ है नहीं कुछ करना ही नहीं होता क्योंकि license fee government का कितना है ये भी उसे बताना पड़ेगा तो अगर आपन लीजे question ऐसा आता है जिसमें कहा जाता है आप एक government employee है आपको एक flat मिला हुआ है government की तरफ से रहने के लिए जिसकी license fee 15,000 रुपय है अगर non-government employee है तो क्या होगा अच्छा एक बहुत सुन्दर बात यहां पर ये भी बता दें ये जो license fee basically government ने determine कर रखा है ना ये बहुत कम है अक्च्छल मार्केट में अगर किराया 50,000 रुपय है उस flat का होना चाहिए तो ये लोग value 20,000 रुपय कर रखे होंगे तो चलिए कोई बात नहीं government employee की हाथ में ये percursive valuation बहुत कम होती है च्छोंकि government की valuation ही license fee की बहुत कम हो रखी है non-government employee की case में non-government employee की case में accommodation owned by the employer accommodation not owned by the employer accommodation owned by the employer का मतलब है कि employer का अपना flat है जो employee को किराय पे दिया गया employee को रहने के लिए free of course दिया गया है accommodation not owned by the employer का मतलब यह है कि employer has taken flat on rent employer took flat on rent employer ने flat किराय पे लिया ठीक है और employer ने क्या किया employee को दे दिया तो आपने ये वाली बात हमको बताई दी गर employer किराय पे लेके flat employee को दे रहा है तो जो भी वो किराय दे रहा है वही perquisite valuation होनी चाहिए यह भी यही कह रहा है कह रहा है rent paid लेकिन एक limit लगा दिया अगर employee की salary एक लाक रुप्या है और employer rent पे कर रहा है employee के flat के लिए employer is paying rent of 15,000 रुप्या salary employee की कितनी है एक लाक रुप्या and employer is paying rent से 25,000 रुप्या तो rent जो पे कर रहा है या फिर 15% of salary 15% of salary हो जाएगा 15,000 रुप्या और 25,000 रुप्या whichever is lower perquisite valuation कितनी होगी 15,000 रुप्या जिसलिए government लिमिट लगा दिया कि 15% से salary से ज़्यादा अगर किराय employee दे भी रहा है तो employee के हाथ में इतना taxable नहीं बनाती है government लिमिट बना दी 15% of salary government के लिए बहुत हो गया salary का 15% के हम सिर्फ मकान के respect में बना दे रहे हैं यह खुदी अपने आप में बहुत ज़्यादा है तो employer अगर उससे महंगा भी flat दिया है तो भी हम employee के हाथ में इतना नहीं जोड़ेंगे employee के हाथ में perquisite valuation क्या जोड़ी जाएगी 15% of salary maximum इसलिए का गया 15% of salary और rent paid whichever is lower अगर salary एक लाग रुपए है और employer किराया दे रहा है 10,000 रुपए फ्लैट का तो perquisite valuation क्या होगी 10,000 रुपए होगी क्योंकि rent paid 10,000 है 15% of salary 15,000 रुपए हो जाएगा lower क्या होगया 10,000 ठीक है कोई दिक्कत तो नहीं नहीं हो रही है आपको तो ये बात clear है ना सबको कि employer जो भी payment कर रहा है rent का वो employee के हाथ में taxable perquisite हो जाएगा but there is an restriction 15% of salary से ज़्यादा government carrier नहीं consider करेंगा और वो उचिद भी नहीं है ठीक है हम एक लाग रुपए की salary पा रहे हैं और आप एक लाग रुपए मेरा हाथ में flat का भी जोड़ दोगे तो निश्यत है मेरा tax बहुत बढ़ जाएगा income बहुत ज़्यादा देखाई थी कि tax बहुत बढ़ जाएगा ठीक है तो government के लिए 15% of salary और rent paid whichever is lower इतना जोड़ देंगे अब अगर employer का अपना flat है तो तो rent paid वाली बात तो आएगी नहीं तो government क्या क्या रही है क्या रही है population of the city के basis पर हम क्या करेंगे जोड़ेंगे value flat की अगर population of the city 10 लाग तक है तो 7.5% of salary 7.5% of the salary perquisite valuation हो जाएगा मतलब rent free accumulation की value क्या होगी 7.5% of salary अब ध्यान से समझनी की कोशिस कीजिए ये based on population क्यों है government समझती है कि जितनी ज़्यादा सहर में population होती है उतना वो सहर महंगा होता है अब मुंबई की population क्रोस में है तेक है वहाँ पे property का किराय भी महंगा है जो छोटा सहर है जितनी कम population है वहाँ किराय भी कम चलता है तो अगर population of the city up to 10 lakh है तो 6.7% of salary 10 lakh से जादा पचीस लाग तक है तो 10% of salary अब पच्चीस लाग से भी जादा population है तो 15% of salary पर से रिपीट करूं याद कीजे मेरे साथ साथ in case the property is owned by employer and has been provided to employee rent-free accommodation in that case what will be the value of that accommodation number one is the population of the city is up to 10 lakh then 7.5% of the salary if it is more than 10 lakh and up to 25 lakh then it is 10% of salary and if it is more than 25 lakh then it is 15% of salary तो साड़े साथ परसेंट दस परसेंट और पंदरा परसेंट अब टू टेन लाग कितना 7.5% of salary 10 lakh से जादा हो पचीस लाग तक 10% of salary और पच्चीस लाग से जादा होगा तो 15% of salary ठीक है आचा अब एक बात बताईए exam में question आता है कि employer ने employee को flat दिया है अपना बैंगलोर में अपना flat दिया है बैंगलोर में ठीक है population और बैंगलोर नहीं बता रहा है बताईए क्या करेंगे 7.5% करेंगे 10% करेंगे 15% करेंगे बताईगा भी नहीं अगर बैंगलोर बोलेगा तो आपको population भी नहीं बताईगा क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि यह सब बड़े सहर है जितने भी बड़े सहर है उन सब की population पजीज लाग से जादा ही होगी तो बैंगलूर बोलेगा, पूने बोलेगा, दिल्ली बोलेगा, मुंबई बोलेगा, चिन्ना ही बोलेगा चिक है, तो population is more than 25 लाग and you need not even wait for the question to tell you the population हाँ, अगर बड़े सहर के अलावा, कुछ मिडियोकर सहर के नाम लेगा, छोटे सहर के नाम लेगा तो वो population भी आपको जरूर बताएगा, दिल्ली लिखेगा तो population नहीं बताएगा आपको पता हुने चीब, दिल्ली की population क्रोर्स में है, लैक में भी नहीं है समझ में आगी ना बात सबको, हाँ, छोटे सहर होंगे तो निश्चित है population अपको बताएगी question में, अब salary का मतलब क्या है, क्योंकि 15% of salary, basically यह percusate भी तो अपने आप में salary है, rent free accommodation भी तो salary का हिस्सा है, तो अभी पूरी salary तो हमको पता चली नहीं है, rent free accommodation की value कर लेंगे, तब तो salary पता चलेगी, तो इसकी valuation के लिए जो salary use होगी, यह 15%, 10%, 7.5%, यहां भी 15% है, यह कैसे लिया जाएगा, basic ले लेना, डिये लेना, retirement benefit वाला बस, डिये कितना लेना, retirement benefit वाला, ठीक है, bonus जोड़िएगा, commission जोड़िएगा, fees जोड़िएगा, commission में 2000 रुटे, fixed में यह का commission, तो यह भी जोड़ा जाएगा, all commission is to be added, taxable alliances, सभी taxable alliances जोड़ने, ठीक है, because we have now moved to percusate, तो जितनी भी alliances है taxable वो जोड़ दीजे, monetary payment जोड़ दीजे, not being percusate, percusate वाली monetary payment लेग, क्योंकि percusate में भी कुछ monetary payment होती है, reimbursement वाली, वो मत जोड़ियेगा, बाकि जितनी भी monetary payment है, सब जोड़ दीजे, जैसे leave engagement एक monetary payment हो सकता है, की गई हो इस साल, सब जोड़ दीजे, तो taxable alliances जोड़ दीजे, सारी monetary payment जोड़ दीजे, लेकिन percusate वाली monetary payment नहीं, ठीक है, तो जो भी money payment होई है, सब जोड़ देना है, percusate छोड़ गिये, तो leave engagement ही आएगा, और कुछ होगा भी नहीं, ठीक है, तो leave engagement जोड़ देना है, तो आई हम लोग एक बार फिरसे बात करते हैं, की साल, जैलरी का मतलब क्या है, यहाँ पर basic है, DA under retirement benefit है, commission सारे जोड़ देना है, bonus जोड़ देना है, fee नाम से कुछ payment होई है, वो जोड़ देना है, सारे taxable allowances जोड़ देना है, सारे normal item होगए, क्या क्या होगए, basic, DA, commission, free, bonus, और all taxable allowances होगए, leave engagement होगए, population of the city कैसे देखना है, कब की population देखना है आपको, current, previous year की population देखना है, बिलकुल नहीं, population देखना है, आपको 2011 census की, आपको बता है, हमारे देश में जन गरना होती है, जन गरना का मतलब, counting की जाती है, physically कि हमारे देश में कितने लोग हैं, आप बोलते हो ना, कि हमारे देश में 700 करोड़ लोग हैं, तो 700 करोड़ कैसे पता चला है, गिंती की गई है, जन गरना होती है, हर 10 साल में लेकिन एक बार होती है, ठीक है, ये जो last counting होई है, वो 2011 में होई है, अगली बार कब होगी पता है, next counting, 2021 में, 2011 के पहले कब होई थी मालूम है, 2001 में होई थी, ठीक है, तो 2011 में किस census के इसाफ से जो population है, वही देखना भी है, यहां पे, population of the city as per 2011 census, accommodation may be provided rent free or at concessional rate, अगर concessional rate पे होगा, तो क्या किया जाएगा, देखे लिखा है note में, in case the house is provided at concessional rate, the value determined above shall be reduced by the rent, if any actually paid by the employee, तो इसे साफ से valuation कर लीजेगा, और जितना employee से recover किया जा रहा है, वो list कर लीजेगा, आईए समराइस कर लेते हैं, rent free accommodation को, अगर government employee को मिला है, तो license fee determined by the government, अगर non-government employee को मिला है, तो ऐसे किसमें यह देखना होगा, कि employer का accommodation है, कि employer ने किराय पे लेके दिया है, अगर employer ने किराय पे लेके दिया है, तो किराय जो employer पे कर रहा है, 15% of salary whichever is lower, अगर employer का अपना flat है, तो किराय भाई वो दे नहीं रहा है, तो S.A.C.S. में क्या होगा, based on population होगा, याद कीजिए ऐसे, किराय अगर दे रहा है, तो किराय और 15% of salary whichever is lower, और अगर किराय नहीं दे रहा है, तो S.A.C.S. में based on population, अगर population 10 लाग तक की है, तो S.A.C.S. में 7.5% of salary, 10 लाग से 25 लाग के अंदर तक है, तो S.A.C.S. में 10 लाग से ज़्यादा और 25 लाग तक है, तो 10% of salary, और 25 लाग से भी ज़्यादा है, तो 15% of salary, यानि 10 तरीक का है, 7.5%, 10% and 15% of salary. यह तो हो गई, unfurnished accommodation की बात, now further such accommodation provided to the employee, may be unfurnished, may be furnished, बैसी सी बात है, accommodation furnished और unfurnished दोनों हो सकता है, unfurnished है तो valuation आपने सीख लिया, अगर furnished है तो उसमें furnishing की value एड़ करनी होगी, तो अगला heading है, where the accommodation is furnished, the value of percuses shall be determined as if the unfurnished accommodation, that is the value determined as per chart given, अगर furnished accommodation भी है, तो पहले unfurnished accommodation की value कर लो, कैसे, जैसे की chart में हमने बताया था, chart मतलब जो diagram था last page में, such value shall be increased by 10% per annum of the cost of furniture, अब उसमें जो furniture रखे हुए हैं, उसकी value कैसे करोगे, ध्यान दीजेगा, उसमें जो flat पे furniture रखे हैं, वो furniture employing employee को दे नहीं दिया है, ये घर भी employing employee को दे नहीं दिया है, वो बस use कर सकता है, अगर हम आपको 100 रुपए की चीज़ दे दे, पर्मान इंटली हमेशा के लिए, तब तो value 100 रुपए की है, लेकिन अगर हम आपको 100 रुपए का समान इस्तेमाल करनी के लिए देते हैं, तो फिर 100 रुपए का benefit आपको नहीं गया है, अगर हम आपको 20 रुपए का मुबाइल दे दे, पर्मान इंटली हमेशा के लिए, तो 20 रुपए का benefit है, लेकिन अगर आपको 20 रुपए का मुबाइल देते हैं, आप उसे इस्तेमाल कर सकते हैं, और एक दिन रापस ले लेंगे, तो भाई benefit का कम है पुछे, लेकिन 20 रुपए का benefit कम है, अगर मैंने आपको एसी दे दिया 50 रुपए का, अब आपका है एसी, तो 50 रुपए का benefit दिया है मैंने, लेकिन अगर मैंने आपको 50 रुपए का एसी दिया है, बस इस्तेमाल करने के लिए, तो income tax कहता है, 10% of the cost is benefit for use, use का benefit कितना है, 10% of the cost, यह dummy माना गया है, 10% of the cost, अगर मैं आपको 50 रुपए की एसी देता हूँ, इस्तिमाल करने के लिए, तो 10% of the cost, यानि कि 50 रुपए का 10%, 5,000 रुपए, 5,000 रुपए benefit of use है, use करने का benefit है, और पर एनम, एक साल के लिए, such value shall be increased by 10% पर एनम of the cost of furniture. Such values shall be increased by 10% पर एनम of the cost of furniture. Okay. Including television sets, radio sets, refrigerator, other household appliance, air conditioning plant, or equipment, or other similar appliances or gazette. Okay. चलिए एक एक्जाम्पल देखिए, इससे मुझे बताईए कि furnishing की value क्या होगी. Employee ने, employee को जो fret दिया है, उसमें furniture लगाया हुआ है, जिसकी cost है, two lakh रुपीस, जिसकी WDV है, तो WDV बता रहे हैं, आपको ये बता दे, वो furniture ओरिजिनली office में आया था, और उस furniture को office में use कर लिया गया था, चीके, तो basically हर साल depreciate हो रहा था वो office में, और उसके बाद उसे employee के flat में बेज़ दिया गया, चीके है, उसकी WDV जो ती, ती, वो 30,000 रुपीस थी, नाओ, furnishing की value क्या होगी, employee को ये furniture use करने के लिए दिया गया है, इसकी value क्या होगी, 10% of what, 2,00,000 रुटीज और 30,000, it will always be 10% of the cost, don't forget this, this is 2,00,000 into 10%, the benefit moving, because of this use of furniture, will be 20,000 in the hand of employee, it's not on WDV, it's on cost, देख लिजी, यहाँ पीसे लिए मैंने cost को bold भी किया था, अब अगली बात सुने, employer ने employee को furniture use करने के लिए दिया है, जिसकी cost है, 1,00,000 रुपीस, for 3 months only, 3 महिने ही employee ने use किये हैं, तो furnishing की value क्या होगी, तो जब furniture के साथ flat दिया जाएगा ना, तो flat की valuation अला होगी, rent free accommodation की तरह, और उसमें फिर furnishing की value add कर दी जाती है, तो कैसे add होगी, 1,00,000,000 का 10% in 2,3 by 12, क्योंकि यह जो 10% आपको बताया गया है, this is 10% per Inum, 3 महिने ही अगर मैं इस्तिमाल करने के लिए furniture दे रहा हूं, तो 3 महिने की ही valuation भी होगी, 1,00,000, in 2,3 by 12, this will become how much? 2,500, समझ में आगी बास सबको अच्छा अब बात यह आती है कि अगर मान लीजे इम्प्लाइर ने खरीदा ही नहीं है वो ऐसे तो कॉस्ट होगी ही नहीं इम्प्लाइर ने खुद किराये पे लेके लगा दिया है एसी फ्रेज यह सब कुछ इम्प्लाइर ने किराये पे लेके लगवा दिया है इम्प्लाइर के घर जिसका किराये इम्प्लाइर कितना दे रहा है तीन हजार रुपे तो ठीक है अगर इम्प्लाइर तीन हजार कियता है और if such furniture is hired from a third party the actual higher charge is payable for the same such valuation of furniture shall be as reduced by any charges paid or payable for such furniture by the employee during the previous year क्या किता है अगर माल लेजिए उस furniture के average में उस furniture के use के respect में employee कुछ पैसे देता है तो उसको list कर दिया जाएगा क्लियर है ये भी बात है कोई दिक्कत तो नहीं हो यहां तक तो furnishing furnished accommodation है तो बहुत आसान है unfurnished accommodation की value आपको निकालने आती है वो जोड़ दीजेगा उसमें furnishing जोड़ दीजेगा furnishing कैसे अगर employer का asset है तो 10% of the cost per annum और अगर किराय पे लेके employer ने दिया है तो जो भी किराय employer दे रहा है accommodation अगर hotel में provide होता है तब क्या होगा where the accommodation is provided by the employer government or other employer कोई भी employer अगर hotel में accommodation दे रहा है अपनी employee को तो valuation कैसे होगी the value of accommodation salary 24% of the salary paid or payable for the period during which such accommodation is provided or the actual charges paid or payable to such hotel any hotel rent charges paid or payable to hotel का मतलब hotel rent so 24% of salary or hotel rent whichever is lower ये क्या होगी पर क्योसेट पालब 24% of the salary क्या साल पर की salary का 24% से hotel rent को compare करना है नहीं अगर hotel आपको accommodation provide किया गया है 20 दिन के लिए तो ये 24% of the salary भी कितने दिन की है 20 दिन 20 दिन की salary का 24% करना है मतलब आप ऐसे समझ लिए जितने दिन की hotel accommodation आपको provide की गया ये उतने दिन की salary का 24% ठीक है whichever is lower however if the employee pays any rent the value so determines I'll be reduced by the rent actually paid or payable by the employee अगर employee से कुछ recovery की जाती है तो जितनी भी employee से recovery की जाएगी वो क्या किया जाएगा लेस कर दिया जाएगा एक ये बात however if the employee pays any rent the value so determines I'll be reduced by the rent actually paid or payable by the employee the above rules shall not apply in certain cases above rules shall not apply in certain cases मतलब अभी तक जो भी आप valuation सीख रहे थे की केर्स तरीके से rent free accommodation की valuation होगी ये सब apply नहीं करेगा इन तीन situation में यानि इन तीन situation में बात कुछ और ये यानि तो अगे नहीं होगा अगर एक इम्प्लॉई को नई जगा पे पोस्ट किया जाता है और फंदरा दिनों के लिए hotel accommodation पंदरा दिनों तक का hotel accommodation दिया जाता है तो इम्प्लॉई के हाथ में कुछ भी टाक्सेबल नहीं होगाुगा अगे पंदरा दिनों का होटल an accommodation दिया क्यों हो गया बात समझे हैं employer वारन असी से employee को daily shift कर रहा है अब जिस दिन daily shift किया गया है अभी flat की arrangement की नहीं गई है employee में for the time being कहा employee को कि तुम hotel में रहो in the meantime हम flat manage कर देंगे फिर तुम वहाँ पर rent free रहना तो 8 दिन, 10 दिन, 12 दिन, 15 दिन तक की अगर accommodation होटल में है तो employee के हाथ में perquisite valuation नहीं होगी मतलब यह tax free है यह benefit अगर 15 दिन से exceed करता है तो जितना 15 दिन से exceed करेगा वो taxable हो जाएगा मतलब अगर employer ने employee को 18 दिन की accommodation provide की hotel में while shifting shift जब किया था एक place से दूसरे place तो समय 18 दिन तक की accommodation अगर provide की गई है तो ऐसे case में 15 दिन की valuation नहीं होगी से 3 दिन की valuation की जाएगी अब प्रशन यह उठता है सब 3 दिन की valuation करनी कैसे है तो same way 24% of the salary of 3 days तीन दिन का बस 24% salary दीजे और the amount paid to the hotel whichever is lower 24% of salary यहां पे तीन दिन का बस करेंगी क्योंकि तीनी दिन की valuation करनी है Claire सबको अच्छा एक बात बताईए question यह भी हो सकता है बच्चों के मन में यह भी बात आती है कोई जोरी है कि लगातार एक होटल में रखा गया मैं लिजए employee ने पहले तो 5 दिन महंगे होटल में रखा आपको पांच दिन महंगे होटल में और फिर लास्ट के पंदरा दिन आपको या बारा दिन आपको रखा मा लिजए उसमें सस्थे होटल में पांच दिन महंगे होटल में रखा बारा दिन सस्थे होटल में रखा सत्रा दिन आपको होटल में रखा गया है होगा क्या 15 दिन तो exempt हो जाएगा दो दिन taxable होगा अब आप पूछेंगे सर्थ दो दिन कौन से hotel के rent के इसाब से value करें starting में तो महंगे वाले hotel में थे बाद में सस्ते वाले hotel में थे जो मर्जी आए कर लीजे income breaks कुछ नहीं कह रहा है कौन सा करेंगे तब हम सस्ता वाला hotel का कर लीजे valuation 24% of salary of 2 days और rent paid to the hotel in सस्ता वाला hotel rent paid to the hotel, सस्ता वाला hotel for 2 days, whichever is lower तो government is least concerned आपको जो मर्जी आए उस दो दिन का valuation कर लीजे, कोई भी दो दिन कर लेंगे चलेगा, चेक है, और obviously एक taxpayer क्या करेगा जब सस्ता वाले होटल में था उसकी valuation करेगा ताकि perquisite valuation कम आए second point क्या है accommodation provided at certain site or in remote area employer में आपको accommodation provide किया है in a very remote area in an awesome installation site या फिर ऐसे remote area में जहां पे एक highway बन रहा है, ठीकिए 100 km तक अबादी नहीं है बदब workers 200 km दूर से आ रहे हैं वहाँ पे काम करने के लिए बात बताईए वहाँ पे employer को accommodation देना पड़ेगा की नहीं देना पड़ेगा रोज कोई 100-100-200 km अप डाउन थोई ना करेगा वरकर ठीक है कहीं oil exploration का का काम हो रहा है एकदम 600 रपे हो रहा है 100 km तक कोई रहने की जगह ही नहीं है तो निश्यत है employer क्या करेगा वहाँ पे आपको रहने का जगह देगा एक rent free accommodation प्रवाइट कराएगा कुछ temporary houses वगर बनवाएगा कुछ भी करेगा आपको accommodation वहाँ प्रवाइट करेगा अब आप एक बार बताईए is it a benefit? नहीं it's not a benefit moving from employer to employee it's a majority of both employer and employee employee देखिए अपने परिवाद से दूर रहके वहाँ पे खुष थोड़ी ना है उसकी मजबूरी रहना पड़ेगा क्योंकि वो रोज 100-200 km अप डाउन नहीं कर सकता ठीक है बात करते हैं employer की तो employer भी मजबूर है उसे देना पड़ेगा ये benefit otherwise worker मिलेंगे ही नहीं क्योंकि worker रेगुलर अप डाउन थोड़ी ना करेंगे तो worker ही नहीं मिलेंगे तो उसे accommodation देना पड़ेगा तो कहरा है ऐसी मजबूरी वाली situation में अगर accommodation employer ने employee को provide किया है तो employee के हाथ में perquisite qualification नहीं की जाएगी तो देखी क्या है The accommodation provided by the employer shall be a tax-free perquisite if the accommodation is provided to an employee working at mining site or an on-sole oil exploration site or a project execution site or a dam site or power generation site or an offshore site which is of temporary nature ठीक है Accommodation provided a new place of posting on transfer while retaining the accommodation at the other place Employee Delhi में है और Delhi में उसके पास एक flat है Delhi में एक flat भी है जो employer ने दिया है rent free रहने के लिए अब employer employee को कहता है कि आपको Mumbai shift होना है You have to shift to Mumbai और मैं आपको यहाँ पे एक flat भी दे रहा हूँ यहाँ पे आप रहिएगा अब आप Employee कहता है कि mid term आप बात करना है हमसे October number के महिने में बात कर रहे है मेरे बच्चों की school यहाँ पे डेली में है मैं कैसे सब को shift करके mid term मुंबई में आजाऊ Employee कहता है काम करिए आप अपने बीवी बच्चों को डेली वाले flat में ही रखिए यह flat भी आपके पास रहेगा अब मुंबई वाले flat में आप आजाईए जैसे ही session पढ़ाई पूरी होती है यह session जैसे ही over होता है आप क्या कीजिएगा अपनी पूरी family को मुंबई में shift कर लीजिएगा understood क्या situation है कभी कभी ऐसा होता है employer employee को कहता है कि अब आपको new job location पे shift होना है लेकिन उसकी position ऐसी नहीं है कि immediately वो अपनी family को भी shift कर सकता है maybe बच्चों की पढ़ाई नुक्सान हो जाएगी या anything तो ऐसे case में employer ने उसे दो दो flat allow कर दिया है रहने के लिए तो क्या valuation अब दो flat की होगी valuation कैसे होती है पता ही अगर employer का अपना accommodation है तो based on the population of the city और अगर तिराय पे लेके employer ने दिया है तो rent paid off 15% of salary which ever is lower तो will the valuation be done for both the flats तो income tax कहता है नहीं valuation बस एक ही flat की होगी अब प्रक्शन उठता है कि इस वाले flat की valuation होगी कि इसकी valuation होगी employee जो घराना चाहे करा ले 8 flat की valuation होगी ये निश्चित है जिसकी value कम आ रही है उसकी valuation करा लीजिए लेकिन ये जादा से जादा कितने दिन चलेगा 90 दिन, 90 दिन तक अगर आपके पास दो flat है तो एक की valuation होगी 90 दिन के बाद भी आपके पास दोनों flat है तो दोनों flat की valuation की जाएगी for 90 days only one flat valuation shall be done but beyond 90 days both the flats shall be valued okay where on account of the transfer where on account of its transfer from one place to another the employees provided with accommodation at the new place of posting while retaining the accommodation at the other place the value of park usage shall be determined with reference to only one such accommodation which has lower value as determined according to the above provision for a period not exceeding 90 days and thereafter the value of park usage shall be charged for both such accommodation 90 दिनों के लिए एक valuation होगी एक हास की और 90 दिन के बाद फिद दोनों हास की valuation सुरू हो जाएगी आए illustration 14 Ritika submits following information regarding a salary income for the previous year 18-19 basic salary is 16,000 per month wonderful DA forming part of salary for retirement benefit 40% of basic salary एक बात काम करते हैं अब कोई दूसी चीज़ पहले सिखाते हैं basic 10,000 DA 60% forming पार्ट आफ रेटार्मेंट बेनिफिट और बहार लिखा हुआ है 4,000 पता है इसका मतलब क्या होता है अभी फिलाल employee को basic मिल रहा है 10,000 रुटे का और DA हर महीने मिलता है कितने का 4,000 रुपे का ठीक है यह फोर पर मनता है basic 10,000 पर मन जी यह 4,000 पर मनता है बद जब वो रेटायर करेगा तो DA पता है कितना consider किया जाएगा only 60% of 4,000 जब वो रेटायर करेगा तो pension ऐसे determine की जाएगी कि चलो 10,000 रुपे basic दे देते हैं और 4,000 का 60% यानि कि 2400 DA के नाम का 12,400 पर मनत के आसपास की pension बनाई जाएगी समझ में आ रहा है सबको जो bracket में लिखा रहता है तो वो portion होता है farming part of retirement benefit अब एक बात बताईएगे अगर मैंने ऐसे लिखा है basic 10,000 DA bracket में 60% farming part of retirement benefit और यहाँ पर लिखा हुआ है 30% पता है इसका मतलब क्या होता है DA is 30% of basic अगर हमसे percentage में DA लिखे हुए तो that is percentage of basic इसका मतलब यह होता है कि अभी फिलाल current भी current में उसका basic 10,000 है और उसका DA 3,000 रुपए है लेकिन जब वो retire करेगा तो क्या consider किया जाएगा basic तो 10,000 रुपए consider किया जाएगा और retire करेगा तो DA consider किया जाएगा 3,000 रुपए का 60% 3,000 रुपए का 60% यानि कि 18,000 रुपए समझ में आए सबको कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है जब भी percentage बाहर की तरफ डिये 30% लिखा हुए तो 30% of what 30% of the basic अब ब्रैकेट में जो लिखा हुआ है वो क्या होता है जितना अभी डिये है ये 60% किस पर अप्लाई करेगा basic पर नहीं ब्रैकेट के अंदर वाला परसंटेज अप्लाई करेगा existing डिये पे और जो डिये का परसंटेज आउटर में दिया रहता है ब्रैकेट के बाहर वो अप्लाई करता है basic पे basic पे apply करके current डिये पता चलेगा current डिये पे जब हम bracket वाला percentage अप्लाई करेंगे तो retirement के समय डिये कितना consider होगा ये पता चलेगा ठीक है अगर हम ऐसे लिखते हैं तो इसका क्या मतलब होगा basic 10,000 डिये bracket में forming part of retirement benefit बहा लिका हुआ है 40% इसका मतलब ये होता है कि current position क्या है basic 10,000 रुपए का है और डिये कितना है currently 4,000 रुपए retire होने पे क्या position होगी basic कितना basic 10,000 रुपए और डिये कितना डिये कितना forming part of retirement benefit का मतलब है पूरा पूरा forming part of retirement benefit इसका मतलब होता है 100% अगर हम डिये के पाद bracket में लिखते है forming part of retirement benefit that means the full is forming part of retirement benefit that means at the time of retirement also तो डिये साल भी considered 4,000 और लिए सब को समझ में आया अचा अगर हम ऐसे लिखते हैं तो basic 10,000 डिये 40% that's all bracket में कुछ नहीं है तो इसका मतलब होता है अभी फिलाल current basic कितना है 10,000 डिये कितना है 4,000 retirement के समय basic क्या consider किया जागा 10,000 डिये कितना निल योगि bracket पे कुछ भी नहीं है मतलब nothing forms part of retirement benefit अगर सिर्फ लिखते हैं forming part of retirement benefit तो इसका मतलब होता full forming part of retirement benefit 100% forming part of retirement benefit आईए question समझते हैं अब basic 16,000 पर मनत है 40% DA है मतलब 16,000 का 40% ये apply करेगा इस पे और DA के पाद bracket में लिखा है forming part of salary for retirement benefit percentage नहीं बता रहा है इसका मतलब है 100% और कुछ भी bracket में लिखा होता है तो इसका मतलब 0% city compensatory allowance city compensatory allowance ये fully taxable होता है children education allowance 200 रुपे पर मनत पर चाहल मिल रहा है दो चिल्डेंग के लिए 100 पर मनत पर चाहल exempt हो जाता है transport allowance जो होता है handicap employee के लिए तो exempt है लेकिन normal employees के लिए taxable है तो ये भी पूरा taxable है she is provided with rent free unfurnished accommodation which is owned by the employer owned by the employer इसका मतलब है कि based on population क्या किया जाएगा valuation की जाएगी owned by the employer तो किराय नहीं दे रहा है जब किराय देता है तो 15% of salary और rent paid whichever is lower जब किराय नहीं देता है तो based on population confuse करने के लिए बढ़ी सुन्दर बात लिख रहा है fair renter value of the house is 24,000 इसका क्या चाहर ड़ना है हमको किरा है कि market value के इसाब से जो मकान employer own कर रहा है चिक है उसकी value 24,000 रुपे पर रेनम है इस बात से कोई फर्क नहीं पता you have simply to see the population of the city compute the gross salary assuming accommodation is provided in a city having population not exceeding 10 lakh as per 2011 census यह part में कहे रहा है 10 lakh है तो बताओ 10 से 25 है तो बताओ 25 से ज़्यादा है तो बताओ हम बस इसको solve करते है अगर 10 lakh तक की population है तो क्या होता है 7.5% of the salary लिया जाता है चिक है चलिए हम रुख देखते है तो इसको क्या-क्या दिया गया है basic da cca children education alliance transport alliance और एक rent free accommodation यह दिया गया है ठीक है unfurnished है यह दिया बखिएगा कोई furnishing नहीं है तो computation of salary कैसे किया जाएगा illustration 14 computation of salary of Ritika ay 19-20 क्या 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 आइटम में सब लिखते जाएए basic basic salary इसकी कितनी है 16,000 पर मन तो 16,000 इंटू 12 कर दीजिए da da 14 40% है calculate कर यह पहले 16,000 इंटू 12 1,92,000 फिर कीजिए का da 19,000 का 40% तो ला जाका 40% निकालेंगे तो 12 से multiply करना पड़ेगा यह की बात है सीधे बार से multiply करने के बाद जो आया है उसका 40% निकाल दीजिए 76,800 आ रहा है da के बाद city compensatory allowance है this is fully taxable students तो 300 इंटू 12 कर दीजिए 36,800 हो जाएगा then उसके बाद children education allowance है कितना मिल रहा है बच्चों इसको 200 रुपय पर चाहिल दो चिल्डें के लिए 200 रुपय पर मंद का मतलब होगी है सालवर का 2400 रुपय एक बच्चे का दो बच्चों का रतालिससो रुपय मिल रहा है तेक है इसमें से exempt करा लिजे बच्चों 100 रुपय पर चाहिल पर मंद तो 12 महीने का 12Shot रुपय एक बच्चे का प्रांस्पोर्ट अलाव गर से आफिस आफिस से घर ये हैंडिकैप इंप्लॉई को तो एक्जिम्शन है यहां पे 32 रुपए महीने की नॉर्मल इंप्लॉई को नहीं है तो एटीन हंडेड इंटु ट्वल पूरा डेक्समल हो जाएगा अठारा सो इंटु बारा एक्केस जाएग छेस तो फिर उसके बाद आपको लिखना होगा रेंट फ्री अक्मोडेशन ये भी तो वैल्यू करना है तो एटीन है जिसमें लिख दीजिए वर्किंग नोट वन ठीक है और थोड़ी सी जगह छोड़ दीजिए अब इसको फाइनल कैलकुलेशन करने के लिए वर्किंग नोट वन हैडिंग आद दीजिए जिसमें लिखिए रेंट फ्री अक्मोडेशन कौन सा केस है अक्मोडेशन ओन बाई इंप्लॉयर का केस है तो वैल्यू क्या ली जाएगी बेस ऑन दो पॉपलेशन ओज़ दशिटी अप तो तैन लैक है पॉपलेशन अप तो तैन लैक है अप तो तैन लैक के पॉपलेशन में सेवन पाइन परसेंट उप सेलरी लिना है टीक है, salary का मतलब क्या होता है, आपको बताए कि बेसिक जोना होता है, उपर से लिजे 7.5% of salary, क्या क्या जोना है, basic लेना है, हाँ लेना है, 192 जो दीजे, डीए लेना है क्या, हाँ डीए लेना होता है, retirement benefit वाला हो, चांस की बात यह है कि यहाँ पर पूरा का पूरा डीए retirement benefit वाला है, तो 76,800 भी ले लिजे, ठीक है, प्लस, सभी taxable allowances लिए जाते हैं, तो आपको 3600, 2400, 21600 सब लेना पड़ेगा, 3600, 2400 और 2100 सब लेना पड़ेगा, जो लगाईए इसके, 21600 है ना, 3600, 2400 और 21600, टोटल कर लिजिए, कितना हा रहा है, 296,400, टेक है, इसका 7.5% कर लिजिए, 7.5% of salary is equal to 7.5% into 296,400, 296,400 into 7.5%, बाई जा दो सथी सुचा, बाई जा दो सथी सब उपर ले जाईए, लिख दीजिए यहाँ पर, देख लिजिए एक बाई calculation ठीक से, तो देखें, question confuse करने है कि लिए आपको fair rental value दे रहा है, rental value का कुछ करना ही नहीं है, rental value की ज़ता में तब पढ़ती है, जब किराय पे लिया हो, employer की, किराय पे तो लिया नहीं है, अपना मकान था, employer का, तो निकाल दी है, हमने 7.5%, और राइट कर दी है, आपके, अचा, अब B or C situation जो question में था, उसमें क्या करेंगे, कुछ नहीं करना है, बस exactly एक ही अंतर आएगा, जहाँ पे हमने 7.5% किया, वहीं पे 10% कर देंगे, तो यह हो जाएगा, आप 15% कर देंगे, तो यह वाला अंसर दिया जाएगा, total कर लीजिए अब इसके, फीन लाग अठारा जाएज़, छेस्वा, प्राइज प्राइज प्रीजिए, इसके, टेकें और रेंट एट 24,000 पर इनम अच्छा ओंड नहीं था अब 24 या रुपया किराया था इसकी बात कर रहा है compute the value of rent-free accommodation तो ठीके 24 या रुपया रेंट paid of 15% of salary तब होता है 24,000 15% of salary कितना हो जाएगा 296,400 इंटो 15% 296,400 इंटो 15% 296,400 इंटो 15% 44,460, whichever is lower value of perquisite हो जाएगा value of rent-free accommodation RFA लिख देना है सौट में value of rent-free accommodation lower of the two हो जाएगा 24 या रुपया lower of the two दिखा जाता है ना 24 या रुपया रुपया एड होगा यहाँ पे यहाँ जहाँ पे 22,230 आपने जोड़ा है इसी की जगह पे क्या हो जाएगा 24 या बस यह इंतर है rent paid of 15% of salary, कोई दिक्रत नहीं नहीं हो रही है चलिए आज की class यहीं पे समार्थ करते हैं बिकास अगला जो valuation है ना motor car का वो एक लंबा valuation है तो we'll start with fresh mind in the next class valuation of motor car इस class को यहीं पे stop करते हैं we'll stop over here hello everyone आज की class में आप सीखने वाले हैं motor car valuation basically अगर employer employee को motor car benefit देता है तो उसकी valuation के अपने income tax में rules है कि कितने रुपए का benefit employer ने employee को दिया है अगर employer employee को car देते कह कि जो इससे घुमो फिर रोएस करो तो यह कितने रुपए का benefit है तो कि इसकी valuation income tax मुझे बताएगा और वो जो value आएगी that would be taxable as perquisite in the hands of employee लेकिन मुझे उससे पहले यह समझने की जुरत है कि benefit कभ है employer employee को car देगा तो क्या हमेशा benefit है मतलब car दे रहा है ऐसा नहीं कि car दे दिया कि लो अगर खुद रख लो उसने car दिया है employee को ताकि वो उससे कहीं जाना आना है तो वो कर सकता है मतलब use करने के लिए car दे रहा है ध्यान दीजेगा the valuation that we are going to study is for the use of motor car it's not basically giving of motor car by the employer to the employee it's the use of motor car अभी बात बताएगी employer employee को car दे दे उसमें petrol भी भरवा के दे दे और बोली employee से जाओ office के काम से फलानी जगा और काम करके चले आओ तो क्या आपको लगता है employer ने employee को कोई benefit दिया है नहीं कोई benefit नहीं है office के काम से भी जाता तो genuine सी बाते employer अपना अगर convince दे रहा है petrol employee भरवा ले तो इसमें कोई employee को benefit नहीं मिल रहा है अगर employer employee को car दे दे उसमें petrol भरवा दे और employee से कहे जाओ बीबी को picture देखा लाओ तो अब benefit है employer से employee को तो basically हम लोग क्या करेंगे सबसे पहले तो हम लोग यह समझते है कि ऐसी कौन-कौन सी situation है motor car से related जहां से employer से employee को benefit मिल रहा है क्योंकि हम perquisite valuation करने वाले हैं हम benefit की value करने वाले हैं employee को कितने रुपए की benefit मिली और फिर हम उस पे employee के हाथ में tax लगा देंगे तो यह बात समझना जरूरी है कि benefit है कहां अगर employer में employee को card दिया है तो benefit हर जगा नहीं है हमें देखना होगा कि उसका क्या use employee ले रहा है और accordingly हम decide कर पाएंगी कि benefit है कि नहीं है तो यहां motor car valuation में basically दो तरीके की बाते हुई है एक बात हुई है कि employer अपनी car दे देता है employee को सिर्फ का petrol नहीं भरवा रहा है दूसरी बात हुई है कि employer ने car दे दिया साथ में petrol भी भरवा के दे दिया तीसरी बात तीसरा benefit क्या employee अपनी car लेके office आता है लेकिन आने जाने के लिए petrol employer भरवा दे तो भी तो benefit है हाँ benefit तभी है जब निश्चित सी बात है कि वो car अपनी personal use कर रहा है और petrol employer भरवा दे उसमें तो तरव तरव की benefits की पहले मुझे क्या करनी होगी we have to understand की benefit कहाँ भी है तो एक काम करता हूँ मैं इस valuation को समझने से पहले पहले समझते की benefit कहाँ है चुकि जहाँ benefit है वही value करेंगे जहाँ benefit है यह वहाँ valuation चाहिए है यह तो मैं एक काम करता हूँ आपको इस कदर सिखाता हूँ valuation of motor car car running and maintenance running and maintenance का मतलब है कี่ running और maintenance का क 750 व्यर करता है क्या कार में हम लिखेंगे कार किसक्य है running and maintenance में हम बताएंगे running and maintenance का करता है running का मतलब समझ दो ना petrol, diesel, 가डी में जो भी डलता है running, गाडी को run कराने के लिए जो खरचा होता है मिंटेनिस मतलब अभी कुछ खराब हो जाता है तो रिपेर मिंटेनिस कौन कर आता है तो रनिंग मिंटेनिस का करचा कौन करता है और परपस क्या होता है कार का इस्तिमाल क्यों होता है और फिर हम रुख डिसाइड करेंगी क्या बेनिफिट है की नहीं है इंप्लोई को इंप भी जहां से सुन रहे हैं? अब कुझे बताएंगी कि employee को फायदा मिल रहा है कि नहीं? कार employer की है, running maintenance वो भी employer कर रहा है, उसमे पेट्रोल लीजल जो भराना है वो भी employer भरवाएगा, गाड़ी कभी खराव राब होगी तो वो भी वही बनवाएगा, अले employer की गाड़ी, employer ही सार हम से employee हाथ लगा सकता है, नहीं तो employee हाथ नहीं लगा सकता है उस कार को, क्या benefit है employee को? Is there any benefit flowing to employee? क्या आपको लगता है कि employer ने employee को कुछ फायदा दिया है, जो employee के हाथ में taxable होना चाहिए, salary की तरह, नहीं, कोई benefit नहीं है, अब पता है, इस से मेरा confidence बढ़ा है, मुझे समझ में आ रहा है, कहा valuation सीखना है, यहां नहीं सीखना है, अच्छे यह एक बात बताईए, employer की car है, employer ही उसका running maintenance करता है, लेकिन उसका use employee personal करता है, यह purpose क्या है, परपस का मतलब है, use by employee में बता रहा हो, employee क्या करता है इस कार का? employer की गाड़ी, उसमें तेल भी employer भरवा की देता है, वर employee personal use करता है, बीबी को सबजी खरीदवाने कार से लेके जाता है, मूवी तो लेखे जाता ही है सबजी खरीद्वाने भी कार से लेखे जाता है क्यों? क्योंकि employer की गाड़ी है तेल भी employer का है तो लेजाओ गुँमाओ बीबी को सब्जी दिलाने भी ले जाता है सब्जी मंडी भी खार जाती है employee के लिए जल्दी से बताएए बेनिफिट है की नहीं इंप्लोई को येस है तो यहां सीखेंगे हम कि कितने रूपए का बेनिफिट है वो ध्यान दीजिएगा कौन बताएगा इंकम टेक्स बताएगा चीक है अच्छा अब बताएए इंप्लोईर की गारी है ठीक है रणिंग मेंटेनेंस भी इंप्लोईर कर रहा है इंप्लोईर कर रहा है मैं ही सब खरचा भी कर देता हूँ और यूज जो है उसका मैं स्वाट में लिक रहा हूँ पी-ओ-पी-पी इसका मतलब क्या है मैं बतादू पार्ट्ली ऑफिशियल पार्ट्ली परस्नल पी-ओ-पी-पी मैं बोलूगा हम इसा इतना बड़ा बुलने में न गले में दर्द होता है मेरे पार्ट्ली ऑफिशियल पार्ट्ली परस्नल मतलब थोड़ा सा ऑफिशियल इस काम भी और थोड़ा सा परस्नल भी मतलब employer काता है जो करना है करो घरेलू काम अपना करना है वो भी इसी काड़ी से कर लो office का काम करना है वो भी कर लो P.O.P.P. यूजए ठीक है अब मैं एक बार बस बोला हूँ पार्टली officer पार्टली person अब पूरे class में मैं क्या बोलूँगा P.O.P.P. बोलूँगा आप से याद रखिएगा P.O.P.P. का मतलब ठीक है मिरी आदत P.O.P.P. बोलता हूँ बाल लंबा है यह सब employer की काड़ी employer ने तेल भरवाया P.O.P.P. यूजए क्या आपको लगता है employee को कोई फाइदा है हाई या ना है फाइदा तो है ही है भाई अरे office की काम से जाता है तो personal भी तो लेके जाता है ना फाइदा है benefit है employee की आदमी चलिए और देखते है employer की कार है उसमे तेल employee भरवा दे रहा है चीक है कार तो employer की है लेकिन तेल उसमें कौन भरवाता है employee और उससे यूज़ होता है official गारी जाती है office के काम से employee तेल भरवा के अपने पैसे से employee तेल भरवा के office के काम से गारी को लेके जाता है employee को benefit हुआ अरे भगवान benefit नहीं हुआ उल्टे उसने असान कर दिया employer के उपर राइट यहां कहा benefit हो रहा है कोई benefit नहीं है अच्छा अब बदावचा employer की गाड़ी है तेल employee भरवा रहा है मैं कहना हूँ तेल तो employee भरवा रहा है लेकिन ले जाता अपने personal काम से है कोई फादा है फादा है अरे अपना तेल भरवा रहा है तब के फादा है फादा है क्या कार तो मिली है ना फादा है येस फादा है कार तो मिली है पता है इससे हम लोग बहुत हद अथक income tax समझ जाएंगे इतनी सोच अगर आपने develop कर ली ना मज़ा आ जाएगा देखिएगा अब मेरे साथ पढ़ने में भी अभी तो मैं आपको लोग खोड़ी ना बता रहा हूँ कि income tax में क्या लिखा है बस ये सोच अभी आपकी develop कर रहा हूँ अब देखिए employee की गाड़ी है employee इसमें तेल भरवाएगा और P.O.P.P. उजोगा car employee में देदी का लो गुमाओ जहां गुमाँ ना है लेकिन अपना तेल भरा के गुमाओ office के काम से भी ले जाता है employee अपने काम से भी ले जाता है कुछ फाइदा है है क्या देखिए आपको यहां पर लग रहा होगा तेल तो अपना भरवारा है वो office के काम से भी ले जा रहा है चलिए सोचेंगे निश्यत है कि यहां फाइदा है लेकि बहुत कम है बहुत कम फाइदा है तो income tax भी तो यह बात समझता है बताएगा कितने रुपए का फाइदा है फाइदा है कि नहीं बस यह बताओ भई कार तो मिली है ना कार तो मिली है और थोड़ा बहुत personal काम भी वो करी रहा है ठीक है अब party official party personal का मतलब है थोड़ा office का का काम करता है थोड़ा अपना काम करता है अब यह थोड़ी ना मैंने बात कहा कि कितना अपना काम करता है कितना office का करता है तो आप भी समझ पाते हो जास सोचो कौन employee अपना तेल भरवा देगा office के काम के लिए अरे होता यह होगा party officer party personal कह रहे ना कि थोड़ा office का का काम होता है थोड़ा खरेलू तो अब थोड़ा का मतलब क्या होगा हो सकता है 5-10% काम office का होता है 90% तो उसका खुद का काम रहता है इसलिए वो खुद का तेल भरवा देता है मकसद समझने के कोशिश करो practical भी बनो ना ऐसा थोड़ी ना है कि यह सब theory किताबों में बस लिखा है अरे जो दुनिया में होता है वही कानून है और क्या अब एक बाद बताओ क्या इस case में आपको लग रहा है फादा है कि नहीं employee को हाँ या ना भोलो बिलकुल फादा है गाड़ी मिल रही है ना फादा है चिक है आपको कि सर अपनी तेल भरवा कि आफिस की गाम से रहे आफिस का काम बहुत जदा होता ही नहीं होगा तब ही बरवा रहा है नहीं पर ऐसी situation आएगी ही नहीं ठीक है आच्छा और क्या डिसकस किया जाए अब देखिए कार employee की है employee की गाड़ी के case में हम समझ गए अभी तरह हमको समझ में आ गया देखिए जब भी employee की कारती और employee उसमें तेल भरवा रहा था बदले employee की कारती ओफिसिल यूज हो रहा था तो कोई benefit नहीं है अगर employee की गाड़ी है तेल employee भरवा दे या employee भरवा दे अगर वो personal यूज कर रहा है या P.O.P.P. उसकर रहा है तो benefit है कुछ फाइदा है अब मैं बात करने जा रहा हूँ कि कार employee की है कार employee की है उसमें तेल भी employee खुद भरवा रहा है अगर जब कार भी employee की है अपना तेल भरवाता है अपनी गाड़ी है तो उसको फाइदा employer कहां से दे दे रहा है अरे इसका कोई भी प्रयोग करे any use कुछ भी करे कोई फाइदा नहीं है अगर office का काम कर रहा है तो उल्टे आइसान कर रहा है employer के उपर अपनी गाड़ी ला रहा है अपना तेल लगा रहा है और office का का काम कर रहा है तो तो आइसान कर रहा है अगर वो अपर्सनल कर रहा है तो इंप्रॉयर ने उसको दिया क्या है अरे तो विलकुल रे जा सकता है बूभी को मुमने उसकी गारी यह उसका तेल है और अगर प्योगSil कर रहा है तो तो घर का करने का पूरा हक है उसकी गारी है उसका तेल है और पीओ पीपी कर रहा है तो भी कोई benefit तो है नहीं बलकि employer को benefit उल्टे दे रहा है वो तो employer पहciljin कर रहा हुश को कहा benefit मिला हमı दों बात करें रहर है employer so employee को benefit कितना है क्योंकि income tax को tax le़ाना नए employee से tax لेना है देखो तुमको employee ने salary तो दी ही है, एक लाट रुपया महीना, साथ में ये कार भी दिया है ना, तो ये भी तो benefit है, employee ने दिया है तुमको, इसका भी tax लाओ, tax लेना है employee से, अच्छा तो यहां पर नहीं होता है, यानि employee की गाड़ी है, तो भी ये तेल तो employer को भराना पड़ेगा, तभी ये सब बात employee, employee ने तेल भरवाया, official use कर रहा है employee, कोई फायदा, employee की अपनी गाड़ी, तेल employer भरवा दी है, का आफिस के काम से निकले जाओ, कोई फायदा employee को, बोलो, हाँ, नई, कोई फायदा नहीं, employee की गाड़ी है, employer उसमें तेल भरवा दी है, बोलो, जाओ मजे लो, परसनल काम करो अपना, अब बोलो, फायदा है, बिलकुल है, बहुत सुन्दर, बहुत अच्छे, employee की गाड़ी है, employer गालो, तेल भरवा देता हूँ मैं, इसमें, और P.O.P.P. उसकरो, बेबी को सबजी दिलाने ले जाओ, मॉल ले जाओ, पिक्चर देखाओ, सौपिंग कर रहाओ, और आफिस के काम से भी जाओ, फायदा है, है फायदा है, यहाँ भी है, बच्चों अगर इतनी बात आप समझ रहना, तो आप महान हो, आप महान हो, आपने आदा कानू पढ़ है, आईए, आजाओ, आइम चिंजिंग दा स्लाइट, ठीक है, वैलवेशन अफ मोटर कार, ओन्ड और हायद बाई इंप्लॉयर, ओन्ड और हायद बाई इंप्लॉयर का मतलब है, कार किसकी है, इंप्लॉयर की है, चाहे उसने खरीद रखी है, चाहे किराएं पिल लीगी है किसी से किसी कार है इंप्लॉयर की ठीकि तो आपको इससे मतलब नहीं होना चाहिए जब मैं बूलता हूं कि इंप्लॉयर की गाड़ी है तो इससे क्या मतलब है कि इंप्लॉयर खरीद के लाया है या किराय पे लिया है दिया ना इंप्लॉयर को ठीकि तुम बात दोनों बराब कोई इसके बाद रूप गए चुप हो गए चार्ट में कुछ बोली ने रहे और यूज्ट बाइँ इंप्लॉई अब इसमें मैंने कहा कि इंप्लॉई की गाड़ी है इंप्लॉई यूज़ करना ओविसली इंप्लॉई था देख लिजिए अगर आप को भिस्वास नहों employer की गारी चिक है और exclusively for official purpose यह है employer की गारी में exclusively for official यहاں है और employer की गारी मी exclusively for official यहां है एक बर मैंने बड़ा था कि तेल employer भर आए एक बार मैंने बुला कि तेल मैं employee भर आए कोई भी भर आए दोनों ही केस में क्या है कोई benefit नहीं है आपने cross किया था याद आ रहा है तो देखें law भी तो यही कह रहा है जब exclusively for official है तो law कुछ बोली नहीं रहा है कि किसने तेल भराया कहता है गाड़ी employer की है office का काम हो रहा है किसने तेल भराया law खुत नहीं कह रहा है क्योंकि आपने भी कहा कुछ मतलब रखा चाहे तेल employer भराया चाहे employer भराया दोनें में कहा कि कोई benefit नहीं है तो law भी यहीं कह रहा है कोई benefit नहीं है if specified document maintained लेकिन क्या कहता है law कहता है justify करने के लिए कागज होना चाहिए employee के पास basically record होना चाहिए कि इतनी बार हम गाड़ी निकाले थे office से और जितनी बार निकाले थे सब office के उपयोग के लिए था तो basically जब जब employee गाड़ी निकालता है ना तो उसको injury करनी पड़ती है उसकी जब भी office की गाड़ी निकालेगा तो उसको इतनी पड़ेगी कि इस date को इस time पे मैंने गाड़ी निकाली right और इस काम के लिए मैं गाड़ी को लेके गया था clear है आपको फिर उसके बाद देखिए exclusively for private purpose अगर private purpose के लिए दे दिया ठीक है तो आपको देखना है कार दिया या कार के साथ साथ पैट्टोर भी दिया तो अगर कार दिया तो जानते हो हम रोग ने ये पहले भी देख रखा है कई जगा कि जब भी employer employee को कोई asset use करने के लिए देता है ना तो 10% of the cost माल लिया जाता है कि use की value है चिक है और अगर petrol भरवा है तो जितने का petrol भरवाया है वो पूरा-पूरा employee को benefit है अब एक बात बताओ हम ऐसी दे तुम से ऐसे पुछते है कि employee ने employee के employee ने क्या किया साल भर का petrol भरवाया एक लाग रुपया का जो employee use करता था का तो कितने रुपय का benefit employee को दिया है तो आप बोलोगे एक लाग यही तो benefit है एक लाग का petrol अगर हम भरवाया है और employee लेके कार को घुमा है तो एक लाग रुपय का benefit किसको मिला है employee को मिला है दूसी बात अगर माली जी मैंने पांस लाग रुपय की उसको कार दी और साल पर भी एक लाग रुपय का तील भी भरवाया है तो कहता है कि अगर पांस लाग रुपय की कार तुम ने दी है ना तुम मानडो कि साल पर में उसने पचास जार रुपय घिस दिया तो पचास जार का benefit दे दी है और एक लाग रुपय का तेल भरवाया थे तो एक लाग रुपय और जोड़ दो तो पचास जार उनेक लाख, देड लाख हो गया अब जास सोचिए मैंने उसको एक दस जार रुपे महिने का ड्राइवर मी लगा के दिया उस इंप्लाइवर को, कि लो ये ड्राइवर तुमको हर जगह लेके जाएगा, तो साल बर का एक लगभी जा मैंने ड्राइवर वाले को दिया वो भी जोड़ दीजिए वो भी तो इंप्लॉई को भी बेनिफिट है मैंने एक ड्राइवर रखा और बुला इंप्लॉई तुम इससे भूं होगे बस ओनली प्रिशनल यूस प्राइवेट यूस तो वो भी जोड़ किया है ड्राइवर रिखाम्धाव को ड्राइवर को दिये हो वो जोड़ दो इंप्लॉई की हाथ में क्योंकि वो जिए और किसलिए है उस इंप्लोई के लिए तो टयों प्राइवेट यूस करता है लाहएं लिए इंप्रसंट व्यश्ञहां करत रेड का सव्सी educate कार की कोस्ट का मानलो की इंप्लोई ने यूज कर लिया तो 10% per annum of the cost or higher charges अगर तुमने खरीदा था तो 10% of the cost जो लो और अगर किराय पे लेके कार दिये एंप्लोई को तो जितना किराय दे रहे हैं मानलो हमने 1,00,00 रुपए साल के किराय पे कार लिये तो एक लाग और कार लेके किसको दे दिये एंप्लोई को तो एक लाग उपए का दा फाइदा तुमने इंप्लोई को दिया है तो जितना किराय वो जोड़ दो लास्ट में कहता है less amount recovered from इंप्लोई इंप्लोई से अगर कुछ पैसा रिकावर कर रहे हो तो वो घाटा लो मान लीजे इतना सब कुछ मैंने इंप्लोई को दिया और इंप्लोई साल वरका मुझको पजाज जार रुपए देता है इस बात के मैं उससे लेता भी हूँ कि यह तुमको कार मिली है पैट्रोल भर वाता हूँ पजार रुपए तुम वो साल के देने पड़ेंगे तो पजार रुपए अरलेस कर दीजे बेनिफिट में से आपको समझ में आईगी नहीं बात मैं आपको फिर से बुलो मैंने इंप्लोई को एक कार दी है 4,000,000 रुपए की चैके है पैट्रोल उसमें भर वाया है साल भर में 60,000 रुपए का उसको मैंने ड्राइवर भी दिया है जिसकी साली मैं भरता हूँ उसकी सालरी है 50,000 रुपए साल की चैके है और मैं इस इम्प्लोई से कहता हूँ कि तुम्हें मुझे देने होंगे इससे मैं रिंबर्समेंट लेता हूँ मैं पैसे ले लेता हूँ इससे साल बरके मालोप 25,000 रुपया बस अब मैंने कितने रुपय का बेनिफिट इस इंप्लोई को दिया है तो देखो कहता है कि बेनिफिट क्या दिये और ये इंप्लोई कार का कौन सा यूज़ करता है प्राइविट यूज़ पूरा प्राइविट जितने का पैट्रोल भरवाए हो सब इंप्लोई का ही तो फायदा है पूरा 60,000 अपने इंप्लोई तो गुम रहा था प्राइविट ड्राइवर की जो सैलरी हम 50,000 रुपे दे रहा है वो ड्राइवर कौन सी गाड़ी चला रहा है वो जो इंप्लोई लेके गुमता है चीक़र तो 50,000 रुपे उसकी सैलरी भी बेनिफिट है कार 4,000 रुपे की दिये हो तो 4,000 लग का बेनिफिट नहीं है क्योंकि कार वो रख नहीं लिया है कार वो इस्तेमाल करता है बस वो कार किसकी है अभी भी इंप्लोयर की है तो हम 10% मान लेता है कि 10% कार की कौश्ट का मान लो कि इंप्लोयी ने यूज कर लिया तो 40,000 रुपया ये हो गया कितना हो गया टोटल देखिए एक लाग पचास जार पच्चेस जार तो मैंने लेही लिए इंप्लॉई से तो बेनिफिट कितने का दिया एक लाग पच्चेस जार क्या ये बात समझ में आई चीक है तो यही कह रहा है बड़ा सुंदर सा कानून है सिंपल सा है अब आई अगरी बात पे आते है अचा आपको अबचेस सिंप कार दिया है तो तो बहुत आसान सी बात है ना मैंने तू सब अलग-अलग करके समझा दिया अज़ सिंप कार दिया होता तो तो 4 लग-Plus 10%チャली चार कहते है सिंफ पैटल दिया होता सर तो तो जो पैट्रोल का पैसा है वो जोड़ दो सिर्फ ड्राइवर दिया होता तो जोड़ लो ना भाई सिर्फ ड्राइवर का होता तो पजाश जार कहते है बेनिफिट दिया है अचा पैट्रोल लो ड्राइवर दिया है तो तो पेट्रोय द्राइवर दोनों चोड़ों ये दोनों हो जाथा पैसा लिया है जितना – गटादीजिके कोई गट्राई नीए अब देखिये – पार्ट्री आफीशिल पार्ट्री पर्सिनल यूस – P.O.P.P दोनों इस्तिमाल होता है तो दोनों इस्तिमाल होता है तो अब हम इसमें दो बाइफर्गेशन कर रहे हैं कि सिर्फ गारी दिया है या गारी के साथ पैट्रोल भी इंप्लॉयर ने इसका मतलब हो गया कार प्लस पैट्रोल दोनों इंप्लोयर दे रहा है ठीक है तो अब इंकम टेक्स क्या क्या रहा है देखिए पीओ पीपी उस है बात समझने की गोशिस कीजिए अगर एक इंप्लोयर ने पांच लाथ रुपे की कार दे दी इंप्लोयर को उसमें साल वर में पचासजार रुपे का मालीजे पैट्रोल भी भरवा दिया तो इंप्लोय दोनों काम करता था ना उससे आफिस का काम भी करता था आख खुद का भी तो अब सीधे सीधे कह दो कि 50 रुपे का पैट्रोल इंप्लोय का बेनिविट है तो यह तो गलत हो जाएगा क्योंकि दोन maintain करेगा कब office के काम से गया कितनी दूर गया ठीक है तो हम कहेंगे अच्छा ये पुरा हिसाब किताब बनाएगा कि कितनी बार office के लिए गया कितनी बार personal काम से गया और फिर उसके basis में बाढ़ दिया जाएगा कार की mileage के हिसाब से बाढ़ दीजिए हम कहीं कि पहले तो ये बताओ इतना कितंबा पॉसिबल है दूसरी बात अच्छा माल लो अब ये office है यहां से मैंने उसको office के काम से भीजा कार से कार लेके वो चला गया office के काम से यह दी कार कार से office के काम से गया यहाँ पर यहां पर मैंने बेजाता उसको अब उस इंप्लॉई का थोड़ी दूर पर यहां पर उसका ससुराल है यह ससुराल है उसका अब वो सुचा आफिस की काम से यहां तक आई हैं तो बगल में ससुराल भी मिलेते हैं और फिर चले जाएंगे आफिस तो अब यह वाले ट्रिक को कामס तरिक मानी जाएंगे इसका किलो मीठर की दर गिने परसनल गिने की official गिने यह अफिस की काम से उसको एक मौल में बेजा था ऊफिस की काम से मौल में गया था प्रिक हैंगे अब उसने बीबी को भी यही बताना चाहता था कि पॉसिबल नहीं है, income tax कहता है कि अब हम क्या करते है, dummy figure, हम income tax कहता है कि dummy figure हम बैठा देते हैं, कितना benefit मालने के, बस, income tax कहता है दिमार्ट मत लगाओ, कितने रुपए का benefit है, हम खुद बता देते हैं, इधर आजोड़ दो employee के हाथ में, कहता है, up to 1.6 liter cc up to 1.6 liter cc का मतला हो गया, 1600 cc की कार है अगर, अगर 1600 cc तक की कार है, तो 1800 रुप्या महिना, 1800 पर बन साहल बी taxable, income tax कहता है, कितना employee office का use किया, कितना personal किया, इसा बताना बड़ा मुश्किल है, सीधा एक dummy figure income tax कहता है, 1800 रुपया महिने का employee का employee का फायदा है, सीधे बोलेंगे, रटलो आप, कि अगर P.O.P.P. use है, ठीक है, और employee गाड़ी और तेल दोनों दिया है, तब यह मानदा है, गाड आप्टेक्स ने मान लिया, 1800 का फायदा है, ठीक है, 1600 CC की कार का मतलब हम पता है, अपनी language में हम ऐसे बोल देते है, छोटी कार, अगर छोटी कार employee ने दिया है, तो 1600 रुपय महिने का फायदा है, एक्सीडिंग 1.6 लीटर CC, अगर 1600 CC से बड़ी कार है, ठीक है, तो 2400 रुप इंप्लॉई को तो कम फायदा है, बड़ी कार दिया तो ज्यादा फायदा है, ठीक है, तो 1600 CC की गारी अगर है, 1600 CC तक की गारी है, आप समझते हैं ना ये सब 1600 CC, कि नहीं समझते हो, पता नहीं समझते हो कि नहीं मुझे पूछना पढ़ेगा आपको, इनुवा गारी कितनी CC की है यह बड़ी गारी है ठीक है इनोर आप्रोक्सिमिट्ली आइढेंक सायब 2000 सीसी की गारी है ठीक है 1600 सीसी जो बड़ी कार हुई ठीक है अच्छा इक बात उताओ आई-त्इन, राईट हूंड़ाई की जो गाड़ियां है, आई-त्इन, I-20 ये सब कितने सिसी की गाड़ियां है? ये सब बारासुु. चुटी गाड़ी कहती है. ठीकिया, सोन्हिंध स्टी गाड़ी कहती है? ठीकिए, सोलासु सीसी से नीचे, छोटी गाड़ी. तो आप बना तो जो बड़ी गारियां है अब जैसे मारूती की काड़ी आती है जो इदम छोटन किसी है क्या नाम है उसका मारूती सुजु की जैन या कुछ कहते हैं उसको वह 800-900 CC की गारी है उसको तो बहुत छोटी गारी है तो छोटी काड़ी अगर इंप्लोई को देता है तेल भरवा के तेल के साथ तो अठास रुपम मैंने का फाइदा बड़ी काड़ी देगा तो चोबिस रुपम मैंने का फाइदा है रट लेना है अब आए ये रनिंग अन्मेंटेनेंस माई इंप्लोई सिर्फ कार दिया है इस आफिस क काम भू धेल सारा करता होगा नहीं होता क्या होगा कि 90% उसका अपना काम उनता होगा ऐट थोड़ा बहुत काम फाइद का भी हengine को ब exertाना होगा क्यूंकि तुम कार का 10% माल ने100 को benefit नहीं मान सकते इसलिए नहीं मान सकते क्छे क्योंकि वो क्या कर रहा है अपना तेल भर्ला के office का काम ही कर रहा ह। तो फायदा और कम करना पड़ेगा देख़ए अब गौर्ण्ट क्या कही क्या कर रही है गौर्ण्ट क्या करे है अगर स oak देता है ना तो छोटी कार का 600 रुप्या महिने का benefit माल लो और बड़ी कार का 900 रुप्या महिने का benefit माल लो कोई दिक्कत? चलिए मेरे साथ सब बुरिये बच्चो इंप्लॉयन ने गाड़ी भी दिया तेल भी भरवा दिया छोटी गाड़ी, छोटी गाड़ी है ठारसो, बड़ी गाड़ी चोबिसो चीके? सिर्फ गाड़ी दिया, तेल नहीं दिया छेसो नौसो, छोटी गाड़ी छेसो, बड़ी गाड़ी नौसो याद हो गया? अच्छा, अब इक बात पताईए, मैंने ड्राइवर भी बगाड़ी आपसको, लो तो ध्यान दीजे, ड्राइवर के पूरी तनका कह दें कि तुम्हारा फायदा है, नहीं बोल सकते, क्यों? क्योंकि वो ड्राइवर कार चलाता है आफिस के काम के लिए भी तो, कार का इस्तिमाल क्या है? पी-ओ-पी-पी है न, देखिए हम लो पी-ओ-पी-पी न पढ़ रहे हैं, ये पढ़ रहे हैं, तो ड्राइवर के नाम का, गौर्मेंट कहती है, नौ सो रुपया मनलो, इंप् काम कर रहा है, आपको बहुत कम लग रहा होगा कि 900 रुपय महिना ये तो बहुत कम है, आज ड्राइव, तो बैसिकली ये कानून भी बहुत पुराना है, न, ये गौर्मेंट कानून बदल नहीं रही है, ये सब, मैं आपको सच बता रहा हूँ, ये ये जो 900 रुपय महिना चल रहा है न, ये कई सालों से चल रहा होगा, मुझे लगता है ये कम से कम 20-50 सालों से चल रहा है, ये उस जमाने से चला आ रहा है, जिस समय से ड्राइवर की तंखा 2,000-3,000 रुपय महिना होती थी, तो तो तीन रुपय महिना तंखा थी, तो गौर्मेंट में उस समय निय अगर हम मेट्रोस की बात करें तो it is somewhere beyond 20,000 रुपीज अगर बड़े सहर की बात करेंगे तो आज एक ड्राइवर की तंखा 20,000 रुपए की beyond ही जाएगी ठीक है और छोते सहरों की बात करेंगे तो साथ I can say की it would be somewhere around 12,000 रुपीज ठीक है तो आज की साथ से कानून नहीं है कानून बहुत पुराना है देखिए तभी तो आज छोटी गाड़ी employer employee को दे रहा है और गवर्मेंट के रही छे सो रुपया महिने का benefit है ठीक है छे सो रुपया तो एक बार गाड़ी में अगर थोड़ा सा भी रिपेर कराना पड़ जाएगा न तो भी इतना पैसा लग जाएगा लेकिन चलिए कुछ बात नहीं है फिर नौ सो रुपया महिना if the driver is also provided सौफर मतलब driver is also provided फिर एक बात के रहा है इसके बाद amount recovered from employee not deductible अगर employee से कुछ पैसा मिल रहा है employer को तो वो less नहीं होगा जी क्यों अब बात समझे क्यों नहीं ले सुरा है अगर इन government कह रही है कि तुम जब कार्ड होगे employee को तो 1600 रुपय महिने का फायदा दिये हो एक छोटी कार्ड तुमने दिये तेल बरवा कि तो 1600 रुपय महिने का फायदा है माननों employee ने हमको 15100 रुपय दे ही दिये तब तो आपके हिसाब से फायदा होना चीज 100 रुपय का government कह रही है कि घटाओगे नहीं तब भी 1600 का फायदा है अगर इंप्लॉई से कुछ ले भी रहो ना तो भी इंप्लॉई को 1600 का फायदा है क्यों government ऐसा कह रही है government कह रही है हमने कौन सा बोला कि एक्चल फायदा 1600 का होता है government के लिए हम तो अंदाज लगा रहे है न अगर employee पैसा दे रहा है न कुछ इसका मतलब है वो employee और ज़्यादा फायदा लेता है तब ही तो दे रहा है छोटा मुटा पंदा 100-1600 का फायदा लेता होगा तो employee देता होगा क्या पैसे employer को government के रही है वो कार का बहुत जादा इस्तिमाल करता होगा वो और जादा फायदा लेता होगा इसलिए वो पैसे दे रहा है गौर्वेंट के रिए पैसा दे रहा है चैना नहीं दे रहा है 1600 रुपे फायदा मानेंगे ध्यां दीजेगा गौर्वेंट का ये कहना है कि अगर एंप्लोयर एंप्लोयश को गाड़ी में तेल भरवा के दिया तो 16-100 रुपे महीने का फायदा वो उसने इंप्लॉई को दिया है, ये मान लिया जाएगा, अगर इंप्लॉई 10-100 रुपे महीने का फायदा माना जाएगा, क्यों, क्योंकि अगर वो 10-100 रुपे महीने का फायदा माना जाएगा, क्यों, क्योंकि अगर वो 10-100 रुपे दे र होगा उससे ज़्यादा पैसे इंप्लार को दे देगा वो इस्तेमाल करता होगा Скजे और इंप्लार को छूद को लगता होगा हमने काल का कम-स-कम दस जार रुपय का हनन अंद लिया में तो तो इम्प्लाइर को बुरता होगा पांच जब पकड़ लीजे, मौमने लगभा पांच जब का इस्तेमाल किया है, वो यही बुरता होगा, जा सोचे गौर्वर्मेंट भी तो इंटेलिजेंट है, गौर्वर्मेंट कहरी है कि उसके बाद भी हम सोला सोलत मानेंगे, चाहे हो क इसलिए क्योंकि गौर्वर्मेंट के रिए इतना फाइदा तो वो लेता है, उसके बाद भी फाइदा उसको मिल रहा होगा, वो पैसे अगर दे रहा है ना, तो उसके बियांड उसको 1624 का फाइदा मिल रहा है, चाहे है, तो चलिए, इतना हिस्ता हमको याद हो गया कि नही ये बाद चेक किया जाए, चलिए, देखिएगा नहीं, मेरी तरफ देखिए, प्लीज लुक एट मी, दो देखिए मुझे पुलिस को इन पिलाईगे, चलिए, ध्यान से सुखिए, आप भी अपनी किताबों की तरफ ना देखिए, मैं भी नहीं देख रहा हूँ, आई ये अडाम से बार्त करते हैं, इंप्लॉयर की गाड़ी है, और इंप्लॉयर देखा, इंप्लॉयर को कि तुम आफिस के काम के लिए इस गाड़ी को यूज कर सकते हो, कोई फायदा नहीं है, अरे तेल कौन बरवारा है, वो छोड़ दो, इससे कोई मतलब नहीं है, कोई फायद का का ओड़ इंप्लॉय को, कार की takich परसेंट, क्योकि कार घिस रही है, वेरट disciplined के लेखा, जितना का पैट्ट्रोल इंप्लॉयर ने भराया है, सब इंप्लॉये का फायदा है, तो इससे प्राइवेट यूज ले रहा है, जितने का ड्राइवर रखा है, वो भी इंप्लॉय यूज, POPP यूज में अगर कार के साथ तेल भी है, तो छोती कार का थाज़ो बड़ी कार का चॉपीस सो. अगर सिफ कार है तेल नहीं है, तो छे सो और नौसो. driver भी अगर employee ने दे दिया लो भै driver भी लो तो 900 रुपए driver का और जोड़ दो उसमें महिने का यह सब महिने का बताना है benefit 900 रुपए महिना और जोड़ दो ठीक है driver हो सकता है 50 रुपए महिने का उससे फ़र्क भी पता 900 रुपए जोड़ा जागा employee का benefit क्योंकि office user employee का use दोनों हो रहा है ना तो 900 रुपया मान लिया जाएगा कि driver की तनका employee की वज़े से बाखी सब company के काम की वज़े से है ठीक है और अगर employee से कुछ पैसा लिया जाता है तो यहां नहीं घटाए जाता परस्नल वाले में घटाते हैं क्योंकि उसमें तो जितना actual था तो वह घटे घटे अब आजाएए दूसरी तरफ owned by employee and used but running and maintenance incurred by employer employee की गाड़ी है employee की गाड़ी है और employee तेल भरवादे तो फिर कोईसा फैदा तो फैदा तो तो तब है ना जब employer तेल भरवाएगा तो यही बात कर रहा है कि गाड़ी employee की है तेल कौन भरवाता employer और उससे काम करवाता है पूरा official तब कौन सा फैदा है तब कोई फैदा नहीं है निल निल is taxable निल taxable कुछ भी taxable नहीं इस specified document maintained हाला कि document maintain करना पड़ेगा employee को कि हम सारा official यूज़ करते हैं फिर नहीं यह fully for private use employee तेल भर आता है और वो सिर्फ personal यूज़ करता है तो जितने का तेल भरवाए जितने का तेल भरवाए यही होगा एक्ट्रल एक्समेंट से इंकर्ड भाई employee तो अब ध्यान दीजी क्या है मैं इस बात को थोगा सा अच्छे से समझाना चाहता हूँ आपको कार किसकी जिन्दी बोलिए कार किसकी employee की और वो कितने पैट्रोल कौन भरवा रहा है यह employee भरवा रहा है ठीक है और यूज़ कौन सा है पी-ओ-पी-पी तो अब government क्या कह रही है government कह रही है भाई यह पी-ओ-पी-पी में government कहती है अब अंदाज पील चलाणा पड़ेगा चीक है तो government कह रही है कि जितनी रुपे का तील भरवा रहा है employer उसको ले लो total expense ले लो total actual खर्चा पकड़ लो जो भी है मालो 50,000 रुपे है 50,000 रुपे का साल में तेल भरवाया तो 50,000 रुपे का खर्चा पकड़ लो उसमें से office का खर्चा जितना है वो घटा दो कैसे dummy basis पे भी अब पता थोड़ी ना है 50,000 रुपे में उसने कितना office के काम से ले गया कितना personal काम से ले गया तो कहता है office के नाम का खर्चा dummy basis पे घटा दिया जाएगा कैसे घटा जाएगा कहता है चोटी कार है तो 18 रुपे मेना की साब से office का मान के खर्चा घटा दो और बड़ी कार है तो 24 सो रुपे मेने की साब से office का मान के घटा दो मतलब government ये कह रही है कि अगर employee की कार है और तेल employer भरवा रहा है तो जितने का तेल भरवाया है वो employee का benefit है लेकिन since office का काम भी हुआ है उससे तो 18 सो रुपे मेने का तेल office के वज़े से है और बड़ी कारी है तो मान लो भाई तेल ज्यादा लगे का बड़ी कारी है तो कहता है 24 सो रुपे मेने का तेल office की वज़े से ही ये मान के कम कर दो समझ में आया है कि नहीं मैं फिर से repeat करता हूँ मान लीजी मैं employer हूँ employee अपनी काम लेके आया मैंने साल बर में 50 जा का तेल भरवा दिया employee छोटी काम लेके आया था तो 50 जा रुपे का अगर मैंने तेल भरवाया है और वो office का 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 बी करेगा और क्या करेगा परसनल का भी तो मैं 50 जा रुपे में से ये मान लूँगा कि 1812 ये office का है तो 1812 कितना होता है 21,600 रुपे मान लिया जाएगा office का है तो 50 जा में से इसको घटा दीज़े 28,400 रुपे ये employee को benefit है गौवर्मेंट के रही है ये मान लो जितना भी तुम तेल भरवार है ना employee की गारी में उस में से ये मान लो की 18,400 रुपे तुमारे खुद की वज़े से है और बड़ी गारी है तो 24,400 रुपे ठीक है अब अगर हम driver भी दिये हैं तो तो कह रहा है कि तेल का driver का सब जोड़ दो टोटल एक्स्पेंस में अफ पचाज मालो दरज़ा का driver भी दी हो तो कह रहा है दरज़ा ये भी जोड़ दो अब कोई employee को 60,000 का फायदा है 800 रुपे मेना तेल के नाम का घटा लो आफिस का यूज और 900 रुपे driver के नाम का घटा लो 10 या 800 रुपे और घटा लो ये government कह रही है ज़ादा रहा है जब employer की गाड़ी थी तो भी तो हम यही कह रहे थे ना employee को कितना फायदा है 1800 और 2400 तो जब employee की गाड़ी आई तो भी government सिर्वाई कह रही है तो जब employee की गाड़ी है ये मानलो की employer का फायदा कितने का है 1800 रुपे चोटी गाड़ी 2400 रुपे बड़ी गाड़ी वो घटा लो और driver का 9 रुपे और घटा लो चिक है आच्छा दोसी चीज अब ये भी कह रहा है कि अगर employee पूरा record दे दे कि office का खर्चा और ज़्यादा है इससे भी ज़्यादा है office की वज़े से तेल और ज़्यादा लगा है तो कहरा है जितना employee record की हिसाब से पूरा maintain करके वो अगर रखा है register में तो जितना होगा उतना पूरा घटा देंगे अब जैसे माल लीजे एक ये 21,610 जल कितना हो रहा है 32 जल क्यास पस हो रहा है अब employee कह रहा है कि 40,000 रुपे का खर्चा तो company की वज़े से लगा है तो government कह रही है ठीक है तुम प्रूफ कर दो तुम record दिखा हो हम 40 जल माल लेंगे हम 40 जल रटा देंगे office के नाम का खर्चा चिक है तो देखे total actual expenditure for office and personal use less इसमें से जो भी actual खर्चा है ये कौन की आई ये खर्चा done by employer employer ने जो खर्चा किया है चिक है उसमें से इतना office का माल लिया गया assumed for office assumed towards office इतना office का माल लिया गया तो इतना घटाने के बाद जो बच गया वो किसका माल लिया गया employee का तुम्हारा फायदा याद रहेगा कि नहीं अगर employee अपनी काड़ी लेके आता है तो employee जितने का तेल भरवाता है न उसमें से 18 सु रुपया मैना अपना खर्चा माल लेता है बहुत सिम्पल सी बात है बच्चों बहुत सिम्पल सी बात है ऐसे समझ लो employee अपनी का लेके आया और employee ने 2000 रुपय एक महिने में तेल भरवा दिया तो 1800 रुपया ओफिस का माना जाएगा 200 रुपया employee का फायदा 10 रुपया तेल भरवा दिया तो तो 1800 रुपया ओफिस का रखा लो कितना बचा 800 रुपया मान लिए जाएगा employee का फायदा अब driver की तंखा भी दी जा रही है तो जितना driver की तंखा है उसमें से बस 900 रुपया महिने office का माना जाएगा बाकि सब किसका employee का अमाल लिए driver रखा गया है 10 रुपय महिने का तो क्या माना जाएगा कौन किसकी कार चला रहा है इक employee की कार चला रहा है तो 10 रुपय की driver में से 900 रुपया माल लिए जाएगा कि office का खर्चा है और 9,100 रुपया employee का चेक है लेकिन अगर employee प्रूफ कर दे कि नहीं भई तुम आफिस का खर्चा ज्यादा होता है ज्यादा आफिस के वज़े से चलती है तो गवर्मेंट के रिए ठीक हम मन लेंगे वो भी कोड दे दे सारा कब कब आफिस के लिए ले गया था पूरा actual बता दे कितना खर्चा हुआ है हम actual खर्चा उसको गटाने देंगे तो करें अठास उच्वापिस हो नहीं वो प्रूफ कर दे कि 10 रुपय मेना खर्चा हुआ है एक्वार की वज़े से कंपनी की वज़े से 10 जा खर्चा हुआ है अब 10 जा घटा देंगे तो देखिए लिखा होगर if actual expenditure for official purpose is more than the limit then actual expenditure can be deducted by maintaining specified document document maintain कीजिए actual भी कटाने दे दिया जाएगा चलिए ठीक है याद रहे का कि नहीं है सब थोड़ सा complicated है बच्चों यह लेकिन कोई बहुत बड़ी बात नहीं मैंने बहुत simplify किया आपके लिए you cannot imagine कितना आसान किया है otherwise यह याद रखने में लोगों की पसीने चुड़ जाते है कि किस समय कितना value करना होगा मैंने बहुत simplify किया आपके लिए चलिए आगे देखिए note specified document का मतलब क्या है मैं बार में बोला था ना document maintain करना पड़ेगा document में क्या होता है कब गया कहा गया कितना distance था वो गारी का mileage क्या है उस हिजाब से कितना petrol लगा होगा यह सब लिखना पड़ एक college पर वो पुरा बना लेता है तो employer उसके अपना company का ठपा मारता है sign कर देता है तो उसी को बोला जाता है उसके पास proof हो गया certificate है बतला मेरा employee जैसे एक car लेके जाएगा कहीं तो वो पुरा record maintain करेगा college लेगा कि इस तारीक को ले गए इस काम से ले गए और इतनी दूर गारी का mileage यह है इसलिए इतने रूपय का petrol लगा होगा ठीक है वो मेरे साथ में college लाएगा हम company का ठपा मारेंगे sign मारेंगे उसको पकड़ा देगे लो रख लो तो अब यह उसका record बन गए यह उसका certificate है अगर official use है तो text लगता है नहीं है इंप्लाइर अगर employee को गारी देख करो तो text लगता ही नहीं है अगर employee personal use करता है ना personal use तो text बहुत ज़्यादा लगता है employee का क्यों क्यों क्योंकि employee के हाथ में पूरा खर्जा जहांच हो जाता है और यहीं अगर employee पी-ओ-पी-पी यूज़ करता है ना तो बड़ा कम उसके हाथ में इंकम मानी जाती है अठारा सो का फाइदा बस चौबिस सो रुपया महीने का फाइदा नहीं और अगर personal करेगा त पूरा जितने रुपय का benefit employee दे रहा है पूरा उसके हाथ में वो perquisite कहना है का तो अब देखी क्या होता है मैं ध्यान से समझने के कोशिश कीजिए कभी-कभी employee कहता है हम employee को दो पी-ओ-पी-पी कार दिये हैं employee को टू पी-ओ-पी-पी कार दिये हैं मतलब दो कार दिये हैं जिससे वो office का use भी करेगा घरेलू काम भी करेगा ध्यान दीजिए यह कौन कह रहा है employer कह रहा है employer कह रहा है मैंने अपनी employee को दो पी-ओ-पी-पी कार दिया है यह employee ऐसा कह रहा है कि मुझे company से दो पी-ओ-पी-पी कार मिला है employee क्या कह रहा है मुझे दो P.O.P.P. कार मिला है मतलब दो कार मिली है और दोनों मैं official और personal यूज़ करता हूँ अब इस बात बताईए एक इनसान एक साथ दो कार यूज़ कर पाएगा हाँ या ना basically क्या होता होगा ये employee जादा चलाकी करने की कुशिस कर रहा है government ऐसा कह रही है हम नहीं कह रही है government कह रही है कह रही है कि अगर दो कार employee दिया है तो इसका मतलब है हम इतना समझते government कह रही है कि हम भी कोई ऐसा थोड़ी नहीं कि बिना कुछ समझे है खड़े हो गए है इसका मतलब है कि गौर्णमेंट के रही है कि एक कार तो वो घर पे रखता है इसका मतलब और एक कार से वो आफिस आता जाता है इसका मतलब यही है क्योंकि एक ही बंदा दो कार एक साथ कैसे यूज़ कर लेगा इसका मतलब है वो एक कार जनरली घर पे छोड़ देता है और एक कार से वो क्या करता है आफिस भी आता जाता होगा और इसको भी परसनल यूज़ करता होगा यूज़ परसनल यूज़ तो दोनों में ही है तो गौर्मेंट कह रही है हम ये समझते हैं कि जब भी एक बंदा ये कहता है न कि हमको कंपरी से दो कार मिली है दोनों आफिशिल और परसनल है तो एक तो बिसिकली पूरा परसनल होती है जिसको घर पे छोड़ देता है जिससे बीबी गुमती है जर्फ ठेक है और एक काड़ी ऐसी होती है जिससे वो आफिस का काम भी करता और अपना काम भी करता है ये होती है पi o पी ये गौर् judgment कह रही है दिख़े है गौर्पन कह रही है कि कोई भी इम्प्लॉई दो पी ओ पी पी कार बोलेगा न हमनी मानेंगे लल्लू बना है टेक्स कम देने के लिए क्योंकि पी-ओ-पी-पी पे टेक्स कम लगता है 1824 रुपया महिना बस माना जाता है कि इंकम है अब परसनल में पूरा जितना खर्चाकार पर होता है सब इंकम माल दी जाती है इंप्लॉई की ठीक है तो जब भी एक इंप्लॉई कहता है न मुझे दो पी-ओ-पी-पी कार मिली है गौर्णन के रिए वो बेवकूप बना रहा है उसको दो पी-ओ-पी-पी नहीं मिली है एक परसनल भी लिया है एक तो घर पे छोड़ दिया है क्योंकि दो कार पे एक साथ कैसी चड़ेगा अजय देवगन थोड़ी ना है ठीक है अजय देवग परिसेंट पैसनल यूस है और एक कर वो ऊफीशन रूछ के यूज और परियों धोनों करता है तो दियान दीजेगा जब भी दो पी-ओ-पी-पी कार होगी तो एक को परसनल और एक को पियुपी-पी मनने चाहेगा अब किसको अफीशन और किसको प्रसनल मना जायेगा government carry जाओ तुम्हारे बच हो जिए जिसको मर्जी तुम P.O.P.P कहे दो जिसको personal कहे दो एक car का personal के हिसाब से value कर दो और एक car का P.O.P.P के हिसाब से value कर दो तो अब हम क्या दवते हैं ध्यान देजेगा माल लिजे मुझे दो car मिली है car one, car two तो एक बार हम car one को P.O.P.P. मानेंगे और car two को personal मानेंगे और इसकी total करेंगे कि value कितनी आई और फिर car one को हम एक बार personal मानेंगे और इसको P.O.P.P. मानेंगे वोगी government कह रही कुछ भी किसी को माल लो government यह नहीं कह रही जो सचुष घार पे छोड़े हो वही personal है government यह सब नहीं कह रही कह रही कोई एक को personal मान लो उसके हिसाब से value कर दो और एक को P.O.P.P. कर दो तो हम एक बार इसको P.O.P.P. इसको personal करके value करेंगे फिर इसको personal और इसको P.O.P.P. करके value करेंगे और इन दोनों में से जो lower होगा कम आएगा हम वही वहला option सेलेक कर लेंगे मान लीजे lower यहां पे आ रहा है तो हम कहेंगे car one P.O.P.P. है और car two personal है ऐसे बोलेगी और में को क्यों को कम tax देना चाहेंगे न तो value देखेंगे जहां कम आ रही है वह सेलेक कर लेंगे बोलिए clear हुई की नहीं बात आया मज़ा देखेंगे अब क्या कहता है if employee has been provided with more than one car which are not used exclusively for official purpose तो more than one car P.O.P.P. है तो क्या होगा value of one car sell भी 1800, 2400 800 या 2400 प्लस 900 driver का यह P.O.P.P. valuation करता है कर रहे एक का P.O.P.P. हो जाएगा दूसा दिखेगा the value of other car sell भी एजिट exclusively for personal अगले को पस्ना माना जाएगा एक को P.O.P.P. एक को पस्ना माना जाएगा अच्छा हम आपको हर जागा बूल ले थे न 800 रुपय मैना 2400 रुपय मैना ड्राइवर का 900 का मैना तो अगर मान भूब-20 दिन के लिए car मिली है तब तो आक महीने का जोड़ा जाएगा या जोड़ा ही नहीं जायगा यह बताना आपको दूसरी बात अगर एक महीना 20 दिन के लिए employee को तो आग मैने हम जोड़ा जाएगा तो एक रुप्या का भी फायदा नहीं माना जाएगा, इंकम टेक्स के रहें नहीं लिए ना टेक्स, छड़ो, एक छोटा मोटा फायदा चल सकता है इन लोगे, अगर एक महिना बीस दिन है, तो एक ही महिना माना जाएगा, बीस दिन नहीं माना जाएगा, तो पार्ट अगर्ट अगर्ट का मतलब है, मत का मतलब है, कमप्रीटेट मत, यह देखिए, मत का मतलब का है, कमप्रीटेट मत, अगर पूरा महिना है, तभी कांट होगा, आठ महिना, पच्छेस दिन, कितना माना जाएगा, आठ महिना ही, part of the month को नहीं and part of the month is left out of concentration fourth motor car facility or any other convinced facility for covering the distance between office and residence is not taken as percusate chargeable to tax अच्छा एक benefit है जो इस पे tax नहीं लगता है अगर आपको car मिलती है सिर्फ घर जाने के लिए और घर से office आने के लिए तो इसमें कोई भी percusate valuation नहीं होती है आप देखीते होगे बहुत सारी कंपनियों की बसेश चलती है वो employee को करेक्ट करती है उनके घर से और फिर साम को बस छोड़ने जाती है सारी employees को तो क्या इसको कोई benefit कहा जाता है नहीं यह अहाँ percusate valuation नहीं होती है benefit तो है obviously लेकिन income tax में tax नहीं लगता तो घर से ऑफिस से घर के लिए अगर कार मिलती है तो ध्यान दीजेगा यह चार्जबल टू टू टैक्स नहीं है चिक है क्या इसको personal use भी कहा जागा नहीं यह chargeable to taxi नहीं है उसदारी में नहीं आता चिक है जब हम personal use का कहते हैं न कि car employee personal use कर रहा है तो इसका मतलब होता है वो गूमने फिर नहीं जाता है घर से office office से घर को यहां consider नहीं किया जाता please have a look at the illustration I'm looking at illustration number 16 X has been provided with the benefit of a car by his employer a sole proprietary concern compute the perquisite value of the car for the assessment year 2021 in the following situation if the taxable monetary emoluments are देड़ लाग रुपे उसको बाकी देड़ लाग रुपे और देड़ता है फुरिए ही सब से हम car की evaluation करते है provided with the benefit of car by his employer car by his employer car is owned by X X has been provided with the benefit of car X कौन X employee है X employee है अब यहां क्या को लोगे car is owned by X मतलब कार किसकी है employee की है but running and maintenance expense amounting to 40,000 during the previous year met by employer employee की काड़ी अब आप अंसर करेंगे बिना देखे employee की car है running maintenance का खर्चा पेट्रोल अगरा का खर्चा 40,000 रुपे आया जो employer ने दिया और car use हो रही है for personal benefit of X X सिफ अपना इस्तिमाल करता है आप बताएए कितने का फायदा हुआ employee को जल्दी बताएए employee की car employee ने तेल बरवाए है 40,000 रुपे का सालवर में और employee अपने मजह लेता है कार से कितने का फायदा हुआ कितने का total कितना 40,000 जली जल्दा दूसरा कहता है कि अगर मालोग सिर्फ office के काम से लेके गया था कार को तब कितने का फायदा हुआ अंडा कुछ भी नहीं दे लिए अच्छा आप कह रहे है 30% personal 70% official अच्छा ये सब नहीं देखा जाता है मैं आपको बता दू 30, 70, 50, 25 ये सब नहीं होता है कुछ इसको बस सीदे P.O.P.P का है जाता है ये सब ध्यान देजिएगा ये सब एक्जाम में बेवकुब बनाने का तरीका है बोल देखा 30% office तो एक इंसानी दिमाने अच्छा 30% यानी खर्चा office का है 70% employee का है ये सब नहीं होता कुछ ठीक है ये P.O.P.P है सीदे अच्छा P.O.P.P. यूजए 40,000 रुपय का खर्चा employer कर रहा है तो याद आ रहा है क्या टोटल खर्चा employee का मान के उसमें से office का खर्चा गटा दू तो 40,000 रुपया में से क्या किया जाएगा चोटी गाड़ी माल दिया मैंने तो 1800 इंटू 12 ये माइनस कर तो 1800 इंटू 12 ये माइनस कर तो जितना आया वो value हो गई वो employee को फायदा आया ना समझ में second part the employer provides car of 1.5 liter engine cubic capacity चोटी गाड़ी 1.5 liter मतलब 1.6 liter से तम हो गया ना चोटी गाड़ी costing 5 लाग 5 लाग की गाड़ी है exclusively for personal benefit of X employee को काई लो मजी लो 5 लाग की गाड़ी लेकी घुमो expenses incurred on the car are 22,000 और 22,000 उपय का उस पे खर्चा भी कर दिया मतलब तेल विल बरवाया होगा कितने का फायदा है employee को बता सकते हैं 5 लाग का 10% जितना कार होता उसका 10% मानते हैं ना कि employee तूट-पूट किया होगा साल बर में तो 5 लाग का 10% और जितना उसमें तेल विल भरवाय गया पूरा ठीक है एक लाग दो घजार फूटल हो जाएका बहुत सुन्दर बच्चो अब आईए तीसा कोश्चन देखें the employer provides a car below 1.6 liter along with a driver to act partly for official and partly for personal purpose अच्छा छोटी car driver के साथ P.O.P.P.Us car driver के साथ P.O.P.P.Us expensive incorporate the company running maintenance का 32 जार driver का 36 जार तो P.O.P.P.Us में होता है government कहते हैं हम रूप माल लेंगे छोटी car में 800 रुपय महिना बड़ी car में जल्दी बोलो बड़ी car में 2400 रुपय महिना छोटी car है तो 800 रुपय महिना माल लिया जाएगा और driver भी दे रहा है न तो driver का 900 रुपय महिना ही माना जाता है चाहिए इतने गए भी driver है 900 रुपय इतना कर दीजे जोड़ गताना तो करी लेंगे न आप अब आप अपने से देखना आप चलो 6 पे अप सीधे आईगे यही main question है मजा इसी में आएगा यही तो सिखाना भी था मुझे बाकी सब तो आप कर ही लोगे X is provided with two car X employee उसको दो car दी गई to be used for official and personal work दो car किस लिए दी गई कि official और personal दोनों करो अब एक बात बताओ दो car P.O.P.P. government मानेगी दोनों car P.O.P.P. है अब यह न कह रहा है employee के कहने से क्या होता है इसके कहने से कुछ नहीं होता है government कहते ही हम नहीं मानते and the following information is available from the company's record company के record से यह available है car one है जो बड़ी कार है car two है छोटी कार है cost running maintenance driver की salary तो अब income tax कहेगा एक को हम क्या मानेंगे एक को मानेंगे P.O.P.P. एक को मानेंगे personal ठीक है तो देखिए इसको कैसे किया जाता है यह question में solve करना सिखा हूँ आपको part six option one ऐसे आप करेंगे option one आप लिखेंगे car one personal and car two P.O.P.P. एक बड़ी यह मानते हैं फिर उल्टा मानेंगे car one P.O.P.P. car two personal और जहां पर value कमाएगी न हो कहेंगे यही वाला मानेंगे ऐसे मानेंगे अगर car one personal है तो car one की case में क्या होगा पता है जो cost होगी उसका 10% ले लिया जाएगा वियर इंटियर के नाम का अब car one personal है तो personal की case में तो पूरा पूरा खर्चा लिया जाता है ना तो 6 लाग की car थी तो 6 लाग का 10% कितना हो गया 60,000 ले लिया जाएगा टेक है जो running का खर्चा था running maintenance ये भी पूरा ले लिया जाएगा 60,800 और driver का खर्चा भी कितना लिया जाएगा पूरा लिया जाएगा personal है ना पूरा खुद इस्तेमाल कर रहा है तो पूरा पूरा जोड़ देंगे ये हो जाएगा 60,000 60,800 64,000 ये हो गया 1,64,800 अब car 2 है पी-ओ-पी-पी तो पी-ओ-पी-पी के case में क्या होता है छोटी कार का 18,000 रुपया महीं ना बड़ी कार का 24,000 रुपया तो ये car 2 छोटी वाली कार है ना देख लो question में car 2 छोटी वाली कार है तो 18,000 रुपया महीं ना कार का हो जाएगा और driver भी दिया हुए इसलिए driver भी दिया हुए देख लिए छोटी कार में भी driver है ये लिखा हुए driver की salary भी इतनी है तो driver का माना जाएगा पी और पी पी में 900 रुपया मिना चीक है तो car 2 का हो जाएगा 18,000 गुड़े बारा प्लस 900,000 गुड़े बारा समझ गया है car का 18,000 रुपया car और तेल का मिला किए 1800 रुपया और 900 रुपया ड्राइवर का चीक है car और तेल दोनों मिला कि 1800 रुपया होता है बिना तेल के काड़ी दी जाती है तो 600 और 900 होता है यादा रहा है ना तो ये कितना हो गया देख लो 1800 ये हो गया 32 चार सुरुपया ठीक है जो लीजिए टोटल वैल्यू कितनी हा रही है एक लाग 64800 और जोगी इसमें तो एक लाग 97 और जाद 200 रुपया रहा है तो इंप्लॉई को बेनिफिट मिला एक 97 और 200 का अब हम एक काम करते हैं option 2 बना लेती है option 2 में हम कहते है car 1 P.O.P.P. है and car 2 personal है तो क्या होगा car 1 की value car 1 की value हो जाएगी बड़ी कार है car 1 तो 2400 रुपया महिना car का car o petrol और 900 रुपया महिना driver तो 2400 प्लस 900 बड़े 12 योगयों 39600 ठीक है अब car 2 का car 2 का सारा actual जोड़ना पड़ जाएगा ठीक है वियर इंट इयर का 10% 10% इंटू 4 लाग की car थी तो 40,000 ठीक है repair in running and maintenance 48,000 ठीक है फिर salary of driver 44,000 40,000 40,000 प्लस 44,000 एक लाग 32,000 एक लाग 32,000 प्लस 49,000 ठीक है एक लाग 17,000 ठीक है तो क्या मानना चाहिए अगर option 1 मानेंगे तो income बनेगी employee की 197,200 और option 2 लेंगे तो 171,600 तो कम income दिखाना ज्यादा बेतर है तो option 2 will be selected अब हम पता है क्या वो लेंगे government को government कह रही है कि एक हम personal मानेंगे तो हम कहें ठीक है मालो car 2 personal मालो car 2 personal मालो car 1 P.O.P.P. क्योंकि car 1 अगर हम personal कहेंगे तब तो हम घाटे में जाएंगे ठीक है income जादा हो जाएगे क्लियर है सबकों तो चलिए आज की class यहीं पर stop करते हैं तो अगली पर क्योंसे देखेंगे हम लोग अगली क्लास में